हाँ जी, गुड मॉर्निंग। तो आज है तीन मई और बहुत बड़ा बड़ा काम करना है। It means आज सारा कंप्लीट करना। अभी हमारा हुआ क्या है, पोर्टफोलियो और म्यूचुअल फंड हुआ है। स्टार्ट कर रहा है ऐसा टॉपिक जो थोड़ा सा टेक्निकल है। It means यार, क्योंकि अभी आप थके हुए नहीं हो तो कोशिश करते हैं कि पहले हम डेरिवेटिव ख़त्म कर दे, टेक्निकल है, समझने वाला है, उसके बाद FOREX ख़त्म कर, डेरिवेटिव, IRRM, FOREX, IFM, जो भी टेक्निकल टॉपिक है वो फर्स्ट हाफ में हम ख़त्म कर देते हैं। सेकेंड हाफ में सिक्योरिटी Valuation बचेगा, डजेंट मैटर। तो भगवान का नाम लेते स्टार्ट करें डेरिवेटिव। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, एग्जाम्पल एग्जाम्पल करने की ज़रूरत नहीं है। टारगेट ये है कि हमें डेरिवेटिव चार टॉपिक खत्म करना है। ओके, और डेरिवेटिव की डेफिनेशन वगैरह लिखा है, डेफिनेशन वगैरह कोई काम आएगा नहीं, बस काम की चीज़ ये है कि भाई साहब हमको इसमें पढ़ना क्या है, इसमें हमको ऑप्शन पढ़ना है। फॉरवर्ड तो है ही नहीं है कुछ, फॉरवर्ड और फ्यूचर एक ही है, तो ऑप्शन पढ़ना और फ्यूचर पढ़ना है, ठीक है। तो पहले जब हम स्टार्ट करेंगे हम किससे करेंगे, ऑप्शन। सारी कहानी वो option is right but not obligation, कोई काम नहीं आएगा। सबसे एक मुद्दे की बात है कि ऑप्शन कितने टाइप के होते हैं। तो दो टाइप के ऑप्शन है, एक है कॉल ऑप्शन और एक है पुट ऑप्शन, ठीक है। दो पार्टी होती है, एक का नाम होता है ऑप्शन होल्डर और एक का नाम होता है ऑप्शन राइटर। ऑप्शन में क्या होता था सर? ऑप्शन में कुछ नहीं होता था। अगर मुझे ऐसा लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है तो कॉल ऑप्शन खरीदूँगा। कॉल ऑप्शन मैंने खरीदा तो बदले में मुझे आज प्रीमियम देना पड़ेगा। मेरा नाम क्या हो जाएगा? ऑप्शन होल्डर, और सामने वाले का नाम क्या हो जाएगा? ऑप्शन राइटर। मुझे प्रीमियम देना पड़ेगा, वो प्रीमियम उसको मिल जाएगा। और अगर शेयर का प्राइस सही में बढ़ जाता है तो मैं ऑप्शन एक्सरसाइज करूँगा। हाँ सर, ये तो हमको पता है, बात समझ में आती है ना? यस सर, यहाँ कॉन्सेप्ट डिस्कशन वाली बात ही नहीं है। ठीक है सर, प्रीमियम दिया जाता है। अगर प्राइस वाकई बढ़ गया तो मैं ऑप्शन एक्सरसाइज कर लूँगा, अगर प्राइस कम हुआ तो ऑप्शन लैप्स हो जाएगा। जाएगा तो क्या जाएगा मेरे जेब से? प्रीमियम ही तो जाएगा। ठीक है, तो कॉल ऑप्शन कब खरीदा जाता है? जब हमको ऐसा लग रहा है कि प्राइस बढ़ने वाला है तो कॉल ऑप्शन, जब हमको ऐसा लग रहा है कि प्राइस गिरने वाला है तो पुट ऑप्शन। हालाँकि कॉल ऑप्शन को आप राइट टू बाय भी बोल सकते हो, पुट ऑप्शन को राइट टू सेल बोल सकते हो, बट डजेंट मैटर, हमको जो आता है वो आता है प्राइस बढ़ने का तो कॉल, प्राइस गिरने के लिए पुट। ठीक, ओके सर, एक आध क्वेश्चन बनाए क्या? चलो बनाते हैं।
Question नंबर वन, अ, ये आईसीएआई का ही क्वेश्चन है तो ठीक से देखना। देखो the equity share of SSC limited quoted अभी कितने का चल रहा है? 310। अभी प्राइस क्या चल रहा है डजेंट मैटर। स्ट्राइक प्राइस क्या, किस पे शर्त लगाई जा रही है, जिसको बोलते हैं स्ट्राइक प्राइस 320, 320 हमारे काम का है, ठीक है। बोले 3 month call option is available, call option भी खरीद सकते हो, 8 रुपए प्रीमियम देना पड़ेगा अगर कॉल ऑप्शन खरीदते हो। और ऑप्शन, कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज किया जाएगा? त-, जब 320 रुपए से ऊपर जाएगा। पुट ऑप्शन भी अवेलेबल है, उसमें प्रीमियम कितना जाएगा? 7 रुपए। और पुट कब एक्सरसाइज होगा? जब 320 से कम हो जाएगा। आपको निकालना है नेट पे ऑफ। दो चीजें होती है, एक होता है था ग्रॉस पे ऑफ, एक होता था नेट पे ऑफ। ग्रॉस पे ऑफ का मतलब होता था मैच्योरिटी को बिना प्रीमियम घटाए मैच्योरिटी पे कितना मुझे पैसा मिलेगा या तो नहीं मिलेगा, दो ही बात है, या तो पैसा मिलेगा या तो जीरो, मेरे जेब से कुछ नहीं जाएगा। कब की बात कर रहा हूं मैं? मैच्योरिटी। प्रीमियम कब देना होता है? आज, ठीक है। तो वो हमसे क्या पूछ रहा है? वो हमसे नेट पे ऑफ पूछ रहा है। नेट पे ऑफ का मतलब मैच्योरिटी को जो पैसा मिलेगा उसमें प्रीमियम घटाने के बाद जो बचेगा उसे आप नेट पे ऑफ या नेट प्रॉफिट और लॉस बोल सकते हो, ठीक है। लिखा हुआ है अगर शेयर का प्राइस 300 हो जाए तो, पहले मैं कॉल ऑप्शन की बात कर लूं, अलग-अलग बात करेंगे कॉल ऑप्शन की। सर 300 पर कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं होगा, कब होगा? 320 से ऊपर। तो 300 पे नहीं होगा, 310 पे नहीं होगा, 320 पे नहीं होगा, 330 पे हो जाएगा। तो 10 रुपए के रूप में मुझे ग्रॉस पे ऑफ मिलेगा, पर उसमें से मुझे 8 रुपए प्रीमियम का चला जाएगा। तो नेट पे ऑफ कितना है? 2। ग्रॉस पे ऑफ मतलब बिना प्रीमियम घटाए, ठीक है। और 340 पे भी ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, और देखो तो 20 माइनस 8, तो टोटल 20 में से 8 गया कितना? 12 रुपए का नेट पे ऑफ। तो ये मैंने टेबल अच्छे से, प्रेजेंटेशन इंपॉर्टेंट है अगर आप कर पाते हो तो। यहाँ हमेशा मैं लिख देता हूँ, आप भी जानते हो, ठीक है सर। क्यों लिखता हूँ? क्योंकि यहाँ से पता लग जाता है कि ये कॉल ऑप्शन की बात हो रही है। तो यहाँ मार्केट प्राइस लिखा, एक्शन लिखा कि लैप्स की एक्सरसाइज, ग्रॉस पे ऑफ लिखा, प्रीमियम माइनस करने के बाद नेट। पुट ऑप्शन कब एक्सरसाइज होगा? जब 320 से नीचे जाएगा, ठीक है, हो जाएगा। ये लिखा है also indicate the price range at which the call and the put option may be gainfully exercise. मतलब क्या कहना चाहता सर? वो ये कहना चाहता भैया कॉल ऑप्शन 320 से ऊपर जाएगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज हो जाएगा, बिल्कुल सही।
अगर 325 होता है तो भी Option एक्सरसाइज होगा, पर इसमें गेन नहीं हो रहा है। अल्टीमेटली नेट पे ऑफ तो लॉस में, क्योंकि ग्रॉस पे ऑफ कितना आ गया पांच, पांच में से माइनस किया आठ, तो बच्चा कितना 3 रुपए का लॉस है। ये गेनफुली एक्सरसाइज नहीं है। गेनफुली एक्सरसाइज कब होगा? जब हमारी 8 रुपए की रिकवरी हो जाए, उसके ऊपर Option गेनफुली एक्सरसाइज, मतलब सर बीपी पूछ रहा है, यस 328। और पुट Option में बीपी कितने पे आएगा? 320 में से तीन सात माइनस हुआ, 313 पर आ जाएगा। ठीक है, ओके सर, इस क्वेश्चन पे इतना टाइम हम बर्बाद नहीं कर सकते। पुट में कब एक्सरसाइज लो, पुट का मैं तो मैंने करवाया ही नहीं, सब समझदार हो, पुट वाला आराम से कर लो। ऐसे इन क्वेश्चंस पे टाइम पास मत करना, टाइम ही नहीं है आपके पास। क्वेश्चन नंबर 2 उठाया हूं और वो उठाया हूं मैं short selling. Sir short selling क्या होता था? शॉर्ट सेलिंग कुछ नहीं होता था, एक पर्सन होता था, एक पर्सन होता था, एक पर्सन होता था और उसको ऐसा लगता था कि शेयर का प्राइस कम होने वाला है, तो वो उधार लेकर शेयर मार्केट में बेच देता था। That's it, बस यही तो होता था। ओके, तो चलो वो यहाँ पढ़ेगी एक बार। Yes, mister A holding 1000 share of face value. Sir इसने 1000 शेयर होल्ड किया है, 100 रुपए का एक है, मैंने चित्र बनाया है क्या? नहीं बनाया। 100 रुपए का एक है, ठीक है। ऑफ किस कंपनी के सर? मैसर्स एबीसी के। He wants to hold this shares for long and ये लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहता है। सर इसका नाम क्या है? मिस्टर ए, ठीक है। एक पर्सन है 1 जनवरी 2020 को messrs X Y Z, messrs X Y Z, X Y Z limited has made short sale of ABC limited. ये भाई साहब है एक्स वाई जेड और ये शॉर्ट सेल करना चाहता, मतलब इससे उधार लेकर इधर बेचना चाहता है, ठीक है। सर बदले में इसको क्या फायदा हुई तो बताएगा। और mister A lend his share, तो स्टॉक लैंडिंग स्कीम लैंड, ये उधार देने को तैयार हो गया। Share to be borrowed for 3 month, 3 महीने के लिए बोरो किया जाएगा, 1 जनवरी को से एक तीन महीने के लिए बोरो किया जाएगा। लैंडिंग चार्जेस कितना? बोले भाई इसको कुछ ना कुछ तो मिलेगा ना यार, इसकी इनकम। बोले 1% चार्ज किया जाएगा। 1% किसका? तो बोले हर मंथ मिलेगा 1% क्लोजिंग प्राइस का, ठीक है। और साथ में अब ये पर्सन विश्वास कैसे करे, तो बैंक प्लीज क्या आप इसको गारंटी दे सकती हो क्या? बोले हाँ, क्योंकि हम उधार ले रहे हैं ना यार, बैंक इसको गारंटी देंगी तो बदले में हमको इसका चार्जेस भी देना पड़ेगा। और कॉस्ट ऑफ बैंक गारंटी कितना पड़ रहा है? 8%। बात समझने की कोशिश करना आराम से।
ये बंदा कितनी चीज दे रहा है, ये बंदा एक तो बैंक गारंटी का कॉस्ट जो भी पड़ेगा वो देगा इसको, इस भाई साहब को लैंडिंग चार्जेस भी देगा। बीच में अगर किसी कंपनी ने डिविडेंड, जिस कंपनी का हम शेयर बेच रहे हैं, शेयर बोरो करके शॉर्ट सेल कर रहे हैं, उस कंपनी ने डिविडेंड अनाउंसमेंट कर दिया तो वो डिविडेंड तो उसको मिलेगा जिसको हमने बेचा है, लेकिन भाई इस चक्कर में इस भाई साहब का लॉस हुआ तो इसको डिविडेंड भी कंपनसेशन मिलेगा और ये पर्सन देगा। ओके, सुनना ध्यान से, इसको क्या क्या मिलेगा? इसको तो एक लैंडिंग चार्जेस मिलेगा, दूसरा अगर बीच में डिविडेंड, शेयर का शेयर वापस मिल जाएगा, वो तो बात की बात है। एक तो, एक तो, अ, क्या मिलेगा, लैंडिंग चार्जेस मिलेगा, दूसरा डिविडेंड भी मिलेगा। अगर इसकी बात करो, इसको, इसको क्या-क्या देना पड़ेगा, बैंक वाले को बैंक गारंटी का कॉस्ट देना पड़ेगा, इसको लैंडिंग चार्जेस देना पड़ेगा, बीच में अगर डिविडेंड अनाउंसमेंट हुआ तो ये डिविडेंड भी तो देगा। इसको फायदा क्या है, शेयर के प्राइस कम होने से फायदा है, क्योंकि ये तीन महीने बाद सस्ते में खरीदेगा और इसको वापस करेगा। ये भगवान से यही प्रार्थना करेगा कि प्राइस कम हो जाए। ठीक है, उनतीस फेब को डिक्लेयर किया डिविडेंड और डिविडेंड पच्चीस परसेंट, तो ये डिविडेंड भी दे देगा। ओके सर, क्लोजिंग प्राइस ये ये हो सकता है, क्लोजिंग प्राइस ये ये हो सकता नहीं, उसने क्लोजिंग प्राइस बताया है, एक महीने बाद का, दो महीने बाद का, तीन महीने बाद का। तीन तीन वाला क्यों बताया, हमें तो सिर्फ इससे मतलब है ना, ताकि आप लैंडिंग चार्जेस निकाल पाओ। ठीक है, लैंडिंग चार्जेस निकाला, वन परसेंट जनवरी का लैंडिंग एक हज़ार बीस का वन परसेंट दस रुपये बीस पैसे, नौ रुपये अस्सी पैसे, दस रुपये चालीस पैसे, नौ रुपये साठ पैसे, और मार्च का भी लैंडिंग चार्जेस एक हज़ार शेयर्स है, तो टोटल मिलाकर लैंडिंग चार्जेस ये। उसने बोला अर्निंग बताइए मिस्टर ए की, तो सर मिस्टर ए की अर्निंग तो दो है, एक तो लैंडिंग चार्जेस मिलेगा और डिविडेंड भी तो मिलेगा। तो वो सिर्फ बोल रहा है कि स्टॉक लेंडिंग स्कीम के तहत अर्निंग बताइए, बस वही वाला। ठीक है भाई, तो स्टॉक लेंडिंग स्कीम की वजह से जो अर्निंग हो रही है वो थर्टी वन वन हंड्रेड की हो रही है। अगर बुल होता है मार्केट तो, अगर बियरिश होता है तो अट्ठाईस हजार आठ सौ की अर्निंग हो रही है। ठीक है, अब बोल रहा है कि यार टोटल अर्निंग बताओ भैया, टोटल अर्निंग मतलब डिविडेंड मिलाकर, तो लैंडिंग चार्जेस इकतीस रुपए और सौ रुपए का एक शेयर है, कहाँ है face value sir? Face value ये दिखाई दे रही है सौ रुपए, तो सौ रुपए का पच्चीस परसेंट पच्चीस रुपए, चाहे बुल हो चाहे बियरिश हो, आपको पच्चीस रुपए डिविडेंड के रूप में मिलेगा। तो टोटल ये मिलेगा, एक हज़ार शेयर है तो छप्पन हज़ार एक सौ की ये है total earning of mister A. और एक्स वाई जेड को प्रॉफिट या लॉस हो रहा है भाई साहब, प्राइस कम होगा तो यहाँ एक हज़ार पे खरीदा था और नौ सौ चालीस हो गए, सस्ते में खरीद के वापस करेगा, मतलब यहाँ साठ रुपए का प्रॉफिट है और यहाँ पचास रुपए का लॉस है।
पचास रुपए का लॉस, साठ रुपए का प्रॉफिट। इसके अलावा लैंडिंग चार्जेस भी तो देना पड़ा, इसके अलावा बैंक गारंटी भी तो देना पड़ा। बैंक गारंटी किस पर निकलेगा, बिल्कुल ध्यान से समझना, लिखा हुआ है बैंक गारंटी, बैंक गारंटी आठ परसेंट। सर आठ परसेंट किसका? बैंक गारंटी एक जनवरी को प्रोवाइड हो, एक जनवरी को एक शेयर का प्राइस कितना था, एक हज़ार, उसका आठ परसेंट पर एनम, पर तीन महीने के लिए ही तो बैंक गारंटी है, उस हिसाब से कैलकुलेट हुआ है बीस रुपये, बीस रुपये। सर डिविडेंड भी आना चाहिए था, नहीं लिया, मैं उस मैटर पे बात नहीं करूंगा। यहाँ एक सौ एक का लॉस और वन थाउजेंड, तो यहाँ लॉस है, यहाँ प्रॉफिट है, प्रॉफिट नहीं, यहाँ भी लॉस, हाँ प्रॉफिट है, ठीक है। शॉर्ट सेलिंग का एक ही क्वेश्चन है, देख लेना। Is most important, expected value of option. Sir expected value of option मतलब क्या है? मतलब बिल्कुल सिंपल है, मान लो यार मैं कोई ऑप्शन खरीदा, ठीक है, अब उस ऑप्शन की वैल्यू तीन महीने बाद क्या हो सकती, वैल्यू क्या है? अगर प्राइस बढ़ेगा तो वैल्यू है, अगर कॉल ऑप्शन की बात करूंगा, प्राइस बढ़ा तो वैल्यू, प्राइस कम हुआ तो काहे का वैल्यू, कोई यूजलेस। तो सर प्राइस बढ़ेगा तो प्राइस एक दो तीन चार कुछ भी हो सकता है ना, प्राइस तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे। पर अगर कॉल ऑप्शन है, प्राइस बढ़ेगा तो वैल्यू है ना यार, और प्राइस कम हुआ तो काहे का वैल्यू जीरो, तो बस प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। याद रखना इसमें से मैं प्रीमियम माइनस नहीं कर रहा हूं, मैं बात किसकी कर रहा हूं, एक्सपेक्टेड वैल्यू, मतलब तीन महीने बाद की। मैं बात प्रेजेंट वैल्यू की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं एक्सपेक्टेड वैल्यू। अच्छा सर, वैसे तो इससे प्रीमियम का कंपैरिजन नहीं होता, प्रीमियम इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालूंगा तो मैं कहूंगा वो है value of option. Premium minus क्यों नहीं होगा? बात इतनी सी है कि मैं कह रहा हूं मैं प्रीमियम जो दे रहा हूं दूंगा ना यार, उसका छोड़ो, मुझे कितना मिलने वाला है फ्यूचर में, that's it, this is expected value of option. तो कुछ करना नहीं है, ग्रॉस पे ऑफ निकालना और प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना, उसका सम कर देना। क्वेश्चन नंबर फाइव लिखा, equity share of P Q R limited presently हमारे काम का कभी नहीं आता, इसलिए मैं कटी, क्योंकि बार बार ना इस पे निगाहें चली जाती है तो दिक्कत खड़ी हो जाएगी। Market price of share after six month has the following probability, एक सौ अस्सी, दो सौ साठ, दो सौ, और पुट ऑप्शन है प्राइस कम होने से एक्सरसाइज होगा, और स्ट्राइक प्राइस कितना है तीन सौ, तो तीन सौ से कम होगा तो एक्सरसाइज। सर रिटर्न लिखा है, लिख जाने दो कुछ भी यार, मैं बात कर चुका हूं इस मैटर। ओके सर, सर एक सौ अस्सी हुआ तो, तो एक सौ बीस का ग्रॉस पे ऑफ होगा, मुझे नहीं होगा, सामने किसी को भी होगा, जिसको फायदा होगा, जितना इस, इस चीज की वजह से कितना फायदा हो रहा है, चाहे किसी को भी क्यों ना हो रहा, वही तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन है।
सर 260 हुआ तो 40 का पे ऑफ, 280 हुआ तो 20 का, और 320 पे तो इस पे तो एक्सरसाइज ही तो नहीं होगा, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे, this is 30 रुपए का मुझे फ्यूचर में फायदा हो जाएगा। This is expected value of option, ठीक है, ओके, सिंपल है सर। क्वेश्चन नंबर 7 ज्यादा अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 7 देखा, you had purchase a 3 month call option on equity share of Satya limited for premium. Premium कितना, कॉल Option है, पहली बात कॉल Option है, ओके। तो प्रीमियम कितना जा रहा है, प्रीमियम जा रहा है 30। करंट मार्केट प्राइस कितना, 560। करंट मार्केट प्राइस है 560, जो काम नहीं आता है जनरली। और एक्सरसाइज प्राइस है 590। कॉल Option है तो 590 से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज, और प्राइस 540 से 640 तक जा सकता है, इस तरह से जा सकता है उसने बोला, और साथ में प्रोबेबिलिटी भी दिया हुआ है। सर मांग क्या रहा है, सबसे पहले मांगा expected share price at the end of 3 month. Share का एक्सपेक्टेड प्राइस निकालना है तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है नहीं है, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे और एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस निकाल लोगे। ये निकल गया 597, ठीक। पॉइंट नंबर 1 में दिक्कत नहीं। पॉइंट नंबर 2 में लिखा value of call option at the end of 3 month if, if, if exercise price prevails. Important है, एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल, इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब है भैया 3 महीने बाद एक्सरसाइज प्राइस जो है वही मार्केट प्राइस होगा। मतलब 3 महीने बाद मान लो शेयर का प्राइस 590 ही होता है तो जो एक्सरसाइज प्राइस है वही मार्केट प्राइस होगा। काहे का फिर तो Option ही एक्सरसाइज नहीं होगा, फिर तो वैल्यू ऑफ Option जीरो हो जाएगा। एक बार क्वेश्चन में यहाँ ऐसा शब्द लिखा था एक्सपेक्टेड प्राइस प्रीवेल्स, तो उस कंडीशन में वैल्यू ऑफ Option आता 597 माइनस 590। बात समझ रहे हो ना? एक्सरसाइज प्रीवेल का मतलब उस समय क्या होगा प्राइस, उस समय एक्सरसाइज प्राइस भी हो सकता है, उस समय एक्सपेक्टेड प्राइस प्रीवेल लिखता तो फिर मैं 597 माइनस 590 लेता। एक्सपेक्टेड प्राइस प्रीवेल्स नहीं लिखा है, एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल्स लिखा है। ध्यान देना, आईसीएआई आपके साथ खेल खेल सकता है। ओके ठीक है सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आंसर जीरो आएगा, 100% जीरो आएगा। तो इसके बाद क्या बोल रहा है, in case the option is held to its maturity, अगर हम मैच्योरिटी तक Option होल्ड करते हैं तो बताइए एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ कॉल, अब काम हो जाएगा। 590 से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज, तो यहाँ लैप्स हो जाएगा, यहाँ जीरो जीरो जीरो, यहाँ 10 30 50, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करो तो ये आ गया 17 रुपए। ठीक है।
आगे लिखा हुआ है find out the price of the share quoted at stock exchange. Stock exchange में प्राइस क्या कोट किया जाए to get the value of option call option as computed in 3 above. क्या बोला? फाइंड आउट द प्राइस, ऐसा प्राइस बताइए at stock exchange to get the value निकल जाए, वैल्यू निकल जाए मतलब, मतलब मैच्योरिटी को क्रा-, क्या प्राइस हो कि ये जो वैल्यू है, वैल्यू ये हमारा मिल जाए हमको। तो भाई सिंपल सी बात है, यहाँ कितना है 590 से ऊपर जाना चाहिए, 590 से और 17 रुपये वैल्यू है तो एक्सेस कितना हो जाना चाहिए, 607 रुपये हो जाएगा। तो भाई ऐसा है कि वैल्यू जो है वो वैल्यू हमारा मतलब ऑप्शन एक्सरसाइज करने से हमें जो वैल्यू है वो हमको मिल जाएगी, बात खत्म। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था। अ, ऑप्शन स्ट्रेटजी है नहीं, हालाँकि मैंने स्ट्रैगल, स्ट्रैडल, स्ट्रैंगल, स्ट्रीप, स्ट्रैप बहुत कुछ करवाया हूँ, नाम में कुछ रखा नहीं है, आएगा नहीं। अ, एक क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है, ये आता है जनरली क्वेश्चन नंबर 26, ये पक्का पक्का एक बार देखना पड़ेगा अच्छे से। देखा mister P establish the following spread. Spread हालाँकि अलग होता है, खैर मुझे अभी, अ, ये मिस्टर पी ने ना भाई साहब दो काम कर रखे हैं। क्या कर रखा है, परचेस किया one three month call option, three month call option purchase किया, प्रीमियम है साढ़े छः रुपये, एक्सरसाइज प्राइस है 110। मतलब सर ऐसा है कि 110 से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज और प्रीमियम साढ़े छः रुपये गया। इसके अलावा थ्री मंथ पुट ऑप्शन है, एक्सरसाइज प्राइस है 90, मतलब 90 से कम होगा तो एक्सरसाइज और प्रीमियम कितना गया दस रुपये, सॉरी दस रुपये, तो टोटल प्रीमियम गया सर सोलह रुपये पचास पैसे। तो इन्होंने एक स्ट्रेटजी बनाया, हालाँकि इसका नाम स्ट्रैंड, स्ट्रैंगल्स होता है, स्ट्रैंगल ही ना, हाँ स्ट्रैंगल नाम में क्या रखा है सर, स्ट्रैंगल्स नहीं होगा ये तो, ठीक है। हमें नाम में कुछ नहीं रखा कि स्ट्रैंगल है कि स्ट्रैडल है कि स्ट्रीप है, बट एक बात पक्का है कि उसने कॉल और पुट दोनों खरीदा। कॉल कब एक्सरसाइज होगा जब 110 से ऊपर जाएगा, पुट कब खरी-, एक्सरसाइज होगा जब 90 से नीचे जाएगा, और इन दोनों के लिए उन्होंने सोलह रुपये पचास पैसे दे दिया। अभी शेयर का प्राइस क्या चल रहा है, 100। डिटरमाइन प्रॉफिट और loss if the price of Coastal Corporation 100 ही होता है तो, मान लो मैच्योरिटी को 3 महीने बाद शेयर का प्राइस 100 रुपए ही होता है तो, और आपको 1000 शेयर्स में सारा की सारा काम करना।
अगर सौ रुपये ही होता ना तो कॉल एक्सरसाइज होगा ना तो पुट एक्सरसाइज होगा, ना कॉल Option ना पुट Option. जो प्रीमियम गया गया तो सोलह इंटू पाँच सोलह हज़ार पाँच सौ आपकी जेब से गया, क्योंकि टोटल प्रीमियम आप कितना पेमेंट कर रहे हो सर, टोटल प्रीमियम हम पेमेंट कर रहे हैं सोलह हज़ार पाँच सौ। दिख रहा है आपको, ये गया आपका लॉस है सोलह हज़ार पाँच सौ। आगे अगर शेयर का प्राइस सत्तर होता है तो, अगर सत्तर रुपये होता है सर तो पुट एक्सरसाइज हो जाएगा बीस माइनस सोलह रुपये पचास पैसे, तो बीस माइनस सोलह रुपये पचास पैसे, तीन रुपया पचास पैसे इंटू थाउजेंड, तो तीन हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट हो जाएगा। ये यार ये Option आपको आना चाहिए। और सर अगर वन थर्टी एट हो जाए तो कॉल एक्सरसाइज होगा, वन थर्टी एट माइनस एक सौ दस तो ये हो गया अट्ठाईस माइनस कर दो सोलह, twenty eight minus sixteen point five into one thousand, ग्यारह हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट हो जाएगा। सिंपल है, आ सकता है, करना है आपको। Option Pricing part number three और Option खत्म, इसमें टाइम लगेगा ऐसा नहीं। तो Option Pricing, Option Pricing में क्या, Option Pricing में होता क्या है, आ, जो भी असर होता क्या ये मत समझाओ हमें। प्रीमियम एक तो दिया रहेगा, स्टॉक एक्सचेंज से Option खरीदोगे तो एक्चुअल प्रीमियम दिया रहेगा, यस। पर यार जो हम Option खरीद रहे हैं उसके लिए जो प्रीमियम बता रहा है स्टॉक एक्सचेंज वो देना सही होगा कि नहीं होगा, कहीं ये ज़्यादा तो नहीं है। हम मान लो ये हमसे कितना मांग रहा, बारह रुपये प्रीमियम का मांग रहा है, जबकि जो हम Option खरीद रहे हैं उससे तो हमें पाँच छः रुपए का ही फायदा होने वाला। मत खरीदो यार, ये तो ओवर प्राइस्ड है। तो मुझे क्या निकालना, मुझे ये बारह रुपये नहीं निकालना, मुझे ये छः रुपये निकालना है, मुझे ये निकालना, this is value और ये एक्चुअल प्राइस। अगर एक्चुअल प्राइस ज़्यादा है तो ओवर प्राइस्ड, ठीक है सर, ये अंडर प्राइस ओवर प्राइस हमको समझ में आता है। हमें ये निकालना, this is value of Option. और वैल्यू ऑफ Option निकालने के जो तरीके हैं, एक है Binomial Model, ओके सर, दूसरा है पुट कॉल पैरिटी, है नहीं है, बात ही नहीं करूंगा, एक क्वेश्चन है पर करना है कर सकते हैं, मेरे लिए क्लास में करवा रखा है मैंने, अभी यहाँ नहीं करवा रहा हूँ, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सिलेबस में भी पुट कॉल पैरिटी का नामो निशान है, पुट कॉल पैरिटी। BSM करना चाहिए, बाकी बच्चे छोड़ देते हैं, आपको भी छोड़ना है छोड़ दीजिए, आया नहीं है एक जमाने से, पर जो कभी नहीं हुआ वो आपके साथ हो सकता है। बात करते हैं Binomial Model की।
Binomial Model में दो पॉसिबल प्राइस होता। अब सुनो, एक, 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 एक दिक्कत है। दिक्कत ये है कि सर बाइनोमियल के अंदर मैंने आपको बोला था तीन तरीके हैं, एक है Risk Neutral, दूसरा है डेल्टा हेजिंग और तीसरा रेप्लिकेटिंग की तो हम बात ही नहीं करेंगे, रेप्लिकेटिंग काम का नहीं। तो सर Risk Neutral है हमारे लिए काम का और डेल्टा हेजिंग है। यस भाई साहब, जो डेल्टा हेजिंग है ना उसको वो बोलता है बाइनोमियल। पिछला जो एग्जाम है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, अगर बाइनोमियल बोला तो डेल्टा हेजिंग, और सर Risk Neutral के लिए अलग सलग नाम लिखकर बताएगा। टू पीरियड में Two-Period Binomial Model है, उसमें तो Risk Neutral ही लगेगा, उसमें Risk Neutral ही लगेगा। जो सिंगल पीरियड की मैं बात कर रहा हूं उसमें अगर बाइनोमियल आया, पहले हम क्या करते थे, अब मैं कहाँ सर ऐसा क्यों करूं, पहले तो कुछ और बताए थे बेटे, अभी जो सिचुएशन उस हिसाब से बता रहा हूं कि अगर बाइनोमियल आया तो भैया डेल्टा हेजिंग से कर देना। सर मुश्किल है डेल्टा हेजिंग से, हाँ पर क्या करेंगे, या तो Risk Neutral साफ साफ लिख कर दे देगा, क्योंकि पिछले अटेम्प्ट में ऐसा ही हुआ है कि उसने वैल्यू ऑफ Option दो तरीके से बोला है, Risk Neutral as per Risk Neutral approach, as per Binomial Model. हालांकि Binomial Model का ही तो है Risk Neutral. खैर मुझे अभी यहाँ डिस्कशन नहीं करना, मैं आपको काम काम की बात बता रहा हूँ, मैं क्या आईसीएआई से लड़ाई करते बैठूंगा। बात करते हैं Risk Neutral Probability Approach, बिल्कुल सिंपल है, इस पे सीधा टू पीरियड वाला करवाऊंगा। तो बात पहला आप निकालोगे Risk Neutral Probability, formula है P is equal to R minus D U minus D. ये सर क्वेश्चन के साथ में समझ में आएगा। बाइनोमियल ट्री बनाना है बनाओ, पर बना लोगे तो ज़्यादा अच्छा है। और फिर वैल्यू ऑफ Option निकालो, कॉल Option का वैल्यू और पुट Option का वैल्यू, बिल्कुल सिंपल है। एक क्वेश्चन लूंगा, उस क्वेश्चन एग्जाम्पल एग्जाम्पल नहीं कर रहा हूँ, एक क्वेश्चन लूंगा, उस क्वेश्चन से समझाऊंगा। हालांकि इसको मैं और डिटेल में, ये टू पीरियड में तो यही चलेगा, Two-Period Binomial Model के दो क्वेश्चन करूंगा, उसमें तो मैं इसका यूज करूंगा ही करूंगा आराम से। Question नंबर 11 कर लेते हैं। तो लिखा है Sumana want to buy share of, uh, E I L which has, share का प्राइस 411 भी हो सकता, 592 भी हो सकता। इन दो प्राइस से पता लग रहा है कि ये Two-Period Binomial Model है। अभी शेयर का प्राइस कितना चल रहा है, 421, ठीक है। अब सवाल ये है सर कि शेयर का प्राइस 421 से 592 भी हो सकता है, उसको मैं नाम दे रहा हूँ यू। 592 डिवाइडेड बाय 421 तो ये आ गया 1.406। क्या कहना चाहता है, आज के प्राइस से एक साल बाद या एक महीने बाद जो भी हो उसका प्राइस कितना हो सकता है, 1.40, बढ़ भी सकता है या फिर डाउन भी हो सकता है 0.976। इसको मैंने नाम दिया यू, इसको नाम दिया डी, ठीक है।
हाँ, ब्रोकर इन्फॉर्म दैट कि शेयर जो है वो 522 हो सकता है, ठीक है। आगे so that he should buy a 1 month call option, 1 month call option खरीदना चाहते हैं। In order to prudent in buying the call share price should be more than at least 522। मतलब सर ये एक्सरसाइज प्राइस हो सकता है, हो सकता है जरूरत पड़ने पे। Uh, could not be help growth, कम से कम 522 होना चाहिए, वो बोल रहा है 522 से ऊपर होगा तो मतलब ये एक्सरसाइज प्राइस हो सकता है जरूरत पड़ने पर। Uh, उन्हें अनसर्टेनिटी, ये काम कीजिए। She wants to know the probability of attaining the share price 592, 592 price होने की क्या प्रोबेबिलिटी है, मतलब Risk Neutral Probability मांग रहा है आपसे। और रिस्क फ्री रेट 3.60%, अगर कुछ ना लिखा तो हम पर एनम मानते थे, पर इस क्वेश्चन में नहीं मानेंगे क्योंकि ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है तो ये जब दिया है वैल्यू तो वो मान के चलो कि एक महीने का ही रेट है, ठीक है। तो बाकी क्वेश्चन में भी एप्लीकेबल होगा क्या नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले आर और आर ये दे दिया 1.037, और मैंने आपको प्रोबेबिलिटी निकालने का फॉर्मूला बताया था, ई आर टी या R minus D U minus D. R है डी निकाला, यू है डी निकाला, तो ये आ गया प्रोबेबिलिटी। उसने वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन वगैरह नहीं मांगा तो हमने नहीं। तो सर Risk Neutral Probability से यार प्रैक्टिस तो करवाओ ना यार, करवा रहा हूँ ना भाई। Two-Period Binomial Model में हम उसी से प्रैक्टिस कर रहे हैं, Two-Period Binomial Model. सर इसमें क्या करते थे, ये पूरी की पूरी कहानी क्या है? कहानी ये है कि हम कहते हैं कि दो ही पॉसिबल, बाइनोमियल का मतलब वही होता है sir, delta hedging, delta hedging भी करवाऊंगा, रुक जाओ पहले Risk Neutral वाला काम खत्म कर रहा हूं। तो हम ये कहते थे कि दो ही तो पॉसिबल प्राइस हो सकती है मैच्योरिटी को, बिल्कुल अगर दो ही पॉसिबल प्राइस हो सकती है, और ठीक है भैया मान लिए कि दो ही हो सकती है, पर ऐसा कहां लिखा है कि मैच्योरिटी को ही एक्सरसाइज होगा? एक ऑप्शन आता है अमेरिकन ऑप्शन, एक होता है यूरोपियन। यूरोपियन ऑप्शन हमेशा मैच्योरिटी को ही एक्सरसाइज होता है, एग्री, पर अमेरिकन ऑप्शन तो बीच में भी तो एक्सरसाइज हो सकता है, तो हम, हम मैच्योरिटी तक का वेट क्यों करें, हम बीच में भी तो एक्सरसाइज कर सकते हैं। यस, तो फिर हमको ये मानना पड़ेगा कि यार कभी भी एक्सरसाइज कर सकते, तो डेली दो प्राइस हो सकता है, डेली तो बहुत लंबा कैलकुलेशन हो जाएगा, इसलिए हमने ना पूरा मान लो यार 6 महीने हैं, मान लो 6 महीने हैं, तो 6 महीने में हम सोच कर देख रहे हैं कि यार 3 महीने बाद भी तो एक्सरसाइज कर सकते हैं, चलो 3 महीने बाद अगर एक्सरसाइज करने का सोचेंगे तो क्या वैल्यू होगा। अमेरिकन ऑप्शन में जनरली इसका यूज होता है Two-Period Binomial Model का, अमेरिकन में यूज होता है, ठीक है। हालांकि इंस्टीट्यूट है, तो एक क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन करवाऊंगा, मैंने कहा ना अच्छे से करवाऊंगा। क्वेश्चन नंबर 14 पढ़े।
यस सर, देखा consider a 2 year call option, ठीक है, कॉल ऑप्शन है, 2 ईयर है, 2 ईयर, स्ट्राइक प्राइस है 50, ठीक है भाई 50, और करंट मार्केट प्राइस भी 50 है, किस्मत देख लो, करंट मार्केट प्राइस भी 50 है, एस, इसको एस बोलते हैं, करंट मार्केट प्राइस को S. Assume that there are 2 time period of 1 year, 2 साल है तो 1 ईयर 1 ईयर, ठीक है। प्राइस जो है वो 20% से अप होगा डाउन होगा, मतलब पहले साल अभी 50 है ना, 20 से अप 20 से डाउन, फिर 20 से अप 20 से डाउन, ठीक है। Using binomial option model calculate the probability of price moving up and down and also draw a two-step binomial tree. Tree भी बनाना है हमको और आपको पे ऑफ भी बनाना है ईच नोट पर, ठीक है। पहला काम क्या है, पहली बात समझ लो कि Two-Period Binomial Model आएगा तो हमेशा Risk Neutral ही लगेगा, उसमें हमको डेल्टा हेजिंग सोचना ही नहीं। पहला काम होगा कि आप बाइनोमियल ट्री बनाइए। 50 यहाँ लिखा, ठीक है सर, ओके, 50 हमने यहाँ लिख दिया, 50 यहाँ लिख दिया, ठीक है। अब 20% अप 20% डाउन, ये एक साल में, और फिर, फिर 20% अप 20% डाउन, फिर 20% अप 20% डाउन, यहाँ तक ठीक है। पहला काम ये होगा। एक्सरसाइज प्राइस कितना है, 50। पहला काम क्या होगा, ध्यान से समझना सर। पहला काम होगा नोट का नाम लिख देना। इसको मैंने ए लिख दिया, इसको बी लिख दिया, इसको सी लिख दिया, इसको डी लिख दिया, इसको ई लिख दिया, इसको एफ लिख दिया। आप 1 2 3 4 5 भी लिख सकते हो। अब कभी भी बैकवर्ड इधर से चलना है, बैकवर्ड कैलकुलेशन होगा, पीछे से चलना है हमको। सबसे पहले यहां देखो, अगर 72 होता, अगर 72 होता क्या ऑप्शन एक्सरसाइज हो जाता, कॉल ऑप्शन हो जाता तो 22 रुपए का ग्रॉस पे ऑफ मिलता। अगर 48 हो जाता तो ऑप्शन लैप्स हो जाता 0। अगर 32 हो जाता तो ऑप्शन लैप्स हो जाता यहां भी 0। यहां तक ठीक है, ओके सर। सर अगर 60 हो जाता, हम यहां तो एक्सरसाइज कर ही सकते, हम यहां भी तो एक्सरसाइज कर सकते ना। हाँ, हमने कहा छोड़ो ना यार, छोड़ो दूर की बात, अगर 6 महीने एक साल बाद एक्सरसाइज करना होता और हम करते तो बोलो हमें ग्रॉस पे ऑफ कितना मिलता सर, 10 रुपए मिलता। अब समझ नहीं, अब यहां है, ये एक नोड है, ये एक नोड है और ये एक नोड है, और हमें इन नोड्स के लिए वैल्यू निकालना। अब समझने की कोशिश करना, यहाँ खेल है।
हाँ सर समझाओ क्या खेल है, अब सुनना ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ मैं यहाँ खड़ा खड़ा सोच रहा हूँ, मैं यहीं से सोच रहा हूँ, वहाँ कहाँ, मैं यहाँ से सोच रहा हूँ कि अगर यहाँ प्राइस हो जाता है साठ, साठ हो सकता है, तो यार दस रुपये अगर यहीं एक्सरसाइज कर लेता हूँ तो मुझे दस रुपये मिलेगा मिलेगा। पर मैं सोच रहा हूँ अगर मैं आगे जाता हूँ, अगर मैं यहाँ एक्सरसाइज नहीं करता हूँ, यहाँ नहीं करता हूँ, मैं आगे जाता हूँ तो कितना मिलेगा। It means पहले क्या कर रहा हूँ मैं, पहले मैं यहाँ का ग्रॉस पे ऑफ निकाल रहा हूँ जिसको मैं इंट्रिंसिक वैल्यू बोल सकता हूँ, और फिर मैं इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालूँगा। यार बाईस भी मिल सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सिक्स फाइव, जीरो भी हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री फाइव, और उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं और फिर कंपैरिजन करेंगे, क्योंकि अमेरिकन ऑप्शन में आपको कंपैरिजन करना है कि हमें यही एक्सरसाइज करना है इस पर कि हमें आगे जाना है। तो देखो मैंने कैसे किया। सबसे पहले पहला काम है Risk Neutral Probability, और Risk Neutral Probability आप निकाल सकते हो। और Risk Neutral Probability ध्यान से देखना, Risk Neutral Probability का फॉर्मूला क्या है sir? Sir R minus D और यू माइनस डी। आर का मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट और rate of risk free rate of interest कितना दिया सर? छः परसेंट दिया है, तो one point zero six minus बीस परसेंट नीचे point eight zero, one point two zero minus point eight zero. इस तरह से Risk Neutral Probability से हमने प्रोबेबिलिटी निकाला और वो आ गया पॉइंट सिक्स फाइव। इधर पॉइंट सिक्स फाइव लिखा, इधर पॉइंट थ्री फाइव लिखा, इधर भी उतना ही आएगा क्योंकि ये भी या तो बीस परसेंट से ऊपर जा रहा है या तो बीस, या तो फैक्टर आएगा वन पॉइंट टू और इसमें डी में आएगा पॉइंट एट। ठीक है सर, ये काम हो गया। इसके बाद क्या होगा? इसके बाद ये जो दस रुपये है, अब मैं नोट बी के लिए काम कर रहा हूँ, ये समझना जरूरी है अच्छे से। नोट बी के लिए सर बाईस भी मिल सकता है, जीरो भी मिल सकता है, और उसका मैंने प्रेजेंट वैल्यू निकाला, इसको मैंने नाम दिया present value of expected pay off thirteen point four nine. इसका मतलब यार अगर मैं यहाँ से आगे जाता हूँ तो मुझे थर्टीन पॉइंट फोर नाइन मिलेगा, और अगर मैं सर यहीं एक्सरसाइज कर लेता हूँ तो मुझे दस मिलेगा। क्या है मेरे पेपर की वैल्यू, यहाँ क्या है, यहाँ क्या है, इस नोट पे क्या है? कोई मुझसे दस रुपए में मांगेगा मैं थोड़ी दूँगा, क्योंकि मुझे तो इतना मिलने वाला है ना यार। तो this is, this is value of paper, this is value of option thirteen point four nine. जो भी हायर आएगा, जो भी हायर आएगा वो हमारे लिए एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन हो जाएगा। जीरो जीरो और जीरो तो ये तो जीरो ही आएगा, ठीक। नहीं ये, ये वाला नहीं है, सॉरी, ये है जीरो।
ये वाला जीरो, ये तो जीरो ही आएगा। अब नोड ए के लिए, अब नोड ए के लिए बात समझना यहाँ ध्यान से। तो नोड ए के लिए वैल्यू क्या आएगा, नोड बी पे मेरा वैल्यू क्या था सर, नोड बी पे 13.49, यहाँ कितना जीरो, तो 13.49 into point six five, zero into point three five, और प्रेजेंट वैल्यू से निकालोगे तो आ जाएगा 8.272। मेरे ख्याल से this is value of option 8.27 हो जाएगा। एक और क्वेश्चन देखते हैं, Question number 13, Question नंबर 13 देखें कैसा लिखा, यहाँ भी टू ईयर ट्री दे रखा है, ट्री बनाकर दे दिया, यहाँ 100 है, यहाँ 108 है, यहाँ 95 है, यहाँ 116, 102 है और 96 है। तो सर इसके लिए हमको सब निकालना पड़ेगा, हाँ वो देखते हैं। और साफ-साफ लिखा है कौन सा Option है, अमेरिकन कॉल Option, ठीक है। और स्ट्राइक प्राइस कितना दिया, 98, और Option कौन सा, कॉल Option है, तो सर 98 से ऊपर जाएगा तो Option एक्सरसाइज होगा। करंट मार्केट प्राइस 100 दिया है, वो तो लिखा ही है हमने 100, और 5% रिस्क फ्री रेट है और उसका फैक्टर दिया, दिया है, अ, कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग 1.05127, ठीक है। कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग का ये दिया रहता, नहीं दिया होगा तो सर कैसे निकालेंगे वो मैं बता दूँगा ना यार, पता है आपको। Two time period of probability निकालना, सबसे पहला काम क्या है मालूम है, ये बाइनोमियल ट्री अपनी कॉपी में बनाओगे, ये बनाया मैंने। अब एक काम करता हूँ, मुझे ये मालूम है तो सर इससे क्या निकल जाएगा, 108 डिवाइडेड 1.08 यू निकल गया सर, और सर ये 95 है, इससे डी भी निकल गया, और आर तो हमको मालूम है, तो R minus D U minus D, तो सर प्रोबेबिलिटी निकल गया 0.78 0.22। ऐसे इसका भी निकालोगे तो उतना ही आएगा, एक एक सौ सोलह पॉइंट सिक्स फोर डिवाइडेड बाय एक सौ आठ, तो उतना ही आएगा ये पॉइंट सेवन एट। तो प्रोबेबिलिटी हमने निकाली है, पहले नंबर पे वही मांगा था, ठीक है। दूसरे नंबर पे मांगा है एक्सपेक्टेड पे ऑफ निकालना है दो डेसिमल प्लेसेस तक। अब ध्यान से समझना, यहाँ से खेल है, 98 से ऊपर जाएगा तो Option एक्सरसाइज होगा। कभी भी हमें बैक कैलकुलेशन से करना है, पहले ईयर 2 से करना है, ठीक है। ओके सर, 116 होगा तो क्या Option एक्सरसाइज होगा? यस, 18.64। सर 102 होगा तो भी Option एक्सरसाइज होगा 4.60, और 90.25 होगा तो भी Option एक्सरसाइज होगा 0। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या?
अब हमें नोड टू के लिए वैल्यू निकालना है, तो अब हम यहाँ अब बताना स्टार्ट करेंगे नोड टू के लिए। सबसे पहले present value of expected pay off निकालेंगे, अठारह point six four into point seven eight, four point six zero into point two two और उसका प्रेजेंट वैल्यू, तो ये आ गया फोर्टीन पॉइंट सेवन नाइन। और सवाल ये है आगे ना जाए यहीं एक्सरसाइज करे तो एक सौ आठ यहाँ दस रुपये का पे ऑफ दिख रहा है, तो भाई जो भी हायर है तो आगे जाने में ही फ़ायदा है। यहाँ के लिए वैल्यू कितना आ गया फोर्टीन पॉइंट सेवन नाइन, यहाँ के लिए value four point six into point seven zero into point two two, तो उससे निकाला तो ये आ गया थ्री पॉइंट फोर वन। और यहाँ एक्सरसाइज करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, ज़ीरो मिलेगा, तो सर आगे जाने से फ़ायदा है। यस, तो यहाँ के लिए वैल्यू कितना आ गया three point four one. Okay sir, अब इसके बाद क्या करना, fourteen point seven nine into point seven eight, three point four one into point two two और इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो this is value of option. मुश्किल नहीं है, सीरियसली बता रहा हूँ, बस वही है कि थोड़ा समझने में टाइम लगता है पर हो जाएगा ही। वो प्रैक्टिस किया है यार इसकी, ऐसा नहीं है कि आज ही हम पहली बार कर रहे हैं। ठीक है सर। Question number 16, mister Dayal वाला क्वेश्चन है डेल्टा हेजिंग का, तो डेल्टा हेजिंग हमको करना पड़ेगा, डेल्टा हेजिंग देखना भी पड़ेगा। देखें, यस, क्या लिखा हुआ है, लिखा A B limited equity share अभी क्या प्राइस चल रहा है, पाँच सौ, ठीक है सर, फाइव हंड्रेड प्राइस चल रहा है। एन इन्वेस्टर इज इंटरेस्टिंग, कोई इन्वेस्टर है वो परचेस करना चाहता है ए बी का शेयर और इन्वेस्टर को लग रहा है कि सत्तर परसेंट चांस है कि प्राइस बढ़ेगा और बढ़ के कितना हो जाएगा छः सौ पचास, और तीस परसेंट चांस है कि शेयर प्राइस गिर के कितना हो जाएगा चार सौ पचास। मतलब सर प्राइस छः सौ पचास भी हो सकता है, प्राइस चार सौ पचास भी हो सकता है। आगे क्या लिखा हुआ, there is a call option और कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज प्राइस है पाँच सौ पचास। अब एक बात बताओ, पाँच सौ पचास, प्राइस छः सौ पचास और कौन सा ऑप्शन है कॉल। अगर प्राइस छः सौ पचास हो गया तो सौ रुपये, भाई मेरे ऑप्शन का वैल्यू तो सौ हो जाएगा, फायदा। और प्राइस चार सौ पचास हो गया तो यार वो ऑप्शन किसी काम का नहीं रहेगा, जीरो। मतलब सर प्राइस के चेंज होने से ऑप्शन की वैल्यू में भी चेंज हो रहा है। यस, इसी को तो डेल्टा बोलते हैं।
प्राइस के चेंज होने से Option की वैल्यू में चेंज हो रहा है। अगर प्राइस कम होता है तो ये जीरो और 650 होता है तो सर वो टाइम्स में निकल सकता है कि यस प्राइस के चेंज होने से Option की वैल्यू में कितना चेंज हो रहा है, दिस इज डेल्टा, और वो आ गया पॉइंट फाइव। ठीक, ओके सर, तो डेल्टा आ गया पॉइंट फाइव। इसमें कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं है सर, पॉइंट फाइव आ गया। अब आगे चलें, यस, डेल्टा पॉइंट फाइव का एक मीनिंग क्या है कि यार शेयर एक रुपया से चेंज होगा ना, एक रुपया से बढ़ेगा शेयर तो Option का वैल्यू पचास पैसे से बढ़ेगा। रफली लैंग्वेज है, हमारे क्वेश्चन के लिए लैंग्वेज क्या है डेल्टा हेजिंग में? क्वेश्चन का लैंग्वेज ये है कि जब भी डेल्टा आया पॉइंट फाइव, इसका मतलब है कि अगर हम एक कॉल Option राइट कर रहे हैं तो हमें बदले में कॉल Option राइट किया, सुनना ध्यान से, हैचिंग क्यों बोलते हैं, कॉल Option राइट किया, डर किस बात का, राइट किया हूं मैंने, राइट सर, सामने वाला Option एक्सरसाइज कर लेगा, कब? जब प्राइस बढ़ेगा। तो भैया वो प्राइस बढ़ेगा तो टेंशन तो प्राइस बढ़ने का है ना, तो यार शेयर खरीद के रख लो ना, बढ़ता है तो बढ़ जाए, हमने तो शेयर खरीद के रखा है। तो उसको जो आपने राइट किया ना कॉल, उसको हेज करने के लिए आपने आधा शेयर खरीद के रखा हुआ है। पॉइंट फाइव का मतलब आप कितना शेयर खरीदेंगे सर? राइट ही होगा कि राइट ही होगा भैया, लिख लो, राइट ही होगा sir, right. Okay sir, right किया वन कॉल और बाई किया हमने पॉइंट फाइव शेयर। यहां तक कोई दिक्कत नहीं सर। कैश इनफ्लो निकालते हैं मैच्योरिटी को, ओके सर, कैश इनफ्लो क्या होगा? अब अगर आपने ये काम कर रखा तो मैच्योरिटी को कैश इनफ्लो क्या हो सकता है? कैश इनफ्लो निकाल रहा है इसलिए निकाल रहा है, मैं देखना चाहता हूँ अगर मैं ये पोर्टफोलियो बनाता हूँ, इसको बोलते हैं रिस्क फ्री। उसने बोला है if the investor wants a perfect hedge, perfect hedge, तो बताइए कॉम्बिनेशन बताइए शेयर और Option का, तो हमने कॉम्बिनेशन बता दिया, राइट करेंगे वन कॉल और बाई करेंगे पॉइंट फाइव शेयर, ठीक है। दूसरा वो बता रहा है कि बताइए कि इन्वेस्टर का जो पोजीशन है मैच्योरिटी पर वो आइडेंटिकल कैस किस तरह से होगा, तो वो बताने की हम कोशिश कर रहे हैं कि मैच्योरिटी को चाहे शेयर का प्राइस कुछ भी क्यों ना हो रहे, हमें कैश इनफ्लो उतना ही होगा, वो मैं बताना चाह रहा हूँ। शेयर का प्राइस 650 भी हो सकता है, 450 भी, दो ही पॉसिबल प्राइस है। ओके, ध्यान से समझना मेरी बात को। अगर 650 हुआ तो क्या सामने वाला पर्सन कॉल Option एक्सरसाइज कर लेगा? यस। अगर वो कॉल Option एक्सरसाइज करेगा तो मुझे देना पड़ेगा, मेरे जेब से गया 100।
और जो शेयर है वो भी तो बेचेंगे ना यार, आधा शेयर 650 इंटू आधा, 650 इंटू पॉइंट फाइव, तो सर 325 रुपये हमें शेयर के रूप में मिल जाएगा, शेयर का पैसा मिल जाएगा। तो सर 325 मिला, 100 गया, मतलब यार हम लोगों को ना, हाँ हम लोगों को 225 रुपये मिलेगा एक साल, अ, जो भी पीरियड है उसके बाद। सर अगर 450 हो जाता है तो कोलैप्स हो जाएगा, और जो शेयर उसको बेचेंगे तो भी, मतलब यार कैश इनफ्लो हमें कितने महीने बाद, 3 महीने बाद किसी भी हालत में 225 रुपया मिलेगा, किसी भी हालत में। आज शेयर खरीदने के लिए मेरे पास से जा कितना आ रहा है सर, पाँच सौ, five hundred into point five. आज शेयर का प्राइस कितना है, 500। सर 500 और आधा शेयर खरीदना पड़ा सर, आज तो 250 जा रहा है ना सर, आज तो 250 जा रहा है और 225 मुझे मिलने वाला है 3 महीने बाद। तो सर ये तो घाटे का सौदा है। भैया घाटे का सौदा नहीं है, सुनो मेरी बात सुनो। तो सर क्या बेवकूफी है, 225 बेटे बदले में आप जो कॉल ऑप्शन राइट करें उसके लिए प्रीमियम भी तो वसूल करोगे, तो बताओ कितना वसूल कर लो कि आप जीरो हो जाए, ब्रेक के बना चाहे। बात समझ में आ रही है? यस सर 250 आज जा रहा है, बिल्कुल 225 मिलेगा, हाँ, पर सर ये तो जो मिलेगा ये तो 3 महीने बाद मिलेगा, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू करेंगे फिर हम। यस, हमें कितने पैसों की और जरूरत है, but that's it, this is value. Sir 5% लिखा है, यस, तो 5% लिखा है तो 3 महीने का लेंगे बेटे। ये एक क्वेश्चन में ध्यान रखना, ये 5% 3 महीने का ही है, ये पर एनम नहीं है, डिवाइडेड बाय 1.05 कर, ठीक है। तो सर इतना पैसा लगेगा आज शेयर खरीदने में, इतना तो हमें चलो मिल जाएगा, तो बचा हुआ हम प्रीमियम के रूप में वसूल करेंगे सामने वाले से। This is value of call. हो जाएगा, हो जाएगा सर, ठीक है। आगे लिखा expected, sorry, expected return on option बोल रहा है, मतलब क्या पूछना चाह रहा है, यहाँ पिक्चर दूसरी हो जाएगी। बोलो आज आपको कितना प्रीमियम देना पड़ेगा ऑप्शन खरीदने के लिए, 35.71। अगर मैं इन्वेस्टर होता तो मुझे आज कम से कम सामने वाला जो कॉल ऑप्शन राइटर है वो 35.71 तो मुझसे मांगेगा ही मांगेगा। अब मुझे क्या लग रहा है, मुझे ये लग रहा है यार देखो प्राइस 650 भी हो सकता, 450 भी हो सकता। 650 हुआ तो 100 का फायदा, 450 हुआ तो 0 का फायदा। और मुझे क्या प्रोबेबिलिटी लग रही है, वो प्रोबेबिलिटी यहाँ दिया है 70% और 30%, तो 100 का भी फायदा हो सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.70। तो यार मेरे हिसाब से अगर मैं ऑप्शन खरीदता हूं तो मेरा 3 महीने बाद मुझे 70 रुपया मिलेगा। आज लगा कितना आ रहा है, 35। अगर आप इन्वेस्टर हो, अगर आप कॉल ऑप्शन खरीद रहे हो तो।
तो भाई एक काम करो, आपको रिटर्न जो हो रही है ना वो 96.02% हो रही है। यहाँ डाउट लेने का सेंस नहीं है कि इस पे बहुत सारी बहस हो चुकी है कि ये इसके एंगल से, ये इसके एंगल से, ये राइटर के एंगल से सोच रहा है या बायर के एंगल से, ये सब डिस्कस हो चुका है। चले जी आगे, यस, अब आ गए हम BSM पर। लास्ट टॉपिक है Option का। BSM जो है ना बहुत सारे बच्चे छोड़ते हैं, रिस्क ले लो, पर मुझे पर्सनली ऐसा लगना चाहिए कि चलो पुट कॉल पैरिटी तो बात समझ में आता, BSM छोड़ने का मतलब नहीं बना। अब BSM में एक्चुअल में वैल्यू कैसे निकाला जाता है, सिंपल सी बात है, स्टॉक कॉल Option है ना यार, तो यार प्राइस बढ़ना चाहिए, तो सर स्टॉक के प्राइस में से एक्सरसाइज प्राइस माइनस कर देते हैं, बस बस स्टॉक का प्राइस कब का लेते, आज का, तो एक्सरसाइज प्राइस आपका कब का है, बात का, तो उसका हम प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते हैं। मतलब सीधी सी बात है, ए जीरो माइनस प्रेजेंट, बस यहाँ हमें प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, जिसका नाम है एन डी वन और एन टू, ठीक है, ओके। और पुट के लिए क्या हो जाएगा सर, पुट के लिए कुछ नहीं हो जाएगा, पुट के लिए की बात करूंगा तो फॉर्मूला रिवर्स हो जाएगा, बस डी टू यहाँ माइनस डी टू हो जाएगा, वो मैं पुट का समझा देता हूँ। दिक्कत क्या है बच्चों को सर, डी वन और डी टू निकालने में दिक्कत है, पर इतना भी दिक्कत नहीं है भाई, इससे बड़े बड़े फॉर्मूले याद किए तो। और ये मैंने आपको बताया भी था कि ये फॉर्मूला एक्चुअल में क्या है, X minus mu divided by standard deviation, इसी से ये डिराइव हुआ है, मैं ये डिस्कस कर चुका हूँ आपसे। तो sir L N S zero by A, S zero by A का मतलब इसको मैं एक्स बोल रहा हूँ सर, एक्स मतलब, मतलब रिटर्न बोल रहा हूँ कि यार एक्सरसाइज प्राइस से स्टॉक प्राइस ज्यादा होगा तो कितना परसेंटेज ज्यादा है, ठीक है सर। खैर मैं फिर लॉजिक समझाने में क्यों लगा हूँ, मुझे तो रिवीजन करवाना। तो और यहाँ क्या जाएगा, यहाँ जाएगा आर और यहाँ जाएगा पीरियोडिकल स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। और डी टू कैसे निकालेंगे, D one minus periodical standard deviation, बस इतना सा है। क्वेश्चन करते हैं भाई साहब, ये वाला क्वेश्चन कम से कम ये वाला क्वेश्चन आप देखकर चले जाइएगा please, request. From the following data for certain stock find the value of call option, <clears throat> ठीक है सर। तो प्राइस ऑफ स्टॉक नाउ दे रखा है, आज का प्राइस दिया है अस्सी रुपये, एक्सरसाइज प्राइस दिया है सेवेंटी फाइव, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है पॉइंट फोर, ठीक है, और पीरियड छः महीने मतलब पॉइंट फाइव ईयर्स, और आर दिया बारह परसेंट, और ये एरिया दिया, बस एरिया में याद रखना हमको इसमें क्यूमुलेटिव एरिया देखना है। ये जो दे दिया area of the left और राइट, मतलब tail area, one tail area, one tail area दिया है हमें, वन टेल नहीं देखना, हमें क्यूमुलेटिव एरिया देखना होता है।
और साथ में ये दिया, एल एन भी दिया है, एल एन ये भी निकाला जाता है, ये आपकी कॉपी में लिखा होगा। सबसे पहला काम सर, सबसे पहला काम है हम डी वन और डी टू निकाल लेते हैं। सबसे पहला काम है डी वन और डी टू। तो बात करते हैं D one, S zero by A, तो अस्सी बाई पचहत्तर लिया मैंने, अस्सी बाई पचहत्तर, ठीक है, प्लस ये बारह परसेंट है, याद रखना यहाँ बारह ही लिखना, ट्वेल्व ही लिखना, गड़बड़ मत कर देना, पता लगा उसको पीरियोडिकल कर दिया आपने। और स्टैंडर्ड डेविएशन पॉइंट फोर है, इसका स्क्वायर लगाओगे डिवाइडेड बाय टू, और यहाँ जाएगा पीरियड टाइम, और ये तो पीरियड, पीरियोडिकल स्टैंडर्ड डेविएशन आपको लेना है। इसको डिवाइड करने से एल एन आ गया, और इसमें ज़्यादा कुछ मुझे करवाना ही नहीं है यार इसमें, और एल एन का वैल्यू दिया zero point zero four four six, तो उस हिसाब से मैंने यहाँ ले लिया, और इसके हिसाब से ये निकल गया, क्या निकला, डी वन, और डी टू तो आराम से निकल गया, डी वन माइनस ये, ठीक है सर। अब जो एरिया देखना है ना, हमको देखना होता है इधर का एरिया, बात समझ रहे हो, मुझे हमेशा क्यूमुलेटिव एरिया देखना होता है, माइनस आया तो फिर टेल एरिया ही देखना पड़ेगा, पर मुझे तो क्यूमुलेटिव एरिया देखना है। और क्या देखना, point five eight two zero, point five eight two zero. अब दिक्कत क्या है इसमें, दिक्कत ये है कि ये वाला एरिया दिया हुआ है सर, वन से माइनस कर लेंगे, यस वन से माइनस करके काम कर सकते हो, या फिर बाद में वन से माइनस कर सकते हो। हमने क्या किया, पहले नॉर्मल निकाल लिया, जो दिया वन से माइनस नहीं किया, पहले हमने टेल एरिया ही निकाल लिया। हमें कौन कौन सा वैल्यू दिया, पॉइंट फाइव फाइव का वैल्यू दिया हुआ है क्वेश्चन में, यस सर, पॉइंट फाइव फाइव का पॉइंट टू नाइन वन टू और पॉइंट सिक्स जीरो का point two seven four three. इसकी मदद से हमने निकाल लिया पॉइंट टू एट जीरो थ्री। पर ये कौन सा है सर, ये वाला एरिया निकला, जबकि हमको चाहिए ये, तो वन से माइनस करने पे ये आ गया, दिस इज डी वन। बाकी इंटरपोलेशन आपको आता है। और ऐसे ही हमने क्या निकाला होगा, डी टू निकाला है, ठीक है सर, ये भी बात समझ में, डी वन हो गया, डी टू हो गया। अब डी वन और डी टू निकाल के यहाँ बस पुट कर दिया, D one D two. Exercise price का प्रेजेंट वैल्यू वो दे रखा है, उसके हिसाब से वैल्यू निकाला। अगर मैं कहूँ कि यार इस क्वेश्चन, ये जो BSM है ना उसमें ज़्यादा है नहीं है, कॉन्सेप्ट है तो उतना डिटेल में हम जा ही नहीं सकते। अल्टीमेटली हमको ये लास्ट टाइम पे तो याद ही रखना पड़ेगा फॉर्मूला, तो ये वाला फॉर्मूला देखकर चले जाओगे, ठीक है। Question number twenty three, twenty three sir speed से क्यों चल रहे हो BSM में, क्योंकि इसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता, एक्सप्लेन करना तो बाकी रिवीजन वीडियो है, <laughs> मेरे तो रेगुलर वीडियो भी डले हुए। The share of TIC are currently price, इसको मैं क्यों करवा रहा हूँ मेरी बात समझ रहा।
415 दिया हुआ है, ठीक है। Option कौन सा है? कॉल। और एक्सरसाइज प्राइस कितना है? 400। आर एफ दिया है 5% और स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है 22%, ठीक है, सब तो दिया है। इस एजम्पशन से आप, अ, वैल्यू निकालिए, अगर 25 रुपये है प्राइस तो बताइए, और डिविडेंड कोई भी डिक्लेयर नहीं कर रहा है, तो मेरे ख्याल से ये वाला तो मैंने करवाया है। तो इस क्वेश्चन में कोई खास बात आई थी क्या? कुछ खास बात आई थी क्या? कोई खास बात नहीं थी। ये आंसर पॉइंट नंबर 1 में कुछ बात ही नहीं थी, तो पॉइंट नंबर 1 का आंसर आ गया 29.42 और एक्चुअल प्री प्रीमियम कितना है 25, तो ये अंडर प्राइस है भैया, 25 रुपया में Option मिल रहा है तो प्लीज़ खरीद लीजिए। ओके सर, मैं ये क्वेश्चन क्यों करवा रहा था? वो इसलिए करवा रहा था, अब ध्यान से समझना। वो बोला फिर से कॉल Option का वैल्यू निकालिए, बस इतना कि करंट मार्केट प्राइस जो आप ले रहे थे ना 415 की जगह 380 ले लेना। अब बस आपको एक बात याद रखना, जब आप यहाँ 380 ले रहे हैं तो आपका डी वन माइनस में आ गया। अगर डी वन माइनस में आ गया, डी वन माइनस में आ गया, डी वन ये है माइनस में मतलब इधर आ गया, इधर, तो फिर आपको टेल एरिया ही लेना है। अगर माइनस में आता है तो आपको टेल एरिया लेना है, बॉडी नहीं लेना। नॉर्मली बॉडी लेते हैं, पर अगर, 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 अगर तो वन साइड एरिया लेना, दैट्स इट, ठीक है। मतलब अगर टेबल में टेल एरिया दिया होगा तो जैसे है वैसे उठाकर ले लेना, इसलिए ये करवाने की कोशिश कर रहा। तीसरा है कि यार ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, अगर 408 प्राइस है और डिविडेंड है 10 रुपए जो कि 2 महीने में मिलने वाला, तो इस 408 को आपको एडजस्ट करना पड़ेगा इस प्राइस को। बात समझने की कोशिश करना। अगर BSM में इस तरह से डिविडेंड दिया हुआ, डिविडेंड का अमाउंट दिया हुआ है, तो इस 408 में से 10 रुपया का प्रेजेंट वैल्यू माइनस कर देना, एक्स डिविडेंड प्राइस लोगे। सर क्यों लेते हैं? क्योंकि, अ, बहुत सारी बातें, क्योंकि Option में डिविडेंड मिलता नहीं है ना यार, Option खरीदने पे डिविडेंड नहीं मिलता। तो मैंने ये जो 10 रुपये है ना, 10 रुपये, इसका प्रेजेंट वैल्यू लिया और उसको मैंने 408 में से माइनस कर दिया, तो फिर ये प्राइस, फिर इसके बाद डिविडेंड को भूल जाइए, इस प्राइस से फिर वैल्यू ऑफ Option निकाल सकते, ठीक है, ठीक है सर, ओके, बात खत्म। अब सुनो मेरी बात, आ, मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि डेरिवेटिव से फ्यूचर का क्वेश्चन आएगा और फ्यूचर का क्वेश्चन आता है। तो भाई पार्ट नंबर 2 जो हम करने जा रहे हैं ना फ्यूचर, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें Beta Management है, उसमें हमारा आर्बिट्रेज है, तो ये सब करना पड़ेगा, अच्छे से करना पड़ेगा। फ्यूचर स्टार्ट करते हैं और फ्यूचर प्लीज़ अच्छे से करके चले जाना, ठीक है, ओके सर।
चलो जी बात करें Forward & Future कॉन्ट्रैक्ट पे। ओके सर, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में क्या किया जाता है? फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में शर्त लगाया जाता है, पता है आप लोगों को, ठीक है सर। और इसके अलावा फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में, हम्म, लॉन्ग पोजीशन शॉर्ट पोजीशन में बढ़ेगा, अगर मैंने लॉन्ग पोजीशन ले लिया मतलब अपसाइड बैटिंग किया है, बढ़ेगा तो फायदा होगा, कम हुआ तो लॉस भी होगा, Option में ऐसा नहीं था, ठीक है। तो सर इसके लिए Margin अकाउंट बनाना पड़ेगा, Margin अकाउंट ये पढ़ना, Future Pricing, और इसी में हमको आर्बिट्रेज भी पढ़ना है, ठीक है। Beta Management इंपॉर्टेंट पॉइंट है, Beta Management, Beta Management हमको करना होगा। और एक छोटा सा पार्ट है कमोडिटी फ्यूचर, ठीक। तो पहले बात करते हैं किसकी, Margin की। अ, सर हम फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करते हैं तो जो हमें शुरू में जमा करना पड़ता है, दोनों ही पार्टी को जमा करना पड़ता है, चाहे आप फ्यूचर बायर हो चाहे आप फ्यूचर सेलर हो, उसको बोला जाता है इनिशियल Margin, ठीक है। सपोज इनिशियल Margin जमा हो गया पंद्रह हजार रुपये, मन से लिखा है फिफ्टीन थाउजेंड, और मान लो एक मिनिमम बैलेंस आपका रहना चाहिए, और मान लो दस हजार रुपये, मन से लिखा है दस हजार रुपये आ गया मेंटेनेंस Margin। इट मीन्स अगर आपको, और ये डेली बेसिस पे एडजस्ट होता है, डेली बेसिस पे इस पे प्लस माइनस होता है। मान लो किसी वजह से जो Margin का बैलेंस दो हजार का लॉस हुआ तो तेरह हजार Margin का बैलेंस से कोई दिक्कत की बात नहीं है, तेरह हजार, थर्टीन थाउजेंड हो सकता है। लेकिन किसी वजह से और लॉस हो गया चार हजार का, तो आपका Margin कितना बचा सर? नाइन थाउजेंड Margin बचा है। तो भाई साहब फिर आपको Margin बुलाया जाएगा आपसे, क्योंकि आपका पंद्रह हजार जमा है, किसी भी हालत में दस हजार से नीचे नहीं होना चाहिए। अगर दस हजार से नीचे हो गया तो Margin कॉल किया जाएगा। और सर कितना कॉल किया जाएगा, वापस आपको पंद्रह हजार तक पहुंचाना पड़ेगा, मतलब छह हजार रुपए Margin कॉल किया जाएगा, जिसका नाम होता है वेरिएशन Margin, ठीक है। Okay sir, variation, variation Margin दिख रहा होगा आपको, वेरिएशन Margin, दैट्स इट। इस पे क्वेश्चन आ सकते हैं, एक बार देखिए जल्दी से। Question नंबर 35 है हमारी बुक में, एक बार देख लेते हैं। लिखा है, सॉरी, थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 मिस्टर आर, सबसे इंपॉर्टेंट है कौन सा पोजीशन लिया है आपने, लॉन्ग, लॉन्ग मतलब बढ़ने के लिए, और दो लॉट्स ले रखा है, ठीक है सर, दो लॉट्स आ गए हैं।
सर दो लॉट से, ठीक है, और कितने का? 17,300 का, मतलब सर 17,300 से ऊपर जाएगा, हमने बढ़ने का शर्त लगाया है, ठीक। इनिशियल Margin और वन लॉट में कितना यूनिट है? 50, तो मतलब सर 100 यूनिट्स पे काम होगा, है ना यार? हाँ सर, 100 यूनिट्स पर काम हो रहा है। अब इनिशियल Margin दिया है 10% ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू, तो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू क्या आ जाएगा? 17,300 इंटू 100, तो ये आ गया मेरा कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू, और इसका 10% कौन क्या रखना है हमको? इनिशियल Margin रखना है 10%, और मेंटेनेंस Margin रखना है 80% ऑफ इनिशियल Margin बोला है, तो इसका मैंने 80% किया, ये आ गया मेंटेनेंस Margin। इससे किसी भी हालत में Margin का बैलेंस कम नहीं होना चाहिए। आपको मार्क टू मार्केट करना है। एक नौ को प्राइस ये हो गया तो बताओ कितने का प्रॉफिट लॉस हुआ, लॉस होगा तो उतना Margin कम हो जाएगा, और अगर दो नौ को तो पिछले प्राइस से हम, अ, देखेंगे, फिर, फिर पिछले प्राइस से, इस तरह से हमारा Margin अकाउंट चलेगा। सबसे पहले उसने कहा कि आप statement showing daily, daily balance बताइए Margin अकाउंट का। तो देखिए Margin अकाउंट एक बार, बैटिंग किस पे हुआ है सर? 17,300 पे बैटिंग हुआ। कौन सा पोजीशन लिया है आपने? लॉन्ग। और फिर गेन या लॉस भी बताइए, वो भी निकल जाएगा। सबसे पहले ध्यान से देखना भाइयों दोस्तों, Margin अकाउंट आ सकता है यार, बहुत दिनों से आया नहीं एक्चुअली। 17,000 पे बैटिंग किया था और इनिशियल Margin जमा किया था आपने 1,73,000, ये दोनों आप निकाल चुके हो। अगले दिन प्राइस हो गया 17,340, मतलब प्राइस बढ़ा तो 40 रुपए का फायदा, 100 यूनिट्स है तो टोटल मिलाकर 4,000 का फायदा, और आपने यहाँ ऐड कर दिया। फिर कम होने से हमको लॉस हो गया 16,000 का, तो हमारा Margin बचा 1,61,000। किसी भी हालत में मेंटेनेंस Margin one thirty eight four hundred, one thirty eight four hundred ये लिख कर रख लेना, one thirty eight four hundred. अब हम देखेंगे Margin कम होते कर यहाँ Margin कितना हो गया 142, और फिर लॉस हो रहा है 9,000 का। अगर 1,42,000 में से 9,000 का लॉस हो गया तो भाई आपके पास Margin बचा है 1,33,000, जो कि इस बैलेंस से कम हो गया, तो Margin कॉल किया जाएगा। कितना कॉल किया जाएगा? वापस आपको 173 तक पहुंचाना पड़ेगा, माइनस 1,73,000, तो 40,000 रुपये आपका Margin कॉल किया जाएगा। ठीक है, टेबल ऐसे ही बनाना, डेट, क्लोजिंग प्राइस लिख देना, प्रॉफिट लॉस लिख देना, Margin कॉल और क्लोजिंग बैलेंस। ठीक है सर, और उसके बाद काम हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं जाएगी। अब सर गेन और लॉस निकालने का बहुत सारे तरीके हैं, शॉर्टकट भी है यार। शुरू में कितने क्या प्राइस था और अभी क्या प्राइस है, उसके हिसाब से 180 रुपये का लॉस दिख रहा है आपको। सीधा शुरू का प्राइस और लास्ट का प्राइस इंटू हंड्रेड, अठारह हज़ार रुपये का लॉस हो रहा। पर फिर भी ये देखो कि यार लास्ट में ये पैसा आपको मिल जाएगा, और आपने लगाया था 173 और आपने लगाया था 40,000, तो आपका लॉस कितना है 80,000। आप ऐसे भी कर सकते हैं।
और फिर बोल रहा है कि फिर से गेन या लॉस निकाल लिए अगर आपने शॉर्ट पोजीशन ले रखा होगा तो। पर याद रखना सिर्फ गेन और लॉस मत निकालना, आपको डेली बैलेंस वो Margin अकाउंट बनाना ही पड़ेगा, तभी नंबर मिलेगा। तो यहाँ मैंने बनाया भी था, बाकी इसको नहीं भी करोगे तो चल जाएगा, जस्ट अपोजिट लेना, ठीक है, हो जाएगा। एक क्वेश्चन और है, मॉड्यूल का क्वेश्चन है एक्चुअली, Question नंबर 37 लिखा Sensex future are traded at a multiple of 50, ठीक है। Consider the following quotation of Sensex future in 10 trading days. Date दे रखा है, हाई प्राइस लो प्राइस से कोई मतलब नहीं, हमको सिर्फ सिर्फ और सिर्फ किससे मतलब है, क्लोजिंग प्राइस से। और 50 यूनिट्स में काम करना, और एक ही कॉन्ट्रैक्ट होगा मुझे ऐसा लग रहा है, यस एक ही कॉन्ट्रैक्ट है सर। और शब्द लिखा अभिषेक बॉट, बॉट का मतलब यार लॉन्ग पोजीशन, ठीक है, तो आपने अपसाइड बैटिंग किया। अब ये क्वेश्चन मैं क्यों करवा रहा हूं, इस प्राइस से लेना, इस प्राइस पे आपने लॉन्ग पोजीशन ले रखा, ऊपर कोई प्राइस तो नहीं दे, इसी पे अपसाइड बैटिंग, तो बस ये डेली हम चेंज करते जाएँगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि उन्होंने इस बार Margin, इनिशियल Margin डायरेक्ट नहीं बताया है। अच्छे से अगर स्टेटमेंट पढ़ो तो लिखा है the average daily absolute change in the value of contract 10,000, मतलब सर एवरेज चेंज दिया है, एवरेज चेंज मतलब म्यू 10,000, और स्टैंडर्ड डेविएशन कितना दिया है 2,000। तो सर इनिशियल Margin कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, बोले हर दिन जो चेंज हो रहा है ऑन एन एवरेज 10,000, ये तो हम मंगवा ही लेते हैं Margin के रूप में, पर डेविएशन जो है ना उसका 3 गुना और, मतलब टोटल मिलाकर 16,000 रुपए Margin का मंगवाया जाए। और सर मेंटेनेंस Margin उसने बोला है 75% ऑफ इनिशियल Margin, तो बस यहाँ आपको Margin का फॉर्मूला देखना है, ठीक है, ओके सर। और Margin का फॉर्मूला मैंने यहाँ लिखवाया तो नहीं हूँ, देख लोगे आप बुक से, पर यहाँ Margin 16,000 रुपये कैसे आया मेरे ख्याल से आपको याद होगा ये क्वेश्चन, 16,000 रुपये Margin का, बाकी कैलकुलेशन हो जाए। और 16,000 का कितना परसेंट, 75%, 16,000 इंटू 75%, 12,000 रुपये आएगा मेंटेनेंस Margin. क्वेश्चन में कैलकुलेशन ना बहुत ज़्यादा मिस्टेक होती है इस क्वेश्चन में स्पेशली। That's it, Margin के दो क्वेश्चन करोगे बात खत्म हो जाएगी। इसके बाद अब आगे बढ़ रहे हैं तो बात हो रही है Future Pricing, F, theoretical F, और एफ का मैंने फॉर्मूला दिया था। देखो कॉन्सेप्ट क्या था, कॉन्सेप्ट की बात करूं कि यार मुझे कोई शेयर खरीदना है, कौन सी कंपनी का, रिलायंस का, आज शेयर का प्राइस कितना है, 500 रुपये, और मुझे ऐसा लग रहा है कि प्राइस फ्यूचर में बढ़ जाए <clears throat> एक साल बाद प्राइस बढ़ जाएगा, एक साल बाद। तो मैं सोच रहा हूं यार कि आज खरीद लेता हूं 500 का और एक साल बाद मैं बेच दूंगा। अब स्टॉक एक्सचेंज कहता है कि भैया आज खरीदने की जरूरत नहीं है सर आपको, आप मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, एक साल बाद मैं यही शेयर आप जो बोलोगे मैं उतने में दे दूंगा। आप अभी फिजिकली मत खरीदिए शेयर, फिजिकली क्यों खरीद रहे हो, आप सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट कीजिए। अब बताओ किस रेट पे आप तैयार हो जा रहे हो। मैं तैयार हूं, मैं सोचूंगा ना यार आज मैं शेयर खरीदूंगा तो आज मेरा पैसा लगेगा, यस पैसा लगेगा। मैं निकाल रहा हूं कि यार कितने में मैं खरीदने को तैयार हो जाऊंगा, कितने में मैं कॉन्ट्रैक्ट करने को तैयार हो जाऊंगा। मैंने कहा यार आज पैसा लगेगा, ठीक है, तो अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट करता हूं तो ये पैसा बचेगा, बोलो हाँ हाँ, साथ में उस पर इंटरेस्ट भी तो बचेगा, जो पैसा मैं लगाऊंगा आज शेयर खरीदूंगा उस पर तो मैं इंटरेस्ट भी तो कमा सकता हूं, या फिर मैं उधार लूंगा तो उसका जो इंटरेस्ट है वो भी तो बचेगा यार। बस एक ही दिक्कत है कि यार आज अगर मैं शेयर खरीद लेता तो मुझे डिविडेंड मिल सकता था, लेकिन अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट करता हूं तो डिविडेंड नहीं मिलेगा, तो मेरा एक नुकसान है डिविडेंड का। सामने वाला क्या बोल रहा है, स्टॉक एक्सचेंज कितने में खरीदने को तैयार हो जाओगे। मैंने कहा ठीक है भैया ये पैसा मैं देने को तैयार हूँ, स्पॉट प्राइस जो बचा रहा है इंटरेस्ट का वो भी पैसा देने को तैयार हूँ, और डिविडेंड जो मेरा फॉरगॉन है, डिविडेंड मेरा सेक्रीफाइस है, वो मैं माइनस कर दूंगा। तो उस हिसाब से मैंने जब वैल्यू निकाला तो वैल्यू आया यार कि पाँच सौ छः रुपये, आप पाँच सौ छः रुपये में मैं खरीदने को तैयार हो सकता हूँ, <clears throat> पाँच सौ छः रुपये में। और सामने वाला स्टॉक एक्सचेंज कह रहा है पाँच सौ पाँच में खरीदो ना भाई, क्यों टेंशन ले रहे हो। तो यार फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लेना चाहिए, future is under priced, future is under priced. Okay, अगर ये महंगा दे रहा है, अगर ये बोल रहा है नहीं भैया पाँच सौ आठ रुपए में, मैंने कहा छोड़ो यार, फिर तो मैं आज ही शेयर खरीद लेता हूं, फ्यूचर इज ओवर प्राइस्ड, ठीक, और उसके हिसाब से फिर आर्बिट्रेज होगा, ठीक है। एक तो ये फॉर्मूला, एक तो ये S one plus R minus D, आप इससे भी काम कर सकते हैं। Question नंबर 41 देख रहे हैं हम लोग, एग्जाम्पल नहीं करवाना, बहुत सारे एग्जाम्पल कर, जिनको एग्जाम्पल्स वगैरह करना वो रिवीजन में देख लेना, टाइम है नहीं, आप भी जानते हैं। देखा, calculate the price of 3 month P Q R future. Price निकालना मतलब सर एफ निकालना है, यस, और कौन सा वाला निकालना, 3 मंथ का निकालना। फेस वैल्यू दिया है ना, फेस वैल्यू दिया मतलब सर डिविडेंड का खेल होगा, पक्का पक्का डिविडेंड का खेल होगा। और प्राइस कितना दिया, 220, सर ये एस हो गया। आज अगर खरीदते तो 220 का मिलेगा आपको। और स्टॉक एक्सचेंज क्या कह रहा है सर, स्टॉक एक्सचेंज कह रहा है कि भाई आप 230 में हमसे खरीद सकते हो 3 महीने बाद। मैंने कहा आज खरीदो तो कितने का, बोले 220। आज खरीदूंगा तो मेरा इंटरेस्ट तो जाएगा।
थ्री मंथ बोरोइंग रेट, गलती से यहाँ वन मंथ लिखा होगा तो मैंने उसको थ्री मंथ करवा दिया, आईसीएआई का मिस्टेक है। थ्री मंथ बोरोइंग रेट पंद्रह परसेंट पर एनम लिखा हुआ है सर, फिफ्टीन परसेंट पर एनम, तो तीन महीने का रेट निकाल लेंगे हम लोग, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कितना आएगा सर, पंद्रह इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, तो ये आ गया थ्री पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। और डिविडेंड लिखा है, एक्सपेक्टेड एनुअल डिविडेंड लिखा है ट्वेंटी फाइव परसेंट, और क्योंकि फेस वैल्यू दिया है तो मुझे ऐसा लग रहा है ये पच्चीस परसेंट फेस वैल्यू का ही निकलेगा, इसलिए दो रुपये पचास पैसे। और डिविडेंड रेट दिया है, डिविडेंड जिसका आपका फेस वैल्यू का निकाल रहे हो तो वो कभी भी पीरियोडिकल नहीं होता। डिविडेंड यील्ड होता तो किस पे निकाला जाता सर, मार्केट प्राइस पे, और उस वो पीरियोडिकल होता है। डिविडेंड यील्ड पीरियोडिकल होता है, डिविडेंड रेट पीरियोडिकल नहीं होता। तो सर निकाल के देखिए क्या, यस सर, दो सौ बीस रुपये का आज शेयर खरीदोगे, उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पर डिविडेंड फॉरगॉन है, उस हिसाब से हमको जो है दो सौ पच्चीस पॉइंट सेवन फाइव, अगर फिजिकल शेयर खरीदते हैं तो हमको दो सौ पच्चीस पॉइंट सेवन फाइव का पड़ जाएगा, जबकि स्टॉक एक्सचेंज के साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो हमको दो सौ तीस का पड़ रहा है। सर आज खरीदो, future is over priced, future is over priced, over price है तो सर बाय करो आज और इस रेट पे शेयर बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर लो, sell future, buy spot sell future, बहुत ढंग से आर्बिट्रेज करवाया हूँ, है ना यार, ठीक है। तो वही लिखा future is over price and sell future and buy spot, stock अब भी खरीदो, मतलब सर इसका आर्बिट्रेज प्रोसेस भी कर लेते हैं कि कर लेते हैं, आ गया तो। तो सर आपने बोला कि आज शेयर खरीदेंगे तो पैसे कहाँ से आएंगे भैया, उधार लोगे दो सौ बीस रुपये पंद्रह परसेंट के हिसाब से तीन महीने के लिए, और आप आज शेयर खरीद लीजिए और सेल कर दीजिए फ्यूचर कितने में, दो सौ तीस में। मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए कि हम, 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 हम तीन महीने बाद जो आज शेयर खरीदा तीन महीने बाद हम दो सौ तीस रुपये का बेच देंगे, ठीक है, ओके। तीन महीने बाद क्या होगा, बेचने की बात हुई थी, बेच देंगे दो सौ तीस रुपये में, और जो उधार लिया था वो पैसा हम वापस कर देंगे, दैट्स इट। और सर डिविडेंड भी तो मिल जाएगा हमको, क्योंकि हमने आज एक्चुअल में शेयर खरीदा है तो डिविडेंड मिला दो सौ रुपये, तो टोटल गेन कितना हुआ, चार रुपये पच्चीस पैसे किसी भी हालत में होगा। शेयर का प्राइस कुछ भी क्यों ना हो मार्केट में, हमारा तो दो सौ तीस रुपये के हिसाब से बिकेगा, और क्या चाहिए जिंदगी में। ओके <coughs> हाँ, लेकिन एक बात याद रखना कि अगर यहाँ दो प्राइस दे दिया मैच्योरिटी का तो फिर इसका प्रेजेंटेशन कुछ अलग हो जाता है। ये मैं आगे दो क्वेश्चन करवाऊंगा, बात समझ में जाए।
तो Question नंबर 44 में लिखा है 6 month forward price, sir F दिया है 208.18, बॉरोइंग रेट दिया 8% मंथली रेस्ट, मतलब मंथली कंपाउंडिंग। तो आपको क्या निकालना, स्पॉट निकालना, एफ दिया है स्पॉट निकालना है और ये मंथली कंपाउंडिंग है तो निकल जाएगी। तो मैथमेटिकली इसमें कुछ समझाने वाली बात है नहीं। Question नंबर 45 अच्छा है। 31 मार्च 2011 the value of stock was 2200। देखो भाई यहाँ खड़े हो और यहाँ है 2200 वैल्यू ऑफ स्टॉक। कौन सी डेट में है सर? सर ये डेट कौन सी है? ये डेट है कौन सी है, कौन सी है? 31/8/2011 और यहाँ 2200 रुपये है, रिस्क फ्री रेट है 8% और डिविडेंड यील्ड दे रखा है, ये सबकी सब पर एनम है। अब यार ये इस पीरियड का डिविडेंड यील्ड दे रखा है, इस पीरियड का हमारे काम का नहीं है, हमारे काम है का है 31/8 के बाद का और दिसंबर तक का डिविडेंड यील्ड काम का, और वो 31 दिसंबर का ही एफ मांग रहा है। तो सर डिविडेंड यील्ड यहाँ का काम का है, यस, रेट है 8%, मतलब, अ, कब से 4 महीने का ही काम का। तो मैंने क्या किया, 3 3 4 3, तो ये आ गया 3.25% डिविडेंड यील्ड। और कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज करना है तो मैंने फॉर्मूला दिया था E R minus D, R minus D ऐसे माइनस किया जाता है, ठीक है, कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग। और डिविडेंड यील्ड वैसे भी स्पॉट का होता है, ये सब कॉन्सेप्ट समझा चुका हूँ। तो मैंने 2200 लिया, 0.08 ये वाला हो गया, रिस्क फ्री आर और डिविडेंड यील्ड ये हो गया, फोर बाई ट्वेल्व किया तो ये वैल्यू दिया ई का, और ई का ये वैल्यू दिया हुआ है, उसको मल्टीप्लाई किया तो एफ निकल गया। और इसमें आर्बिट्रेज मांगा नहीं है, तो आर्बिट्रेज मांगा नहीं है तो हम ज़्यादा मेहनत ना भी करें तो चल जाएगा, ठीक है जी। Question नंबर 46 बेहतरीन क्वेश्चन है, इसमें आर्बिट्रेज किसी और तरीके से काम करना पड़ता है। जो ये सोच रहे हैं कि यार सुनो ना सर, हमने रिवीजन भी नहीं किया और क्लास भी नहीं किया और हम सीधा मैरा आप जो पढ़ा रहे हैं MARATHON, इसमें इससे हम काम कर रहे हैं, मत करो, खुद से करो, अब जो हो गया हो गया, खुद से कीजिए, ज़्यादा अच्छा। ये क्लास उसी को फ़ायदा देगा जिन्होंने रिवीजन देखा होगा एटलीस्ट, या जिन्होंने मुझसे क्लास किया होगा। बाकी सबके अपने तरीके होते हैं दोस्तों। तो Question नंबर 46 अच्छा है, याद रखना कि यहाँ आर्बिट्रेज करना है, लेकिन अगर दो पॉसिबल प्राइस दिया है तो आर्बिट्रेज का तरीका थोड़ा सा दूसरा हो जाएगा, समझा लो। देखा NSE 50 index future are traded with rupees 100 पर इंडेक्स पॉइंट, ठीक है, 100 रुपये एक इंडेक्स पॉइंट पे। 15 सितंबर को इंडेक्स जो क्लोज हुआ वो कितने पे क्लोज हुआ, 1195। और दिसंबर फ्यूचर <clears throat> कितने में ट्रेड हो रहा है, 1225, ठीक है।
एक्चुअल होगा ये तो, ये एक्चुअल है, एक्चुअल फ्यूचर। तो हमको इससे ये पता लगेगा कि हमको फ्यूचर बाई करना है कि सेल है। ग्यारह सौ पंचानवे हमको समझ में आ गया दिस इज स्पॉट और this is F, actual F. और डिविडेंड यील्ड दिया थ्री परसेंट और बोरिंग रेट दिया नाइन पॉइंट फाइव परसेंट। कहीं भी कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग नहीं लिखा है, अगर लिखा होता तो मैं वैसे कर देता। तो मैंने आर माइनस डी कर दिया, आर माइनस डी। और सर कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग होता तो उस हिसाब से करता। और पीरियड कितना है, मंथ है, कहाँ से, सितंबर से दिसंबर तक शायद नाइन्टी वन डेज है। सर डेज में क्यों कैलकुलेट किया, क्योंकि यहाँ तीन सौ पैंसठ दिन लेना है बोल रहा है एक साल में, तो उस हिसाब से डेज गिन लेना पंद्रह सितंबर से पंद्रह दिसंबर तक। और उस हिसाब से हमने एफ निकाला और एफ आ रहा है one two one four point three six, सौ से मल्टीप्लाई भी कर सकते। अब सवाल है इसको कंपैरिजन करना है बारह सौ पच्चीस से। The future is over price, ये ओवर प्राइस हुआ है ना, यस सर, दिख रहा है ना ये वाला, ये ओवर प्राइस है ना, ये बारह सौ चौदह आया, यस सर ओवर प्राइस। तो फिर डिसीजन क्या होगा sir, buy spot sell future. Sell future को अब यहाँ हम सेल फ्यूचर की जगह क्या लिखेंगे, शॉर्ट पोजीशन। शॉर्ट पोजीशन मतलब डाउन साइड बैटिंग कर रहा है, हम बैटिंग कर रहे हैं कि बारह सौ पच्चीस से नीचे जाएगा। ठीक है, कॉन्सेप्ट तो मैं पूरा नहीं समझा सकता अभी। <clears throat> यही मैंने लिखा है, hence future is over priced. वो पूछा है शायद कि फ्यूचर अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है, ये बताइए, वो हमने बता दिया। हाँ, फ्यूचर इज अंडर प्राइस की ओवर प्राइस वो पूछा था, वो बता दिया। दूसरे में आर्बिट्रेज ट्रांजेक्शन कैसे होगा ये पूछा है, तो वो तो हम लिख ही सकते हैं, arbitrage future is over price and buy spot and sell future. Sell future का मतलब शॉर्ट पोजीशन। अब आर्बिट्रेज प्रोसेस में कर रहा हूँ। आर्बिट्रेज प्रोसेस में सबसे पहले आपको तो बोरो करना ही पड़ेगा। स्पॉट पे खरीद रहे हो ना, यस, तो सर कितना बोरो करना पड़ेगा, आज प्राइस क्या चल रहा है सर, one one nine five into hundred, इतना हम बोरो करेंगे। कितने परसेंटेज के हिसाब से हम बोरो करेंगे, नाइन पॉइंट फाइव परसेंटेज के हिसाब से। सर ये बोरो कर लिया हमने, ठीक है, बात समझ में आती है। उसके बाद हमने क्या निफ्टी खरीदा आज, निफ्टी आज खरीदना है ना भैया, बोरो किया तो खरीदा, खरीद, और कितने में खरीदा, एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ में हमने निफ्टी खरीद लिया। इसके अलावा हमने शॉर्ट पोजीशन लिया और कितने में लिया, बारह सौ पच्चीस पे शॉर्ट पोजीशन लिया। That's it. अब हम आर्बिट्रेज निकाल रहे हैं आफ्टर नाइन्टी वन डेज। याद रखना शॉर्ट पोजीशन है, बारह सौ पच्चीस से नीचे जाएगा तो गेन, बारह सौ साठ भी हो सकता है, ग्यारह पचहत्तर भी हो सकता है। अब तैयार हो आप लोग। <clears throat> सबसे पहला काम है जो आपने निफ्टी खरीदा था उसको बेचो, जो भी रेट 1260 रहा तो 1260 इंटू सौ, ग्यारह सौ पचहत्तर रहा तो ग्यारह सौ पचहत्तर इंटू सौ। और जो आपने लोन लिया था उसको आपने वापस किया, कितना परसेंट के हिसाब से लिया था? नाइन पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से। कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग तो है नहीं है सर, वो वापस करोगे चाहे शेयर का प्राइस कितना भी क्यों ना रहे, वो वापस तो उतना ही होगा। यहाँ तक ठीक है सर, यहाँ तक ठीक है। इसके अलावा आपने जो शर्त लगाया था उससे आपको प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है? सर आपने लिया था डाउन साइड बैटिंग और प्राइस बढ़ गया तो सर यहाँ तो हमको लॉस हो गया, जो भी डिफरेंस आएगा इंटू सौ, और सर यहाँ हमको प्रॉफिट हो गया। इसके अलावा डिविडेंड तो मिलेगा ही भाई, कोई रोक नहीं सकता। डिविडेंड मिला एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ का, three percent ninety one days का ये डिविडेंड मिला। देखोगे तो इतना किसी भी हालत में चाहे प्राइस ये हो जाए चाहे ये हो जाए, इतना आपको मिलेगा ही मिलेगा। प्रेजेंटेशन का तरीका अलग हो गया, ठीक है सर। ऐसे एक क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 47, ठीक है, याद रखना है इम्प्लाइड रिस्क फ्री रेट है। मैंने आपको बोला था कि इम्प्लाइड रिस्क फ्री रेट है तो ये सॉल्यूशन किसी और तरीके से होगा। सपोज करंट मार्क इंडेक्स मतलब सर एस दिया हुआ है, यस 13,800, और यील्ड ऑन इंडेक्स दे रखा है, ठीक है सर, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, यील्ड भी दे रखा है 4.8%। 6 मंथ फ्यूचर ट्रेडिंग सर ये एक्चुअल एफ है, यस एक्चुअल एफ है। Assume that risk free rate 12%, ठीक है, रिस्क फ्री रेट दिया है 12%, डिविडेंड यील्ड ये दे रखा 4.8%। Show Mister X can earn an abnormal rate of return irrespective of outcome, मतलब आर्बिट्रेज पूछ रहा है। After 6 month you can assume that 6 month index close हो सकता है, दो प्राइस दिया है 10,200 और 15,600। ये शब्द लिख के और परेशानी कर दिया कि 50% जो स्टॉक है इंडेक्स में वो डिविडेंड पे करेंगे आने वाले 6 महीने में। यहाँ सबकी अपनी अपनी ओपिनियन हो सकती है, मैं अभी यहाँ इस कोई डिस्प्यूट पे जा नहीं रहा हूँ। सबसे पहला काम कर एफ निकाले। एफ सर डिविडेंड यील्ड दिया तो आर माइनस डी नहीं कर सकते क्योंकि डिविडेंड का यहाँ हमको अमाउंट निकालना पड़ेगा। तो डिविडेंड का अमाउंट कैसे निकाला, देखो 13,800 कितना डिविडेंड मिल रहा है, 50%, 50% ही स्टॉक से डिविडेंड मिल रहा है, और डिविडेंड कितना मिल रहा है 4.8%। तो ये निकाल लिया मैंने डिविडेंड का अमाउंट, और 13,800 12% है तो 6 महीने का 6%, और डिविडेंड माइनस कर दिया तो ये आ गया एफ। सर ये एफ कौन सा आ गया, थियोरेटिकल, और एक्चुअल एफ ये है sir, future is over priced, तो buy spot sell future, sell future मतलब शॉर्ट पोजीशन। सर वैसे ही वाला तो क्वेश्चन है, यस। अब आगे चलें, यस।
आर्बिट्रेज प्रोसेस टुडे क्या करेंगे हम? स्टॉक खरीदेंगे सर, ठीक है। कितने में स्टॉक खरीदोगे सर? स्टॉक खरीदेंगे हम 13,800 में, ठीक है जी। और इसके अलावा हम शॉर्ट पोजीशन लेंगे, कितने में? 14340। कहाँ से आया 14340? ये लिखा है सर 14340 पे हम शॉर्ट पोजीशन लेंगे। ये ले लिया मैंने शॉर्ट पोजीशन 14340 पे। याद रखना कि यहाँ हम बोरो नहीं करेंगे। सर क्यों नहीं करेंगे? जहां भी मैंने आपको याद करवा, कॉन्सेप्ट बहुत दिया हूं, अब मैं आपको याद करवा रहा हूं, कल पेपर है तो उस हिसाब से याद कर लेते। अगर इंप्लाइड रिस्क फ्री रेट दिया है तो काम कैसे होगा? मैंने यहाँ कहीं भी बोरो शब्द नहीं लिखा है। चलो स्टार्ट करें क्या? यस सर, अगर प्राइस 10,200 भी हो सकता, 15,600 भी हो सकता, हो सकता। सर पहले जो स्टॉक खरीदा था वो तो निपटाते हैं, 10,200 का, 15,600 का, वो सही। और सर फ्यूचर से गेन या लॉस होगा वो भी कर लेते हैं, 14,300। सर यहाँ तो लॉस प्रॉफिट हो गया और यहाँ प्राइस बढ़ने से हमको लॉस हो गया, ये भी काम खत्म हो गया। इसके अलावा बोरो वाली बात है नहीं है, पर आपने जो डिविडेंड इनकम है वो तो मिलेगी, तो डिविडेंड इनकम प्लस कर दिया, स्टॉक खरीदा था। यहाँ हम रिपेमेंट नहीं कर रहे हैं लोन का, यहाँ हम जो 13,800 है ना वो हमने कैश में खरीदा था, हमने बोरो नहीं किया था, तो वो 13,800 रुपये माइनस कर दिया, तो ये गेन आ गया 871। ये गेन पक्का पक्का होगा। तो वो बोल रहा कि पक्का क्या इसमें रिस्क है? मैंने कहा भैया रिस्क नहीं है, रिस्क फ्री है। तो बोले बताओ कितना परसेंटेज है रिस्क फ्री, इतना गेन होगा कितना लगाकर 13,800, पर ये कितने में होगा सर? 6 महीने में, तो 12 महीने में कितना? तो इंप्लाइड रिस्क फ्री रेट आ गया 12.3%, 63%। और इस मुद्दे पे मैं आपसे बहुत सारी बातें कर चुका हूँ, तो अभी बात करने का सेंस नहीं बनता, ठीक है, ओके। तो इंप्लाइड रिस्क फ्री रेट दिया रहेगा तो आपको वैसे ही करना जैसे मैंने बताया, बाकी कॉन्सेप्ट में ढंग से समझा चुका। अब पार्ट 3 है Beta Management, वापस आ गया। कल ही पढ़ा था पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में भी Beta Management और इसमें भी है Beta Management. तो सर Beta Management में यहाँ क्या होगा बस इतना बता दो, यहाँ कुछ नहीं होगा। पोर्टफोलियो में क्या करते थे भाई लोग? सर पोर्टफोलियो में हम रिस्क फ्री स्टॉक के थ्रू हम, अ, बीटा को मैनेज करते थे। यहाँ करते क्या है, यहाँ हम रिस्क फ्री को हाथ नहीं लगाते भैया, कौन बेचे खरीदे, बोले नहीं वैसे मत नहीं करते। एक बात बताऊं, मान लो आपको लग रहा है कि, अ, मार्केट डाउन होने वाला है, ठीक है, तो बीटा कम होना चाहिए, बिल्कुल सही। रिस्क कम लोगे ना यार, मार्केट गिरने वाला है तो आपका बीटा ज्यादा रहेगा तो आपका भी तो पूरा पोर्टफोलियो डाउन होगा, तो उससे बचा जा सकता है क्या बिना स्टॉक को बेचे? हाँ जी बचा जा सकता है। कैसे बचोगे, इस बात का डर है, पूरा मार्केट डाउन जाएगा, तो चलो ना मार्केट पे शर्त लगा लो, आप शॉर्ट पोजीशन ले लीजिए ना यार, बात समझने की कोशिश करो आराम से। आप शॉर्ट पोजीशन ले लीजिए, किस में? फ्यूचर में। गिरता है तो गिर जाए मार्केट, गिरेगा तो मेरा पोर्टफोलियो गिरेगा, पोर्टफोलियो गिरेगा भैया, लॉस होगा, लेकिन उधर वो जो डाउन होगा ना मार्केट, उसकी वजह से तो मेरा प्रॉफिट हो जाएगा। This is Beta Management और कुछ नहीं, ठीक है। तो ये सब मैंने यहाँ समझाया हूँ। स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर, ये वाला फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। डेरिवेशन कैसे हुआ, क्या हुआ, डजेंट मैटर। आपको शॉर्ट पोजीशन लेना हो या लॉन्ग पोजीशन लेना है फ्यूचर मार्केट में, तो ये वाला फॉर्मूला काम आएगा। Value of portfolio, target beta minus beta of portfolio, F into M beta of future, नहीं भी लिखोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। और टारगेट बीटा कुछ ना दिया है तो यहाँ कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, जीरो भी लिख दोगे तो भी एक ही बात है, पर कुछ नहीं भी लिखोगे तो भी। It means अगर टारगेट बीटा, टारगेट बीटा जीरो रखना है तो फिर value of portfolio into beta of portfolio F into M करोगे तो भी काम बात हो जाएगी, ठीक है। ये क्या आएगा, ये आएगा नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, कि हमें बीटा को मैनेज करने के लिए कितना, अ, डाउन साइड बैटिंग या अप साइड बैटिंग करना या लॉन्ग पोजीशन लेना है कि शॉर्ट पोजीशन, वो अब मैं क्वेश्चन के साथ मैं समझाऊँगा। क्वेश्चन करते एक दो अच्छे क्वेश्चन करते बात समझ में आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर 50 ले ले पहले। क्वेश्चन नंबर 50 लिखा हुआ है, <clears throat> बोल रहा Kashi has portfolio consisting of 4 securities, market price दिया, नंबर ऑफ शेयर्स दिया, बीटा दिया, तो क्या पोर्टफोलियो बीटा निकाल सकते हो? आराम से सर, याद रखना पोर्टफोलियो बीटा बहुत आसान है। नंबर ऑफ शेयर्स है, एमपीएस है, मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया वैल्यू, ये आ गया वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो, और वेट निकाला, बीटा निकाला तो ये आ गया बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। ये आपसे बनेगा बनेगा और सबसे ज़्यादा इसी का नंबर है, ठीक है। अब कॉस्ट ऑफ कैपिटल आपको कितना दिया है? 16% दिया है सर, 16%, और कंपाउंडेड कंटिन्यूअसली है। काशी को ये लग रहा है कि शेयर का जो फ्यूचर में वो प्राइस गिर सकता है, तो वो आपके पास आया कि यार मुझे मेरा पोर्टफोलियो को प्रोटेक्ट करना है। अभी करंट निफ्टी क्या दे रखा है? 9380। करंट निफ्टी मतलब सर ये स्पॉट हो गया। निफ्टी का नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालना तो बोले लॉट साइज है 25, ठीक है। इसके अलावा बोले फ्यूचर जो ट्रेड हो रहा है, स्पॉट नहीं, आज जो सितंबर के लिए फ्यूचर ट्रेड हो रहा है वो हो रहा है 9450, और जो अक्टूबर के लिए ट्रेड हो रहा है वो है 980। आज अगर आप सितंबर के लिए शर्त लगाना चाहते हो तो 9540 और अक्टूबर के लिए 9820। ठीक है सर, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। आगे चलें।
पहला मांगा था उसने हमसे बीटा ऑफ पोर्टफोलियो, जो हमने निकाल लिया, इसमें किसी को कोई दिक्कत की बात नहीं है। और ये निकल गया था हमारा बीटा ऑफ पोर्टफोलियो, ठीक, ये बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल गया। दूसरे नंबर पे मान, मा-, बोल रहा था थियोरेटिकल वैल्यू निकालिए, एफ निकालिए, एफ। अभी कौन सा महीना है? अभी अप्रैल है सर, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, छः महीने। तो कितना है? सोलह percent into six by twelve, dividend yield है नहीं, तो पॉइंट जीरो एट, काश इसका वैल्यू दिया हो और इसका वैल्यू पॉइंट जीरो एट का वैल्यू दिया हुआ है, तो ये एफ निकल गया, एफ। और अक्टूबर मतलब सात महीने का, सात महीने का पॉइंट जीरो नाइन थ्री का वैल्यू दिया हुआ है, उसको मल्टीप्लाई किया तो ये अक्टूबर का एफ निकल, कोई दिक्कत नहीं। अब पॉइंट नंबर थ्री इंपॉर्टेंट है, बोला नंबर ऑफ निफ्टी कॉन्ट्रैक्ट निकालिए, he would have to sell, मतलब कितना शॉर्ट पोजीशन ले, और हैच करना चाहते हैं पोर्टफोलियो कितना, 150% हैच करना चाहते हैं। तो करना क्या है मालूम है, ये जो है वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो इसको 150% कर दो पहले, ये 150% कर दिया तो ये आ गया। अब उसके अलावा उसके बाद मुझे मालूम है वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो लिखा, टारगेट बीटा जीरो ही है, कुछ नहीं बोला जीरो, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो, आप सीधा बीटा ऑफ पोर्टफोलियो भी निक-, लिख सकते हो। ये एफ जो लेना है ना आपको 9820, ये, ये वाला उठाकर मत ले लेना, सितंबर के लिए हेज करना ना सर, अक्टूबर के लिए, तो ये वाला उठाकर मत ले लेना, ये थियोरेटिकल है, एक्चुअल आपको दिया हुआ है तो एक्चुअल वाला ही यूज करना। हाँ, अगर एक्चुअल वाला नहीं दिया होता तो फिर हम एज्यूम कर सकते थे, ठीक है सर। तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकला one point two seven two seven, one point seven two seven मतलब टू कॉन्ट्रैक्ट, ये दोनों ही लिख दिया करना, दोनों लिख दिया करना, ठीक है। और माइनस में आया तो क्या शॉर्ट, ठीक है, ओके सर। Question नंबर 51 देखते हैं, ऐसे वाला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ज़्यादा अच्छा है, इसमें तो सब मिक्स है, ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। 51, details about portfolio of share of the investor is as below, A limited, B limited, C limited, number of shares दिया है, प्राइस दिया है, बीटा दिया, तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल ही जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वो आ गया 1.30। द इन्वेस्टर को ऐसा लग रहा है कि पोर्टफोलियो बहुत हाई है, रिस्क जो है ये बहुत हाई है, 1.30 बीटा बहुत हाई है, और इस बीटा को रिड्यूस करके आप 0.91 करना चाहते हैं। This is target beta. Is considering two below mention alternative strategy. क्या है स्ट्रेटजी? पहला है, पहला ये देखना, यहाँ फ्यूचर का यूज नहीं कर रहा, बोले आप डिस्पोज ऑफ कीजिए एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो को, एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो की सिक्योरिटी को डिस्पोज ऑफ कीजिए और उसके बदले में रिस्क फ्री लाइए। याद रखना, ऐसा वाला मैंने करवाया हूं, अच्छा सर यहाँ हम स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर को यूज कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, ये वाला पार्ट अलग हो गया। तो सर ठीक है, target beta divided by beta of portfolio, weight निकालते थे पॉइंट नाइन वन, ये मैंने फॉर्मूला आपको लिखवाया तो पॉइंट सेवन। अब पॉइंट सेवन जो वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो ना, अब पांच हजार डिवाइडेड बाय पॉइंट सेवन नहीं होगा। अगर हम डिस्पोज ऑफ नहीं करते तो उसको हम डिवाइडेड बाय पॉइंट सेवन कर देते। यहाँ बात क्या है, यहाँ आप डिस्पोज ऑफ कर रहे हो, मतलब पांच हजार में से कुछ पार्ट निकाल दोगे और रिस्क फ्री में डाल दोगे। तो मुझे पांच हजार इंटू पॉइंट सेवन, रिस्क की सिक्योरिटी में पैंतीस सौ लाख रुपए रखना, थर्टी फाइव हंड्रेड लैक्स, और रिस्क फ्री सिक्योरिटी में कितना रखना है, पंद्रह सौ लाख, दैट्स इट। ठीक है, यहाँ तक एक्स लेके कर सकते पर हमें नहीं करना एक्स लेके, आपकी मर्जी, एक्स लेके करना हो तो कर सकते। पोर्टफोलियो बीटा, दूसरा बताओ कितने का रिस्क फ्री डालोगे। सर पंद्रह सौ लाख का रिस्क फ्री डालेंगे और पंद्रह सौ लाख का रिस्क फ्री खरीदेंगे तो इसमें से हम बेचेंगे। सर ए को बेचेंगे कि बी को बेचेंगे कि सी को बेचेंगे, किसको बेचेंगे? तीनों को बेचेंगे। और किस वेट में? इस वेट में बेचेंगे। तो पॉइंट नंबर थ्री में वही पूछा है उसने। क्या पूछा है भाई? पूछा है the number of shares each company. बताओ हर एक कंपनी का कितना कितना शेयर्स बेचोगे। हमको कितने का बेचना है? पंद्रह सौ लाख का। इस वेट में तो साढ़े चार सौ लाख का ही है, नौ सौ लाख का सिक्योरिटी बी बेचेंगे और एक सौ पचास लाख का सिक्योरिटी सी बेचेंगे। सबका एमपीएस दिया ही हुआ है, तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने बेचेंगे वो पूछा था, वो हमने पता। नंबर ऑफ निफ्टी, ये वाला इंपॉर्टेंट है, the number of Nifty contract to be bought और सोल्ड। अब हमें यहाँ हैज किसके थ्रू करना है? स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर निफ्टी के थ्रू। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का फॉर्मूला मालूम है। सबसे पहले वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो लिखना, फिर टारगेट बीटा लिखना, फिर बीटा ऑफ पोर्टफोलियो लिखना, यहाँ एफ लिखना। और देखो एफ दिया होगा शायद, F F F F F F F F दिया है सर। और एफ सर ये स्पॉट है भैया, ये स्पॉट नहीं है। वो बोल रहा है कि फ्यूचर जो है वो अभी ट्रेड हो रहा है, एट वन टू फाइव का फ्यूचर अभी ट्रेड हो रहा है। करंट निफ्टी अलग है और निफ्टी करंटली ट्रेडेड शब्द अलग है, गड़बड़ मत करना, ऐसी बहस हो चुकी है इसमें हमारी आपस में। ओके सर, दो सौ है तो सर एक सौ बीस कॉन्ट्रैक्ट सोल्ड। ठीक, अब ये वाला पॉइंट और फंसाने वाला, ये क्या बोल रहा है, मान लो यार निफ्टी दो परसेंट से बढ़ता है, मान लो निफ्टी दो परसेंट से बढ़ जाता है, तो उसकी वजह से बताओ वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो क्या आएगा, पोर्टफोलियो में कितना फर्क पड़ेगा। चलो देखते हैं। आपने ये वाला काम करके रखा है एक सौ बीस, मतलब सर हमने पैसा कितना लगा के रखा, point nine one minus one point three into पाँच हजार।
सर आपने शॉर्ट पोजीशन लिया 1950 लाख रुपए का, ठीक है। अब ये वाला पार्ट मैं आपको समझाने ऐसे समझा रहा हूँ। मान लो मार्केट दो परसेंट से बढ़ जाता, निफ्टी दो परसेंट से बढ़ जाता, तो बिल्कुल ध्यान से समझना कि हमने किया क्या। हमारे पास पोर्टफोलियो कितने का है, पाँच हज़ार लाख का, जिसमें हमारा कौन सा पोजीशन है लॉन्ग और इसमें कौन सा पोजीशन है शॉर्ट। सर इसके बढ़ने से तो इधर तो बर्बाद हो गया, यस, कितना दो परसेंट से तो थर्टी नाइन लाख का लॉस हो गया। पर अगर ये दो परसेंट से बढ़ता और इसका बीटा है वन पॉइंट थ्री जीरो, तो टू इंटू वन पॉइंट मतलब सर टू पॉइंट सिक्स जीरो से बढ़ जाएगा, मतलब सर हमें फ़ायदा है पाँच हज़ार, तो सर एक सौ तीस लाख का फ़ायदा है, थर्टी नाइन का लॉस है पर एक सौ तीस का फ़ायदा है, तो ओवरऑल गेन कितने का हो रहा है सर, नाइन्टी वन का हमारे को गेन हो रहा है। परसेंटेज में बता सकते हो सर, ninety one divided by five thousand, तो सर हमें one point eight two percent का गेन हो रहा है। अगर मार्केट में गेन हो रहा है तो हमें भी ओवरऑल गेन हो रहा है one point eight two percent का। तो क्या आप बीटा निकाल कर बता सकते हो, one point eight two divided by two, तो बीटा क्या पॉइंट नाइन वन अचीव हो गया? यस, ठीक, हाँ बोलो। क्वेश्चन नंबर 54 में ऐसी कोई खास बात नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है, ये वैसे भी आपसे बन जाता, कॉस्ट बन जाता, बन गया था पिछले बार भी। बस इसमें आपको ये जो है ना निफ्टी जो है ये थियोरेटिकल वैल्यू निकाल रहे हो आप, इसमें बस दिक्कत क्या थी कि उसने एफ नहीं दिया था ऊपर, हमें सबसे पहले बीटा मांगा, हमने बीटा निकाला, उसके बाद थियोरेटिकल एफ मांगा, तो भैया थियोरेटिकल एफ निकालना है हमको तो इसमें तो स्पॉट चाहिए ना यार, और स्पॉट उसने नीचे दिया है, ये स्पॉट, बस इतना ही था। और स्पॉट जो दिया है, चलो स्पॉट की मदद से फिर हमने एफ निकाल लिया, मान लो हमने एफ निकाल लिया, ये वाला सही है आर माइनस डी, ये एफ निकाल लिया मान लो। सर एल एन का यूज करेंगे, नहीं करना ये एल एन वेल एन का यूज, इतना टाइम नहीं है, हमने एफ निकाल लिया ओके। पर सर ये तो थियोरेटिकल एफ है, हमें तो जब नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालते हैं टारगेट बीटा पॉइंट सिक्स है तो हमें तो एक्चुअल एफ चाहिए होता है। बेटे कुछ नहीं दिया है तो हम जो थियोरेटिकल एफ है हम ये मानेंगे कि यही इसका फेयर वैल्यू है, याद है? ओके सर, मतलब एक्चुअल एफ और थियोरेटिकल एफ एक ही है मान के, और उसके हिसाब से फिर हमने नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकाला और ये आ गया थर्टीन कॉन्ट्रैक्ट सोल्ड, ठीक है जी। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 64, क्वेश्चन नंबर 64 में कुछ नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है।
एक बार देख ले क्या, बोले श्याम है, दस हजार शेयर खरीदा है, मतलब सर लॉन्ग पोजीशन है, दस हजार शेयर पच्चीस के हिसाब से, तो सर दो लाख पचास हजार का इन्होंने लॉन्ग पोजीशन है किस पे, एक्स लिमिटेड। इसके अलावा हेज करने के लिए इन्होंने चार सौ निफ्टी खरीदा है ग्यारह के सौ के साथ, खरीदा नहीं है, शॉर्ट किया है, शॉर्ट मतलब शॉर्ट पोजीशन है चार सौ निफ्टी ग्यारह के हिसाब से चार लाख चालीस हजार। और यार ये कंप्लीट हेज हो जाना चाहिए, पर ऐसा जरूरी नहीं है कि जो मार्केट है या जो स्टॉक है वो बीटा के हिसाब से ही मूव हो। बोले एक्चुअल में भाई हो ऐसा गया कि जब हमने पोजीशन क्लोज किया तो एक्स लिमिटेड जो है, एक्स लिमिटेड वो गिर गया चार परसेंट से, लॉन्ग पोजीशन था, तो सर यहाँ तो हम लॉस हो गया दो लाख पचास हजार का चार परसेंट, ये लॉस हो गया कितने का, दस हजार। और सर जो निफ्टी है वो भी गिर गया ढाई परसेंट, वहां प्रॉफिट हो गया, निफ्टी चार लाख, चार लाख चालीस हजार into two point five percent, sir ग्यारह हजार, ओवरऑल कितने का, एक हजार का हमको प्रॉफिट। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था। ओके सर, ये क्वेश्चन अच्छा है, चलो देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है हमारी बुक में। ओके सर, इस क्वेश्चन में क्या खास बात, इस क्वेश्चन में राम जो है ना उसने बाई किया है दस हजार शेयर एक्स लिमिटेड के, सर मतलब लॉन्ग पोजीशन है, यस। और इसके अलावा भाई साहब और कितने के हिसाब से, ट्वेंटी टू के हिसाब से, तो दस हज़ार इंटू ट्वेंटी टू, दस हज़ार इंटू ट्वेंटी टू, तो दो लाख बीस हज़ार का इसका ऑलरेडी कैश मार्केट में कौन सा पोजीशन है, लॉन्ग, साथ में उसका बीटा कितना है, वन पॉइंट फाइव, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने सेल भी किया है, सेल का मतलब कैश मार्केट में शॉर्ट, शॉर्ट सेल हो गया, शॉर्ट पोजीशन है। और पाँच हजार शेयर है ए लिमिटेड के चालीस के हिसाब से, मतलब दो लाख। अब यार आपको अगर रिस्क खत्म करना है, अगर आपका कैश मार्केट में लॉन्ग पोजीशन है तो फ्यूचर मार्केट में आपका, अ, रिस्क जीरो करना है, कंप्लीट हैज करना है, तो शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा, ठीक है सर। ये ऑप्शन है कंप्लीट हैज, कंप्लीट हैज करना है मतलब सीधा बीटा से मल्टीप्लाई करोगे तो भी चलेगा, और एक हज़ार रुपये का एक है, ठीक है, और फिर वो पोजीशन ये क्लोज हो गई बोल रहे हैं, ठीक है। अभी यार हमको तो हैज करना है भाई, कंप्लीट हैज। अगर कंप्लीट हैज करना है तो आपका एक्स लिमिटेड में कौन सा पोजीशन है, लॉन्ग, तो जस्ट अपोजिट पोजीशन लेना पड़ेगा, बीटा से मल्टीप्लाई कर दिया तो मैं निफ्टी में अपोजिट पोजीशन लूंगा, तीन लाख तीस हजार का शॉर्ट कर दूंगा, और ए लिमिटेड में आपका शॉर्ट है तो निफ्टी में मैं लॉन्ग कर दूंगा।
ठीक है सर, बीटा से मल्टीप्लाई करके। अब सवाल ये है कि 3,30,000 में डाउनसाइड पोजीशन ले रहा हूँ, डाउनसाइड बैटिंग कर रहा हूँ निफ्टी में, और 4 लाख का मैं, अ, अपसाइड बैटिंग कर रहा हूँ। तो दो आप शर्त कौन सी लगा रहे हो भाई निफ्टी में, बढ़ने का शर्त कि कम होने का शर्त? आप नेट बताओ ना, और नेट आ रहा है 70,000, और क्या लॉन्ग, हम 70,000 का लॉन्ग पोजीशन, that's it Nifty में। इन दोनों को हमने नेट करके दे दिया कि 70,000 का हम लॉन्ग पोजीशन लेंगे। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हालाँकि निकालने की ज़रूरत नहीं है, पर 1000 से डिवाइड करके उन्होंने नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकाला है। हालाँकि नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, पर चलो आईसीएआई को फॉलो किया गया मैंने, इसकी ज़रूरत नहीं थी। ठीक है, ठीक है सर, तो कंप्लीट है, हो गया, हो गया। लेकिन, लेकिन, लेकिन मैंने कहा कि ज़रूरी नहीं है कि बीटा के हिसाब से ही आपका एक्स लिमिटेड और ए लिमिटेड मूव करेगा। यार बीटा तो अनुमान होता है कि मार्केट इतने से गिरेगा तो एक्स लिमिटेड इतने से गिर सकता, अनुमान। लेकिन यार एक्चुअल तो कुछ और भी हो सकता है। और भाई साहब एक्चुअल में क्या हुआ, अभी आपका पोर्टफोलियो में क्या है, एक्स लिमिटेड में 2,20,000 का आपका लॉन्ग पोजीशन है, ठीक है। हैच करने के बाद आपका पोर्टफोलियो में बचा क्या है सर, 2,20,000 का हमने एक्स लिमिटेड का हमारा लॉन्ग पोजीशन है। इसके अलावा ए लिमिटेड में हमारा 2 लाख रुपए का शॉर्ट पोजीशन है। इसके अलावा 70,000 का हमारा निफ्टी में लॉन्ग पोजीशन है। अब हुआ क्या, जब हमने पोजीशन क्लोज आउट किया तो एक्स लिमिटेड गिर गया 2% से, भैया 2% से गिर गया, आपका लॉन्ग पोजीशन था सर, तो आपको लॉस हो गया 4,400 का, ठीक है। इसके अलावा सर ए लिमिटेड एप्रिशिएट हो गया 3% से, ए लिमिटेड में आपका शॉर्ट पोजीशन था, गिरने से फायदा होना था, ये बढ़ गया, तो ये लो इधर भी बर्बाद हो गया, इधर भी लॉस हो गया। निफ्टी में आपका लॉन्ग पोजीशन था, निफ्टी गिर गया तो इधर भी लॉस हो गया, तो टोटल लॉस आपका 11,450 का हुआ। क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन सीरियसली अच्छा है, ठीक है सर। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर ये तो बीटा के हिसाब से होना चाहिए, बीटा के हिसाब से नहीं होना चाहिए भैया, एक्चुअल तो कुछ और हो सकता है ना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 58 तो मेरे फेवरेट क्वेश्चन में से एक है। क्वेश्चन नंबर 58 देखिए, यस, क्वेश्चन नंबर 58 में बीएसई का दिया है स्पॉट 25,000, ये स्पॉट प्राइस है। Okay sir, value of portfolio निकल कर दे दिया पचास लाख पचास हज़ार, आर एफ दिया है और डिविडेंड यील्ड दिया है, तो शायद वो थियोरेटिकल एफ मांगेगा, और बीटा दे रखा है 1.5। We assume that future contract on BSE index with 4 month maturity is used to hedge the value of portfolio over next 3 month. इसको मैंने बहुत अच्छे से डिस्कशन किया।
कि यार फोर मंथ फ्यूचर में हम बैटिंग कर रहे हैं। अगर मैं यहाँ की बात करूँ तो यहाँ फोर मंथ फ्यूचर पे बैटिंग कर रहा है, बोले हम ना शर्त लगा रहा है फोर मंथ के लिए, हालाँकि हम उसको काट कब देंगे, थ्री मंथ में, सौदा काटेंगे थ्री मंथ में, थ्री मंथ में हम कैंसिल कर देंगे। ठीक है भाई, यूज कौन सा करने वाले हैं, फोर मंथ, याद है करवाए हम। और एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में पचास टाइम्स के हिसाब से आपको बैटिंग करना, प्राइस ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट निकालना है। तो सबसे पहला काम है कि आप एफ तो निकालो, और एफ कौन सा, थियोरेटिकल, तो पच्चीस हज़ार फोर मंथ वाला यूज करना है, तो आर माइनस डी कर दिया, फोर बाई ट्वेल्व कर दिया, तो उस हिसाब से पच्चीस हज़ार दो सौ पचास आया, पच्चीस हज़ार दो सौ पचास आया एक एफ, एक निफ्टी का। और उसने आपसे प्राइस ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मांगा, एक कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस, तो एक कॉन्ट्रैक्ट में पचास यूनिट्स है, तो प्राइस निकल गया बारह लाख, twelve lakh sixty two five hundred. अब यार नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकाल लेते हैं, value of portfolio, target beta zero और बीटा ये वन पॉइंट फाइव दिया हुआ है, पच्चीस दो सौ पचास मतलब यही पूरा लिख सकते थे, तो छः कॉन्ट्रैक्ट हम क्या करेंगे, शॉर्ट। पॉइंट नंबर वन तो ठीक है, पॉइंट नंबर टू में बोल रहा है कि आपको गेन निकालना है शॉर्ट पोजीशन। शॉर्ट पोजीशन में आप, अच्छा शॉर्ट पोजीशन आपने किस पे लिया होगा, मेरे ख्याल से इसी पे मैंने शॉर्ट पोजीशन लिया होगा, थियोरेटिकल को ही मैं एक्चुअल मानूँगा। शॉर्ट पोजीशन बोले ठीक तीन महीने बाद जो इंडेक्स है, ये जो इंडेक्स दिख रहा है ना भाई, ये बाईस हजार पाँच सौ हो गया। अब मैंने आपको एक बात बताया था कि यहाँ जो कटेगा ये बाईस हजार पाँच सौ स्पॉट है, ये कब का है सर, ये है फोर मंथ का, और ये कब का है स्पॉट का, तो इससे आप इसको नहीं काट सकते, मतलब इसको ये जो कटेगा बाईस दो सौ पचास आपने शॉर्ट पुल, उसको इससे कंपैरिजन नहीं कर सकते। ये फोर मंथ का है तो इसको भी आपको फोर मंथ में कन्वर्ट करना पड़ेगा, डिटेल में डिस्कशन किया हुआ का, तो इसलिए इस बाईस हज़ार पाँच सौ से मैं वन मंथ फ्यूचर निकाल सकता हूँ। अब ये वाला भी इसी डेट का हो गया और ये वाला तो इस डेट का था ही था, तो आप कंपैरिजन कर सकते हैं। सर क्या हुआ एक्चुअल में, हमारा शॉर्ट पोजीशन था, हम चाह रहे थे कि पच्चीस हज़ार दो सौ पचास से नीचे जाए और हो गया बाईस दो सौ, सर गेन हो गया, और गेन कितना हुआ एक निफ्टी पे, तो पचास निफ्टी है और छः कॉन्ट्रैक्ट, इस तरह से इतने रुपए का गेन हो गया। क्वेश्चन ये बहुत अच्छा है, आने की संभावना है, देख लेना। क्वेश्चन नंबर कौन सा है भाई, सिक्सटी टू है कि कौन सा, ये देख लो क्या आप। अच्छा क्वेश्चन है ये भी, इसलिए मैं करवा रहा हूँ। देखिए, यस सर।
तो mister S G sold, sold का मतलब सर शॉर्ट पोजीशन 5, मतलब 5 कॉन्ट्रैक्ट हो गए। Nifty on first Feb 2020 for rupees 9 lakh. तो सर इससे एक्चुअल एफ निकल जाएगा, 9 लाख रुपए, 5 कॉन्ट्रैक्ट, तो प्राइस ऑफ 1 कॉन्ट्रैक्ट निकल गया, ठीक है। और एक कॉन्ट्रैक्ट में कितना निफ्टी ये बताया है कि कहीं कहीं बताया है कि कहीं बताया है कि वो देख लेंगे। At the time of closing of trading on last Thursday that is May 2020, index 2100 हो गया, एक्चुअल में 2100 हो गया। आपका कौन सा पोजीशन था? शॉर्ट। तो भाई किस पे बैटिंग किया? तो बोले 75 है, तो आपने 75 से डिवाइड किया, आपने शर्त लगाया था 2400 से कम जाएगा, और हो कितना गया? 2100 हो गया। तो सर यहाँ तो गेन हो गया, सीधा सीधा दिख रहा है। बट आपसे मांगा क्या है क्वेश्चन में, मांगा क्या है? ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। Price of one future contract on first Feb 2020, first Feb का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस मांगा है, तो वो तो निकल गया हमारा, प्राइस 2400 रुपये निकला, ठीक है, पहला तो हो गया। Point number 2, approximate Nifty Sensex on first Feb 2020 if the price of future contract on the same date was theoretical correct on the same day, risk free rate था और डिविडेंड यील्ड ये दिया कि सर मांग क्या रहा भाई, ये दिया है एफ, ठीक है, और यही एक्चुअल है, यही थियोरेटिकल है। अगर थियोरेटिकल है तो एफ कैसे निकलता है? एस याद है, यस सर, इनटू अगर एक्सपोनेंशियल यूज हुआ होगा तो नहीं तो 1 प्लस आर माइनस डी करके ऐसा करके निकालते हैं हम एफ। तो बोल रहा है एफ हमने आपको दिया है, आर और डी भी दिया है, तो मांग क्या रहे हो भाई? बोले आप फर्स्ट फैब का निफ्टी सेंसेक्स, निफ्टी सेंसेक्स पहली बार सुन रहे हो, फर्स्ट फैब का स्पॉट निकालिए, वो बोल रहा है। तो सर ठीक है, 2400 एफ है सर, ये 2100 क्या, ये एक्चुअल में हो गया, पर आपने इस पे शर्त लगाया था ना, 2400 एफ है, एस निकालना है और फोर बाई ट्वेल्व ले लिया, तो ये आ गया एफ 2376। अच्छा क्वेश्चन है ये भी, ये भी देखने का बनता है, ठीक है सर। तो यह है स्पॉट 2376 और एफ कितना है 2400।
ठीक है। कॉन्टेंगो या बैकवर्डेशन, कॉन्टेंगो क्या बताया था? जनरली एफ ज्यादा होना चाहिए और एफ ज्यादा है, एफ ज्यादा होना ही चाहिए ना यार। एफ मतलब फ्यूचर का प्राइस, स्पॉट से एफ फ्यूचर ज्यादा ही होना चाहिए और ज्यादा है। ऐसा मार्केट जो है ना, ऐसा मार्केट को बोलते हैं कॉन्टेंगो मार्केट। अच्छा, और कभी-कभी एफ कम हो जाता है, कभी-कभी ऐसा हो सकता है डिविडेंड ज्यादा रहे तो एफ कम हो जाए, तो ऐसे मार्केट को बोलते हैं बैकवर्डेशन, उल्टा बदला। ये मैंने लिखवा रखा है, चाहो तो पढ़ लेना, सीधा बदला उल्टा बदला। और स्पॉट में से एफ माइनस करोगे तो इसको बोलते हैं बेसिस। एफ हमेशा ज्यादा होना चाहिए, एफ ज्यादा होगा मतलब बेसिस नेगेटिव है, अगर बेसिस नेगेटिव है तो इसको बोलते हैं कॉन्टेंगो, और अगर बेसिस पॉजिटिव है तो ऐसे मार्केट को बोलते हैं बैकवर्डेशन। इस क्वेश्चन में फ्यूचर है 2400 और जो कि स्पॉट से ज्यादा, तो ऐसा है, ऐसा मार्केट कौन सा कहलाएगा? कॉन्टेंगो। और कॉन्टेंगो का डिफरेंस आपको दिख रहा है कितना दिखाई दे रहा है? 24 रुपये। ठीक, okay sir. Pay off of the transaction, तो वो तो दिख रहा है 2400 माइनस 2100 और नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट मालूम है, 2400 माइनस 2100 इंटू 25 इंटू, ठीक है सर, 1,12,500 का क्या हो रहा है हमको गेन हो रहा है, सिंपल था। तो अगर देखा जाए तो ये दोनों क्वेश्चन बेहतरीन लगे मुझे, ये वाला भी क्वेश्चन और इसके बाद और एक क्वेश्चन है ना, वो भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, फ्यूचर के क्वेश्चन तो अच्छे हैं। क्वेश्चन नंबर 69, ये आपके एमटीपी में या आरटीपी में डला हुआ है सर, ख़त्म करो जल्दी से, डेरिवेटिव में इतना टाइम लगाओगे तो कैसे होगा, करना तो पड़ेगा ना यार। ओके देखें, यस, मिस्टर एक्स है, उसके पास पोर्टफोलियो है 170 लाख का और कैश है 30 लाख का, और बीटा है 1.6। बीटा किसका है सर? शेयर का बीटा है। 3 महीने बाद शेयर ड्रॉप्ड हो जाता है 3.2% से। सबसे पहले पोर्टफोलियो का बीटा बताओ, तो 170 लाख का शेयर है जिसका बीटा है 1.2 और कैश का बीटा 0 होता है, तो पोर्टफोलियो बीटा हमने निकाल लिया 1.36। मुझे नहीं लगता कि इसमें आपको दिक्कत होगी, 1.3 ठीक है सर। तो ये पॉइंट नंबर 1 में कुछ था ही नहीं। पॉइंट नंबर 2 सुनोगे, फिर से बताना है आपको पोर्टफोलियो बीटा। अगर 3 महीने बाद मिस्टर एक्स जो है, जिन्होंने निफ्टी में लॉन्ग पोजीशन लिया था 200 लाख का, वो अगर क्या होता है वो नहीं बताया, बोले निफ्टी क्या होगा वो आप सोच लेना। अब ध्यान से इस काम समझना है।
सबसे पहले निफ्टी कितने से गिरा ये पता लग जाएगा ना, तो बात समझ में जाएगी। तो वो मैंने कैसे किया, हालांकि मेरे, मेरे पास शॉर्टकट है, मैं नहीं करवा रहा हूँ और करवाया मुझे करवाना भी नहीं। Sir beta of share portfolio दिया है 1.6, कहाँ दिया है? ये दिया, ये दिया है 1.6। और सर हमको मालूम है कि शेयर में कितने का चेंज होने वाला है, 3.2% का। तो उसके, इसकी मदद से हम ये निकाल सकते हैं ना कि सर मार्केट में कितने का चेंज होने वाला है। देखो बीटा दिया है 1.6, हाँ सर, और बीटा का फॉर्मूला क्या है, change in portfolio divided by change in market. और चेंज इन पोर्टफोलियो हमको पता है, तो क्या चेंज इन मार्केट निकल सकता है 2%? अब हम ये देखते हैं कि हमको कितने का लॉस हो रहा है। अब ध्यान से देखो, शेयर पोर्टफोलियो कितने का है, 170 लाख का है सर। शेयर 170 लाख का कहाँ है भैया, ये 170 लाख का। और कैश कितने का है सर, 200 लाख का। इसमें हमारा कौन सा पोजीशन था, लॉन्ग, तो ये तो हमारा गिरा कितने से, 3.2% से। सर ये कहाँ से मिल गया, यहाँ से, तो ये तो लॉस हो गया। साथ में हमारा निफ्टी में भी लॉन्ग पोजीशन था, कितने का, 200 लाख का लगा था और 2% का, यहाँ भी हमारा लॉस हो गया। तो टोटल मिलाकर लॉस कितने का हो गया, 9.44 लॉस। तो 9.44 लाख का लॉस हो गया। और यहाँ टोटल ऑन फंड होता है, टोटल पोर्टफोलियो कितने का था, 200 लाख का, तो परसेंटेज में लॉस कितने का हो गया, 4.72 परसेंटेज। सर इसका मतलब यार मार्केट तो 2% से डाउन हुआ, पर उसकी वजह से हमारा पोर्टफोलियो डाउन हो गया 4.72 परसेंटेज से। उस इस, इस हिसाब से बीटा कितना है, बीटा हो गया 2.36। ऐसे ही करना है, शॉर्टकट है, मैं वो नहीं करवाना चाहता, आईसीएआई के हिसाब से करवा रहा हूँ, ठीक है। ओके सर, that's it. अब बात करते हैं हम किसकी, कमोडिटी फ्यूचर की। कमोडिटी फ्यूचर मतलब अभी तक हम शेयर में ट्रे-, वो कर रहे थे, शर्त लगा रहे थे। अब कमोडिटी, कमोडिटी मतलब आयरन हो सकता है, स्टील हो सकता है, राइस हो सकता है, कोई भी गोल्ड हो सकता है। इसमें भी Margin अकाउंट वैसे ही बन सकता था, पर Margin अकाउंट की कोई क्वेश्चन है नहीं, तो हम बात नहीं करेंगे। इसमें भी थियोरेटिकल एफ है और हेजिंग थ्रू फ्यूचर है, वो दोनों ही चीज़ें मुझे करवानी पड़ी। Option भी है हालांकि। ओके सर, सबसे पहले थियोरेटिकल एफ कैसे निकालते, आने के चांसेस बहुत कम है, ये वाला तो बहुत कम है। तो इसमें ऐसे निकालते F, yes, S present value of storage cost minus present value of convenience yield. बात समझने की कोशिश करना, अगर मैं स्टील ना खरीदूं, मैं कॉन्ट्रैक्ट कर लूं, मुझे फ्यूचर में स्टील लगने वाला है, ठीक है, फ्यूचर में लगने वाला एक साल बाद, क्योंकि प्राइस बढ़ सकता है, तो मैं सोच रहा हूँ ना चलो ना यार, या तो आज ही खरीद के रख लूँ या तो कॉन्ट्रैक्ट कर लूँ। अगर मैं आज खरीदता हूँ तो मेरा कितना जाने वाला है, एक तो यार आज का प्राइस जाता, आज खरीदता तो स्टोरेज करना पड़ता, तो उसका स्टोरेज कॉस्ट भी, present value of storage cost, contract करने की वजह से मेरा आज का पैसा बच जाएगा, साथ में स्टोरेज कॉस्ट का झंझट भी खत्म हो जाएगा। लेकिन एक समस्या है, समस्या क्या है? समस्या ये है सर कि अगर मैं आज खरीद के रखता और मुझे इमरजेंसी में ज़रूरत पड़ती तो मेरे पास स्टोरेज स्टोर रूम में रखा रहता ना यार, गोडाउन में रखा रहता, वहीं से यूज कर लेता, तो कन्वीनियंस किसमें ज़्यादा होता अगर मैं खरीद के रख लेता तो। पर आपने कॉन्ट्रैक्ट किया और इमरजेंसी में लग गया तो आपको कि, कितनी तकलीफ होगी यार स्टॉक ढूँढने में। तो वो कन्वीनियंस यील्ड जो है उसका नुकसान है कॉन्ट्रैक्ट करने में। तो सबका प्रेजेंट वैल्यू निकाला और फिर मुझे फ्यूचर वैल्यू में तो पहुंचाना ही था। एमसीक्यूज आ सकता नहीं भी आ सकता, कह नहीं सकते। तो यहाँ आपको क्या देगा, एफ दे देगा, एस दे देगा, कहेगा कि यार ये निकालो। तो सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर इसी क्वेश्चन की बात करूँ तो स्पॉट प्राइस दिया है पंद्रह हज़ार छः सौ, सॉरी पंद्रह हज़ार छः सौ स्पॉट प्राइस दे दिया है, ये दे दिया है, फ्यूचर प्राइस भी दे दिया है, और आर एफ दे रखा आठ पॉइंट, ठीक है सर, और sir present value of storage cost दे दिया और ये मांगा, तो ये तो वैसे निकल जाएगा, कुछ था नहीं इस क्वेश्चन। हेजिंग थ्रू फ्यूचर, ठीक है, सीधा क्वेश्चन पे बात करें। यस, ये वाला क्वेश्चन राइस, अब ध्यान से समझना इस क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन अच्छा है वैसे। भाई राइस ट्रेडर हैं और राइस ट्रेडर ने प्लान किया है कि सेल करने वाले हो बाईस हज़ार K G after three month from now. Rice अभी है और हम क्या चाहते हैं, प्राइस बढ़े। इट मीन्स हमारा कैश मार्केट में कौन सा पोजीशन है सर, लॉन्ग पोजीशन। हमें अभी सेल नहीं करना है, हमें तीन महीने बाद, ठीक है, प्राइस बढ़ेगा तो फायदा। पर प्रॉब्लम है आपके पास राइस आपने अभी रख रखा है, आपका ऑलरेडी इस पे लॉन्ग पोजीशन है, लेकिन डर किस बात का, कहीं प्राइस कम ना हो जाए। यही तो यार पोर्टफोलियो है आपके पास, इस बार शेयर का पोर्टफोलियो नहीं है, राइस का पोर्टफोलियो है, ठीक है। तो डर किस बात का, कहीं प्राइस कम ना हो जाए। तो सर फ्यूचर में मुझे शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा, अभी लॉन्ग पोजीशन है कैश मार्केट में, मुझे शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा, बस और कुछ नहीं है। तो आपको फ्यूचर में बेचना है बाईस हजार के जी। अभी स्पॉट प्राइस है साठ रुपए पर केजी, पर तीन महीने बाद हमको ये लग रहा है कि फिफ्टी नाइन हो सकता है, नहीं तीन महीने का चल रहा है fifty nine. Size of the contract है वन थाउजेंड के जी और आपको डर है कि ये फिफ्टी सिक्स हो सकता है। तो बताइए कौन सा पोजीशन आप किस तरह से इंटरप्रेट करोगे कैश मार्केट में। तो कैश मार्केट में आपका कौन सा पोजीशन है, लॉन्ग पोजीशन है, इसमें मुझे कुछ समझाने वाली बात है नहीं।
पॉइंट नंबर टू है, एडवाइस क्या करोगे रिस्क को कम। सर फ्यूचर मार्केट में कौन सा पोजीशन लेंगे? फ्यूचर मार्केट में हम शॉर्ट पोजीशन लेंगे। बाईस हज़ार के जी डिवाइडेड बाई एक हज़ार, तो बाईस कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर देंगे हम, शॉर्ट कर देंगे। आपको इफेक्टिव रियलाइज प्राइस निकालना है। अगर 57 हो गया और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट 58 हो गया, पहली बात कितना के जी, बाईस हज़ार के जी, 57 के हिसाब से तो हम बेचना पड़ेगा। अगर हम हैच कर रहे हैं तो बाईस हज़ार के जी 57 के हिसाब से बेचेंगे, वो पैसा आएगा। प्लस आपने शॉर्ट पोजीशन ले रखा है 59 पर, यही फ्यूचर प्राइस है ना, और रेट हो गया 58, तो सर ये एक रुपए का आपको फायदा भी हो जाएगा। देख लेते हैं। ओके, तो सर बाईस हज़ार के जो 57 के हिसाब से बेचेंगे और एक रुपए का गेन हो जाएगा शॉर्ट पोजीशन ऑफ फ्यूचर, तो बाईस हज़ार ये भी आएगा 22,000, टोटल इतना मिलेगा बाईस हज़ार के जी। इफेक्टिव प्राइस आपको कितना पड़ा, 58 पर के जी पड़ा। अच्छा क्वेश्चन है। अ, सर ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63, इसमें बस एक ही दिक्कत है, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स मांगा है, बीटा दे रखा है 1.10, एफ दिया हुआ है 4300, बस सब कुछ वही, बस इसमें एक विशेष बात का ध्यान रखना, यहाँ वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो 100 लाख होना चाहिए ना सर। यहाँ दिक्कत है, उन्होंने कैश को पोर्टफोलियो का पार्ट नहीं माना है, उन्होंने 90 लाख के हिसाब से क्वेश्चन किया और इस बीटा को, इसी को बीटा ऑफ पोर्टफोलियो माना है। वैसे ही करना पड़ेगा क्वेश्चन, आईसीएआई का रटने वाला क्वेश्चन है, इस पे कुछ नहीं आएगा। सर कैश को कैसे नहीं मान रहे हो कि ये थोड़ी बीटा ऑफ पोर्टफोलियो है, भाई करना पड़ेगा, रटना पड़ेगा इसको, याद रखना। कैश को पोर्टफोलियो का हिस्सा मत मानना, इसी को बीटा ऑफ पोर्टफोलियो समझ लेना। मान लो आपके पोर्टफोलियो में सिर्फ और सिर्फ इक्विटी है, तो बस नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालना और देख लेना कि आप सब्सटैंशिएट कर देना कि गेन हो रहा है कि लॉस। That's it. तो डेरिवेटिव हमारा खत्म हुआ। सर डेरिवेटिव में यार आप वो नहीं करवाए यार रियल Option, भाई रियल Option के लिए अलग से वीडियो डाल देता हूँ ना अमेंडमेंट वाला, वो देखते हुए चले जाना कल लास्ट लास्ट में आधा घंटा में निपट जाएगा वो। रियल Option हो गया, बिजनेस Valuation का थियरी हो गया, ये सब एक साथ डलेगा, ठीक है। ओके सर ख़त्म कर रहे हैं। इसके बाद कौन सा, इसके बाद होगा इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट करते, फिर FOREX करते, ठीक, जल्दी जल्दी करते, जल्दी जल्दी, टाइम ही नहीं है, जल्दी जल्दी करना पड़ेगा। हाँ जी चलो नया chapter, interest rate risk management, ये भी टेक्निकल है हालाँकि, पर ठीक है मैनेजेबल है। इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट 8 नंबर का आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है। सर एमटीपी वगैरह में डाला हुआ है कि यस।
अ, सिंपल वाला क्वेश्चन डाल, डाल रखा है एमटीपी में, तो कोई दिक्कत नहीं है। अ, एक बात होती है फिक्स रेट होता है, फ्लोटिंग रेट होता है, वो हमको मालूम है। फ्लोटिंग रेट क्या होता है, कोई बेंचमार्क रेट होता है और उसमें कुछ स्प्रेड होता है। जैसे लाइबोर प्लस माइबोर से टाइम पास नहीं करेंगे। मुद्दे की बात है कि हमको इस चैप्टर में क्या पढ़ना है या क्या रिवीजन करना है। भाई साहब फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट, एक तो ये करना, हेजिंग, हेजिंग करना, हेजिंग समझ रहे हो ना यार? हाँ सर, कि यार हमको फ्यूचर में पैसे उधार लेना है, फ्यूचर में पैसे उधार लेना है तो कैसे बचा जा सकता है, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट। तो फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट के थ्रू आप एफआरए के थ्रू हेज कर सकते हो। दूसरा इंटरेस्ट रेट ऑप्शन, इसको फ्रैक्शन भी बोलते हैं, ओके, या इसको इंटरेस्ट रेट गारंटी भी बोला जाता है। देखिए यूरो डॉलर फ्यूचर, ठीक है, और लॉन्ग टर्म हेजिंग के लिए फाइनेंशियल स्वैप दिखेगा, कैप कॉलर फ्लोर दिखेगा और टी बिल फ्यूचर दिखेगा। टी बिल फ्यूचर, अ, मैं यहीं करवा दूंगा आपको, ठीक है, ओके सर। तो अब बात करें फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट की, एफ आर ए सर है क्या, थोड़ी कहानी तो बतानी पड़ेगी, ज़्यादा लंबा नहीं खींच सकता भाई कॉन्सेप्ट में, ठीक है। ये सब डिजाइन सर हमारे पास ऑलरेडी बना हुआ है। तो भाई साहब ऐसा है कि सर कि ये है राम, इधर गया राम, ये है राम, राम को पैसे चाहिए एक लाख रुपए, पर पैसे आज नहीं चाहिए, आज से छह महीने बाद चाहिए। अब छह महीने बाद आज रेट क्या चल रहा है, आठ परसेंट। राम कहता है बैंक के पास जाता कि यार मुझे आज पैसे नहीं चाहिए भाई, बैंक आप छह महीने बाद चाहिए और सिर्फ तीन महीने के लिए चाहिए, तो क्या आप मुझे आठ परसेंट के हिसाब से उधार दे सकते हो? बैंक कहेगा नहीं, उस दिन आओगे और उस दिन हम डिसाइड करेंगे कि आपको क्या देना। क्या राम को डर है? हाँ सर। किस बात का डर है? कहीं रेट बढ़ ना जाए। आठ परसेंट वो नहीं है, कहीं रेट बढ़ गया तो दिक्कत है। तो आप एफ आर ए बैंक के पास पहुंचा राम और एफ आर ए बैंक से बोला सुनो ना, आज से छह महीने बाद मुझे तीन महीने के लिए पैसे उधार वैसे चाहिए और मुझे बोरो करने वाला हूं, तो मुझे डर यह है कि कहीं रेट बढ़ ना जाए। तो बोले ठीक है, एफ आर ए बैंक बोलती है बोरो करने के लिए रेट है एट पॉइंट फाइव परसेंट, इससे ऊपर जाएगा आप बैंक छह महीने बाद बैंक जाना, अगर रेट एट पॉइंट फाइव परसेंट से ऊपर जाएगा तो हम आपको डिफरेंस दे देंगे। सपोज ठीक छह महीने बाद मान लो यहां रेट कितना हो गया, नौ परसेंट हो गया, तो हमें बैंक से तो राम को नौ परसेंट पे ही उधार लेना पड़ेगा, पर जो भी डिफरेंस है वो एफ आर ए बैंक राम को दे देगा, उसका प्रेजेंट वैल्यू यहीं पेमेंट होगा, प्रेजेंट वैल्यू वो मैं एग्जांपल से करवा दूंगा।
बात समझ में आ रही है आपको? Okay sir, okay sir, sir example करवाओगे? करवा दूंगा सर। अगर 9% नहीं रहा, 5% रहा तो, तो फिर बेटे आपको राम आप दोगे एफआरए बैंक को जो भी डिफरेंस आएगा। इसका मतलब सर राम को किस बात का डर था, कहीं 8.5% से ऊपर ना हो जाए, तो उन्होंने अपसाइड बैटिंग किया है। अगर रेट इससे ऊपर गया तो राम को पैसा मिलेगा, अगर रेट इससे नीचे गया तो राम एफआरए बैंक को पैसा देगा। दैट्स इट, खत्म एफआरए। बस थोड़ी सी बारीक क्या है, या आप हेजिंग कर रहे हो, आर्बिट्रेज भी है, वो भी मैं करवाऊंगा। बात समझ में आ गई? यस, सीधा एक क्वेश्चन उठा रहा हूं, टाइम पास नहीं करेंगे। क्वेश्चन नंबर 3, अच्छा क्वेश्चन देखिए एक बार। यस, का पी लिमिटेड को भाई बोरो करना है, कितना रुपया? 50 करोड़। कब बोरो करना है? 3 महीने के लिए बोरो करना, इन कमिंग 6 मंथ, 6 महीने में, 6 महीने बाद 3 महीने के लिए बोरो करना है। मतलब इसको आप six into nine F R A बोल सकते हो, बोलना हो तो ठीक है। तो करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है 8%, करंट रेट से हमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। हमें डर किस बात का, कहीं रेट बढ़ ना जाए, बोरो करना ना तो बढ़ने का डर, पर उन्हें ऐसा लग रहा है कि 6 महीने में बढ़ सकता, तो ये हैज करना चाहते और एफआरए बैंक आई और बोले 8.3% पे आप शर्त लगा सकते हो। हमने शर्त लगा लिया कितने पे, 8.30% इस पे। The actual rate of interest during consideration, actual rate अगर ये हो जाए भाई, एक्चुअल रेट, मेरी बात अब, अब समझने की कोशिश करना, यही थोड़ी बारीक क्या है समझाने वाली। भाई साहब ये हुआ 6 और ये हुआ 3 महीने और ये हुआ 9 महीने। अब यार रेट तो हमको यहाँ पता लग गया कि रेट, आपने बैटिंग किस पे किया था सर? हमने बैटिंग किया था 8.30% पे। भाई साहब हमको रेट यहाँ पता लग गया कि 8.60 हो गया है, तो इसमें कोई शक की बात नहीं है कि एफआरए बैंक हमको देगा। हमने अपसाइड बैटिंग किया था, कितना देगा? 0.3%। सवाल था कि कहाँ देगा और हमने डिसाइड किया था यहाँ देगा। जो भी डिफरेंस है अमाउंट निकल जाएगा। प्रिंसिपल, नोशनल प्रिंसिपल है 50 करोड़ का, जो भी डिफरेंस है वो इनटू जितना पीरियड है सर 3 महीने, तो 3 महीने का हमको डिफरेंस मिल जाएगा। सवाल है मिलेगा यहाँ, और जब यहाँ मिलेगा तो क्या मिलेगा? प्रेजेंट वैल्यू मिलेगा। इसको बोलते हैं फाइनल सेटलमेंट अमाउंट। ये आपको हमेशा निकालना है।
That's it. एक बार पढ़े क्या? यस सर। तो देखो अगर रेट हो गया, कितना हो गया, 8.60%, तो company bank will pay to Pay Limited, मतलब यार एफ आर ए बैंक है ना, एफ आर ए बैंक पे करेगी हम लोगों को, पे लिमिटेड को कितना, 50 करोड़ का जो भी डिफरेंस है, 3 महीने ये वाला पीरियड है, 3 महीने का। और मैंने कहा वैसे तो यहाँ मिलना चाहिए, लॉजिक मैं आपको समझा चुका हूँ, पर हमें यहाँ मिलेगा तो हमें प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा, और प्रेजेंट वैल्यू का रेट कौन सा रहेगा, ये वाला, उस दिन जो हो गया वो वाला। सॉरी दिख नहीं रहा होगा आपको, सॉरी सॉरी सॉरी। मतलब हमारा, हम जो डिस्काउंटिंग करेंगे वो यहाँ जो रेट रहेगा ना उससे डिस्काउंटिंग, that's it. तो ये डिफरेंस 3 और डिस्काउंटिंग किया तो ये पैसा हमको मिलेगा, और कहाँ मिलेगा सर, ये हमको शुरू में ही मिल जाएगा जिस दिन रेट पता लगा। सर इफेक्टिव कैसे निकालेंगे, इफेक्टिव निकल जाएगा। अब देखो इफेक्टिव की का मतलब क्या हुआ, इफेक्टिव का मतलब हुआ यार टोटल हमारे जेब से कितना जा रहा है, टोटल मिलाकर पी लिमिटेड की जेब से कितना जा रहा है। सर 50 करोड़ का 8.6% के हिसाब से तो हमको लेना ही पड़ेगा, 3 महीने का ब्याज हम देंगे, लेकिन उधर से हमें डिफरेंस मिलेगा ना, पर भाई डिफरेंस तो यहाँ मिल गया, डिफरेंस तो यहाँ मिल गया। मैं यहाँ का कैश आउटफ्लो दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। सर ये वाला इंटरेस्ट जो निकाला है वो तो इस पीरियड में यहाँ जा रहा है बिल्कुल, और वो जो डिफरेंस मिला वो तो यहाँ मिल रहा है, तो उसको हम इन्वेस्ट कर देंगे इस रेट से, तो फाइनली 3,75,000 आ जाएगा। तो इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ जाएगा, 8.31% हो जाएगा। सर अगर 7.8 हुआ तो उस कंडीशन में फिर हम देंगे एफ आर ए बैंक को कितना, तो सर 50 करोड़ का 0.078 माइनस 0.08 थे, फिर तो वो कर लूँगा इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, और प्रेजेंट वैल्यू याद रखना one plus zero point zero seven eight का लेना हो जाएगा सर। ओके that's it, यही था, इसको अच्छे से देख लेना। ये F R F R hedging था, बहुत सारे क्वेश्चन नहीं करवा सकता, टाइम निकल जाएगा इस चक्कर में, 8 मिनट इसी में चला गया। F R A for arbitrager का एक ही क्वेश्चन है, एग्जाम में नहीं आया हुआ है, पर सर आपकी करवाने की ड्यूटी है, यस मेरी करवाने की ड्यूटी बनती है। थियोरेटिकल एफ आर ए कैसे निकाला जाता है, bigger factor divided by smaller factor. Sir ये समझाओगे कि समझा दूँगा अभी ये क्वेश्चन के साथ में। और हमें ये डिसाइड करना कि एफ आर ए जो है वो अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है, हमको बाई करना है कि सेल है, ये भी उसी क्वेश्चन के साथ में समझा दूँ, क्वेश्चन का क्वेश्चन भी हो जाएगा, कॉन्सेप्ट का कॉन्सेप्ट भी हो जाएगा।
और ये है Question नंबर 5। ओके सर, Question नंबर 5 में क्या खास बात है? Question नंबर 5 दिखाई दे रहा है आपको? हाँ जी सर। आ, ये दे रखा है जापानीज डॉलर, ये किसी काम का नहीं, जबरदस्ती दे रखा है, ठीक है। डिपॉजिट रेट यहाँ सर डॉलर का रेट दिया, यहाँ येन का, येन का यहाँ point two five, point two five है और येन का एफ आर ए पॉसिबल ही नहीं है, तो एफ आर ए हमने येन का काट दिया। अब ध्यान से समझना, अ, यूएस डॉलर में 3 मंथ अगर आप 3 महीने के लिए जमा करो तो रेट ऑफ इंटरेस्ट है 4.5% पर एनम, और सर 6 मंथ के लिए जमा करो तो रेट ऑफ इंटरेस्ट है 5% पर एनम। सर मतलब कहना क्या चाहता है भैया? भैया ऐसा है कि आप शॉर्ट टर्म के लिए पैसा जमा करोगे तो बैंक फिक्स डिपॉजिट कर लो, अगर 3 महीने के लिए जमा करोगे तो बैंक रेट ऑफ इंटरेस्ट कम रखेगा, हालाँकि ये पर एनम है, पर आप थोड़े लंबे समय के लिए करोगे तो हो सकता है रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दे। तो हमें क्या पूछा है? पूछा है what should be the 3 month F R A at 3 month forward. Sir इसका मतलब वो बोल रहा है कि भाई ऐसा है, हमारे पास दो तरीके हैं, या तो हम 3 महीने के लिए जमा करें तो लिखा है 4.5% पर एनम, तो 3 महीने का रेट देखें क्या, 4.5 into three by twelve divided by hundred plus पर फैक्टर निकाला मैंने, फैक्टर 3 महीने के लिए। और यार सर सीधा 6 महीने के लिए जमा करें तो यार 5% है तो 2.5% तो 1.025। इस मीन्स मैं ये कहना चाहता हूँ, मान लो 1 रुपया यहाँ जमा करूँ तो इतना मिलेगा, 6 महीने बाद यहाँ जमा करूँ तो इतना मिलेगा। मैं कह रहा हूँ कि जब यहाँ 3 महीने बाद मुझे मिलेगा तो यहाँ किस रेट से जमा करूँ कि ये और ये इक्वल हो जाए। दैट्स इट। कॉन्सेप्ट मैंने आपको करवा रखा है अच्छे से। हमें निकालना है ये इस पीरियड का कि यार 3 महीने बाद 3 महीने का रेट क्या होना चाहिए। तो मैंने आपको सीधा बोला bigger factor divided by smaller factor, ज़्यादा दिमाग नहीं चलाना है हमको, और आंसर आ गया 5.44%। ठीक है, ओके सर। पॉइंट नंबर 2 देखें। Yes sir, 6 and 12 month LIBOR are 5%। फिर वही है, 6 महीने के लिए जमा करो तो भैया 5%, 12 महीने के लिए जमा करो तो 6.5%। तो सर फिर से वो पूछेगा, यस एफ आर ए रेट पूछेगा। 6 महीने के लिए जमा करो तो 5%, तो 6 महीने के लिए 1.025 हो जाएगा फैक्टर। यस सर 1.025 ये लिया। और सर एक साल के लिए जमा करो तो 12 महीने के 1.065 वाला फैक्टर। तो 6 महीने बाद 6 महीने का रेट क्या होना चाहिए, तो वो हमने निकाला और वो बोले bigger factor divided by smaller factor, और ये आ गया 7.80%। ठीक है।
अब यार ये आया है 7.8%, होना चाहिए, होना चाहिए, होना चाहिए 7.80%। यहाँ अगर हम जमा करते हैं या उधार लेते हैं तो रेट होना चाहिए 7.80%। अब यार एक्चुअल में रेट क्या चल रहा है सर? एक्चुअल में तो कम है सर, रेट कम है, दिख रहा है ना, आप कोई भी रेट ले लो, ये दोनों की दोनों रेट 7.80% से कम है। तो भैया फिर सिंपल सी बात है, अगर रेट कम है, यहाँ रेट कम है तो जहाँ रेट कम होता है यहाँ से आप उधार ले लीजिए और ऊपर इन्वेस्टमेंट कर दीजिए, आपका आर्बिट्रेज होना, क्योंकि दोनों ऊपर और नीचे इक्वल होना चाहिए। पर इधर कम दिखाई दे रहा, होना चाहिए 7.8, पर यहाँ का जो दिखाई दे रहा ना सर, यहाँ का, यहाँ का 7.80 ना होकर 6 पॉइंट ऐसा कुछ दिख रहा है। तो सीधी सी बात है, इधर से उधार लीजिए, यहाँ जमा कीजिए। अब उधार कितना है, एक डॉलर उधार ले लीजिए। तो सर सबसे पहले, और उधार लेने का रेट क्या है सर? उधार लेने का रेट है 6.75%। तो सर सबसे पहले हम प्रोसेस कैसे करेंगे? सिंपल सी बात है, एफ आर ए यहाँ, अ, अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है? सर एफ आर ए यहाँ अंडर प्राइस है, दिख रहा है ना, ये है थियोरेटिकल सर, ये है थियोरेटिकल। और एक्चुअल वाला कितना था सर? एक्चुअल है 6.75, एफ आर ए अंडर प्राइस है, तो हेंस बोरो करेंगे इधर से, बाई एफ आर ए मतलब बोरो करेंगे इधर से। तो पहले एक डॉलर बोरो करेंगे यहाँ, ठीक है, 5% के हिसाब से, और फिर हम इसको इन्वेस्ट कर देंगे यहाँ, ठीक है, और यहाँ से एफ आर ए बाई किया मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो किया 6.75% से। हमारा पैसा कितना जाएगा सर? एक dollar into one point zero two five into six point seven five के हिसाब से, अ, 3 महीने का फैक्टर, 6 महीने का फैक्टर, और पैसा आएगा 1.065, ये तो टोटल आर्बिट्रेज गेन है। भाई साहब यही एक क्वेश्चन है जो आपको देखकर जाना है, ठीक है। ऐसा आगे चले, क्वेश्चन नंबर 6। ये जो क्वेश्चन नंबर 6 है ये एक्चुअल में इंटरेस्ट रेट ऑप्शन का क्वेश्चन है, या इंटरेस्ट रेट गारंटी बोल सकते हैं। इंटरेस्ट रेट गारंटी बोलूँ तो ज़्यादा अच्छा। सर इसमें होता क्या है वो क्वेश्चन के साथ में समझ लेते हैं। ओके, बोले दो कंपनी है, एक का नाम है ए बी सी, एक का नाम है X Y Z. Approach the D E F bank के पास गए और ये दे रखा है, और ये बोरो करना चाहते हैं कितना रुपए, 100 करोड़। कब सर? आज से 2 साल बाद, 2 साल बाद बोरो करना चाहते हैं। कितने पीरियड के लिए? 1 साल के लिए, 1 साल के लिए। 2 साल बाद बोरो करना है, 1 साल के लिए बोरो करना है, और यील्ड कर्व दे रखा है। 1 साल यील्ड कर्व क्या होता है अभी तो छोड़ो सर, रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लो, बस बात खत्म। तो यील्ड कर्व एक्स वाई जेड का दिया हुआ 1 साल के लिए 3.86% पर एनम, 2 साल के लिए 4.2 और 3 साल के लिए 4.48। और ऐसे किसका दिया हुआ है? ए बी सी का। तो सर ए बी सी का जो है वह रेट यील्ड कर्व ज़्यादा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है। हाँ, क्यों? क्योंकि वो लोअर क्रेडिट है, ठीक है, ये कोई काम का नहीं है।
You are required to calculate the rate of interest of DEF bank 2 into 3 FRA using company yield in. In information को लेकर आपको 2 साल बाद 1 साल के लिए एफआरए निकालना है। चलो एक्स वाई जेड का देखिए क्या, यस सर। तो भाई साहब एक तो 3 साल वाला ले लो 4.48, तो इसको मैंने पावर 3 कर लिया, 3 साल है ये पर एनम है ना। और सर 2 साल वाला है 4.20, इसको पावर 2 कर लिया, और बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर। सर ये वाला एरो ऐसे ऊपर लगा सकते हो कि जिधर लगाना है ना यार, कोई फर्क नहीं पड़ा, लगा सकते हो। आंसर आ गया 5.042। ऐसे ही किसका निकाल लोगे, ए बी सी का निकाल लोगे। मतलब सर इसमें पावर 3 आ जाएगा, इसमें पावर 2 आ जाएगा और आंसर आ जाएगा हमारा, ठीक है। तो पहला वाला पॉइंट में तो कुछ था नहीं। पॉइंट नंबर 2 ये इंपॉर्टेंट है। Suppose bank offer interest rate guarantee, this is most important, interest rate guarantee for a premium of 0.1% of amount of loan. You are required to calculate the interest payable by XYZ if interest rate in 2 year turn out to be 4.5%, 5.50%. अब बात समझने की कोशिश करना, अ, एक्स वाई जेड की बात कर रहा हूँ, सिर्फ इसी बैंक की, ए बी सी की बात नहीं हो रही, किसकी बात हो रही है, एक्स वाई जेड। <clears throat> दो साल बाद, दो साल बाद एक साल के लिए काश हमको कोई गारंटी दे दी और किसी ने गारंटी दे दिया कि भाई साहब हम देते कि आपको 5.042% से ज़्यादा नहीं पड़ेगा, और अगर इससे ज़्यादा पड़ा, इससे ज़्यादा हुआ रेट, जैसे ये हो गया, तो बोले हमको जो गारंटी दे रहा वो हमको डिफरेंस दे देगा। और मैंने कहा इससे कम हुआ तो मैंने कहा आप डिफरेंस मत देना। वाह, मतलब बढ़ेगा तो मुझे मिल जाएगा, मतलब मुझे किसी भी हालत में 5.042 से ज्यादा नहीं पड़ेगा। बात समझने की कोशिश करना है यार। 5.042 से अगर 2 साल बाद रेट ज्यादा हुआ बैंक वाला, तो जिससे मैंने गारंटी ले रखा है ना वो मुझे दे देगा। और सर 4.5 हुआ तो मुझे देने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन इसके बदले में ये एफआरए नहीं है, एफआरए में डिफरेंस हमको देना पड़ता था, इसमें ऐसा नहीं है, पर इसके लिए हमको प्रीमियम देना पड़ेगा 0.1 पर। तो बताइए अगर रेट ये हो जाए, रेट ये हो जाए, तो फाइनली आंसर क्या आएगा? चलो काम कर लेते हैं। अगर रेट 4.5% आ जाए तो जिस बैंक से मैं उधार लूंगा उन्हों तो, उन्हें तो 4.5 देना पड़ेगा। इंटरेस्ट रेट गारंटी हमारा लैप्स हो जाएगा क्योंकि रेट कम हो गया है, और प्रीमियम तो देना पड़ेगा, तो इंटरेस्ट पेबल टोटल मेरा आएगा 4.60 करोड़। तो प्रीमियम कब देना है? आज देना है, तो उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट प्रीमियम पे जनरली इग्नोर ही कर देते हैं।
और सर रेट हो गया मान लो 5.50 परसेंटेज, तो उस कंडीशन में इंटरेस्ट पेड ऑन लोन आएगा 5.50 करोड़, 5.50, यस, क्योंकि 5.50 हो गया, पर डिफरेंस हमें मिल जाएगा और ये मिल गया हमको डिफरेंस, और प्रीमियम तो देना पड़ेगा, तो टोटल इंटरेस्ट पेबल आ गए 5.14%। बेहतरीन क्वेश्चन, ठीक, देख के जाना है। Okay, this is euro dollar future, ये अच्छा है थोड़ा सा यूरो डॉलर फ्यूचर। बस यूरो डॉलर फ्यूचर में एक विशेष बात ध्यान रखना, बाकी कुछ नहीं, सिंपल है। सर एक प्रकार से ये बैटिंग ही है कि हाँ, बस इसमें क्या है, जैसे हमको, हमको बोरो करना है, मान लो बोरो करना है, हमें किस बात का डर है? हमें बात का डर है कि रेट बढ़ ना जाए फ्यूचर में, तो हम वैसे तो हम कौन सा पोजीशन लेंगे, लॉन्ग, बट यहाँ कभी भी रेट पर शर्त नहीं लगाई जाती। यहाँ जो कोटेशन होता है वो 100 माइनस लिबोर होता है, या शुद्ध भाषा में बोलूँ यहाँ आपको बॉन्ड्स पे बैटिंग की जाती है, और रेट के बढ़ने से बॉन्ड्स का दाम कम होता है, तो यहाँ हमें शॉर्ट पोजीशन लेना होता है। बात समझना, यूरो डॉलर फ्यूचर में अपोजिट पोजीशन लेना होता है। It means यहाँ रेट पर शर्त लगा, अगर आपको ऐसा लगना है रेट बढ़ने वाला है तो वैसे तो आपको लॉन्ग पोजीशन लेना चाहिए, पर यूरो डॉलर फ्यूचर में आपको शॉर्ट पोजीशन लेना होता है। That's it, और कुछ नहीं है भाई। आओ काम करें। क्वेश्चन नंबर 7, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आता है। लिखा है Electra Space is consumer electronic wholesaler, the business highly nature, ठीक है। छः, छः महीने में फर्म के पास खूब कैश रहता है और छः महीने में पैसों की बड़ी समस्या आ जाती है। तो इन्होंने डिसाइड किया कि हम करेंगे बोरो यूरो 50 millions for the entire period of slack season, पूरे 6 महीने के लिए। और जब बोरो करना है वो हमको करना है 3 महीने बाद। किस पीरियड के लिए? पूरे 6 महीने के लिए, आज से 3 महीने बाद। इस बात का डर सर रेट बढ़ना चाहे, रेट बढ़ गया तो बर्बाद। बिल्कुल। सबसे पहले एफ आर ए से बात करें क्या? चलो एफ आर ए बैंक के पास गए, हमें कब चाहिए? हमें चाहिए 3 महीने बाद 6 महीने के लिए, मतलब F R A three into nine, 3 महीने बाद 6 महीने के लिए, ठीक है। और अगर हम एफ आर ए पे जाते तो हमारी बात हो जाएगी 5.94% पे बुक हो जाएगा, फिर रेट जो होगा देखा जाएगा, ठीक है। दूसरा है कि आप यूरो डॉलर फ्यूचर में बैटिंग कर सकते हो, यूरो 50,000 3 मंथ। और यूरो डॉलर फ्यूचर के साथ प्रॉब्लम है कि यार वो टोटल पीरियड जिस पे आप शर्त लगा सकते हो वो 3 महीने के, के अमाउंट पे शर्त लगा सकते हो, सिर्फ 3 मंथ के लिए शर्त लगता है। मतलब ये जो पीरियड है ना, ये 6 महीने नहीं, ये बोले हम तीन-तीन महीने के पीरियड पे शर्त लगाते हैं।
पर मुझे तो छह महीने के लिए शर्त लगाना है, तो फिर सर एक काम करो ना, इंटरेस्ट का डिफरेंस प्रॉब्लम समझ रहे हो ना, मैंने आपको समझाया था, ये यूरो डॉलर फ्यूचर का रूल्स है कि आप मैक्सिमम तीन महीने पीरियड के इंटरेस्ट के अमाउंट पर शर्त लगा सकते हो, पर यार हमको तो छह महीने पे लगाना है, करे क्या, क्योंकि हमको, हमें देना तो है छह महीने का ब्याज, पर उधर से जो मिलेगा उधर से तो तीन महीने का ही ब्याज मिलेगा ना यूरो डॉलर फ्यूचर से। फिर क्या करो, एक काम करो तो अमाउंट को डबल करो ना, फिर तो बराबर हो जाएगा ना, इधर जितना देना उधर उतना मिलेगा, बात खत्म। ये मैं डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। कोटेशन दिया है 94.15 और ये 5.85% हमको मालूम है, हमको शॉर्ट पोजीशन लेना है, ये मैं डिस्कस कर चुका हूँ और यहाँ लिखवाया भी हूँ, शॉर्ट पोजीशन लेना। ओके, पहले तो मैं एफ आर ई की बात हुई है कि पहले एफ आर ई की बात हुई है, अब interest rate future, F R E easy था इसलिए मैंने करवाया नहीं, मैं बात करूंगा इंटरेस्ट रेट फ्यूचर का। Yes sir, interest rate future पे आते हैं, जो काम की चीज़ है, यूरो डॉलर फ्यूचर। और 94 हम कौन सा पोजीशन ले रहे हैं, शॉर्ट पोजीशन। अब यार कितना कॉन्ट्रैक्ट, तो सबसे पहले कितना यूरो है, 50 मिलियन। इसको डबल करने के लिए मैंने बात बोला था, वो ऐसे हुआ कि टोटल यूरो डॉलर फ्यूचर में 3 मंथ पे ही बैटिंग किया जा सकता है, तो 6 महीने के लिए तो फिगर कितना हो जाएगा सर, ये डबल हो जाएगा। अगर 9 मंथ होता तो यहाँ 9 कर देते। और एक कॉन्ट्रैक्ट कितने यूरो का है, 50,000 यूरो का है, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट आ जाएगा 2000 कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट। अच्छा, अब क्या बोला, रेट क्या क्या हो सकता है, बोले रेट 4.5 भी हो सकता है, 6.5 भी हो सकता है। तो अगर 4.5 है तो क्या होगा, अगर 4.5 है तो आपने कौन सा पोजीशन लिया था, शॉर्ट। अब देखो मैंने इसको दिखा कैसे रहा हूं, अगर 4.5 हुआ मतलब 100 माइनस 95.5, 100 माइनस 4.5, सर 95.50 हो गया यूरो डॉलर फ्यूचर का। आपने शर्त लगाया था 94.15, हो गया 95.50। सबसे पहले जिस बैंक से आप उधार लेने वाले वहां इंटरेस्ट कितना पे होगा, वो काम तो कर ही दो। 50 मिलियन यूरो साढ़े चार परसेंट छह महीने का ही हो गया, इतना तो हमारा जाना है। अब उधर से हमको डिफरेंस मिलेगा कि हम देने वाले। सर हमने कहा था कि कम होगा, ये तो बढ़ गया, मतलब हमको देना पड़ेगा। इन दोनों के बीच का डिफरेंस तो ये आ गया 1.3%, हमें देना पड़ेगा 1.3% और 2000 कॉन्ट्रैक्ट यूरो 50,000। और यहाँ थ्री बाई ट्वेल्व क्यों किया मालूम है उसके पीछे वजह, क्योंकि यहाँ जो देना होता वो तो इंटरेस्ट 3 महीने का ही देना होता यूरो डॉलर फ्यूचर में। ओके, इसलिए तो इसको मैंने डबल कर दिया, ठीक है। ओके सर, तो हमारा ये भी गया, ये भी गया, टोटल इतना पड़ा। अगर साढ़े छह परसेंट होता है, अगर स-, अगर साढ़े छः परसेंट होता है तो hundred minus six point five ये हो गया नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव। सर यहाँ तो हम जीत गए, यस, पहले जिस बैंक से लिया है उसको तो देना तो पड़ेगा, ये हमने दे दिया सर पचास मिलियन का साढ़े छः परसेंट, यहाँ तो छः महीने का ही होगा, लेकिन डिफरेंस तो हमको मिलेगा कितने पे, दो हज़ार इंटू पचास हज़ार, डिफरेंस कितना मिलेगा पॉइंट सिक्स परसेंट कितने महीने का सर, तीन ही महीने का, क्योंकि यूरो डॉलर फ्यूचर में तीन ही महीने का मिलता है। तो अल्टीमेटली मुझे इतना पड़ा, तो इफेक्टिव कॉस्ट आ गया मेरा five point eight five percent. इसकी बात है euro dollar future. Normally F R A का तो सिंपल सा रूल्स है, अगर एफ आर ए की बात करूं, अगर साढ़े चार परसेंट है तो मुझे साढ़े चार परसेंट देना पड़ेगा, डिफरेंस भी मुझे देना पड़ेगा, डिफरेंस देना पड़ेगा क्योंकि फाइव पॉइंट नाइन फोर पे बात हुई तो टोटल इतना पड़ेगा। और यहाँ भी मुझे डिफरेंस मेरे ख्याल से एफ आर ए वाला तो आप कर लोगे सर, यहाँ हम नेट सेटलमेंट अमाउंट नहीं निकालेंगे कि ज़रूरत नहीं है, उसने इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट बोला है तो आपको नेट सेटलमेंट सर यहाँ तो प्रेजेंट वैल्यू होना चाहिए ना, ज्ञान मत दो भाई, टाइम नहीं है अब ये ज्ञान वगैरह का। आपको यहाँ ऑलमोस्ट जब भी इफेक्टिव बोलेगा आपको यहाँ वहाँ का बताना पड़ेगा, आप एफ आर ए वाला मत करना कि नेट सेटलमेंट अमाउंट का क्या करोगे, दैट्स इट। तो यहाँ बारह महीने का, तो इसको यहाँ कॉस्ट कितना पड़ा फाइव पॉइंट नाइन फोर और यहाँ कितना फाइव पॉइंट एट फोर। क्या अच्छा है sir, euro dollar future is better. Okay, अब बात करते हैं swap, this is financial swap. Okay, तो अब बात करते हैं किसकी, फाइनेंशियल स्वैप। इसमें सब क्या क्या है, इसमें इक्विटी स्वैप है, एक क्वेश्चन है उसका, एक है plain vanilla swap, generic swap बोलते हैं। ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप है जो कि माइबोर पर है, इसके भी क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, और टू पार्टी स्वैप, इसके भी क्वेश्चन आते हैं। Swap structuring and swap pricing का कोई क्वेश्चन नहीं है तो मैं यहाँ नहीं करवाऊंगा। ओके सर, तो बात करते हैं सबसे पहले बिना स्वैप क्या होता है। वैसे स्वैप होता है सर मल्टीपल टाइम बैटिंग, समझा रहा हूँ। जैसे ये एक पर्सन राम और इसके पास एक पोर्टफोलियो है दस लाख रुपए का इक्विटी, और सर इसको डर है कि आने वाले दो तीन साल तक, साल ईयरली में बात करूंगा, क्वार्टरली भी हो सकता, आने वाले दो तीन साल तक इक्विटी का रिटर्न कम होने वाला है। तो ये श्याम एक पर्सन और है, उससे शर्त लगा सकता है कि देखो भाई आप एक काम करना, मुझे फिक्स दे देना और बदले में जो भी इक्विटी का रिटर्न आएगा वो आप ले लेना। हो सकता है श्याम को ऐसा लग रहा हो कि ज्यादा आएगा, तो हर बार मान लो इक्विटी का रिटर्न इस क्वार्टर में आठ परसेंट आया है, तो ये आएगा पांच जाएगा आठ, तो ये डिफरेंस कितना दे देगा, तीन परसेंट दे देगा। और मान लो यार तीन ही, अगर मान लो दो परसेंट ही रिटर्न हुआ इस क्वार्टर में, तो आएगा पांच जाएगा दो, तो ये बदले में तीन ले लेगा। स्वैप आपको समझता अच्छे से, ठीक है सर। तो इसका एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन से बात समझेगी तो बात समझ में आ जाएगी। Question number twenty.
क्या बोल रहा है क्वेश्चन सर, एक बार देखिए कि यस, लिखा सीएमटी पेंशन फंड पोर्टफोलियो है भैया 800 करोड़ का, ठीक है। स्वैप अरेंजमेंट कर रहा है, किसके साथ स्वैप अरेंजमेंट हो रहा है? बूम बैंक। ये डायग्राम बना लिया करो। ओके सर, बूम बैंक के साथ स्वैप अरेंजमेंट हो रहा है, कौन किसको क्या देगा ये पता करना जरूरी है। तो बोल रहे हैं कि इसे मिलेगा, it will get, इसे मिलेगा 1.5% क्वार्टरली, 1.15% पर एनम नहीं है, क्वार्टरली है, ठीक है। और किसका? 800 करोड़ का नोशनल प्रिंसिपल है। और देना क्या पड़ेगा बदले में? तो देना पड़ेगा, बोले जो रिटर्न आएगा पोर्टफोलियो का उसका रिटर्न देते जाएँगे हर क्वार्टर में, ठीक है। और अभी सेंसेक्स कितना है? 43,200। आपको निकालना है नेट पेमेंट या रिसीव्ड। अगर सेंसेक्स फर्स्ट क्वार्टर में ये हो जाता है, सेकंड क्वार्टर में ये हो जाता है, थर्ड क्वार्टर में ये हो जाता है, फोर्थ क्वार्टर में ये हो जाता है, रिटर्न निकालते जाते हैं। और जो भी काम करना रुपीज इन करोड़ में करना, 4 डेसिमल पॉइंट्स तक, ठीक है सर। इसको किया किया सबसे पहले, सबसे पहले मैं रिटर्न, रिटर्न मुझे देना है कि लेना? सर देना है, यहाँ लिख लूँ क्या? ये सर देना है। और सर अमाउंट में काम कर रहा हूँ, और सर मिलेगा, फिक्स मिलेगा, मिलेगा। तो सर ये, अ, परसेंटेज में निकालना कि रुपीज़ में निकालना है? रुपीज़ में कैलकुलेशन होना है सबके सब, ठीक है। तो अब पहले क्या किया मैंने, इक्विटी का रिटर्न निकाला, ये क्वार्टर है, 43,200 से 43,720 आ गया, तो 1.2037% का रिटर्न है। ओके, अमाउंट में निकालेंगे 800 करोड़ को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया। सर ये क्या है? ये देना है, ठीक है। और ऐसे इससे कंपैरिजन किया तो ये लॉस है और ये आ गया, ये देना है। ओके सर, और फिर देखते हैं आपने निकाल लिया, ये अमाउंट में निकाल लिया मैंने। और मिलेगा क्या? मिलेगा तो 1.115% तो 92, 92, 9.2, 9.2 करके कर लिया। अब सुनना ध्यान से सर, देना है ये और मिलेगा ये, तो डिफरेंस क्या है सर? डिफरेंस जो है मुझे देना पड़ेगा, मेरे लिए नेट पेबल आना चाहिए। मैंने माइनस में दिखा रखा मतलब पेबल। ओके सर, देना है ये तो सर प्लस हो जाएगा, यस डिफरेंस है प्लस हो जाएगा। मेरे ख्याल से बात समझ में आ जाएगी। अच्छा क्वेश्चन है इक्विटी स्वैप का, आपको देखना पड़ेगा। Question number 20। Okay sir, plain vanilla swap क्या होता है? कुछ नहीं होता भाई। आ, आपको ऐसा लग रहा है कि लाइबोर जो है वो कम होने वाला है तो भी आप स्वैप कर सकते हो। आपको लग रहा है कि लाइबोर 8% से कम होने वाला है फ्यूचर में, तो आप कर सकते हो कि भाई हम आपको लाइबोर दे देंगे और बदले में फिक्स लेंगे, जो कम होने वाला उसको हम दे देंगे।
अब फ्यूचर में देखते जाना, और ये मल्टीपल टाइम आपने तीन साल के लिए आपने काम कर लिया, कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, बस स्टार्ट करते हैं। अब अब देखते हैं कि लाइबोर क्या होने वाला। अगर सर मान लो, मान लो, मान लो लाइबोर हो गया दस परसेंट, तो भाई डिफरेंस आपको दो परसेंट देना पड़ेगा, वही है नॉर्मल। ये क्वेश्चन डाला हुआ है एमटीपी में, और एमटीपी या आरटीपी मुझे उतना याद नहीं है, आप देख लोगे। तो लिखा suppose a dealer all in cost, sir all in cost का मतलब क्या? ऑल इन कॉस्ट का मतलब अभी सब कुछ इसमें इंक्लूड है, ब्रोकरेज, कमीशन वमीशन सब कुछ, ठीक है। जेनरिक स्वैप है आठ percent against six month LIBOR flat, आठ परसेंट है फिक्स और सिक्स मंथ लाइबोर, सिर्फ लाइबोर, लाइबोर प्लस कुछ नहीं। और नोशनल प्रिंसिपल कितना है? पाँच लाख। टाइम पास क्वेश्चन है। सबसे पहले बोले फिक्स पेमेंट बताओ, तो फिक्स पेमेंट क्या बचा भाई, कितना है नोशनल? पाँच लाख का आठ परसेंट छः महीने का, पाँच लाख का आठ percent into six by twelve, sir बीस हज़ार रुपये फिक्स पेमेंट आ गया, बीस हज़ार रुपये। अभी ये नहीं बताया इस क्वेश्चन में कौन किसको क्या देगा, उसने जो बोला मैंने काम किया। फिर बोले फ्लोटिंग रेट पेमेंट बताइए, और आप एक सौ वन एटी वन डेज का इंटरेस्ट निकालना और टोटल तीन सौ साठ दिन है, तो ठीक है। और तो लाइबोर का रेट क्या है भाई? सर लाइबोर का रेट है छः परसेंट, तो, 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 तो पाँच लाख का छः percent into one eighty one divided by तीन सौ साठ, तो ये आ गया वन फाइव जीरो एट थ्री। उसने पहले कहा फिक्स निकालो, निकाल लिया। उसने कहा फिर फ्लोटिंग निकालो, वो भी निकाल लिया। अब क्या पूछ रहा है, बोले नेट सेटलमेंट बताइए अगर आप फिक्स रेट पेयर हो तो। अब डायग्राम लगेगा, आप हो फिक्स रेट पेयर, सामने वाला पर्सन है फ्लोटिंग रेट पेयर हो, तो आप देने वाले हो कितना फिक्स रेट निकाला है आपने बीस हजार रुपये, और मिलेगा आपको वन फाइव जीरो एट थ्री। तो नेट में क्या होगा यार? सर नेट में हमको देना है बीस, मिलेगा पंद्रह, मतलब यार नेट में तो देना पड़ेगा फोर नाइन वन सेवन, आंसर आ जाएगा four nine one seven. Simple question है, यस सर, ओके चले आगे। ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप सिंपल है, यहाँ एक लैग तो फिक्स रहेगा और दूसरा रहेगा MIBOR, Mumbai inter bank offer rate. अभी लाइबोर नहीं चलता, एक्सेट्रा एक्स्ट्रा कहानी नहीं सुना रहा हूँ, सब वो क्लास में सुना चुका हूँ। माइबोर के साथ बस एक बात याद रखना कि ये डेली कंपाउंडिंग होता है, बस इतना याद रखना, डेली कंपाउंडिंग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन अच्छा क्वेश्चन है, डिस्कस करें क्या? यस, अच्छा क्वेश्चन है, फेमस क्वेश्चन है, देखना है ये क्वेश्चन को। तो, तो लिखा क्वेश्चन नंबर थर्टीन में बोले एक बैंक है जिसका नाम है डेरिवेटिव बैंक, ठीक है भाई। डेरिवेटिव बैंक स्वैप अरेंजमेंट करनी है, नोशनल प्रिंसिपल है दस करोड़, तो दस करोड़ पे इंटरेस्ट निकलेगा एंड रिसीव क्या करेगा माइबोर। डेरिवेटिव बैंक, पहले डायग्राम बना लो।
रिसीव होने वाला है माइबोर और देने वाले हैं फिक्स, ठीक है। और स्वैप एंटर हो रहा है मंडे से सात दिनों के लिए, सात दिनों के लिए, ठीक है। और माइबोर का सात दिन का उन्होंने रेट दे रखा है। याद रखना डे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ट्यूसडे टू मंडे, क्योंकि सैटरडे बीच में आएगा और संडे तो ऑफ होता है। अब यार उन्होंने ये रेट दिया और आपको डेली पहले माइबोर का अमाउंट निकालना पड़ेगा, इंटरेस्ट का अमाउंट टोटल मिलाकर, ठीक है। फिक्स का भी दिया है, तो चलो पहले फिक्स का निकाले आठ परसेंट के हिसाब से, तो मैंने फिक्स का निकाला एक हज़ार लाख या दस करोड़ का आठ परसेंट और टोटल सात दिनों के लिए तीन सौ पैंसठ दिन लेना है, क्योंकि यहाँ तीन सौ पैंसठ दिन दिया हुआ है बुक में। तो सर फिक्स का अमाउंट निकल गया, फिक्स का अमाउंट ये निकल गया one five three four two five. अब किसका निकाले, फ्लोटिंग का। ये खेल है एक्चुअल में फ्लोटिंग का। अब देखना ध्यान से, मैं क्या बोल रहा था, डेली किस पे कैलकुलेशन करना है, दस करोड़ पे। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने दस करोड़ का eight point one five percent one day का इंटरेस्ट निकाला। अब जब वेंसडे को इंटरेस्ट निकलेगा तो वो इंटरेस्ट दस करोड़ और ये इंटरेस्ट जुड़ेगा, इस पे seven point nine eight percent one day का इंटरेस्ट फिर निकाला। हालांकि इसके लिए मैंने आपको कैलकुलेटर ट्रिक सिखा रखा है, तो बहुत जल्दी बहुत स्पीड से काम हो जाता है। तो इस तरह से डेली बेसिस पर हम क्या करेंगे, और वो कैलकुलेटर ट्रिक यहाँ लिखा हुआ भी दिख रहा है ना आपको भाई, यस सर यस सर, ये दिखा रहा है, ये कैलकुलेटर ट्रिक दिख रहा है कि कैसे करना है कर फटाफट से। बस याद रखना यहाँ कि जब फ्राइडे तो, तो, तो ठीक है, एक एक दिन का इंटरेस्ट मिलेगा, जब आ जाएगा सैटरडे संडे तो इस अमाउंट पर eight point one five percent Saturday को ही दो दिन का इंटरेस्ट निकलेगा, संडे को इंटरेस्ट नहीं निकलेगा, ठीक है। और फिर मंडे को जैसा, और ये रेट किसके आ गया, ये रेट ये अमाउंट आ गया है सर फ्लोटिंग के हिसाब से, माइबोर के हिसाब से, और ये उठाकर मैंने यहाँ लिख दिया। अब बात करते हैं नेट में क्या होगा। नेट सर आने वाला है ज़्यादा, जाने वाला है कम, तो सर नेट में तो हमको मिल जाएगा, और कितना मिलेगा, सेवन एटी वन। इस टाइप का और एक क्वेश्चन है, और वो क्वेश्चन अब ध्यान से समझना कि वो क्या खेल खेल रहा है, वो भाई साहब क्या करता, क्या पूछेगा ध्यान से। वो आपसे ये कहेगा कि भाई हम ये नहीं बता रहे हैं, ठीक है, हम आपको ये बता रहे हैं, और ये रेट भी नहीं बता रहे हैं, ठीक है, हम आपको ये बता रहे हैं कि हमने ऐसा किया था स्वैप डिजाइन, ठीक है, और हमें मिला था one five four two zero six, हमें मिलने वाला है, इसका कैलकुलेशन बोलेगा वो हम कर लेंगे, ये आ जाएगा one five four two zero six, और वो बताएगा कि यार नेट में हमें मिला है सेवन एटी वन, तो बताओ फिक्स का अमाउंट क्या आएगा। तो नो डाउट कि फिक्स का कम ही तो आएगा भाई, टोटल मिला 154206 और नेट में हमें मिला है, इट मीन्स जब गया होगा तो तो कम ही गया होगा, तो सर इसमें से ये माइनस करेंगे तो फिक्स का, अ, वो आ जाएगा, क्या अमाउंट आ जाएगा। अब जब फिक्स का अमाउंट आएगा तो कहेगा कि चलो फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट बताइए, तो वो तो बता देंगे। यहाँ जाएगा one fifty three four two five divided by ये into seven divided by, uh, into तीन सौ पैंसठ डिवाइडेड बाय सेवन, तो फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा। दो टाइप के क्वेश्चन है इसमें, याद रखना। दोनों मैंने करवाए हुए अलग ही क्लास में, रिवीजन में भी दोनों करवाए, MARATHON में हो नहीं सकता ना यार इतना। ओके ठीक है। Two party swap, two party swap में होता क्या है? टू पार्टी स्वैप में है क्या है, फिक्स है, फ्लोटिंग है। अब दोनों पार्टी को लोन चाहिए, किसी को फिक्स से चाहिए, किसी को फ्लोटिंग से चाहिए, और उसमें हम ढूंढते हैं कि यार किसी तरह से स्वैप इस तरह से करवाया जाए कि दोनों ही पार्टी को फायदा हो जाए। ओके सर, तो एग्जाम्पल से मैंने, अ, समझा रखा, एग्जाम्पल कर लो, सफिशिएंट है इसमें। दिख रहा है आपको? याद रखना इसमें एब्सोल्यूट एडवांटेज और कंपैरेटिव एडवांटेज का थियरी लिखना पड़ेगा, दैट्स इट। एक बार देखते हैं, शायद समझ में आ जाए आपको। तो दो company A limited B limited, अगर ध्यान से देखो, ध्यान से देखो तो ए लिमिटेड को फायदा किसमें दिखाई दे रहा है सर? फायदा दिखाई दे रहा है इसमें, फिक्स में 10%। और बी लिमिटेड को फायदा किसमें दिखाई दे रहा है सर? फ्लोटिंग में, LIBOR plus one percent, L plus one. तो उस हिसाब से सर ए लिमिटेड को इस रेट से उधार लेना चाहिए और बी लिमिटेड को इस रेट से उधार लेना चाहिए, पर वो ऐसा नहीं करेंगे तभी स्वैप पॉसिबल है, क्योंकि ए लिमिटेड को हम बोल रहे हैं कि यार फ्लोटिंग से के हिसाब से उधार लेना चाहिए। हो सकता है कि सॉरी बी लिमिटेड रिस्क नहीं लेना चाहता है, वो कहता है भैया मैं फिक्स के हिसाब से लूँगा, वो बताएगा क्वेश्चन आपको। अब हमारे हिसाब से यार, हमारे हिसाब से हमको दिख रहा है ए लिमिटेड को एब्सोल्यूट एडवांटेज है किसमें, फिक्स में, और बी लिमिटेड को एब्सोल्यूट एडवांटेज है किसमें, फ्लोटिंग में। तो ए लिमिटेड को फिक्स के हिसाब से उधार लेना चाहिए और बी लिमिटेड को फ्लोटिंग के हिसाब से उधार लेना चाहिए, बट ए लिमिटेड बोरो करेगा एक्चुअल में किस रेट से बोरो करना चाहता है, फ्लोटिंग से, अपोजिट ही होगा, तभी स्वैप पॉसिबल है। तो यहाँ आपको एब्सोल्यूट एडवांटेज, दो, अ, एडवांटेज होता है इसमें, कंपैरेटिव और एब्सोल्यूट एडवांटेज, तो दोनों का थियरी तो लिखना पड़ेगा। सबसे पहले मैं यहाँ कौन सा एडवांटेज दिख रहा है, एब्सोल्यूट एडवांटेज, तो ये लिख देना ए लिमिटेड क्या बोरो करना चाहता है, ए लिमिटेड फ्लोटिंग से करना चाहता है और बी लिमिटेड फिक्स से करना चाहता है। स्वैप डिजाइन में हमको लिखना पड़ेगा कि यार एब्सोल्यूट एडवांटेज है ए लिमिटेड को फिक्स में और बी लिमिटेड को फ्लोटिंग में। स्वैप में हम क्या करेंगे, स्वैप में ए लिमिटेड से हम कहेंगे कि भैया सुनो ए लिमिटेड, आप चाहते क्या हो, बोले हम फ्लोटिंग, बोले आप फ्लोटिंग के हिसाब से बोरो मत कीजिए, आप फिक्स के हिसाब से बोरो कीजिए और आप फ्लोटिंग के हिसाब से बोरो कीजिए और स्वैप करवा देंगे। एग्जाम में क्या आएगा, एग्जाम में आएगा इफेक्टिव कितना पड़ा उनको कॉस्ट अगर स्वैप हो जाता है तो। तो सुनना ध्यान से फिर कैसे होगा।
सबसे पहले अगर स्वैप नहीं होता, अगर हम स्वैप नहीं करवाते तो दोनों इस रेट से बोरो करते, ये 12% के हिसाब से, ये लाइबोर प्लस 4% के हिसाब से, तो वो दोनों हम लिख लेंगे। अगर स्वैप नहीं होता तो उधार लिया जाता लाइबोर प्लस 16, दोनों का मिलाकर इंटरेस्ट मैंने जोड़ दिया, ये 4 और 12 16 हो गए। पर स्वैप की वजह से हमने क्या किया, स्वैप की वजह से हमने उनसे इस रेट पर उधार करवाया 10% और लाइबोर प्लस 1%, उन दोनों को जोड़ दिया मैंने। तो मैंने कहा यार अगर वो खुद खुद कर रहे थे अपने आप तो ये कॉस्ट पड़ रहा था दोनों का मिलाकर, हमारे हिसाब से ये कॉस्ट पड़ रहा, तो यार हमें गेन कितने का हो रहा है टोटल मिलाकर 5%, और इंटरमीडिएरी कमीशन ये दोनों का मिलाकर है 50 बेसिस पॉइंट मतलब 0.5%, तो बताओ नेट गेन कितना हो गया 4.5%। It means swap करवा दे और कमीशन वमीशन काटने के बाद भी हम 4.5% बचा लेंगे उन लोगों का, ठीक है। अब मैंने कहा भैया आप क्या चाहते थे, तो वो ये कह ए लिमिटेड का डिजायर्ड बोरिंग क्या था। अब, अब इफेक्टिव कॉस्ट सुनो कैसे निकलेगा। ए लिमिटेड का डिजायर्ड बोरिंग क्या था सर, वो क्या चाहता था, वो चाहता था लाइबोर प्लस 1, और हमने कितना बचाया 4.5, तो फोर, फोर पॉइंट फाइव, अ, दोनों को नहीं मिलेगा, रेशो दिया रहेगा, रेशो नहीं दिया तो हम आधा आधा माइनस कर देंगे। तो लाइबोर प्लस 4 में से आधा माइनस कर दिया तो इफेक्टिव कॉस्ट पड़ा लाइबोर प्लस 1.75। और सर इसका क्या था 12, 12 में से हमने ये माइनस कर दिया तो पड़ा कितना उसको 9.75। This is effective cost. वैसे मैंने डायग्राम भी बनाया होगा पर ठीक है टाइम नहीं है अभी डायग्राम वगैरह देखने का, आप कर सकते हो। अल्टरनेटिव भी, अ, स्वैप, अ, डिजाइन करने का तरीका है, अल्टरनेटिव पे हम नहीं जा रहे हैं। ऐसी कंपैरेटिव एडवांटेज एग्जाम्पल नंबर 8, ये देखना जरूरी है, एग्जाम्पल बहुत अच्छे से मैंने करवाया। ए लिमिटेड क्या चाह रहा है भैया, ए अभी पहले देखिए किसको फायदा है। सर ए लिमिटेड को फायदा है फिक्स में और ए लिमिटेड को फायदा है फ्लोटिंग में भी, तो सर इसको तो दोनों में एडवांटेज है, this is absolute advantage. A limited को फिक्स में भी फायदा है, फ्लोटिंग में भी फायदा है, लेकिन इन दोनों का कंपैरिजन करो ना, फिक्स वर्सेस फ्लोटिंग, कंपैरिजन में किस में फायदा है सर, इसमें 2% का फायदा है और इसमें 3% का फायदा है, तो भाई इस हिसाब से ए लिमिटेड को फायदा फिक्स में ज्यादा है, this is comparative advantage. तो ए लिमिटेड को फिक्स के हिसाब से उधार लेना चाहिए, नहीं फिक्स के हिसाब से नहीं, सॉरी, ए लिमिटेड को 3% का फायदा है ना, तो उसको फ्लोटिंग के हिसाब से उधार लेना चाहिए। बात समझ में आ रहा है? तो वही मैंने यहाँ लिखा है कि ए लिमिटेड को फिक्स वर्सेस फ्लोटिंग दोनों में फायदा, पर कंपैरेटिव एब्सोल्यूट एडवांटेज, पर कंपैरेटिव उसको फ्लोटिंग में ज़्यादा फायदा है, तो उसको फ्लोटिंग के हिसाब से उधार लेना चाहिए, लेकिन वो फ्लोटिंग के हिसाब से उधार नहीं लेगा, वो क्वेश्चन बताएगा कि ए लिमिटेड किसके हिसाब से उधार लेगा, फिक्स के हिसाब से। तो ये कहानी लिख दोगे। इफेक्टिव कैसे निकालोगे, सबसे पहले अगर स्वैप नहीं होता तो क्या होता, दोनों को जोड़ दिया, स्वैप करवाने के बाद क्या होगा, इन दोनों को जोड़ दिया, इफेक्टिव, अ, ये आ गया गेन 1% और उसमें से कमीशन कुछ होगा तो वो मैंने माइनस कर दिया, तो नेट गेन आ गया 0.5%। अब देखो डिजायर्ड बोरिंग क्या है सर, डिजायरिंग बोरिंग है इसका 10%, तो 10% में नेट गेन माइनस कर देना आधा आधा, अगर कुछ शेयर दिया है तो बहुत अच्छी बात है, तो ये बनेगा हमारा इफेक्टिव कॉस्ट। सिंपल है। ओके सर, चले जी, 45 मिनट्स हो गए हैं, इस पर ज़्यादा टाइम नहीं लगा सकते हम लोग। Question नंबर 16, अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आप फंसे हो तो Question नंबर 16 तो मैं एक बार करवा ही देता हूँ। ठीक है सर, इसको भी देखते हैं। ए इनकॉर्पोरेशन बी इनकॉर्पोरेशन दोनों हैं। ए इनकॉर्पोरेशन बोरो करना चाहता है डॉलर 2 लैक्स और बी इनकॉर्पोरेशन बोरो करना चाहता है 2 लाख डॉलर के बराबर येन, मतलब ये बोरो करना चाहता है 2 लाख डॉलर और ये बोरो करना चाहता है येन। रेट दिया होगा सर 120 दिया तो यहाँ निकल लिख दिया मैंने, ठीक है, यहाँ ए इनकॉर्पोरेशन बी इनकॉर्पोरेशन लिख दिया और ये वो जहाँ से बोरो करेंगे उनकी बैंक लिख दिया, ठीक है। ए इनकॉर्पोरेशन बोरो क्या करना चाहता है डॉलर, यहाँ स्टार लगा दिया, और बी इनकॉर्पोरेशन क्या बोरो करना चाहता है येन, यहाँ भी स्टार लगा दिया। स्वैप का एक रूल्स है, जो जो चाहता है उससे हम वो बोरो नहीं करवाएँगे, उससे हम येन बोरो करवाएँगे। तो ये बोरो करेगा येन, ध्यान से समझना, ये बोरो करेगा येन 5% के हिसाब से और ये बोरो करेगा डॉलर 10% के हिसाब से। वो बोरो करना चाहता है इस पे, पर उससे हम ये बोरो करवाएँगे 5% के हिसाब से, इससे हम ये बोरो करवाएँगे 10% के हिसाब से। यहाँ तक ठीक है यस सर। अब सर इसने बोरो किया येन, वो इसको ट्रांसफर कर देगा, इसने बोरो किया डॉलर, वो इसको ट्रांसफर कर देगा, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब दिक्कत क्या है? अब दिक्कत है सर एक साल बाद जब इंटरेस्ट देना पड़ेगा तो ए इनकॉर्पोरेशन इंटरेस्ट तो देगा और कितना देगा 5%। तो देखो, अ, कितने का सर, कितना बोरो किया था दो सौ चालीस, दो सौ चालीस लाख का 5%, सर एक लाख बारह लाख येन ये इंटरेस्ट देगा और ये भी तो इंटरेस्ट देगा, कितना देगा, इससे आपने डॉलर डॉलर बोरो करवाया तो 2 लाख का 10%, ये बीस हज़ार डॉलर दे देगा। इन लोगों को बाहर इंटरेस्ट देना है बैंक वाले को, लेकिन बदले में आपस में तो कुछ होगा और जो आपस में होगा उसने यहाँ समझा रखा, लिखा they enter currency swap under which it is agreed that B incorporation will pay A incorporation. B incorporation pay करेगा ए इनकॉर्पोरेशन को कितना, बोले जो येन का लोन ले रखा है ना उन्होंने 5%, उससे 1% ज्यादा, ठीक है।
किधर गया, किधर गया, किधर, येन का जो लोन ले रखा था उससे एक परसेंट ज़्यादा, तो इधर से मिल जाएगा इसको येन चौदह लाख चालीस। बोला है क्वेश्चन में, इसमें हमको अपना दिमाग नहीं चलाना। अब ए बी को कितना देगा, तो लिखा ए बी को देगा कितना परसेंट, नाइन परसेंट। बोला है तो चैलेंज नहीं करेंगे। ए बी को देगा नाइन परसेंट, मतलब बीस हजार डॉलर का नाइन परसेंट, मतलब ये इसको दे देगा अठारह हजार डॉलर। ठीक है, अब इसका कैश आउटफ्लो निकाल ले। सर येन इधर जा रहा, इधर जा रहा, तो सर येन हो क्या रहा, पहली बात अठारह हजार डॉलर हमको देना पड़ रहा है, और सर हमें आ रहा है येन चौदह लाख चालीस हज़ार और देना है बारह लाख, तो नेट में हमारे पास येन, अ, दो लाख चालीस हज़ार ये जा रहा है पैसा, और ये हमारे पास से पैसा बच रहा है। पर ए इनकॉर्पोरेशन किस में बोरो करना चाहता था, डॉलर में, तो यहाँ हमें डॉलर में ही दिखाना पड़ेगा और यहाँ हमें कैश आउटफ्लो येन में दिखाना पड़ेगा। तो सर येन को हमने डॉलर में कन्वर्ट कर दिया, तो इफेक्टिव इसके पास से सोलह हजार डॉलर जा रहा है। अब परसेंटेज में निकाल लिया तो परसेंटेज आ रहा है आठ परसेंट, और अगर स्वैप नहीं होता तो कितना पड़ रहा था, नौ परसेंट, तो बोलो कितना बचा लिया हमने, एक परसेंट बचा लिया सर, हमने दो, डॉलर दो हज़ार बचा लिया। ऐसे बी इनकॉर्पोरेशन चौदह चालीस तो जा रहा है, चौदह चालीस कहाँ से आया, ये जा रहा है, और सर डॉलर भी तो जा रहा है, इधर जा रहा है बीस और इधर से आ रहा है अठारह, तो दो हज़ार डॉलर और जा रहा है। इसको मुझे येन में कन्वर्ट करना पड़ेगा क्योंकि येन में ही दिखाना पड़ेगा मुझे कैश आउटफ्लो। क्यों दिखाना पड़ेगा, क्योंकि ये चाहता ही था बी इनकॉर्पोरेशन येन में। तो टोटल मिलाकर येन इतना हो गया, परसेंटेज निकाला सात परसेंट, जबकि अगर स्वैप नहीं होता तो आठ परसेंट पे बोरो होता। तो इस तरह से ये effective cost. That's it. Okay sir, चलिए जी आगे। Cap collar floor, last topic है cap collar floor. Okay, cap collar floor. Sir cap collar floor में क्या है बेटा, ऐसा है कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए बोरोइंग करना है, ठीक है, मान लो बोरोइंग करना है, किस बात का डर है, कहीं रेट बढ़ ना जाए, तो एक काम कर सकते हो आप, कैप खरीद सकते हो। कैप का मतलब क्या होता है, कॉल Option. Option का मतलब क्या होता है सर, रेट बढ़ेगा, एक एक्सरसाइज प्राइस होगा इसमें भी, स्ट्राइक प्राइस। अगर रेट बढ़ेगा तो हम Option एक्सरसाइज करेंगे, नहीं तो लैप्स कर देंगे। बस इसमें प्रीमियम हर बार नहीं देना पड़ता, प्रीमियम लमसम देना पड़ता है शुरू में। ऐसी फ्लोर क्या होता है सर, जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें डर होता है कि रेट कम ना हो जाए, तो रेट कम के लिए पुट Option खरीदते हैं। बस यहाँ इंटरेस्ट रेट में फ्लोर होता है। कैप बढ़ने पे बैटिंग करते हो, फ्लोर गिरने पे शर्त लगाते हो, बदले में प्रीमियम देना होता है। लगेगा तो Option एक्सरसाइज करेंगे, नहीं तो लैप्स हो जाएगा। एक एक कॉलर स्ट्रेटजी होता है, कॉलर स्ट्रेटजी सर इसमें होता क्या है, कॉलर स्ट्रेटजी में होता ये है, जब आपको बोरो करते हो तो आप कैप खरीदते हो, कैप खरीदते हो तो सर प्रीमियम जाता है।
कैप खरीदने से प्रीमियम जाएगा, लेकिन यार एक बात सोचते हैं ना, जब मालूम ही है बढ़ने वाला है और प्रीमियम जा रहा तो उसकी प्रीमियम की रिकवरी के लिए आप फ्लोर क्या कर सकते हो, सेल कर सकते हो। नीचे तो जाना नहीं है, Option तो सामने वाले का वैसे ही लैप्स हो जाएगा। फ्लोर कब एक्सरसाइज होगा, जब प्राइस नीचे जाएगा, और आप भी जानते हो नीचे जाएगा नहीं, तो कम से कम प्रीमियम की रिकवरी भी तो हो जाएगी। तो प्रीमियम की रिकवरी के लिए एक स्ट्रेटेजी बनाया जिसका नाम है कॉलर, जिसमें आप कैप खरीदते हो और फ्लोर सेल करते हो। ओके सर, एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 22, अ, अच्छा क्वेश्चन है, हालाँकि डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है, पर अभी हम डिस्प्यूट की बात नहीं करेंगे, हमारे पास इतना टाइम नहीं है। X Y Z incorporation issue pound 10 millions floating rate loan. बच्चों को ये लगता है कि इश्यू हो रहा है मतलब लोन दे रहा है, बेटे लोन दे नहीं रहे हैं, बॉन्ड्स इश्यू कर रहा है, मतलब लोन आप ले रहे हैं, बोरो कर रहे हो, गड़बड़ मत कर देना, यहाँ एक्स्ट्रा दिमाग चलने लगता है हमारा। बोरो कर रहे हो कितना, यूरो 10 मिलियंस। कब बोरो कर रहे हो, 1 जुलाई। अगर आप 1 जुलाई को बोरो कर रहे हो किस रेट पे, बोले हर छः छः महीने का LIBOR plus 50 basis point, LIBOR plus point five, तो इसका इंटरेस्ट कब जाएगा, 6 महीने बाद 31 दिसंबर को। बात समझ में आती है? यस, ठीक है सर। तो एक्स वाई जेड इंटरेस्टेड, इन्होंने कॉलर स्ट्रेटजी बनाया, इन्होंने सेल किया फ्लोर होना ही था और बाई किया है कैप। स्ट्राइक प्राइस तो बता दो भाई, और 3 साल का टोटल पीरियड है। नोशनल प्रिंसिपल है 10 मिलियन, लाइबोर 6 मंथ लाइबोर, और 4% है फ्लोर, मतलब लाइबोर का रेट, ये स्ट्राइक प्राइस है। 4% से नीचे जाएगा तो सामने वाला एक्सरसाइज करेगा, मुझे देना पड़ेगा। और 7% है कैप, मतलब 7% से ऊपर जाएगा तो मुझे डिफरेंस मिल जाएगा। किससे कंपैरिजन करना है यहाँ, लाइबोर प्लस 0.5 से कंपैरिजन मत कर देना, यहाँ यहाँ किससे कंपैरिजन होगा, लाइबोर से, ठीक है, ओके। प्रीमियम जीरो है, क्यों? क्योंकि बोले कैप पे प्रीमियम हमको पेड करना पड़ेगा और फ्लोर पे रिसीव होगा। सबसे पहले जो मांगा उसने बोला इफेक्टिव इंटरेस्ट पेड, हर रिसेट डेट पर इफेक्टिव इंटरेस्ट कितना जाएगा, और उसके बाद एवरेज ओवरऑल इंटरेस्ट आपको निकालना है। और लाइबोर का रेट ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये बता। 1 जुलाई का बताना चाहिए था, 1 जुलाई 2012 का बताना चाहिए था उसको, मतलब 1 जुलाई 2013 का। भाई साहब उन्होंने बताया 31 दिसंबर 2013 का। उसने कहा पहले के 6 महीने आप छोड़ो, उसके बाद का काम करो। तो ये वाला इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा 31/12/2013 को, ये रेट हो गया। तो ये कब होगा सर? ये होगा 30/6/2014 तक जाएगा, मतलब ये इस रेट पर यहाँ से यहाँ तक इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। इस बात का विशेष ध्यान रखना।
ठीक है, चलो टेबल बनेगा। सबसे पहला काम ये होगा कि आपको जिस बैंक से उधार ले रहा है उसको इंटरेस्ट कितना देना है। सर 31 दिसंबर 2013 को रेट हो गया 6% लाइबोर का, तो बैंक वाले को हमें देना पड़ेगा 6.5%, ठीक है, 6.5%। अभी मैं कैप और कॉलर की बात ही नहीं कर रहा हूँ, बैंक वाले को कितना देना पड़ेगा। इस मुझे मैं बिल्कुल खुश नहीं, उन्होंने डेज में कैलकुलेट किया है, तो आप भी डेज में कैलकुलेट कर लेना। डेज कहाँ से कहाँ तक काउंट करोगे, यहाँ से यहाँ तक काउंट करोगे। 31/12/2013 से 30/6/2014 तक 181 डेज होते। बैंक वाले को इंटरेस्ट जाएगा, जो भी लाइबोर का रेट था उसमें 0.5% जोड़ दोगे और उसके हिसाब से पेमेंट होगा। इसमें कोई दिक्कत की बात है क्या? अब सवाल ये है कि अब कैप एक्सरसाइज होगा कि नहीं होगा। कैप का रेट कितना है, स्ट्राइक प्राइस है 7%, 7% से ऊपर जाएगा तो कैप एक्सरसाइज होगा। आपको कभी भी, और बैटिंग हो रही है लाइबोर पे, लाइबोर प्लस 0.5 पे नहीं हो रही है, मैं बार बार बोल रहा हूँ। तो सर कहीं भी क्या 7% से ऊपर है? नहीं है, तो लाइबोर से, हाँ, सर कैप से हमारा कुछ पैसा नहीं मिलेगा। फ्लोर कब एक्सरसाइज होगा? 4% से नीचे। ढूंढो ढूंढो सर, यहाँ फ्लोर एक्सरसाइज होगा हमको देना पड़ेगा, और यहाँ भी फ्लोर एक्सरसाइज होगा हमको देना पड़ेगा, और डिफरेंस देना पड़ेगा 0.25% डेज के हिसाब से कैलकुलेट कर लेना। तो सर इतना देना पड़ेगा, इतना देना पड़ेगा, इन दोनों को जोड़ते जाओगे तो हर रीसेट डेट में कितना पेमेंट जाएगा। ये किसको जाएगा? बैंक वाले को। ये किसको जाएगा? जिसको आपने फ्लोर सेल किया है। अगर यहाँ किसी भी दिन लाइबोर का रेट हो जाता 7.25% तो फिर हमको मिल जाता, यहाँ ब्रैकेट लगा देते हैं। तो सर टोटल 3 साल में ये इंटरेस्ट गया है, और टोटल 3 साल मतलब डेज में कैलकुलेशन हो रहा है तो 1096 डेज में है, तो इफेक्टिव इंटरेस्ट पर एनम निकल सकता है। सर इतना टोटल इंटरेस्ट गया, ये, ये टोटल इंटरेस्ट गया 1096 डे का, तो 365 दिन का कितना, और आंसर आ गया 5.54%। हालांकि इस क्वेश्चन में बहुत if and but है, वो मुझे नहीं करवाना, मैं आपका टाइम नहीं बर्बाद कर सकता। क्वेश्चन नंबर 24, ये भी कैप कॉलर फ्लोर का है। लोन कितने का सर? 40 लाख। ओके, और बोल रहा कि इंसेप्शन पे हमको ऐसा लग रहा था कि 8.5% होगा, लेकिन यार रेट हो गया 8.75। ऐसा हो जाएगा, ऐसा सेंट्रल बैंक ने अनाउंसमेंट किया कि रेट बढ़ने वाला है। रेट बढ़ने वाला तो हम क्या सोचेंगे कि क्यों ना यार कैप खरीद लें, और कैप का जो प्रीमियम, और हमने 8.5% पे कैप खरीद लिया, इससे बढ़ेगा तो हम ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे और बदले में हमें जो है प्रीमियम देना पड़ रहा है 0.75% पर एनम, हर साल का है। हालांकि हर साल का होता नहीं है सर, आप हर साल का है ना भैया, दिक्कत क्या है।
अब बोले रेट एक्चुअल में ये हो गया, रेट 10.2 हो गया। तो सबसे पहले ये बताना यहाँ कि हम क्या कर रहे हैं। नोशनल प्रिंसिपल 40 लाख लिया है, 8.5% स्ट्राइक प्राइस है, 4 साल के लिए है और प्रीमियम दी गया हमारा तीस हज़ार रुपये पर एनम। याद रखना यहाँ एमोर्टाइज नहीं होगा प्रीमियम का क्योंकि पर एनम दिया है। अब बोले रेट ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, तो क्या होगा नेट में, क्या होगा बता सकते हो? चलो रेट ये हो गया, क्या कैप एक्सरसाइज होगा? यस, कितने पे थे? 8.5 पे, तो डिफरेंस हमें 1.75 मिल जाएगा। तो सर इतना देना पड़ेगा, ये मिल जाएगा, तो हमें इफेक्टिव तो 8.5 ही पड़ा। सर यहाँ भी कैप एक्सरसाइज होगा, सर यहाँ भी कैप एक्सरसाइज होगा और 8.25% अगर हुआ तो कैप लैप्स हो जाएगा और हम 8.25% पे बोरो कर लेंगे। बात समझ में आ रही है? तो वो बताने की कोशिश कर रहा है किसी भी हालत में इंटरेस्ट 8.5% से ऊपर नहीं जाएगा। हालांकि इसको पैग करने के लिए आपको तीस हजार रुपए हर साल प्रीमियम का देना पड़ेगा। ठीक है, ओके सर, चलिए आगे। This is the last question, question number 25। अजीब सा क्वेश्चन है, रट्टा मारना पड़ेगा, रटने वाला क्वेश्चन है ये। ओके सर, सर बोरो करने का सोच रहे हैं हम 15 millions on 6 month LIBOR plus 10, LIBOR plus 10% पे हम बोरो करने का सोच रहे हैं। ठीक है, कितने महीने के लिए? 24 महीने के लिए, मतलब सर ये हो गया 24 महीने 2 साल, 6 मंथ है तो सर 6 मंथ, 6 मंथ, 6 मंथ, 6 मंथ, मतलब 4 बार। कंपनी को राइज इन लाइबोर, ठीक है, डर है कि कहीं लाइबोर रकम बढ़ ना जाए इसलिए वो कैप खरीद रहे हैं और कैप का स्ट्राइक प्राइस है 8%, मतलब 8% से ऊपर जाएगा तो हम कैप एक्सरसाइज करेंगे। प्रीमियम लमसम प्रीमियम है 1%। अब दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि सर नेट पे ऑफ निकालती है। अगर लमसम प्रीमियम है, मैंने आपको बताया था जब जब भी लमसम प्रीमियम दिया रहेगा, यहाँ दे रहा हूँ, तो मुझे इस प्रीमियम को एमोर्टाइज करना पड़ता है हर बार। एमोर्टाइज करना है तो एमोर्टाइज या तो डिवाइडेड बाय 4 कर सकते हैं या डिव-, जैसे हम इक्विवेलेंट एनुअल पीवीसीओ निकालते थे ना कैश आउटफ्लो, वैसे यहाँ हमें करना पड़ेगा, हमें प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से डिवाइड करना पड़ेगा। इधर गया ये, और सर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितना है? 7%, तो मैंने 7% का फैक्टर निकाला, 1 2 3 4, और सबको जोड़ दिया, तो ये हर साल का प्रीमियम निकला ताकि हम नेट पे ऑफ निकाल सकें। ये आपको दिखाना पड़ेगा, मेरी बात समझने। यहाँ का प्रीमियम कितना, यहाँ का प्रीमियम कितना, यहाँ का प्रीमियम कितना, यहाँ का प्रीमियम। आपने तो लमसम दे दिया 1,50,000, सर ये 1,50,000 कैसे आया भाई? 15 मिलियन का 1% तो 1,50,000 प्रीमियम आया, पर ये 1,50,000 तो पूरे पीरियड का है ना भाई, पूरे 4 मतलब 2 साल का है, तो हर छः छः महीने का प्रीमियम कितना आएगा? तो हर छः छः महीने का निकाला 40861। ओके सर, यहाँ तक कोई दिक्कत है? यहाँ तक कोई, कोई दिक्कत।
अब बोल रहे आने वाले रिसेट पीरियड का, वैसे चार रिसेट पीरियड देना चाहिए था, उसने तीन ही दिया, ठीक है, जितना दिया। बोले रेट अगर नौ परसेंट हो गया तो, तो सर कैप एक्सरसाइज हो जाएगा। रेट नाइन पॉइंट फाइव हुआ तो सर कैप एक्सरसाइज हो गया, रेट टेन हुआ तो कैप एक्सरसाइज हो जाएगा, that's it. ICAI ने इसको किसी और तरीके से किया। हालाँकि पूछा क्या गया है क्वेश्चन में, पूछा ये गया है कि बताओ कैप की वजह से आप कितना पैसा बचा लिए, कितना फायदा हो गया। इंस्टीट्यूट ने इस क्वेश्चन को अजीब तरीके से कर रखा है। वो कैसे कर रखा है सुनना। उनका ये कहना है क्योंकि लाइबोर बढ़ रहा है, यस, अगर लाइबोर बढ़ रहा है तो उसकी वजह से आपको एडिशनल देना पड़ रहा है इंटरेस्ट। वैसे तो आठ परसेंट था, आठ परसेंट है, पर अगर लाइबोर नौ परसेंट हो गया तो आपको एडिशनल वन परसेंट देना पड़ा। अमाउंट कितना, पंद्रह लाख है शायद, पंद्रह मिलियन, पंद्रह मिलियन का one percent divided by six, तो बोले डिवाइडेड बाय सिक्स कैसे हो गया, पंद्रह million to one percent divided by two, ठीक है, डिवाइड इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व कर लेना सर। छः महीने का, क्योंकि कैप बढ़ाना, सर लाइबोर बढ़ाना यार, तो इसकी वजह से हमको ये एक्स्ट्रा देना पड़ा। प्रेजेंटेशन पूरा आईसीएआई का है, ठीक है सर। नाइन पॉइंट फाइव परसेंट हुआ तो हमें इतना इंटरेस्ट देना पड़ा, और दस हुआ तो हमें इतना इंटरेस्ट। तो बोले जो एडिशनल हम इंटरेस्ट पे कर रहे हैं वो तो हमें, हम कैप एक्सरसाइज करेंगे तो वो हमें मिल जाएगा, पर बदले में हमें प्रीमियम भी तो देना पड़ रहा है। आज समझना, ये एडिशनल मेरे जेब से जा रहा है, ये एडिशनल यस कैप के बढ़ने की वजह से रटवा रहा हूं, ये एडिशनल जा रहा है, पर ये मुझे सामने वाला कैप एक्सरसाइज कर लूंगा तो ये मिल जाएगा, और साथ में मुझे प्रीमियम भी देना पड़ा, तो मेरा नेट कॉस्ट कितना पड़ा है। तो किया कैसे है, नेट कॉस्ट कैसे निकाला, नेट पे ऑफ, तो नेट पे ऑफ कैसे निकला है इसमें, ये आया three four one three nine, okay, seventy five thousand minus four zero eight six one. वो क्या बताने की कोशिश करा, सुनना ध्यान से, प्रेजेंट ये टोटल मेरा इतना जाएगा एडिशनल, इसको अलग कर दो, एडिशनल इतना जाएगा, पर कैप की वजह से मुझे इतना मिलेगा, अगर प्रीमियम भी काट दूं तो मुझे इतना तो मिलेगा कैप की वजह से, तो कैप की वजह से इतना तो मुझे मिल ही जाएगा, इतना जा रहा है पर इतना मिल जाएगा, तो कैप की वजह से मैं इंटरेस्ट कॉस्ट इतना रुपया बचा लूंगा, इतना पाउंड बचा लूंगा। अजीब सा प्रेजेंटेशन है पर ऐसे ही करना, ठीक है। तो इंटरेस्ट रेट, अ, IRRM खत्म हुआ, एक घंटे का टारगेट था, एक घंटे में खत्म हुआ। सर टी बिल फ्यूचर भी है, वो मैं सिक्योरिटी Valuation के साथ कवर कर देता हूँ, यहाँ भी मेरे पास पीडीएफ नहीं है, सिक्योरिटी Valuation में कवर हो जाए, ठीक है। अगला चैप्टर कौन सा ले ले, FOREX. यस।
हाँ जी, स्टार्ट कर रहे हैं FOREX, भगवान का नाम लिखकर। ओके, टाइम लगेगा। कुछ लोग तो FOREX छोड़ने का भी सोच रहे हैं, पता नहीं कैसे। हमारा टारगेट है दोपहर से पहले हम FOREX ख़त्म कर रहे हैं। ओके सर, तो बात करते हैं FOREX की। अ, बहुत सारे टॉपिक्स है, बेसिक्स है, बेसिक्स से मैं नहीं करवाऊंगा। मैं ये आपको बिल्कुल ये नहीं समझाऊंगा कि बिड रेट आस्क रेट क्या होता है, क्रॉस रेट कैसे निकाला जाता है, Margin का कैसे एडजस्टमेंट होता है, बिड में से माइनस, वो सब क्वेश्चन के साथ में कवर हो जाएगा। कन्वर्ट कैसे करते हैं ये सब कुछ नहीं करवा रहा हूँ। Forward cover, spot market, arbitrage, basic के सीधा क्वेश्चन करवाऊंगा तो क्वेश्चन से समझ में आ जाएगा। इसके अलावा बड़ा सारा है भाई, पढ़ते पढ़ते थक जाएगा, हमारा टॉपिक ही खत्म नहीं होगा। तो मैं सीधे मुद्दे पे आ जाऊँ। यस, सीधा पहला क्वेश्चन उठा रहा हूँ। सब लोगों ने को आता है बिड रेट आस्क रेट, बस मैं यहाँ थोड़ा सा, अ, क्वेश्चन के साथ साथ समझा, समझाते हुए चलूंगा। तो पहला क्वेश्चन हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर 3 लिखा हुआ 28 जनवरी को कोई इंपोर्टर है भाई साहब, इंपोर्टर है तो उसको सिंगापुर डॉलर की ज़रूरत है, और सिंगापुर डॉलर कितना चाहिए, 25 नहीं 25 लाख, हाँ ऐसा अजीब सा लिखा ना है, सिंगापुर डॉलर चाहिए 25 लाख। तो बदले में उसके पास कौन सी करेंसी है, रुपीज ही होगी, हाँ, रुपीज ही है इस क्वेश्चन में बेसिकली। तो उससे रुपीज पर सिंगापुर डॉलर कितने का पड़ेगा? आ, वो कब लेना चाहता था सर? वो लेना चाहता था 28 जनवरी को, पर किसी वजह से डिलीवरी हो रही है 4 फेब को। तो यार जो सिंगापुर डॉलर 28 जनवरी को मिलना था वो अब 4 फेब को मिलेगा। तो इस डिले की वजह से कस्टमर को हो सकता है महंगा पड़े सिंगापुर डॉलर, या हो सकता है सस्ता पड़े। अगर महंगा पड़ा तो लॉस, सस्ता पड़ा तो गेन। तो वही पूछ रहा है गेन या लॉस निकालिए। ओके, अब ध्यान से समझना। प्रॉब्लम है रेट्स, रेट्स सीधा सीधा नहीं दिया है, रेट्स घुमा कर दिया। तो आप, आप समझदार हो, हमें निकालना क्या है सर? हमें निकालना है रुपीस पर सिंगापुर डॉलर। हमें सिंगापुर डॉलर कितने का पड़ेगा सर? रुपीज ही क्यों लिया है वो बात। और ये जो भी रेट्स है ये कौन से रेट्स दिए हैं सर? ये इंटर बैंक रेट्स दिए हैं, मतलब बेचेगा बैंक तो बाद में एक बार क्रॉस रेट निकाल लेते, बाद में हम Margin ऐड कर देंगे। अब सवाल है कि पहले रेट डिसाइड कर लेते हैं, ठीक है। हालांकि अगर मैं पहले रेट डिसाइड नहीं करता तो मैंने कहा 1 से डिवाइड करेंगे तो अपोजिट रेट ले लेंगे, वो तब करते जब रेट हमें फाइनल ना हो। यहाँ हम रेट डिसाइड कर रहे हैं, हमारे पास है रुपीज और हमको खरीदना है सिंगापुर डॉलर। तो अब ध्यान से यहाँ पहले रेट, रेट ही सब कुछ है।
ओके सर, हम लोग तैयार हैं। और सर रुपीस से पहले हम डॉलर खरीदेंगे, बिल्कुल सही, रुपीस से डॉलर खरीदेंगे, डॉलर से फिर पाउंड खरीदेंगे और फिर पाउंड से सिंगापुर डॉलर खरीदेंगे, बिल्कुल सही। तो सर हम तैयार हो चुके हैं। बैंक से हम डॉलर खरीदेंगे तो ये वाला रेट आएगा, यस। तो पहला काम तो यही है कि हमें बैंक से पहले डॉलर खरीदना पड़ेगा। तो रेट देखो 45.90 दिखाई दे रहा है। अब हमारे पास क्या आ गया है, डॉलर। तो बैंक से हमें पाउंड खरीदेंगे, लेकिन रेट किसका दिया है सर, पाउंड का। तो बैंक पाउंड बेचेगा, यस, बैंक पाउंड बेचेगा, बैंक डॉलर बेचेगा, बैंक पाउंड बेचेगा, तो रेट आएगा 1.7850। अब सर अब हमारे पास कौन सी करेंसी आ गई, अब हमारे पास आ गई है पाउंड। तो सर बैंक हमसे वापस पाउंड खरीदेगा तो ये वाला रेट, बाकी आप जैसे डिसाइड करना है डिसाइड कर ले सकते हो। रेट किसका दिया है, बैंक उस करेंसी के साथ क्या करेगा, जो मेरे बच्चे हैं उन्होंने ऐसे ही समझ के रखा है, ठीक है। तो फाइनली सर रेट फाइनल हो गया। तो जैसे इसमें ये वाला रेट, ये वाला रेट, ये वाला रेट है, ऐसे इसमें भी एक रेट ये आएगा, एक रेट ये आएगा, एक रेट ये आएगा। अब हमारे पास रेट कितने हो चुके हैं, अब ध्यान से अब क्रॉस रेट कर रहा है सर। एक तो ये रेट मिल गया हमें रुपीस पर डॉलर, ठीक, एक डॉलर पर पाउंड और एक सिंगापुर डॉलर पर पाउंड। हमें निकालना है रुपीस पर सिंगापुर डॉलर, और सर इसमें तीन करेंसी है। तो मैंने आपसे कहा था स्टार्ट कहाँ से करना है, रुपीस से। तो रुपीस, रुपीस कहाँ है देखो सर, रुपीस ये है, तो रुपीस से डॉलर और डॉलर से डॉलर कटना चाहिए, तो डॉलर पर पाउंड है, डॉलर पर पाउंड, पाउंड से पाउंड कटना चाहिए, तो पाउंड और पर, तो पाउंड ऊपर लिखा, सिंगापुर डॉलर नीचे लिख दिया। मैंने बोला था ना ये कटना चाहिए आपस में। अब रुपीस पर डॉलर चाहिए, रुपीस पर डॉलर दिया तो सीधा लिख दिया, डॉलर पर पाउंड है तो डॉलर पर पाउंड भी दिया तो सीधा लिख लिया। अब मुझे चाहिए पाउंड पर सिंगापुर डॉलर, पर दिया है सिंगापुर डॉलर पर पाउंड, तो मुझे इसको वन से डिवाइड करना पड़ेगा और मैंने वन से डिवाइड कर दिया। कुछ बच्चे अभी भी कंफ्यूज है, उनका कहना सर वन से डिवाइड करेंगे तो फिर ये वाला रेट ले लेंगे, उल्टा वाला। नहीं बेटे नहीं, एक बार आपने ये फाइनल कर लिया तो फिर वापस इधर नहीं जाना है, फाइनल है मतलब फाइनल है, ठीक है। और फिर आपका आंसर आ गया 25.9806 और 25.9 नहीं 25.9482। अब बैंक सिंगापुर डॉलर बेचेगा तो इतने में बेचेगा, पर ये इंटर बैंक है तो Margin भी क्या होगा, प्लस, बेचते समय प्लस और खरीदते समय बैंक क्या करता है माइनस, तो Margin प्लस किया तो फाइनल आंसर ये आ गया। पहला ही क्वेश्चन मैंने थोड़ा मुश्किल ले रखा है क्योंकि मुश्किल एक करना ही है भाई सॉल्व। ऐसी चार तारीख का रेट है, Margin वार्जिन एड करके ये। तो सर अगर मैं चार तारीख को सिंगापुर डॉलर खरीदूं तो 26 का, और 28 को खरीदता तो 25 का, तो सर हमें लॉस हो रहा है। कुछ है नहीं है इसमें करने के लिए, सिंपल। क्वेश्चन नंबर फाइव उठाया है, अच्छा क्वेश्चन है, देखिए कैसा लिखा हुआ है।
एक बॉन्ड है जिसका, जिसको खरीदा है आपने डॉलर फाइव थाउजेंड का, एक साल बाद, एक साल बाद पाँच हज़ार दो सौ पचास का बिक जाएगा और तीन सौ पचास इंटरेस्ट का भी मिलेगा। तो क्या आप रेट ऑफ रिटर्न निकाल सकते हो? अगर आप यूएस के इन्वेस्टर हो, अगर हम यूएस के इन्वेस्टर हैं तो सिंपल से रिटर्न निकल जाएगा और वो निकल जाएगा बारह, बारह परसेंट। आपको मालूम है ये कैसे, ये पैसा आया, ये पैसे इस माइनस के लगाया था तो रिटर्न निकल गया बारह परसेंट। पर अगर आप यूएस के इन्वेस्टर नहीं हो, मान लो मैं इंडिया का इन्वेस्टर हूँ, अब थोड़ा सा सोचना, जब मैं डॉलर खरीद कर बॉन्ड्स खरीद लिया, ठीक है, डॉलर लिया फिर बॉन्ड्स खरीदा, लेकिन बॉन्ड्स जब बेचूँगा और एक साल बाद पैसा आएगा तो और उसमें दो परसेंट डॉलर का रेट भी बढ़ जाएगा। सोचो ना यार, मेरा तो डबल फायदा है, दिख रहा है ना आपको। एक तो यार जो एक साल बाद डॉलर आने वाला है वो तो और बढ़ेगा ना भाई, बढ़ क्योंकि एक साल बाद जो डॉलर आएगा वो तो महँगे में बिकेगा, महँगे में बिकेगा, तो उससे भी तो फायदा है। तो अब रिटर्न कितना आएगा सर? बारह परसेंट तो वैसे ही कमाई हो रही थी, चाहे आप इंडिया को हो चाहे यूएस, पर सर इंडिया के होने से और डॉलर के रेट बढ़ने से, डॉलर के रेट बढ़ने से मुझे फायदा होगा, आप समझ रहे हो ना। एक साल बाद जब मेरे पास डॉलर आएगा तो महँगे में बिकेगा, तो दो परसेंट का और फायदा है। उस हिसाब से रेट ऑफ रिटर्न कितना हो गया देखा जाए तो फोर्टीन परसेंट पर फोर्टीन परसेंट नहीं होगा, क्योंकि ये दो परसेंट का इफेक्ट प्रिंसिपल भी, भी तो पड़ता है। तो मैंने कैसे निकाला, other than US investor one point one two, one point zero two minus one, हमारे फैक्टर इंटू फैक्टर कर लिया, फोर्टीन पॉइंट टू फोर परसेंट। कॉन्सेप्ट अच्छे से समझा दिया हूँ आपको, समझा चुका हूँ, तो इस पर बात नहीं करेंगे। Okay sir, spot market arbitrage क्या होता है? कुछ नहीं होता भाई, जहाँ करेंसी सस्ती बिक रही है वहाँ से खरीदना है, सस्ते में मिल रही है, और जहाँ महँगे में बिक रही है वहाँ से बेच देना है, तो आपका आर्बिट्रेज आ जाएगा। स्पॉट मार्केट आर्बिट्रेज इसे कहते हैं। इसी में एक होता है ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज, इसके लिए मैंने क्वेश्चन नंबर सेवन उठाया। Following are the spot rate दे रखा है, बस ये जो रेट दिया है ना इसको अच्छे से लिखना। वैसे तो जनरली इसको हम वन मानते हैं, बात समझने की क्वेश्चन। वैसे तो आईएसओ कोड है, मैंने आपको बता रखा था, और आईएसओ कोड में जनरली हम ये पहले लिखा है तो ये वन यूनिट होता है, पर जब मैंने इसको देखा फोर्टी एट पॉइंट थ्री जीरो, तो मैंने कहा यार एक रुपया में, हाँ नहीं ठीक है, फिर तो ये रुपीज़ पर डॉलर ये ठीक लिखा हुआ है, फिर तो कोई दिक्कत नहीं। ओके सर, रुपीज़ पर डॉलर लिखा है और ये रुपीज़ पर पाउंड लिखा है और ये डॉलर पर पाउंड लिखा है, ये हमारे काम नहीं आएगा, हम इस पे फोकस करेंगे।
तो मुंबई में एक डॉलर का रेट है 48.30 और लंदन में है 77.52 और इसके अलावा कहाँ न्यूयॉर्क में है डॉलर पर पाउंड 1.6231। अब यार आर्बिट्रेज के पास डॉलर है, आर्बिट्रेज के पास डॉलर है, याद रखना वो आपको ज़रूर बताएगा कि आप आर्बिट्रेजर के पास कौन सी करेंसी है, कौन सी करेंसी है, डॉलर। तो मैंने आपको एक रूल से बता रखा, trial and error, <laughs> trial and error से काम करेंगे। एक बार, अ, स्टार्ट कहाँ से करना है, कभी भी सर स्टार्ट करना है डॉलर से, स्टार्ट करना है डॉलर से और ख़त्म कहाँ करना है डॉलर, क्योंकि हमारे पास डॉलर है। तो हम मुंबई जाएँगे, डॉलर से रुपया खरीदेंगे, फिर लंदन जाएँगे, रुपया से पाउंड खरीदेंगे और सर फिर हम कहाँ जाएँगे, न्यूयॉर्क जाएँगे, पाउंड से डॉलर खरीदेंगे। ओके ठीक है सर। या फिर स्टार्ट यहाँ से भी हो सकता है यार, डॉलर से पाउंड खरीदेंगे, पाउंड से रुपीस खरीदेंगे, रुपीस से वापस डॉलर खरीदेंगे। मतलब कैसे भी स्टार्ट कर सकते हो, एक में गेन आएगा, एक में लॉस आएगा। ये मैंने आपको करवाया था। करे सर? यस। पहले कहाँ से स्टार्ट करें सर? डॉलर से स्टार्ट करते हैं, मतलब डॉलर से रुपीज़ ये वाला स्टार्ट करते हैं, ये वाला स्टार्ट करते हैं, ठीक है सर। तो हमारे पास क्या है, डॉलर, और डॉलर का ही रेट दिया, मल्टीप्लाई हो जाएगा। 100 लाख है क्या, 100 लाख इंटू forty eight point three zero, तो सर ये रुपया आ गया। अब रेट पाउंड का दिया है, डॉलर से रुपीज़, रुपीज़ से पाउंड, सर डिवाइड हो जाएगा, डिवाइडेड बाय 70.52। तो सर अब हमारे पास पाउंड आ गया और पाउंड के rate sir multiply into 1.6231, तो यार हमारा आ गया टोटल मिलाकर 10112968। बस इसी को आप लिख देना। और सर मान लो इधर से लॉस आता तो फिर ये वाला पक्का पक्का गेन ही आता, फिर इस रूट से लिख देते, हालाँकि अभी इसी रूट से प्रॉफिट आ गया और प्रॉफिट आ गया 112968, दैट्स इट, सिंपल है, इस पे ज़्यादा मेहनत नहीं चलेगी। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आते हैं और बड़े सारे क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए इसको अच्छे से करना। फॉरवर्ड प्रीमियम या डिस्काउंट निकालने का सिंपल सा F minus S divided by S, एक एग्जांपल से समझते हैं। और भी बहुत कुछ है पर हमारे उतने काम का नहीं है, यहाँ से बात करते हैं क्योंकि ये हमको याद करना पड़ेगा। सर स्पॉट रेट दिया रुपीस पर डॉलर, ठीक है, और फॉरवर्ड रेट देखा रुपीस पर डॉलर, प्रीमियम या डिस्काउंट निकालिए डॉलर में। सर डॉलर तो प्रीमियम पे दिख रहा है, दिख रहा है पर कितना परसेंटेज है, तो फॉर्मूला बिल्कुल सिंपल निकलेगा लगेगा एफ माइनस एस, और ये पर एनम बेसिस पे निकाला जाता है इसलिए मैंने पर एनम निकाल लिया और ये आ गया 4.5।
लेकिन यार प्रॉब्लम क्या जाएगा, रेट दिया है डॉलर का और प्रीमियम या डिस्काउंट पूछ रहा है रुपीस में, तब दिक्कत है। जिसका रेट दिया है उसी का प्रीमियम या डिस्काउंट पूछता तो समझ में आता, पर यहाँ इसका पूछ रहा है रुपीस का, तब फॉर्मूला उल्टा लग जाता है। बात हो चुकी थी और वो फॉर्मूला कैसे बना उस पर नहीं जा रहा हूँ, वो लगे वो फॉर्मूला क्या आएगा सर, वो फॉर्मूला आएगा S minus F divided by क्या बनेगा सर, डिवाइडेड बाय एफ आ जाएगा, और ये आ गया कितना 4.49%। ठीक है, बात समझ में आ रही है। ये दोनों फॉर्मूले आपको याद रखने जर-, जरूरी है, इसमें तो बहुत कंफ्यूजन होता है, पर मैंने कहा ना उल्टा लग जाता है। और डेरिवेशन करवाया था, ये सब डेरिवेशन काम नहीं आएगा। अ, सर सपोज ये है सर, देखो ना सर, ये पाउंड है, ये पाउंड है और डॉलर, तो फॉर्मूला उल्टा लगेगा, वो उल्टा फॉर्मूला मैंने लगाया। Question नंबर 11 से स्टार्ट करते हैं। Yes sir, the following two way quotes, two way quotes appearing in the foreign exchange, spot rate दिया और 2 मंथ फॉरवर्ड रेट। Uh, how many US dollar should firm sell to get 25 lakh, 25 lakh रुपए आफ्टर 2 मंथ, 2 महीने बाद फॉरवर्ड रेट है। बैंक को 25 लाख रुपए चाहिए, चाहिए ना, हाँ बैंक से हमें 25 लाख रुपए चाहिए, तो हमें कितने डॉलर बेचना पड़ेगा, मतलब सर बैंक डॉलर खरीदेगा, ये वाला रेट आंसर आ गया, ये बिल्कुल सिंपल है। How many rupees in the firm required to pay, dollar 2 lakh के लिए कितना हमें रुपया पे करना, मतलब हम बैंक, हम डॉलर खरीदेंगे, यस 46.25। इसके अलावा बोले 69,000 करंट अकाउंट में है, ठीक है भैया, अगर आप उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं मिल रहा है, अगर आप उसे अभी कैश में कन्वर्ट करवा दोगे तो इंटरेस्ट मिलेगा, तो 69,000 डॉलर है, बैंक 46 के हिसाब से कन्वर्ट कर लेगा तो इतना रुपया मिलेगा आज, और इतने रुपए को हम बैंक में जमा करेंगे तो 2 महीने बाद हमको इतना मिल जाएगा, अगर हम इन कैश अभी करवा लेते हैं, या तो इन कैश बाद में करवाओगे तो 47 के हिसाब से आपका 69,000 डॉलर बिकेगा, तो इतना मिलेगा। तो बताइए हमको किस में फ़ायदा है, क्वेश्चन आ सकता है, हालाँकि बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन है। Question number 13, Question number 13 में ये बात है, अ, कि यार क्वेश्चन इस पर है कि फॉरवर्ड कवर करना चाहिए कि नहीं करना, ठीक है। और उन्होंने कहा कि देखो भाई ऐसा है, मार्च 2009 में आप खड़े हो और आप फर्स्ट सितंबर ठीक 6 महीने बाद का क्या रेट हो सकता है पाउंड का, ये हो सकता है, ये हो सकता है, और इसकी प्रोबेबिलिटी दिया, तो इस बेसिस पे क्या आप एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट निकाल सकते हो सर? सीधा सीधा मल्टीप्लाई करके एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट निकल गया पाउंड का। कि यार मुझे अनुमान है कि पाउंड का रेट 1.81 हो सकता है, अगर आप फॉरवर्ड कवर करते हो तो बैंक कहता है कि जो पाउंड लेकर आओगे ना, हम उसके बदले में 1.80 डॉलर देंगे। क्या हमें फॉरवर्ड कवर कर लेना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए? नहीं करना चाहिए। वैसे तो हेज करना तो कर लेना चाहिए, पर सिंपल सी बात है, नहीं करना चाहिए, क्योंकि नहीं करते तो हमको ज़्यादा डॉलर मिल रहा है ना भाई, 1.81 मिल रहा है, इसलिए नहीं करना चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 14 अच्छा क्वेश्चन है और इसको तो करना पड़ेगा, अच्छे से करना पड़ेगा। एक बार पढ़ूं क्या? यस सर। देखा जेके लिमिटेड इंडियन कंपनी है, एक्सपोर्ट किया है। सर ये चित्र लगेगा, इसी से तो मजा आता करने में। तो सर जेके लिमिटेड है, यस, एक्स सॉरी एक्सपोर्ट हो रहा है, यस एक्सपोर्ट हो रहा, आने वाला है, आने वाला क्या है? येन है। और येन कितना आने वाला है? 10 मिलियन। और कब आने वाला है सर? ये आने वाला है 31 अगस्त को आने वाला है। ठीक है, आ जाने दो येन को। बोल रहा है येन और रुपया के बीच में डायरेक्ट कोट नहीं है भाई, ये दिया आईएनआर पर डॉलर, मतलब सर आईएनआर तो वैसे तो इसको 1 लेते हैं, पर ध्यान से देखोगे रुपया दिया है तो यहाँ कॉमन सेंस लगाया है, रुपीस पर डॉलर लिखा हुआ है, और ये भी क्या लिखा, येन पर डॉलर लिखा हुआ है। अब भाई साहब उन्होंने डायरेक्ट कोट नहीं दिया कि एक येन कितने का, तो कोई दिक्कत नहीं, हम रुपीस पर येन निकाल सकते हैं ना। रुपीस दिया ऊपर, ऊपर येन दिया नीचे, नीचे नहीं, येन भी ऊपर दिया, देखो रुपीस ऊपर दिया तो हम इसको सीधा लिख लेंगे 62.22 इंटू ये नीचे चाहिए, येन ऊपर दिया तो 1 से डिवाइड करना पड़ेगा 102.34, ऐसा मैंने बताया था। ओके सर, तो हमने स्पॉट रेट निकाल लिया 62.22 डिवाइडेड बाय 102.34, तो सर ये आ गया point six zero seven nine, point six zero seven nine या एट जीरो, ये आ गया स्पॉट रेट। इसका मतलब है कि अगर अभी येन आता है तो इस रेट पर कन्वर्ट हो जाएगा, दिस इज स्पॉट रेट। फिर उनका कहना कि ये अनुमान है कि येन ये हो जाएगा 124 और 124 और, अ, इंडियन रुपीस हो जाएगा अगेंस्ट डॉलर 65, तो फिर हमने रुपीस येन निकाला और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट है रुपीस पर येन 0.5242। इसका मतलब हुआ भाई कि काश अभी येन आ जाए तो प-, एक येन पर हमें मिलेगा 60 पैसा, और जबकि ये अनुमान है कि अभी तो येन मिलेगा नहीं, 3 महीने बाद या 6 महीने बाद जब येन मिलेगा तो उसके बदले में हमें मिलेगा 52 पैसा। लॉस है, इसको बोलते हैं एक्सपेक्टेड लॉस। एक्सपेक्टेड लॉस किस किस के बीच में? स्पॉट रेट और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट।
चलो बैंक के पास जाते हैं, बैंक फॉरवर्ड कवर करने के लिए बोल रहा है और फिर उसने ऐसे रेट दिया, तो इसके हिसाब से हमने फॉरवर्ड रेट निकाला 6026। तो क्या हमें फॉरवर्ड कवर कर लेना चाहिए? हाँ सर, फॉरवर्ड कवर कर लेना चाहिए, क्योंकि ये इससे फॉरवर्ड रेट तो ज़्यादा है तो फॉरवर्ड कवर कर लेना चाहिए। सिंपल भाषा में आईसीएआई का प्रेजेंटेशन क्या है, आईसीएआई का प्रेजेंटेशन की बात करूं, सबसे पहले वो पूछता है कि एक्सपेक्टेड लॉस बताइए। एक्सपेक्टेड लॉस सबसे पहले तो एक्सपेक्टेड लॉस इसके और इसके बीच का निकालना है, ठीक है सर। एक्सपेक्टेड लॉस पूछता है, याद रखना एक्सपेक्टेड लॉस इन दोनों के बीच का निकालना है। फिर वो पूछता है कि फॉरवर्ड कवर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो आईसी वैसे सीधा आंसर हो सकता पर आईसीएआई ऐसा नहीं करता। फिर वो क्या करता है, बोलता चलो ना यार फॉरवर्ड कवर करके देखते, फिर लॉस निकालता है इसका और इसका कंपैरिजन करके, स्पॉट से इसका कंपैरिजन करके, और फिर क्या निकलता है लॉस, और ये क्या है एक्सपेक्टेड लॉस, और ये ज़्यादा ही रहेगा, जनरली ज़्यादा रहता है, तो वो बोलता है देखो ना यार फॉरवर्ड कवर करने से लॉस कम हो रहा है। दिखा दूं क्या? यस। पहले नंबर पे एक्सपेक्टेड लॉस पूछा तो मैंने क्या कहा, एक्सपेक्टेड लॉस किस किस के बीच का, स्पॉट रेट और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट के बीच का एक्सपेक्टेड लॉस आ गया। दूसरा क्या है, दूसरा पूछता है कि बताइए फॉरवर्ड कवर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। वो कहाँ पूछा, यही पूछा कि फॉरवर्ड कवर करना चाहिए कि नहीं, नहीं करना चाहिए। तो आईसीएआई क्या लिखता है, आईसीएआई फिर लॉस निकालता है। पहले हेजिंग इज नॉट डन, अगर हेजिंग करेंगे तो भी लॉस होगा। फिर किसके बीच में, स्पॉट रेट और फॉरवर्ड रेट के बीच में कंपैरिजन करता है और वो लॉस निकालता है 54,000। और फिर वो आपसे कहता है कि देखो ना लॉस कम हो गया फॉरवर्ड कवर की वजह से, तो हमें फॉरवर्ड कवर करना चाहिए। That's it. अगला पॉइंट पूछता, अगर मान लो ठीक 31 अगस्त को ये रेट हो गया, ये रेट, तो बताइए फॉरवर्ड कवर जस्टिफाइड है या नहीं। आपने फॉरवर्ड कवर किया, कितने में बात कर लिया था आपने रुपीस पर ये? सर हमने बात कर लिया था 0.6026 का, 0.6026, और एक्चुअल में रेट ये हो गया। तो सर जस्टिफाइड है भैया, ज़्यादा मिल, पैसे मिल रहा और क्या चाहिए। पर फिर भी फिर वो लॉस निकालेगा स्पॉट रेट और ये वाला एक्चुअल स्पॉट रेट, और बोले लॉस आ गया 1,03,000। हालांकि इसका आप आंसर सीधा भी लिख सकते थे भाई, इससे फॉरवर्ड रेट ज़्यादा है, hence forward cover is justified. Okay sir, आगे चलें, Question number 15। ओके सर, 15, 15 अच्छा क्वेश्चन है, 15 देखना पड़ेगा।
15 में क्या बोल रहा है एक बार देखिए क्या, यस 15 में बोल रहा है, बोले एक कंपनी है जो जापान में, अ, ऑपरेट होती है, उन्होंने सेल्स किया है किसको, इंडियन कंपनी को, इसने इंडियन कंपनी को सेल्स किया, तो इंडियन कंपनी पेमेंट करने वाली है, और पेमेंट किसमें होने वाला है, येन। तो सर इंडियन कंपनी को टेंशन है, येन में पेमेंट होने वाला है 108 लाख, और कब पेमेंट होने वाला है, 3 महीने बाद। और अब भी ये 108 लाख येन कितने के बराबर है, बोले 30 लाख रुपया के बराबर है, 108 लाख बराबर है 30 लाख का। अब सवाल ये है कि हमें रुपीस पर येन निकालना कि येन पर रुपीस निकालना, समस्या ये थी। तो फिर मैंने कहा कि यार ये फॉरवर्ड रेट देखो ना किस लैंग्वेज में दिया है, सर फॉरवर्ड रेट ऐसे दे रखा है येन पर रुपीस, तो मुझे ये वाला भी येन पर रुपीस निकालना पड़ेगा। तो 108 डिवाइडेड बाय 30 किया तो ये आ गया 3.60, दिस इज स्पॉट रेट। अब एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट बोले एक्सचेंज रेट डिक्लाइन हो जाएगा 10% से, तो मैंने 10% कम कर दिया, तो ये आ गया एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट। और मुझे तीन चीज मिल गई सर, एक तो स्पॉट रेट मिल गई, एक तो एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट मिल गई, तो इससे एक्सपेक्टेड लॉस निकल सकता है जो कि उन्होंने मांगा है। और फॉरवर्ड कवर करना चाहिए कि नहीं, तो फिर मैंने फॉरवर्ड स्पॉट रेट और फॉरवर्ड रेट से अभी भी लॉस निकाला और मैंने कहा देखो ना यार लॉस रिड्यूस हो गया तो हमें फॉरवर्ड कवर कर लेना चाहिए। Question नंबर 18, सारे अच्छे क्वेश्चन करवा रहा हूँ, छोड़ नहीं सकते आप तो किसी भी क्वेश्चन को। अभी आधा घंटा हो गया, सोचो कितना टाइम लगेगा, पर ठीक है। A company is considering hedging its foreign exchange risk और परचेज करे 1 जुलाई 2016 को, और पेमेंट करना कितना करना सर, साठ हजार डॉलर का पेमेंट करना है। और ये जो पेमेंट करना है ये पेमेंट करना 31 दिसंबर को। अभी एक्सचेंज रेट कितना चल रहा है, 65, ठीक है, पर आप इसे 64 में खरीद सकते हो, साठ हजार डॉलर 64 में खरीद सकते हो, ठीक है, पर बोले 2% प्रीमियम लगेगा। भाई साहब, भाई साहब, भाई फॉरवर्ड कवर में प्रीमियम नहीं लगता, पर बोला है कि प्रीमियम लगेगा भाई, ये हमारा हेजिंग कॉस्ट है। और कितने में बुकिंग हो रही है सर, 64 के हिसाब से हम बुकिंग कर रहे हैं, 64 के हिसाब से हमारी बात हो चुकी है 64। तो प्रॉफिट और cost of fund to the company, मतलब प्रीमियम कब देना पड़ेगा एडवांस, तो उस पर इंटरेस्ट अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी आपको लेना पड़ेगा। तो बताइए फॉरवर्ड कवर करके आपने अच्छा किया कि नहीं किया। अगर रेट 68 हो जाए, 62 हो जाए, 70 हो जाए, पहले हेजिंग कॉस्ट निकाल ले। साठ हज़ार डॉलर है, कितने में बुकिंग हो रहा है 64 के हिसाब से, और 2% प्रीमियम, तो सर 76,800 तो गया, साथ में उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट 6 महीने का, तो सर हेजिंग कॉस्ट आ गया ये 81408।
अब ये चाहोगे कि 64 में बुकिंग हो चुकी है तो इससे कम होगा तो यार हम तो बर्बाद हो गए, और रेट 68 हो गया तो चलो भाई बच गए, 4 रुपए का हमें फायदा दिखाई दे रहा है। हालाँकि इसके पीछे हेजिंग कॉस्ट है तो नेट गेन अभी भी हम फायदे में हैं, हेज किया अच्छा किया। 62 हुआ तो बर्बाद हो गए, क्योंकि यार आपको तो 64 के हिसाब से खरीदना ही पड़ेगा भाई, तो आपको तो एक तो ये लॉस हो गया और हेजिंग कॉस्ट को प्लस कर दिया, तो ये इस तरह से इन सब का आपको काम करना। Question नंबर 22 लिखा एक्सेल एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट किया एक लाख डॉलर कितने दिनों में, 60 दिन में। एक लाख डॉलर एक्सपोर्ट किया तो एक लाख डॉलर आने वाला होगा 60 दिन में। अभी जो रेट चल रहा है वो क्या चल रहा है, 45.60, और जब कंसाइनमेंट बुक किया तो उस समय क्या, उस हिसाब से क्या प्राइस था, 45.50, ठीक है। और फॉरवर्ड रेट है 45.20, रेट डिस्काउंट निकालना है तो सर 45.60 डिस्काउंट किस में निकालना, कुछ बोला नहीं है, तो वैसे तो आपको यहाँ देखते ही समझ में आना चाहिए कि यार डॉलर जो है सर वो तो सस्ता हो रहा है, तो डॉलर में डिस्काउंट है, सीधा सीधा फॉर्मूला निकाला और डॉलर में डिस्काउंट निकाला। अब ये प्रोबेबल लॉस बताना, तो प्रोबेबल मतलब एक्सपेक्टेड लॉस, तो सर एक्सपेक्टेड लॉस किस किस के बीच का होगा, एक्सपेक्टेड लॉस ही ना, और एक्सपेक्टेड लॉस आपने बोला था सर स्पॉट रेट और फॉरवर्ड, अ, एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट, सुनना स्पॉट रेट कौन सा है। अब सवाल ये हुआ कि स्पॉट रेट ये है कि स्पॉट रेट ये है, जिस रेट पे बुक किया उसको मैं स्पॉट रेट बोलूँगा। सर अभी तो आप इसको बोल रहे हैं बेटे, इसके पीछे मैंने आपको कहानी बता चुका हूँ। जब, अ, कंसाइनमेंट बुक हुआ ना उस समय ये प्राइस थी 45.50 और फॉरवर्ड रेट है 45.20, तो उस हिसाब से यार जो एक्सपोर्ट किया उससे तो हमारा लॉस है, दिख रहा है आपको, ठीक है जी। चलिए जी आगे, यस सर, Question नंबर 26, बड़ा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। Following information related to AKC which manufactures some parts of electronic, ठीक है, इन भाई साहब ने क्या किया है, एक्सपोर्ट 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 किया सर, एक्सपोर्ट किया है तो आने वाला है 90 डेज में। क्या आने वाला है, एक तो येन आने वाला होगा, यूएस से डॉलर आने वाला होगा, यूरोप से यूरो आने वाला होगा। वेरिएबल कॉस्ट दिया है रुपीस में, सेलिंग प्राइस दिया है एक यूनिट इतने में, इतने में, इतने में।
और रिसिप्ट हो रहा है टोटल मिलाकर ये, तो नंबर ऑफ यूनिट्स निकल सकता है। अगर ये हमारा स्पॉट रेट दिया है, येन पर रुपीस, डॉलर पर रुपीस और यूरो पर rupees spot. Sir bid और आस्क डिसाइड कर लेंगे, यस, थ्री मंथ फॉरवर्ड और थ्री मंथ स्पॉट। और आपसे पूछ रहा है कि बताइए क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए, इस मैटर पे मैं बात नहीं कर रहा। उसने कहा कि कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशो निकालो भाई, और उस हिसाब से डिसाइड कीजिए कि हमें फॉरवर्ड कवर करना चाहिए कि इस रेट पे हमें क्या निकालना। वैसे तो मैं रेट देखकर डिसाइड कर सकता हूँ, बोले आपको ज़्यादा ज्ञान देने की ज़रूरत नहीं है, आप कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशो निकालो और कंट्रीब्यूशन के लिए मुझे वेरिएबल कॉस्ट लगेगी, तो पहले नंबर ऑफ यूनिट्स निकालना पड़ेगा। तीनों का सबसे पहले हमने नंबर ऑफ यूनिट्स निकाला। ये है टोटल 90 डेज में आने वाला है। यस, सेलिंग प्राइस सबका मालूम है हमको, दिया है सर, सेलिंग प्राइस दिया हुआ है ना, यस सर, सेलिंग प्राइस सबका दिया है, तो इससे हमारा नंबर ऑफ यूनिट्स आ गया। और नंबर ऑफ यूनिट्स को हमने वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट से मल्टीप्लाई कर दिया तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट आ गया। ठीक है सर। अब, अ, जो सेल्स होता है, मतलब जो आने वाला है उसको किस रेट से कन्वर्ट कराया जाए। सर ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट को ऐड करके मैंने यहाँ टोटल लिख दिया। ठीक है, अब जो आने वाला है उसको, उसको, उसको किस रेट से कन्वर्ट कराया जाए, तो पहले हम मान के चल रहे हैं कि हमने फॉरवर्ड कवर कर लिया है। अगर फॉरवर्ड कवर कर लिया है, आप सोचते रेट कौन सा आएगा। सर बैंक एक्सपोर्ट किया ना, एक्सपोर्ट तो आने वाला है। सर बैंक जो है वो रुपया बेचेगा, येन खरीदेगा पर रेट तो रुपया है, रुपया बेचेगा, मतलब सर ये वाला रेट आएगा। यस, और सब रुपीस के रेट दिए हैं और यहाँ जो करेंसी है वो दूसरी है तो डिवाइड ही होगा, ये डिवाइड कर दिया तो ये आ गया, इन सबको ऐड कर दिया। ये सेल्स है, ये वेरिएबल कॉस्ट है, तो कंट्रीब्यूशन आ गया, कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो निकाला तो ये आ गया 19.557। ऐसे ही किसका कर लिया सर, ऐसे ही अब मैंने एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट से किया, टोटल किया, कंट्रीब्यूशन निकाला और ये आ गया 19.17। तो sir forward cover is better, ये लिखा होगा sir, Forward cover is better. ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 27 भी बेहतरीन क्वेश्चन है, छोड़ नहीं सकते, मैं छुड़वा भी नहीं सकता, दिक्कत। देखिए तो क्वेश्चन नंबर 27 में बैंक ए, बैंक, बैंक बी का रेट दिया, सबसे इंपॉर्टेंट है रेट्स, सबसे इंपॉर्टेंट है। अब भाई साहब इन्होंने क्या दिया है, डॉलर सी एच एफ दे रखा है, अब यार मुझे नहीं मालूम कि ये वन डॉलर है कि वन सी एच एफ है, मैं नीचे वाला भी देखूँगा। सर ये पाउंड और डॉलर दे रखा, तो ये तो मुझे मालूम है कि यार एक पाउंड में ज़्यादा डॉलर आते हैं, इट मीन्स ये दे रखा है डॉलर पर पाउंड, मतलब इसको वन माना तो हम इसको वन मानेंगे। इसको देख के ये डिसाइड किया, इसको देख के मैंने ये डिसाइड किया कि अगर ये वन है तो ये भी वन होगा, ठीक है। तो सी एच एफ पर डॉलर है, ठीक है सर, ये मिल गया। चाहते क्या हो भैया, क्या चाह रहे हो ये बताओ। बोल रहा है how much minimum C H F amount you have to pay पर वन मिलियन पाउंड। आपको पाउंड खरीदना है तो उसके लिए कितना सी एच एफ लगेगा। अगर हमें पाउंड खरीदना है तो सी एच एफ कितना लगेगा, पर सी एच एफ से सीधा पाउंड नहीं खरीद सकते, पहले सी एच एफ से डॉलर खरीदना पड़ेगा और फिर डॉलर से पाउंड खरीदना पड़ेगा। तो अब हम गए सी एच एफ से डॉलर खरीद, हम डॉलर खरीदने गए, हमने कहा बैंक डॉलर बेचोगे क्या, उन्होंने कहा हाँ। ये वाली बैंक बेच रही है one point four six five five और ये वाली बोल रही है one point four six six zero, तो यार one point four six five five हमारे लिए अच्छा है। हमने बैंक ए से क्या खरीदा, डॉलर, और फिर डॉलर देकर यहाँ पाउंड खरीदने गए। बैंक पाउंड बेचेगा तो यहाँ बेच रहा one point seven six seven, one point seven six six zero, और यहाँ तो सर यहाँ से खरीदेंगे हम लोग पाउंड। एक बैंक से हम क्या खरीदेंगे, डॉलर, और दूसरी बैंक से पाउंड खरीदेंगे, तो हमें पता लग जाएगा कि हमें कितने सी एच एफ की ज़रूरत है। ये मैंने लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो अब सी एच एफ पर डॉलर ये दिया, सी एच एफ पर डॉलर दिख रहा है आपको, और फिर दूसरा one point four six five five, और यहाँ डॉलर पर पाउंड भी हो गया वन पॉइंट, और मुझे निकालना C H F पर पाउंड, सी एच एफ ऊपर दिया तो सीधा लिख दिया, पाउंड नीचे दिया तो सीधा लिख दिया, वन से डिवाइड करने की आवश्यकता नहीं, तो two point five eight six six, तो वन मिलियन, अ, के लिए वन मिलियन पाउंड और पाउंड का ही रेट निकला है, तो आंसर आ जाएगा इतना सी एच एफ लगेगा। अब आगे बढ़ूँ, यस सर। बोल रहा considering the quote from bank A only, बोले बैंक बी को भूल जाओ, बैंक ए का कोट ले लीजिए और आपको निकालना है three month swap point. Swap समझते हो ना यार, स्पॉट रेट और फॉरवर्ड रेट के बीच का डिफरेंस। और किसका निकालना है तो वो क्या बोल रहा है, वो हमसे बोल रहा है आपको निकालना सी एच एफ पर पाउंड का, सी एच एफ पर पाउंड। तो पहले मुझे थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट दोनों निकालना पड़ेगा और ये मैंने निकाला। सबसे पहले स्पॉट रेट और फॉरवर्ड रेट। अब ध्यान से देखोगे सी एच एफ पर डॉलर लिखा, सी एच एफ पर डॉलर और one point four six five five, ये स्वैप दिख रहा है ना, इसको प्लस करना पड़ेगा।
अच्छा स्पॉट है, ओके स्पॉट लिखा, ठीक है सर, स्पॉट तो लिखना ही पड़ेगा। और ये डॉलर पर पाउंड, ये भी स्पॉट वाला लिख लिया सर। और ये मैंने कौन सा लिखा, Forward rate. Forward rate कैसे है सर, यहाँ स्वैप दिख रहा है ना, स्वैप 5 और 10 उसको प्लस कर दिया इसमें, और दूसरा 25 और 20 इसको माइनस कर दिया, 25 20 को माइनस कर दिए ये दोनों। और इसकी मदद से मैंने सी एच एफ पर पाउंड निकाला, बिड और आस्क, और इसकी भी मदद से 3 मंथ Forward रेट निकाला, बिड और आस्क, और Forward रेट और स्पॉट रेट के बीच का डिफरेंस निकाला, तो ये आ गया स्वैप। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, टाइम लगना चाहिए इसको बनाने, क्वेश्चन लेकिन बहुत अच्छा। ओके सर, Question नंबर 30 में क्या खास बात है? Question नंबर 30 में कोई खास बात नहीं है, इसमें स्पेकुलेशन है, एक Forward रेट दे रखा, एक स्पॉट रेट दे रखा, तो 3 मंथ Forward है, स्पॉट है, और आपको लग रहा है कि स्पॉट एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट ये हो सकता है, आप स्पेकुलेशन कैसे करोगे? तो, तो ये बिल्कुल सिंपल है। जब आपको लग रहा है कि 1.32 होगा, मतलब बढ़ेगा, मतलब ये है 1.35, मतलब आपको लग रहा है कि कम होगा, आपको लग रहा है कि we expect that expected price of pound is more than the Forward rate, अच्छा Forward रेट से ज़्यादा है, तो आप स्पेकुलेशन कर सकते हो, आप लॉन्ग पोजीशन लोगे। जब आपको ऐसा लग रहा है तो आप सीधा सीधा काम क्या कर सकते हो कि Forward रेट ज़्यादा होगा तो Forward रेट पे खरीदेंगे और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट पे बेच देंगे। बात बिल्कुल सिंपल है। 1.30 है Forward रेट और हमें ऐसा लगता है कि Forward रेट पे हम खरीदेंगे, और क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट फ्यूचर में बढ़ेगा तो स्पेकुलेशन के लिए Forward पे खरीदेंगे, फ्यूचर में बेच देंगे और हमको प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन भगवान ना करे रेट कम हो गए तो हमको लॉस हो जाएगा, बस। ठीक है सर। ये भी है सिंपल आर्बिट्रेज वाला है, कहीं आई आई एम एम मार्केट में रेट चल रहा है पाउंड का ये, और उसी तरह 15 दिसंबर के लिए रेट ये चल रहा है Forward कवर में, तो आप कहाँ से पाउंड खरीदोगे, कहाँ बेचोगे? सर यहाँ से खरीदेंगे, यहाँ बेचेंगे, आर्बिट्रेज हो जाएगा सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड के हिसाब से। ये सिंपल है, क्वेश्चन आने की उम्मीद बहुत कम। Question नंबर 28 पर तो अमेंडमेंट्स है, मैं बता दूंगा क्या है, कर बता देता हूँ। तो Question नंबर 28 की बात हो रही थी और ये मैंने बोला भी था कि चेंज हो गया है थोड़ा सा, देखते Question नंबर 28। तो सर Question नंबर 28 में क्या खास बात है, तो देखते हैं कि इम्पोर्टर कस्टमर है और बैंक के पास बुक किया Forward कॉन्ट्रैक्ट, कब? 3 सितंबर फॉर सिंगापुर डॉलर चाहिए, और कब चाहिए? 30 अक्टूबर, मतलब 2 महीने बाद, ठीक है।
आ, स्पॉट रेट थर्ड सितंबर का दे रखा है, डॉलर ये प्रिंट नहीं था, डॉलर पर, ये रुपीस पर डॉलर एक्चुअली, रुपीस पर डॉलर, ठीक है। और ये भी दे रखा था, this is Singapore dollar पर डॉलर, ठीक है, सिंगापुर डॉलर पर डॉलर यहाँ लिखा हुआ है। अभी स्वैप पॉइंट्स दे रखा है, तो यार हमको फॉरवर्ड रेट निकालना पड़ेगा भाई। आप बताइए कि इंपोर्टर को क्या एक्सचेंज रेट कोट किया जाएगा। Margin है पाँच पैसा और ये जो दिया होगा ये इंटर बैंक रेट्स ही दिया होगा, हम ये मान रहे हैं। तो एक ये रेट दे रखा है रुपीस पर डॉलर और दूसरा दे रखा है सिंगापुर पर डॉलर, और हमें निकालना है रुपीस पर सिंगापुर डॉलर, है ना, यस सिंगापुर डॉलर। आपने इंपोर्ट किया है तो सर हमको सिंगापुर डॉलर खरीदना है, यस। अगर सर हमको सिंगापुर डॉलर खरीदना है, हमको सिंगापुर डॉलर खरीदना है और हमारे पास है रुपया, तो सर पहले हम रुपया देकर डॉलर खरीदेंगे और फिर डॉलर देके, तो पहले हम दो महीने बाद का रेट तो निकाल ले, फिर डिसाइड करेंगे। अ, कब के लिए रेट निकालना हमको, सितंबर अक्टूबर के लिए। तो ये वाला रेट ग्यारह सौ और तेरह सौ, इसमें क्या हो जाएगा सर, ग्यारह सौ तेरह सौ प्लस हो जाएगा, ग्यारह सौ और तेरह सौ प्लस हो जाएगा। और इसी तरह से टू मंथ वाला नाइन्टी सिक्स नाइन्टी सेवन ये भी क्या हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा, ठीक है सर। तो यहाँ प्लस किया, प्लस किया, टू मंथ फॉरवर्ड रेट निकल गया। अब सवाल है रेट कौन सा लेना है। सबसे पहले हम रुपया देकर डॉलर खरीदेंगे, बैंक डॉलर बेचेगा मतलब forty nine point five one bank dollar बेचेगा, फिर बैंक डॉलर खरीदेगा, एक आएगा forty nine point five one और दूसरा आएगा one point seven one five four. अब देखो इंस्टीट्यूट ने क्या किया है, पहले क्या करता था वो जो Margin है वो यहाँ प्लस करता था, यहाँ प्लस नहीं करता। आईसीएआई ने आंसर सुधार दिया है, it means अब ऐसा काम होगा, पहले इंटर बैंक रेट निकलेगा forty nine point five one, sorry तो ठीक से कलर से forty nine point five one double zero into one divided by one point seven one five four. It means आपको अब पहले Margin ऐड नहीं करना है। तो sir forty nine point five one double zero divided by one point seven one five four, जो भी रेट आया twenty eight point eight six two zero है तो टू वन। अब इसमें Margin ऐड कर दीजिए पाँच पैसा, पॉइंट जीरो, ये प्लस होगा Margin, तो बेचोगे तो महंगे में पॉइंट पॉइंट जीरो फाइव। तो सर आंसर फाइनल आ गया twenty eight point nine one two one. ये फाइनल आंसर है, ये आंसर सुधार दिया गया है। आज समझ में आ रही मैं क्या कहना चाहता हूँ? यस आ गई होगी मुझे पूरी उम्मीद। मैं आगे चल रहा हूँ। Question number thirty one.
सर क्वेश्चन नंबर 31 भी बेहतरीन क्वेश्चन है, एक बार पढ़े क्या? यस, 3 अप्रैल 2016 को रेट दिया हुआ है, स्पॉट दिया है, 2 मंथ स्वैप दिया और 3 मंथ स्वैप दिया, ठीक है। पर बोला क्या है क्वेश्चन, बोले स्पॉट ट्रांजैक्शन जो होता है वो टी प्लस टू चलता है, मतलब जिस दिन ट्रांजैक्शन होती है उसके 2 दिन बाद डिलीवरी होती है, ठीक है। स्पॉट रेट अप्रैल 5 2016 का दिया हुआ है, मतलब अप्रैल 5 को डिलीवरी होगी ये बता रहा है आपको। स्वैप पॉइंट से पॉइंट ट्रिपल जीरो वन, ठीक है भाई, मतलब स्वैप आपको ऐसे लेना है, पॉइंट इस हिसाब से लेना है, ठीक है जी। यू आर रिक्वायर्ड टू, आपको स्वैप पॉइंट से बताना है 2 मंथ एंड 15 डेज, इसको बोलते हैं ब्रोकन पीरियड Forward कॉन्ट्रैक्ट। 2 मंथ का स्वैप दिया, 3 मंथ का स्वैप दिया, तो हम 2 मंथ Forward भी निकाल सकते थे, हम 3 मंथ Forward भी निकाल सकते थे। ये बोलता टाइम पास मत करो, 2 महीने 15 दिन का स्वैप पॉइंट्स निकालो। कैसे करेंगे? सिंपल है। क्या हमें 3 मंथ स्वैप दिया हुआ है? यस सर। कितना दिया? 160। 2 मंथ स्वैप भी दे रखा है, तो सर हमें यहाँ तक को, को 2 मंथ वाला तो ठीक है 70, इसके बीच का डिफरेंस कितना है 90, और हमें तो यहाँ का निकालना है, तो 90 डिवाइडेड बाई टू फोर्टी फाइव आया, तो 70 में हम कितना और जोड़ देंगे, 45 और जोड़ देंगे, तो 115 आ गया और इसका 138 आ गया। और इसके हिसाब से हम 2 मंथ Forward रेट निकाल सकते हैं। यस, वही मांगा है, 20 जून का Forward रेट निकालना है, तो 115 138 प्लस हो जाएगा सर स्पॉट में, और स्पॉट रेट दिया हुआ है, कहाँ दिया है स्पॉट रेट? ये दिया हुआ है सर, ये स्पॉट रेट है, इसमें प्लस कर दिया तो Forward रेट आ गया। इस क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा दुख की बात क्या है? सबसे ज़्यादा दुख की बात यह है कि वो बोल रहा प्रीमियम या डिस्काउंट निकालिए, किसमें निकालिए? रुपीस में। तो फॉर्मूला उल्टा लगेगा, S minus F divided by F वाला। ऑन एन एवरेज रेट बोला है। अब यहाँ प्रॉब्लम है कि यार एवरेज रेट क्या लेना था, तो इन्होंने एवरेज क्या ले रखा है, इन्होंने लेकर ले रखा भैया एवरेज का मतलब मुझे ऐसा लग रहा था बिड और आस्क का एवरेज लेगा। अब देखो ध्यान से, हाँ सर वही तो लिया है, एक तो इन्होंने बिड रेट का एवरेज ले लिया, आस्क रेट का एवरेज ले लिया, ठीक है। अब उसके बाद बिड रेट का और आस्क रेट का अलग-अलग निकलेगा। Formula S minus F, base में हम क्या लेते एफ, बोलता बेस में एफ नहीं लोगे एवरेज लोगे, बस, बाकी तो जैसे कर रहे थे वैसे हो जाएगा। ठीक है सर, क्वेश्चन अच्छा है। क्वेश्चन नंबर 10 बेकार क्वेश्चन है, आर्बिट्रेज वाला एक्चुअली। ठीक है सर, इसको भी देखते हैं, ट्रिकी क्वेश्चन है। तो सर सिटी बैंक कोट।
येन डॉलर मतलब सर ये है येन पर डॉलर, ठीक है, येन पर डॉलर 105, 106। और हांगकांग बैंक ने भी कोट कर रखा है सर, ये क्या कोट कर रखा है, ये भी ये है डॉलर पर येन। क्या ये आइडेंटिकल है? आईसीएआई का अजीब सा जवाब है, बोले ये आइडेंटिकल नहीं है। एक्चुअली ये जो रेट है ये डायरेक्ट कोट है किसका सर, येन का डायरेक्ट कोट है, और ये किसका सर, ये डॉलर का डायरेक्ट कोट है। बस ये बताकर छोड़ दिया उसने। पहला वाला येन का डायरेक्ट कोट है और इनडायरेक्ट कोट डॉलर का, और दूसरा वाला इस तरह से काम कर दिया, ठीक है। दूसरा बोल रहा है कि साहब आपके पास ऐसा है कि आपके पास या तो येन है, या तो येन है या तो डॉलर है, तो आपके पास येन है या डॉलर है, क्या आर्बिट्रेज निकाल सकते हो? आर्बिट्रेज कैसे निकलेगा भाई, यहाँ अलग रेट दिया यहाँ अलग, क्या इसको, इस रेट को हम, अ, ऐसे येन पर डॉलर का रेट निकाल सकते हैं कि तभी तो कंपैरिजन कर पाओगे। बात समझने की कोशिश करना। जैसे ये वाला रेट है, बात को समझो, जैसे यहाँ देखोगे तो यहाँ जो दिया है, यहाँ येन पर डॉलर ये वाला रेट दिया है तो, और ये वाला रेट दिया है। अब इसको मैंने क्या किया, वन से डिवाइड किया। जब भी वन से डिवाइड करोगे, खास बात है, इसको मैंने वन से डिवाइड किया, और जब भी वन से डिवाइड करोगे तो one divided by one divided by एक सौ छह करोगे तो ये इधर आ जाएगा, और वन से इसको डिवाइड करोगे तो ये इधर आ जाएगा। तो दोनों का मैंने सिटी बैंक का रेट निकाल लिया और हांगकांग को भी वन से डिवाइड, इसको वन से डिवाइड किया तो ये आ गया, इसको वन से डिवाइड किया तो ये आ गया। क्यों? क्योंकि उसके बिना तो मैं जवाब ही नहीं दे पाऊंगा। अब बोलो आपके पास क्या है, मैंने सिटी बैंक के दोनों तरह से रेट निकाल लिया, हांगकांग बैंक के भी दोनों तरह से रेट निकाल लिया। अब मैंने कहा बताओ ना आपके पास क्या है। अब सामने वाला बोल रहा है सर हमारे पास तो येन है। कितना येन है भैया? एक लाख। तो येन का रेट देख लो सर, येन का रेट ये दिख रहा है और येन का रेट ये दिख रहा है, है ना यार। हाँ तो बताओ कहाँ से खरीदोगे, कहाँ बेचोगे? सर हमारे पास येन है तो हम बेच देंगे, येन है ना हमारे पास, हाँ हमारे पास येन है तो हम डॉलर खरीदेंगे, हमारे पास अगर येन है तो हम डॉलर खरीदेंगे। तो अब डॉलर का रेट ढूंढो कहाँ है डॉलर का रेट, डॉलर का रेट, डॉलर का रेट। सर डॉलर का रेट एक ये है और डॉलर का रेट ये एक ये है, कहाँ से खरीदोगे? सर एक सौ छः पॉइंट फाइव जीरो के हिसाब से खरीदेंगे और एक सौ सात पॉइंट फाइव थ्री के हिसाब से बेच देंगे, या तो इससे मल्टीप्लाई कर दो या तो इससे डिवाइड कर दो, एक ही बात है। और सर अगर हमारे पास येन नहीं होता, हमारे पास डॉलर होता तो हम येन खरीदते। बताओ येन कहाँ से खरीदोगे, कहाँ बेचोगे? सर येन का रेट देखेंगे, येन का रेट एक ये है, येन का रेट एक ये है, तो हम डॉलर से येन खरीदेंगे तो सर हम इधर से खरीदेंगे और इधर बेच देंगे। बेचेंगे मतलब इस रेट पे नहीं, बेचेंगे मतलब इस रेट पे बेच देंगे। तो देखो पॉइंट वन थाउजेंड से आपने इससे डिवाइड किया और इसका मतलब इससे इस डिवाइड करके आंसर निकाल लिया, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, मतलब आप जब तक वन से डिवाइड नहीं करोगे ना पता नहीं लगा पाओगे। तो चलो आगे स्पीड से। Cover deal, sir cover deal क्या है? कवर डील भैया सिंपल सी बात है सर, मैं बैंक, मैं बैंक, मैंने अपने कस्टमर को बेच दिया डॉलर या फिर, अ, हांगकांग डॉलर। अब यार हांगकांग डॉलर मेरे पास तो अवेलेबल नहीं है, पर मैंने कहा दो दिन बाद डिलीवरी देनी है, काहे का टेंशन, तो दो दिन बाद देना सामने वाले को, मैंने बेच दिया। मैंने कहा यार दो दिन बाद आना इस रेट पे सत-, सत्तर रुपए के, साठ रुपए, या हांगकांग डॉलर तो और सस्ता है, दस रुपए के हिसाब से। अब इस जो डील किया है उसको कवर तो करना पड़ेगा, क्योंकि मेरे पास तो अवेलेबल नहीं है, मुझे कहीं और से खरीदना पड़ेगा। सपोज मुझे हांगकांग डॉलर आठ रुपए के हिसाब से मिल गया, this is cover rate. जो डील है उसको कवर करने के लिए जो रेट किया उसको बोलते हैं कवर रेट। तो आठ का खरीद के दस का बेच दिया, बोलो मुझे कितने का प्रॉफिट हुआ, दो रुपए का। ऐसा नहीं कि लॉस नहीं हो सकता, लॉस भी हो सकता है, बेच तो दिया आपने जोश में आके, पर हो सकता है आपको महंगे में खरीदना पड़े, ठीक है सर। तो मैंने अच्छा क्वेश्चन उठाया हूँ, कवर डील के और भी छोटे मोटे क्वेश्चन है, बड़ा सा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर 35 में क्या खास बात है एक बार देखें। यस, अच्छा क्वेश्चन है भाई। You sir, you मतलब कौन भाई? यू मतलब बैंक ने आ, यू आप एक फॉरेन एक्सचेंज डीलर है, ठीक है, और आपको इन्फॉर्म किया गया कि आपने बेच दिया कोपेनहेगन फॉर डेनिश क्रोन दस लाख और डेनिश क्रोन बेच दिया कितने में, six point five one five zero से। हाँ है, ओके सर हम तैयार हैं। बैंक कहाँ आप ये हो भाई साहब, ठीक है सर, और आपने जो उसमें आके कस्टमर को भेज दिया कितना, दस लाख डी के के, और कितने के हिसाब से, रुपीस पर डी के के six point five one five zero के हिसाब से खरीदना तो पड़ेगा। तो बोल रहा है आप चाहो तो आप कवर कर सकते हो लंदन मार्केट से, या तो कवर कर सकते हो न्यूयॉर्क मार्केट से। लंदन में कौन सी करेंसी चलती है सर, पाउंड, और यहाँ कौन सा चलता है, डॉलर। भैया मुझे तो डी के के चाहिए ना यार, कुछ भी बात कर रहे हो। तो बोले देखो भाई आपके पास तो रुपया है, तो एक ही तरीका, रुपया से पहले पाउंड खरीद लीजिए और पाउंड से डीके के खरीद लीजिए, तब लंदन। रुपया है, रुपया है तो लंदन क्यों जाओगे? तो वही उसने रेट दे रखा है, मुंबई लंदन, मतलब सर ये रुपीस पर पाउंड का रेट दे रखा है, रुपीस पर पाउंड, और मुंबई न्यूयॉर्क मतलब रुपीस पर डॉलर। लंदन का कोपेनहेगन मतलब सर डीके के शब्द लिखा हुआ तो डीके के पर पाउंड और न्यूयॉर्क डीके के पर डॉलर। तो या तो आप लंदन से कवर कीजिए, चलो मैं कवर करके देखता हूँ, लंदन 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 ये है, ओके। बिड आस्क में डिसाइड कर लेते हैं सबसे पहले। यस।
लंदन का लिख दिया, न्यूयॉर्क का लिख दिया। अ, सर हमारे पास रुपया है तो पहले हम रुपया दे के पाउंड खरीदेंगे, बैंक पाउंड बेचेगा और फिर बैंक वापस पाउंड खरीद लेगा। और मुझे निकालना है रुपीज़ पर डीके के रुपीज़ ऊपर है तो seventy four point three two double zero, DK के ऊप-, नीचे चाहिए, ऊपर दिया तो वन से डिवाइड करोगे इलेवन पॉइंट फोर टू। बताओ कवर करने पे न्यूयॉर्क से क्यों कवर है, मैं लंदन की बात कर रहा हूँ, मैं लंदन से कवर किया तो लंदन से मुझे six point five zero seven nine के हिसाब से पड़ा। और मैंने कस्टमर को ऑलरेडी कितने में बेचने की बात किया था सर, कस्टमर को आपने बेचने की बात किया था six point five one five zero के, तो दस लाख में बेचूंगा तो इतना आएगा और ख़रीदने पे इतना खर्चा, तो प्रॉफिट हो रहा है। अगर मैं लंदन से कवर करता हूँ तो सेवेंटी वन हंड्रेड का प्रॉफिट हो रहा है। इसी तरह से न्यूयॉर्क से अगर कवर करता हूँ तो मुझे चार हज़ार आठ सौ का प्रॉफिट हो रहा है, तो भाई लंदन से कवर करने में फ़ायदा है। This is cover deal. Exchange rate determinants, इसमें हम आईआरपी पढ़ेंगे, परचेसिंग पावर पढ़ेंगे, इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट नहीं आता है, टाइम हम अभी बर्बाद नहीं करेंगे इसमें, ठीक है, ओके सर। चलो जी, तो पहले क्या बात करेंगे सर, पहले बात होगी हमारा इंटरेस्ट रेट पैरिटी की और फिर होगी परचेसिंग पावर पैरिटी। ओके, तो भाई साहब इंटरेस्ट रेट पैरिटी क्या बोलता है सर? इंटरेस्ट रेट पैरिटी का एक रूल से समझ लीजिए। वो बोलता मान लो दो कंट्री है, यूएस और इंडिया, और उन्होंने कहा कि जहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा वो करेंसी ज़्यादा स्ट्रांग होगी, that's it. और उसी बात को हमने प्रूव करके भी देखा था। फाइनली यार फ्यूचर का रेट क्या होगा, जिसको हम नाम दे रहे हैं फॉरवर्ड रेट। फॉरवर्ड रेट मतलब थियोरेटिकल फॉरवर्ड रेट। तो बोले उसके लिए इक्वेशन है भाई, F is equal to S one plus R one plus R, that's it. बस याद रखना, अगर ये रेट फॉरवर्ड रेट या स्पॉट रेट अगर ये रुपीस में है तो ये भी रेट रुपीस का ऊपर होगा। फिर से अगर ये स्पॉट रेट या फॉरवर्ड रेट, अगर मान लो ये होता रुपीस में है, बोल रहा हूँ रुपीस का रेट नहीं बोल रहा हूँ, अगर ये रुपीस सिक्सटी है तो ऊपर इंडिया का इंटरेस्ट रेट आएगा। सर ये इक्वेशन डिराइव हुआ था कि हाँ जी, अभी डेरिवेशन का टाइम नहीं है। तो देखो ध्यान से कि यार कैसे निकाला जाएगा आईआरपी के माध्यम से फॉरवर्ड रेट। बोले स्पॉट रेट दिया अस्सी रुपया पच्चीस पैसे, इंडिया का रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है ट्वेल्व परसेंट और यूएस का दिया है टेन परसेंट। तो बताओ यार डॉलर महंगा होगा क्यों? क्योंकि वहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है। पर क्या आईआरपी के हिसाब से सिक्स मंथ फॉरवर्ड रेट निकाल सकते हो? बिल्कुल सही, S one plus R one plus R या एफ बाई एस भी कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ा। तो सर अगर हमने यहाँ लिखा स्पॉट रेट लिखा अस्सी रुपए, बोलो क्या ये रुपीस का रेट है? हाँ। मुझे निकालना छः महीने, तो बारह परसेंट, तो बारह महीने का तो छः महीने का छः परसेंट, और यहाँ भी छः परसेंट तो आ गया eighty one point zero one. बात समझ में आ रहा है ना? ये रेट रुपीस का है, रुपीस दिख रहा है, रेट नहीं, ये रुपीस दिख रहा है तो ऊपर भी रुपीस ही का ही रेट आएगा एज पर आईआरपी।
Question number 55 कुछ स्पेशल नहीं है, पर हो सकता है मुझे लग रहा है एक क्वेश्चन है जो मल्टीपल चॉइस में आ सकता है, इसलिए बात कर रहा हूँ। सर इसने हमको स्पॉट रेट दिया है रुपीस पर डॉलर 71.50, ठीक है भाई। और sir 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 interest rate India का और यूएस का वन ईयर फॉरवर्ड रेट, तो मेरे ख्याल से इससे ज़्यादा आसान काम नहीं होगा। यहाँ रुपीज़ है तो ऊपर आ गया 1.12 इंडिया का रेट और नीचे आ गया यूएस का रेट। तो फाइनली जो निकल के आया वो निकल के आया हमारा फॉरवर्ड रेट। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। प्रीमियम या डिस्काउंट निकालना है और किस में निकालना है, डॉलर में निकालना, और डॉलर का ही रेट दिया तो फॉर्मूला सीधा लगेगा, F minus S divided by seventy two. ठीक है सर, ये निकल गया और कितना आ गया one point eight eight two. अब सुनो मेरी बात ठीक से, अगर फॉरवर्ड रेट आईआरपी के हिसाब से निकला है, आईआरपी होल्ड गुड, अगर ये शब्द बोल रहा है तो प्रीमियम निकालने का ये एक तरीका है। दूसरा तरीका, दूसरा तरीका सुनना ध्यान से, ये इक्वेशन दिख रही है ना आपको, ये वाला इक्वेशन मैंने एस नीचे डाला तो इसी तरह से तो प्रीमियम निकला है, और one plus R one plus R ऐसे किया, इंडिया का रेट ऐसे भी 1.10, ऐसे भी तो प्रीमियम निकल सकता है। बात समझना, एक क्वेश्चन में काम आएगा। मैं आपसे बोल रहा हूं कि भाई प्रीमियम इन डॉलर निकालने का और एक तरीका है, वो तरीका है ऊपर 1.12 लिख दीजिए और नीचे 1.10 लिख दीजिए। अब लोग कहेंगे कि सर ऊपर रुपया का रेट क्यों आया? भैया यहीं से इक्वेशन डेराइव हुआ है, दैट्स इट। जरूरत पड़ेगी जब भी बोलेगा अगर आईआरपी होल्ड गुड है, अगर आईआरपी, अब ध्यान, ध्यान से समझना मैं क्या बोल रहा हूं, अगर वो कहता है कि भाई जो भी रेट है, सॉरी सॉरी सॉरी, वो आईआरपी के हिसाब से है, बहुत अच्छी बात है, और कहेगा कि यार आईआरपी के हिसाब से बताओ डॉलर प्रीमियम पर आएगा कि डिस्काउंट पे, दिख रहा है यहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है, डॉलर प्रीमियम पर आएगा। दूसरा पूछेगा बताओ कितना प्रीमियम, और कुछ नहीं दिया है तो भाई सीधा करना 1.12 1.10 माइनस वन इंटू हंड्रेड करोगे तो यही आ जाएगा 1.82। जरूरत पड़ सकती है आपको। फिर डिस्काउंट इन रुपीज में बोला तो उल्टा वाला फॉर्मूला लगा के कर देंगे, ये कोई इश्यू नहीं है, ये तो आराम से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 36 देखते हैं, हालांकि स्टडी मैट का है। सर 1 अप्रैल को यूके पाउंड और डॉलर का रेट दिया है, सर पाउंड का रेट दिया है, डॉलर का रेट दिया है, स्पॉट रेट दिया है पाउंड पर डॉलर, ये पाउंड है, ये पाउंड है तो ऊपर पाउंड का रेट, नीचे डॉलर का रेट, इसमें कुछ था ही नहीं। और बस पीरियोडिकल कर लेना, ये पर एनम है तो 3 महीने का यहाँ कन्वर्ट कर लेना, ठीक है। Question number 39।
सर यूएस डॉलर्स अभी कितने का बिक रहा है? पचपन रुपया पचास पैसे, this is spot rate. अगर बोल रहा है interest rate for six month borrowing in India, interest rate दे रखा दस परसेंट, सर दस परसेंट कहाँ का दिया? इंडिया का, और चार परसेंट कहाँ का दिया है? यूएस का। तो सर डॉलर प्रीमियम पर होगा, तो बताइए डॉलर डिस्काउंट पे होगा कि प्रीमियम पर? डॉलर प्रीमियम, प्रीमियम पे होगा, आईआरपी का कहानी लिख देना। दूसरा बताइए इस हिसाब से आईआरपी के हिसाब से क्या फॉरवर्ड रेट होना चाहिए, तो आईआरपी के हिसाब से हम निकाल लेंगे, इसमें भी बहुत बड़ी बात नहीं थी। प्रीमियम या डिस्काउंट, तो सर ये क्वेश्चन आप करवा ही क्यों रहे हो, पता नहीं मैं करवा, प्रीमियम या डिस्काउंट। खैर क्वेश्चन नंबर थर्टी एट तो अच्छा है, मुझे लगता है कि ये एमसीक्यूज बनता है इसका, अगर FOREX से कोई बनता है तो ये वाला बनता है। Question number thirty eight, interest rate दे रखा है यूएस फॉर the US, F F, मतलब सर इंटरेस्ट रेट दे रखा है seven point zero five F F पर डॉलर, मतलब सर रेट दे रखा है एफ एफ पर डॉलर और स्पॉट रेट दे रखा है सेवन पॉइंट जीरो फाइव। अब three month six month one year का टेबल दिया है और इंटरेस्ट रेट दिखाई दे रहा है आपको। यस सर, डॉलर का इंटरेस्ट रेट है इलेवन वन बाई टू, मतलब इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट, मैंने सही से लिख दिया। अगर सिक्स मंथ के लिए जाते तो ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव। हालांकि यहाँ कंपाउंडेड एनुअली शब्द लिखा था, उस हिसाब से मैं क्वेश्चन किसी और तरीके से करवाता था, पर अभी मैंने कंपाउंडेड एनुअली को काट दिया क्योंकि आईसीएआई ने भी कंपाउंडेड एनुअली को यूज नहीं किया है। और सिर्फ एफ एफ का रेट दिया nineteen point five percent, forward franc पर डॉलर, मतलब फॉरवर्ड रेट निकालने के लिए बोल रहा है और डिस्काउंट वगैरह है। तो पहले थ्री मंथ वाला हम काम करते हैं, मिसिंग फिगर। सर डॉलर का रेट दिया है बिल्कुल सही, और फ्रांस का भी रेट दिया है, तो सर फिर तो फॉरवर्ड रेट निकाल सकते हैं। ओके, स्पॉट रेट है dollar one is equal to, ये है सर एफ एफ, तो ऊपर एफ एफ का रेट आएगा नाइनटीन पॉइंट फाइव परसेंट है एफ एफ का रेट, जो कि है साल भर का तो तीन महीने का, और यहाँ भी कर लिया तो उस हिसाब से ये आ गया हमारा F F seven point one nine. इसमें याद रखने वाली कोई बात नहीं, बिल्कुल सिंपल है। सर डिस्काउंट निकालना और एफ एफ में निकालना उल्टा वाला फॉर्मूला लगेगा, एस माइनस एफ, तो देखो एस माइनस एफ वाला फॉर्मूला लगा है। Okay sir, S minus F divided by F into hundred into twelve by three, तो ये डिस्काउंट निकल गया, कोई विशेष बात नहीं थी इसमें। ओके सर, अब सिक्स मंथ वाले में अगर देखोगे तो यार उसने आपको डॉलर का रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है, बहुत अच्छी बात है, डिस्काउंट दिया है six point three percent per annum है, पर एनम। तो सर छः महीने का कितना हो गया, six point three divided by two, three point one five percent. अब सवाल है कि यार अगर डिस्काउंट दे दिया है, ये जो डिस्काउंट निकालते हो ना, दिख रहा है, इसमें से मैं ट्वेल्व बाई थ्री काट देता हूँ और ये डिस्काउंट दे दिया, माइनस लगाना पड़ेगा point zero three one five. और हमको क्या मांगा है, हमको एफ नहीं मालूम, तो क्या एफ निकल सकता है? यस सर, निकल जाएगा आराम से। तो वही मैंने काम किया। ये क्वेश्चन अच्छा है, सीरियसली बोल रहा हूँ। इसमें सबसे पहले हम एफ निकालना पड़ेगा और वो मैंने एफ निकाल लिया। डिस्काउंट है, माइनस का साइन लगाना पड़ेगा, क्योंकि रेगुलर क्लास में आप लोगों ने माइनस का साइन नहीं लगाकर बहुत बड़ी गलती किया था, तो उससे हमारा फॉरवर्ड रेट आ गया। और फिर इंटरेस्ट रेट निकल जाएगा। हमको एफ मालूम है, हमको एस मालूम है, हमको ये मालूम है, तो ये वाला तो निकल ही जाएगा। और वन ईयर वाले में कुछ करना नहीं है, वन ईयर वाला बिल्कुल सिंपल। कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज, ये थियरी अच्छी है, ये बनता है आने का, मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट भी लिखा है। सर कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज क्या बोलता है, क्वेश्चन से समझते हैं ना यार, क्वेश्चन से समझते हैं। ओके, अब ध्यान से देखना भाई साहब। ऐसा है कि एक्सचेंज रेट दिया हुआ है Canadian dollar point six six five पर डीएम, मतलब सर कैनेडियन डॉलर पर डीएम दिया हुआ है, दिस इज स्पॉट रेट, ठीक है। और साथ में उन्होंने सर फॉरवर्ड रेट भी दिया हुआ एक्चुअल वाला, और इंटरेस्ट रेट है सात परसेंट यहाँ का और नौ परसेंट यहाँ का। अब सुनना ध्यान से, इसमें होता क्या है कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज में आपको एक जगह से बोरो करना होता है, दूसरी जगह इन्वेस्टमेंट करना होता है, ठीक है। अब सवाल ये है कि यार कहाँ से बोरो किया जाए और कहाँ इन्वेस्ट किया जाए। तो यहाँ ध्यान से, एक जगह से बोरो करना नहीं होता, आपके पास रखा रहता है पैसा, वो बताया नहीं है जनरली, ये बता देता है you have करके, अच्छा you can बोरो करके, ठीक है, एक जगह से बोरो एक जगह से। अब ध्यान से समझना, इसको देखो ध्यान से। सर इन्वेस्ट कहाँ करना ये बता दो, तो फिर बोरो कहाँ कर से करना वो हो जाएगा। सबसे पहला है कि इन्वेस्टमेंट कहाँ करना, ध्यान से देखो इन रेट्स को। सर डीएम पर है सात परसेंट बिल्कुल, और कनाडा में है नौ परसेंट। इस हिसाब से सर आपको लॉजिक कॉन्सेप्चुअल या दिल क्या बोल रहा है, सर दिल बोल रहा है कनाडा में लगाओ भैया क्योंकि यहाँ ज़्यादा मिल रहा है, और कितना परसेंट ज़्यादा मिल रहा है, दो परसेंट ज़्यादा मिल रहा है। कनाडा में लगाना चाहिए, दो परसेंट ज़्यादा मिल रहा है, बिल्कुल सही। लेकिन बेटे करेंसी भी तो देखो, डीएम पॉइंट सिक्स सिक्स फाइव है और यहाँ डीएम का तो सर डीएम महँगा हो रहा है, यस डीएम महँगा हो रहा है तो डीएम का प्रीमियम निकालते हैं ना पर एनम बेसिस पे, फॉर्मूला एफ माइनस एस से। और देखो ध्यान से, डीएम महँगा हो रहा है, डीएम महँगा हो रहा है, तो हमको डीएम पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। बात क्यों मालूम है, डीएम महँगा हो गया तो डीएम पर से, डीएम से में क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि जब हम वापस लाएँगे ना छह महीने बाद या जो भी हो, जब वापस आएँगे तो डीएम महँगा हो गया तो यार वो तो हमको ज्यादा मिलेगा ना भाई।
ये क्या बोल रहा, काम की बात सर, इतना लॉजिक मत बताओ, अभी सिर्फ याद करवाओ। याद करे तो कैसे करे, ये वाला इंटरेस्ट रेट डिफरेंस बोल रहा है कि कनाडा में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और डीएम प्रीमियम पर है, तो ये बोल रहा भाई डीएम में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए क्योंकि यहाँ तीन परसेंट एक्स्ट्रा है, तीन परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा, तीन परसेंट प्रीमियम पर है और ये दो परसेंट प्रीमियम पे कौन जीता सर? ये जीत गया। कौन? ये जीत गया ना सर, ये जीत गया। बस यही है, इन्वेस्ट कहाँ करना ये डिसाइड हो गया तो बोरो कहाँ से करना है ये ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो सर फाइनली कौन जीता? सर डीएम जीत गया क्योंकि तीन परसेंट है। अगर सर ये इंटरेस्ट रेट डिफरेंस चार परसेंट होता तो मैं कनाडा में इन्वेस्टमेंट करता क्योंकि ये इससे ज़्यादा है। ठीक है जी, ओके सर। तो ये कितना था? दो परसेंट। तो अब लिखना पड़ेगा आपको कि कहाँ इन्वेस्टमेंट करना है, तो लिखेंगे premium in DM is more than interest rate difference. Premium in DM कितना आया था? तीन परसेंट, और इंटरेस्ट रेट डिफरेंस कितना है? दो परसेंट। तो हमें इन्वेस्ट करना चाहिए डीएम में और बोरो कहाँ से करना चाहिए? कनाडा से। This most important है। अब उसके बाद क्या करना है, अब बोरो क्या करना है, कैनेडियन डॉलर कितना ये बताया नहीं है, आईसीएआई ने एक हज़ार डॉलर बोरो किया है। अल्टरनेटिव आप ले सकते हो, आपको जो लेना। तो चलो सर, तो कनाडा से पहले डॉलर बोरो करेंगे कितना? वन थाउजेंड। ठीक है, किस रेट पे करोगे कनाडा से बोरो? सर रेट तो नौ परसेंट पे बोरो करेंगे। ठीक है, और फिर इस कैनेडियन डॉलर को स्पॉट रेट से कन्वर्ट कर लीजिए और डीएम बना लो। ये कैनेडियन डॉलर है और ये डीएम का रेट दिया तो डिवाइड ही होगा, है ना। ओके सर, हमने डीएम बना लिया। अब इस डीएम को आप सात परसेंट पे इन्वेस्ट कर दीजिए। मंथ कितना है? थ्री मंथ के लिए इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। अब वो डीएम विथ इंटरेस्ट आएगा, उसको वापस कन्वर्ट कर दीजिए। देखते ना प्रोसेस क्या होगा। प्रोसेस सबसे पहले बोरो कीजिए Canadian dollar one thousand nine percent per annum के हिसाब से कर लिया। अब भाई जो डॉलर आपने बोरो किया था वन थाउजेंड, उसको स्पॉट रेट से कन्वर्ट कर दीजिए। कर दिया तो ये हमको मिल गया डीएम। अब डीएम को करोगे क्या? सात परसेंट पे लगा दिया तीन महीने के लिए। अब तीन महीने बाद देखते हैं, अब आपके पास मिलेगा क्या मिलेगा सर आपको डीएम पंद्रह सौ तीन मिला विथ इंटरेस्ट, नहीं विथ इंटरेस्ट नहीं, ये लगाया था विथ इंटरेस्ट मिला पंद्रह सौ तीस, वन फाइव थ्री जीरो। अब इसको क्या करोगे सर? वापस कनाडा लेकर आओगे तो ये कौन, ये कौन सी करेंसी है सर? ये डीएम, और रेट किसका दिया सर? डीएम का ही दिया, तो सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा। मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया one zero two five point one five Canadian dollar. Borrow किया था वन थाउजेंड, कितने परसेंट पे? नौ परसेंट। वापस भी तो करना पड़ेगा, वापस किया one zero two two point five, तो भाई हमारे पास कितना बच गया? Canadian dollar two point six five. This is arbitrage gain. और ये कब बचा सर? ये बचा है तीन महीने बाद। आईसीएआई इसको डीएम में भी आंसर करके बताता है फॉरवर्ड रेट से, तो चलो डीएम में भी बता देते। It means ICAI, वैसे बात खत्म हो चुकी है यहाँ पर, इंस्टीट्यूट क्या करता है दोनों ही करेंसी में आंसर बताता, तो हमने दोनों ही करेंसी में बता दिया। ठीक, ओके सर, एक और क्वेश्चन देखते हैं कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज का। क्वेश्चन नंबर 48, स्पॉट रेट दिया है एक dollar sixty eight point five zero, ठीक है, रुपीस पर डॉलर। लिखा है US dollar premium on 6 month forward 3%, तो मतलब डॉलर प्रीमियम पर है 3%, 6 महीने का प्रीमियम है भाई, ये साल भर का नहीं है। यहाँ मुझसे गड़बड़ हो गया था, मुझे इसे पर एनम समझ रहा था, पर ये पर एनम नहीं है। बोले डॉलर 6 महीने प्रीमियम पर, मतलब डॉलर महँगा होगा। तो सर फॉरवर्ड रेट तो हमको पता लग गया, यस फॉरवर्ड रेट कितना आ गया, आ, ये आ गया सर 70.555। यहाँ तक कोई दिक्कत? स्पॉट रेट हमको मालूम है, फॉरवर्ड रेट हमको मालूम है। कभी भी हम 6 महीने का नहीं पूरे साल भर का प्रीमियम निकालते, क्योंकि हमको इंटरेस्ट रेट डिफरेंस में का, अ, कंपैरिजन करना है। तो सर प्रीमियम इन डॉलर साल भर का कितना आ रहा है, 6% पर एनम। तो ये, ये क्या बोलता है सर, ये बोलता है कि डॉलर में इन्वेस्ट करना चाहिए। पर यार रेट ऑफ इंटरेस्ट इंडिया का देखो और यूएस का देखो, सर यूएस का है 4% और इंडिया का है 9%, तो सर पाँच पर इंडिया में इन्वेस्टमेंट करने से 5% ज़्यादा मिलेगा, जबकि यूएस में इन्वेस्टमेंट करने से 6% मिलेगा। बोलो सर यूएस में इन्वेस्ट करो, इंडिया से बोरो करो। इंडिया से बोरो करना है, क्या बोरो करना है, रुपीस। दिक्कत ये क्वेश्चन अधूरा दिया था, उसने लिखा है how a trader can take advantage of the situation if he is willing to borrow dollar 3 millions, बस इतना। तो डॉलर तो बोरो कैसे करेंगे, डॉलर तो बोरो करने का बनता नहीं, वो तो बोल रहा है कि इंडिया से बोरो करना है, तो रुपया बोरो करना पड़ेगा। तो भाई आपको समझना पड़ेगा, वो कहना चाहता आप बोरो कर सकते हो 3 मिलियन डॉलर या इक्विवेलेंट रुपीस, मतलब इससे आपको मल्टीप्लाई करके इक्विवेलेंट रुपीस करना पड़ेगा। चलो प्रोसेस देखें। यस, बोरो करेंगे अभी रुपीस 9% के हिसाब से बोरो करके उसको हम डॉलर में कन्वर्ट कर देंगे और उस डॉलर को 4% के हिसाब से लगा देंगे कहाँ, यूएस में, 6 महीने के। 6 महीने बाद क्या होगा सर, कैश इनफ्लो आएगा, जो डॉलर हमने इन्वेस्ट किया था वो विथ इंटरेस्ट हमको मिल जाएगा। अब उस डॉलर को हम रुपीस में कन्वर्ट कर देंगे और जो पैसा उधार लिया था उसको वापस कर देंगे। तो फाइनली आंसर आ गया आर्बिट्रेज गेन, और इसको डिवाइड कर दीजिए फॉरवर्ड रेट से, इस रेट से, तो ये डॉलर में भी आ जाएगा आर्बिट्रेज गेन। ठीक है, this is covered interest arbitrage. Sir ऐसा नाम क्यों पड़ा वो मैं आपको करवा चुका हूँ।
Now purchasing power parity. Purchasing power parity में होता क्या है? कुछ नहीं। परचेसिंग पावर पैरिटी जो है पूरा फोकस किस पे होता है? पूरा फोकस होता है इन्फ्लेशन पर। और आईआरपी किस पे फोकस करता है? आईआरपी सर फोकस करता है इन्फ्लेशन पे नहीं, रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। तो परचेसिंग पावर पैरिटी बोलता है जहां का इन्फ्लेशन रेट कम है वो करेंसी ज़्यादा स्ट्रांग होगी। ठीक, फॉर्मूला वही है। तो फॉर्मूला क्या है? S one plus I, I का मतलब inflation divided by one plus I. बस यहाँ आर होता था तो यहाँ आई हो गया, बाकी सब सारी चीज़ें वही रहेगी। ऊपर वही रेट रहेगा, अगर यहाँ रुपीज़ है तो ऊपर रुपया का रेट रहेगा। बस इसमें आप लॉन्ग टर्म इन्फ्लेशन जो होता है ना, वो यहाँ हम Forward रेट नहीं लिखा, हालांकि Forward रेट भी लिख सकता था, पर Forward रेट लिखने की अपेक्षा एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट लिखना ज़्यादा अच्छा है। और ये लॉन्ग टर्म पर होता है यार, इन्फ्लेशन दो साल बाद क्या होगा ये डिसाइड हो जाता, पर इंटरेस्ट रेट नहीं होता। ठीक है सर, देखते हैं Question number 50। Okay sir, Question number 50 मैंने होमवर्क दे दिया था, पर देख लेते हैं। सर रेट ऑफ इन्फ्लेशन इंडिया में आठ परसेंट, यूएस में चार परसेंट, स्पॉट रेट दे रखा फोर्टी सिक्स। आपको निकालना एक साल बाद, तो एक साल बाद का फोर्टी सिक्स वन ये आ गया, और चार साल बाद का तो forty six one point zero eight power four और वन पॉइंट जीरो पावर फोर, आराम से एस्टिमेटेड स्पॉट रेट निकल जाएगा, या आप इसको Forward रेट भी बोल सकते हो। Question नंबर 47, ये थोड़ा सा परेशान करने वाला ट्रिकी क्वेश्चन था एक्चुअली। Question नंबर 47, इंटरेस्ट रेट दे दिया तीन महीने का यूएस का और कनाडा का, और करेंसी दे रखा है डॉलर, बोरो करने का रेट, इन्वेस्ट करने का रेट, और कैनेडियन डॉलर में बोरो करने का रेट, इन्वेस्ट करने का, और ये स्पॉट रेट दे रखा है कैनेडियन डॉलर पर डॉलर, और Forward रेट भी दिया है। Advise the currency in which borrowing and lending for three month to be done for the US company. US company में क्या चलता है? डॉलर चलता है। वो ये कहना चाहता था इस क्वेश्चन में कि सर ऐसा है कि यार हमको डॉलर बोरो करना है, मान लो डॉलर की ज़रूरत है, तो कहाँ से बोरो? सर यूएस से कर लो। अगर यूएस से कर लेते हैं हम तीन महीने के लिए तो हमको चार परसेंट पे मिल जाएगा, ठीक है। तो उस हिसाब से हमें एक हज़ार दस यूएस डॉलर देना पड़ेगा आज से। मान लो एज्यूम कर लिया मैंने एक हज़ार डॉलर बोरो करना है, अब ध्यान से समझ, या फिर आप कनाडा से बोरो कर लो। भैया कनाडा से तो डॉलर बोरो हो ही नहीं सकता, वहां से तो कैनेडियन डॉलर बोरो होगा। नहीं, हमें मान के चलो हमें एक हज़ार यूएस डॉलर की जरूरत है, एक हज़ार यूएस डॉलर की जरूरत है, या तो यूएस से, दूसरा कनाडा से। पर कनाडा से इतना डॉलर बोरो करो, इतना कैनेडियन डॉलर बोरो करो कि उससे आप एक हज़ार डॉलर खरीद पाओ।
मुझे क्या करना है? मुझे सबसे पहले ये पता लगाना है कि कितना कैनेडियन डॉलर बोरो करना है। तो सर बैंक डॉलर का रेट दिया है, इसका मतलब बैंक डॉलर बेचेगा इस रेट पर, यस। तो एक हज़ार इंटू बारह सौ चालीस मतलब twelve one point two four zero, मतलब सर इतना कैनेडियन डॉलर मुझे लेकर आना पड़ेगा कनाडा से, और उसको देखकर, ये बात समझ में आ रही है ना, क्योंकि मुझे यूएस डॉलर चाहिए ना यार, तो मैं कैनेडियन डॉलर दूँगा बैंक को और बदले में बैंक मुझे डॉलर्स बेचेगा। तो कितना कैनेडियन डॉलर लेकर आऊँ कि बदले में मुझे एक हज़ार डॉलर मिल जाए। तो फाइनल हुआ कि 1240 कैनेडियन डॉलर मुझे बोरो करना पड़ेगा, किस रेट से, 4.5% के हिसाब से। तो उस हिसाब से देखोगे तो उस हिसाब से ये आ गया और ये आ गया 1240, इतना कैनेडियन डॉलर बोरो किया था तो विथ इंटरेस्ट मुझे इतना देना पड़ेगा। अब मुझे कैनेडियन डॉलर खरीदना पड़ेगा, पर रेट, रेट किसका दिया है, डॉलर का। बैंक डॉलर खरीदेगा मतलब one point two five five, one point two five five से डिवाइड किया तो मुझे इतना डॉलर का पेमेंट करना पड़ रहा है। तो बताओ कौन सा मेरे लिए अच्छा है, कनाडा यूएस से उधार लेना अच्छा है सो कि कनाडा से उधार लेना? सर कनाडा से उधार लेना अच्छा है। ऐसी किसकी बात है, अब लेंडिंग की बात है, तो वही एक हज़ार डॉलर या तो यूएस में इन्वेस्ट करो 2.5% के हिसाब से, या तो कनाडा में इन्वेस्ट करो। अब कनाडा में इन्वेस्टमेंट करना तो आपके पास तो है एक हज़ार डॉलर, तो एक हज़ार डॉलर से बैंक डॉलर खरीदेगा तो बैंक खरीदेगा तो बदले में हमें इतने कैनेडियन डॉलर मिल जाएँगे 1235, उसको हम इन्वेस्टमेंट कर देंगे, फिर तो कर लोगे क्वेश्चन, ठीक है। Okay sir, question number 24, इसको भी देख ले क्या? यस सर, इसको भी देख लेते हैं। देखो ABC company have taken 6 month loan from their foreign collaborator US dollar 2 million, 2 million का लोन ले रहे हो आप, इंटरेस्ट जो पेबल है वो लाइबोर प्लस 1%, ठीक है, और लाइबोर का रेट है 2%, तो two plus three one, three percent का आपको पेमेंट। ये 3% कब का निकला? ये निकला साल भर का, क्योंकि ये 2% ये हमेशा पर एनम है, लाइबोर हमेशा पर एनम होता है, और लाइबोर प्लस 1% मतलब 3% देना है, तो 6 महीने में टोटल मेरा कमिटमेंट इन डॉलर कितना हो जाएगा, बीस लाख तीस हज़ार डॉलर देना पड़ेगा, जो कि मुझे फोर्टी एट पॉइंट के फ-, फोर फाइव सेवन फाइव के हिसाब से खरीदना पड़ेगा। तो टोटल कमिटमेंट इन रुपीज़ ये आ गए। दूसरा एडवाइस कीजिए, तो एडवाइस कैसे करें, एडवाइस क्या करना है भाई, तो बस एडवाइस के नाम पर बस इतना लिखा हुआ है कि यार अगर एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट ज़्यादा होता फॉरवर्ड कवर से।
If expected spot rate is more than forward rate then forward cover is better, क्योंकि इसमें कम में मिल जाएगा, बस ये लिख दिया। और अगर आपको एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट के विषय में पता नहीं है तो भैया हैज करके रखो, बात खत्म। इट मीन्स ये क्वेश्चन, ये वाला जो लिखा है ना वो टाइम पास है, मतलब हैज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये सारी चीज़ें पूछा। Question number 25, अब ध्यान से देखना, ये क्वेश्चन मुझे ज़्यादा अच्छा है, हालाँकि मैंने इसको बाद में करवाया था पर वो मेरे पास अभी कवर नहीं है, मैं यहाँ से पढ़ लेता हूँ। यहाँ भी 2 मिलियन है, लाइबोर प्लस 1 है और ये तो वही आ जाएगा। इसमें बोल रहा है कि advise the company on forward cover, what will be your opinion spot rate, ये होगा तो ठीक है, एडवाइस कंपनी। अब बच्चों का कहना है सर इसमें तो एस्टिमेटेड स्पॉट रेट निकाल नहीं सकते थे या थियोरेटिकल Forward रेट नहीं निकाल सकते थे, पर इसमें तो निकाल सकते हैं बिल्कुल। आप थियोरेटिकल Forward रेट या एस्टिमेटेड स्पॉट रेट वो निकाल लीजिए और इसको एक्चुअल से कंपैरिजन कर लीजिए। अगर सर देना है, अगर ये सस्ता पड़ रहा तो ये अच्छा, अगर ये सस्ता पड़ रहा तो ये अच्छा, लेकिन Forward रेट जब निकाल रहा है तो स्पॉट रेट कितना जाएगा, 68.52 इंटू वन प्लस आर रुपीज़ का रेट है। तो सर रुपीज़ का रेट क्या करेंगे, लाइबोर प्लस वन? नहीं भाई नहीं, लाइबोर प्लस वन से नहीं होगा, लाइबोर अवेलेबल है तो उससे होगा। मतलब ऊपर आएगा 1.03 6 मंथ का है और नीचे 6 मंथ लाइबोर के 1.01 ऐसे होगा। देख लेना इस क्वेश्चन को, मेरे पास अभी सॉल्यूशन नहीं है। अब बात आ जाती है आईआरपी खत्म, परचेसिंग पावर खत्म, पावर पैरिटी खत्म, अब आ जाते हैं करेंसी फ्यूचर। सर करेंसी फ्यूचर है क्या? सॉरी करेंसी एक्सपोजर, सॉरी मैं फ्यूचर पे बहुत जल्दी चला गया था। करेंसी एक्सपोजर, करेंसी एक्सपोजर में क्या होता है, तीन टाइप के एक्सपोजर मैंने बताया था आपको, ट्रांजैक्शन, ट्रांसलेशन, इकोनॉमिक। वो सब मेरे काम का नहीं, इकोनॉमिक एक्सपोजर का एक क्वेश्चन है वो मैं करवा दूँगा, अभी मेरा टारगेट क्वेश्चन है। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर क्या होता है, आपने यूएस से इंपोर्ट किया, एग्जाम्पल के लिए यूएस से, तो यार पेबल है ना यार, तो पेबल है तो रिस्क है, डॉलर पेबल है, तो उस रिस्क से, वो जो रिस्क है उसको बोला जाता है ट्रांजैक्शन एक्सपोजर। सर उससे बचने के तरीके हैं कि यस इंटरनल एक्सटर्नल ये काम नहीं आएगा, leading and lagging, invoicing, netting, forward cover, money market cover, future hedging, option hedging, ये कुछ काम नहीं आने वाला है कि इंटरनल क्या होता है एक्सटर्नल क्या होता है, प्लीज़ बताओ, कुछ नहीं बताओ, काम आएगा क्वेश्चन। और स्टार्ट कहाँ से करेंगे हम, स्टार्ट करेंगे लीडिंग एंड लैगिंग से। लीड का मतलब और लैग का मतलब आपको पता है, लीड का मतलब है कि आप जल्दी पेमेंट और लैग का मतलब है देर से। ये नाम भी यूज नहीं होता है, सीधा क्वेश्चन आता है और क्यों ना क्वेश्चन से ही देखे। और हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 55।
Question number 55 बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, पर देखने का बनता है, एग्जाम में आया हुआ है। ओके सर, तो ऐसा इंपोर्टर है और एक लाख तीस हज़ार डॉलर का पेमेंट करना है, एक लाख तीस हज़ार का सामने वाले को देना है। एक्सपोर्टर भाई साहब बोल रहा है कि सुनो ना यार, आप अब भी पेमेंट कर दो, हम कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं करें। ये दूसरा Option है कि आप तीन महीने बाद पेमेंट करना, पर भाई साहब आपको पाँच परसेंट इंटरेस्ट के साथ डॉलर का पेमेंट करना पड़ेगा। मैं अभी पेमेंट करने को तैयार हूँ, पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से होगा? तो बैंक देने को तैयार है, इंपोर्टर बैंक की भैया पंद्रह परसेंट के हिसाब से ले लो, that's it. तो देखना है कि अभी पेमेंट करे कि भाई साहब एक्सपोर्टर को इंटरेस्ट के साथ पेमेंट करे। अभी पेमेंट करते हैं मान लो, तो हमको एक लाख तीस हज़ार डॉलर अभी खरीदना होगा। यस सर, एक लाख तीस हज़ार डॉलर अभी खरीदना होगा। कितने के हिसाब से? Forty eight point three six के हिसाब से। इतना रुपया लगेगा, इतना रुपया हम बैंक से उधार लेंगे तो टोटल कैश आउटफ्लो इतना होगा। तीन महीने बाद पेमेंट करेंगे तो एक लाख तीस हज़ार प्लस पाँच परसेंट इंटरेस्ट, पाँच परसेंट तो तीन महीने का देख ही लेंगे हम। तो इतने डॉलर खरीदना पड़ेगा। कब खरीदना पड़ेगा? तीन महीने बाद forty eight point eight three के हिसाब से। बताओ पैसा किसमें कम जा रहा है? Sir option number two is better. हाँ यह सिक्सटी फोर है, ये sixty, option number two is better. कहीं लीडिंग लैगिंग का नाम आया है कि नहीं आया ना, तो क्यों टेंशन लेंगे। Question number 56, Z limited है, इंपोर्ट कर रहा है, कितने का? डॉलर टू मिलियंस का। पेमेंट कब करना है? 90 डेज। पेमेंट 90 डेज में करना है। नहीं, पेमेंट 90 डेज में नहीं करना, हमें 90 दिनों के लिए भैया पैसे 90 दिन बाद ही पेमेंट कर पाएँगे, हमें 90 डेज का क्रेडिट चाहिए। जो सप्लायर है वो बोलता है भैया 60 दिन के लिए तो आपको चिंता वाली बात नहीं, 60 दिन बाद पेमेंट कीजिए, हम आपसे इंटरेस्ट नहीं लेंगे, लेकिन आपको और 30 दिन के लिए अगर आपको क्रेडिट चाहिए तो आपसे हम 8% चार्ज करेंगे एक महीने का, आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। दूसरा Option है कि बैंकर है, बैंकर आपको तो देखो अभी तो यहाँ तो मुझे, यहाँ तो मैं पेमेंट करने का सोचूँगा ही नहीं, जब मुझे मिला है यहाँ तक कोई है तो यहाँ तक तो मैं फायदा उठाऊँगा। दूसरा Option है जब मैं यहाँ पेमेंट करने जाऊँ तो यहाँ की बैंक से बात करूँ कि भैया कितने परसेंट पे, तो वो 10% पे वो 30 दिन के लिए उधार दे सकता है मुझको। तो मुझे पेमेंट या तो 60 दिन में करना है या तो सामने वाले को इंटरेस्ट देना है 90 डेज में। बिल्कुल सिंपल कॉन्सेप्ट था। तो चले काम करें। अगर मैं कहता हूँ 60 दिन में पेमेंट करना है तो इतना ही डॉलर पेमेंट करना पड़ेगा, इतने के हिसाब से खरीदना पड़ेगा, और यहाँ से बोरो करेंगे 10% के हिसाब से, वही किया है। 57.10 ये वाला रेट है, इतना और इतना पैसा हमने 10% के हिसाब से उठाया तो टोटल कैश आउटफ्लो ये हुआ। 90 डेज में पेमेंट करना तो सामने वाले को विथ इंटरेस्ट देना पड़ेगा डॉलर विथ इंटरेस्ट, और वो डॉलर हमको 90 दिन बाद 57.50 के हिसाब से खरीदना पड़ेगा। बोलो किसमें पैसा कम है सर? इसमें, तो option one number one is better. इस, इस, इसमें मैं ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊँगा, ये बिल्कुल सिंपल है।
चलो जी, अब बात करेंगे मनी मार्केट हैज, अच्छा टॉपिक है। चलो जी, लीडिंग के बाद बात कर, किसकी कर रहे थे हम? Money market cover. Money market cover importer के लिए है, एक्सपोर्टर के लिए अलग है। अ, ऐसे तो डिस्कशन करना नहीं पड़ेगा, पर मैंने आपको एक रूल्स सिखाया था, अगर लाइबिलिटी है तो एसेट क्रिएट करना, अगर एसेट है तो लाइबिलिटी क्रिएट करना। सर ये समझ में नहीं आएगा बिना क्वेश्चन के, तो क्वेश्चन देख लेते हैं। यस, तो साहब ऐसा है कि यूके बेस्ड एक्सपोर्टर, एक एक्सपोर्टर है जो कि यूके का है, ये यूके का पर्सन है, ठीक है। और सर इनवॉइस है डॉलर, यूके वाले ने एक्सपोर्ट किया तो आने वाला होगा, आने वाला है डॉलर थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। और हम यूके के ये डॉलर हम बैंक को दे देंगे, बैंक पाउंड हमको दे देगा अगर हम फॉरवर्ड कवर। सर ये आने वाला कब है? ये आने वाला है तीन महीने में। और पाउंड का रेट दिया है तो सर बैंक पाउंड बेचेगा one point six one four zero के हिसाब से। ये डॉलर है, ये पाउंड का रेट दिया तो डिवाइड होगा। अगर मैं फॉरवर्ड कवर करता हूँ तो two one six eight five two. सवाल है यार मनी मार्केट कवर में क्या होगा? आप ध्यान से समझना मनी मार्केट कवर में क्या होता है। हमें ये डिसाइड करना होता आने वाला कहाँ से है, यूएस से, यूएस से ना, तो यूएस में हमें इस बैंक में से लोन लेना है कि यहाँ जमा करना है। कॉन्सेप्ट में आपको दिया हुआ हूं। अब सवाल है सर आने वाला है मतलब सर एसेट है, एसेट है, आने वाला है मतलब एसेट है, तो सर यहाँ लायबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा, इसका मतलब यहाँ से हमको लोन लेना पड़ेगा। और इतना लोन लेंगे इस बैंक से, इतना लोन या इतना बोरोइंग करेंगे ताकि विथ इंटरेस्ट तीन लाख पचास हजार डॉलर हो जाए। और इस पर्सन से, इस पर्सन से हम ये बोले, इस पर्सन से जो दिख रहा है आपको कि इस पर्सन से ये बोले कि यार तीन लाख पचास हजार डॉलर हमको तीन महीने बाद मत पहुंचाना, आप यहीं की यहीं बैंक में जमा कर देना। मुद्दे की बात है, कॉन्सेप्ट अपनी तरह है कि यार अगर आने वाला है डॉलर तो यहाँ से हमको, ये हमारा एसेट है तो यहाँ लायबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब हमें यूएस मनी मार्केट से बोरोइंग करना पड़ेगा। और यूएस मनी मार्केट का बोरोइंग का रेट है नौ परसेंट। और कितना बोरोइंग करना पड़ेगा, तीन लाख पचास हजार डॉलर नहीं, तीन लाख पचास हजार डॉलर का प्रेजेंट वैल्यू। चलिए एक बार देखें मनी मार्केट कवर में, कवर में यस, बोरो कहाँ से करना है, यूएस से, कितने परसेंट पे, नाइन परसेंट पे, तीन महीने का, तो तीन लाख पचास हजार डॉलर का प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो ये आ गया। अब इतना डॉलर कब आ गया है सर, आज आ गया, तो इसको क्या बेचेंगे, किस रेट पे, स्पॉट रेट से। डॉलर आया, बैंक पाउंड बेचेगा ये रेट, तो one point five nine zero five से कन्वर्ट किया तो ये पाउंड आ गया। इस पाउंड को हम यूके में जमा करेंगे और जमा करने का रेट कितना दिया है, पाँच परसेंट। तो बताओ तीन महीने बाद विथ इंटरेस्ट हमारे पास ये आ जाएगा।
तो मनी मार्केट कवर से इतना पाउंड मिलेगा और फॉरवर्ड कवर से इतना मिलेगा, तो money market cover is better. Sir ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है कि जिसमें इंपोर्ट भी हो और एक्सपोर्ट भी हो और मजा आ जाए। हाँ जी है ना भाई, क्यों टेंशन ले रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 62 बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैंने आपको एलडीआर में भी डाल रखा। तो क्वेश्चन नंबर 62 में क्या है, बोले कोलंबस सर्जिकल इनकॉर्पोरेशन है जो कि यूएस का है, हैज रिसेंटली इंपोर्टेड, इंपोर्ट किया है और इंपोर्ट किया है रॉ मटेरियल, इंपोर्ट किया है तो हमें पेमेंट करना है 4,80,000 पाउंड यूके वाले को, यूके वाले को कि यूएस वाले को। सर इंपोर्ट यूएस से किया है कि यूके से किया, खैर हमें तो 4,80,000, हम यूएस वाले, यूएस बेस्ड फॉर्म है, हमें 4,80,000 पाउंड का पेमेंट करना है, ठीक है। कब पेमेंट करना है? 3 महीने में, और 3 महीने में एक्सपोर्ट, और साथ में हम एक्सपोर्ट भी करते इंडियन कस्टमर को, इनवॉइस हम पाउंड में करते हैं, और जो कि हमें 3 महीने में आ, एक्सपोर्ट किया तो आने वाला 1,38,000 पाउंड्स आने वाला है 3 महीने। अब बात ये है यार कि हमें देना भी है 4,80,000 पाउंड और आने वाला भी 1,38,000 पाउंड्स, दोनों सेम करेंसी है और दोनों एक ही पीरियड की है। तो भाई इस 4,80,000 है ना जो, अ, जिसको हम इसको देना है, तो हम कहेंगे कोई इंडियन कस्टमर से भैया आप पाउंड का ही पेमेंट कर रहे हो ना, तो एक काम कीजिए इस पर्सन को पाउंड 1,38,000 दे दीजिए। नेटिंग कर रहा हूँ और मैं नेट पेमेंट हम इसको 480 नहीं देंगे, हम इसको 342 ही देंगे। बात समझ में आ रही है पूरी? यस। और नेटिंग का क्वेश्चन तो एमटीपी में डला हुआ भी है, तो मेरे ख्याल से बहुत बात बिल्कुल सिंपल है। सर ये मल्टीलेटरल नेटिंग है क्या? यस, सीधी सीधी बात है, ये इसको दे देगा 1,30,000, हमें देने की ज़रूरत नहीं है, तो फिर हमें सिर्फ और सिर्फ 3,42,000 देना पड़ेगा यूके कस्टमर को, ठीक है। दूसरा क्या है, फ्रेंच कस्टमर हैज बीन, और फ्रेंच वाले को हमने, अ, एक्सपोर्ट किया है तो 5,90,000 यूरो आने वाला है यहाँ से, पर ये आने वाला है 4 मंथ से, तो नेटिंग हो ही नहीं सकती। स्पॉट रेट दे रखा है, डॉलर पाउंड पर डॉलर रेट दे रखा है, स्पॉट भी और 3 मंथ भी, और डॉलर पर यूरो भी दे रखा है, स्पॉट दे रखा है, 4 मंथ दे रखा है, और साथ में हमको जो चाहिए था इंटरेस्ट रेट दे रखा है। तो अब काम काम की बात करें, यस सर, आ, क्या पूछा है? फॉरवर्ड कवर पूछा है, ठीक है जी, और मनी मार्केट कवर पूछा है। सिंपल सी बात है, मैं आपसे बोलूँगा यूके वाले का नेट पेबल कितना है सर? पाउंड 3,42,000, और कब है? 3 महीने बाद, तो 3 महीने बाद का रेट देख लो, मैंने क्यों काट दिया, वैसे मुझे इसकी ज़रूरत है। और 3 महीने बाद रेट है डॉलर का।
तो सर हमें देना है पाउंड, तो बैंक से हम पाउंड खरीदने जाएंगे, बैंक हमसे डॉलर खरीदेगा, मतलब ये वाला रेट से, और ये पाउंड है डॉलर का रेट है तो डिवाइड हो जाएगा। तो आप चेक कर लेना। रिसीवेबल फॉरवर्ड कवर, ओहो अच्छा ये नेटिंग वाला कौन सा सर, ये वाला, तो तीन लाख फोर्टी टू थाउजेंड डिवाइड हो गया तो ये आ गया, ठीक है, ये सिंपल है। अब दूसरा है money market, money market cover. Sir money market cover payable है मतलब लायबिलिटी है, तो हमें एसेट क्रिएट करना पड़ेगा यूके में, एसेट क्रिएट करना पड़ेगा मतलब डिपॉजिट करना पड़ेगा यूके में, और यूके में डिपॉजिट कितना करना पड़ेगा, यूके का डिपॉजिट का रेट है दस परसेंट, तो दस परसेंट पे जमा करना पड़ेगा। क्या सर थ्री फोर्टी टू जमा करना पड़ेगा? नहीं भाई, इसका प्रेजेंट वैल्यू, और प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेंगे। इधर गया यार यूके वाला, यूके वाला ये three lakh forty two thousand divided by दस परसेंट के हिसाब से जमा करना, तो ये प्रेजेंट वैल्यू जमा करना पड़ेगा। तो इतना पाउंड हमें लगेगा, तो इतना पाउंड हमें लगेगा वहाँ जमा करने के लिए। तो ठीक है सर, उसको स्पॉट रेट पे हमें खरीदना पड़ेगा। यस, तो बैंक क्या करेगा सर, बैंक क्या करेगा, बैंक पाउंड बेचेगा, मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा, point nine eight three zero से डिवाइड हो जाएगा। इतना डॉलर हमें लगेगा आज। इतना डॉलर क्यों लगेगा? ये पाउंड्स खरीदने के लिए। ये पाउंड्स क्यों खरीदना है? क्योंकि हमें जमा करना है। अब इतना डॉलर आज हमको बोरो करना पड़ेगा यूएस से, और यूएस का बोरो का रेट है, बोरो का रेट है थर्टीन परसेंट पे बोरो करेगा हम यूएस से। तो यूएस से जब हमने बोरो किया इस रेट पे तीन महीने के लिए, तो डॉलर में कैश आउटफ्लो ये आ रहा है, और मनी मार्केट कवर में कितना आ रहा था, ये आ रहा। तो बताओ दोनों में से क्या अच्छा sir, money market cover is better, forward cover में ये, मनी मार्केट कवर में ये। अब बात किसकी करें सर, बात करें फ्रांस की। फ्रांस से आने वाले मतलब एसेट है तो क्या करना पड़ेगा सर, लायबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब लोन लेना पड़ेगा, और चार महीने के लिए। और कहाँ फ्रांस से लोन लेने का रेट है सोलह परसेंट, तो चार महीने का चार परसेंट, तो प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेना पाँच लाख नब्बे हज़ार का। तो वही हमने किया होगा, पाँच लाख नब्बे हज़ार का प्रेजेंट वैल्यू निकाला, सोलह परसेंट चार महीने का चार परसेंट नहीं होता है, ये भगवान देख लेना भाई, ठीक है। तो ये आ गया five six zero one four four, इतना यूरो मुझे आज मिल जाएगा, उसको कन्वर्ट करा देंगे इस स्पॉट रेट से। अब यूरो का रेट देख लो सर, यूरो का रेट है, यूरो का ही दिया तो सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा। बैंक यूरो खरीदेगा one point eight eight nine zero, मैं मनी मार्केट की बात कर रहा हूँ।
इतना डॉलर आया, इतना डॉलर हम जमा कर देंगे तो ये आ जाएगा, और फॉरवर्ड कवर में ये आ जाएगा। दोनों में से कौन सा अच्छा है वो देख लेंगे, हो जाएगा। मनी मार्केट कवर में ना यार कुछ स्पेशल नहीं है अगर देखा जाए तो, बस हम लोगों को जो फोकस करना है ना वो ये करना है कि हमें रिसीवेबल है कि पेएबल है। दूसरी बात इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट क्या है, क्या लायबिलिटी है, बाहर विदेश की बात करना, लायबिलिटी है क्या मुझे देना है, यस, तो एसेट क्रिएट कर दो, डिपॉजिट कर दीजिए वहां। क्या आने वाला है, आने वाला मतलब रिसीवेबल है, एसेट है, अगर एसेट है तो लायबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब आने वाला है तो पहले ही आने दो ना यार, एक्चुअली ये है, अब आने वाला है तो पहले से आने दो, जाने वाला है तो अब भी चला जाए, बस सिंपल सी बात है। मेरे ख्याल से मैं क्या बोल रहा हूँ आपको समझ में आ गया। ओके सर, Question नंबर 65 में कुछ था ही नहीं करने का, ये सिर्फ मनी मार्केट कवर से हो जाएगा, तो 65 को यहाँ रिवीजन का बनता नहीं है एक्चुअली। Question नंबर 83 अच्छा है, Question नंबर 83 देखने का बनता भी है। तो Question नंबर 83 में क्या है सर, अच्छा क्वेश्चन है। बोले कोई इंपोर्टर है, ठीक है, इंपोर्टर है और इंपोर्टर है तो डॉलर आठ लाख का पेमेंट करना है, ठीक है, डॉलर आठ मिलियन का पेमेंट करना, आठ मिलियन है, एट मिलियंस पेमेंट ऐसे करना है, अगर अभी पेमेंट करोगे तो वन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, वाह। दूसरा सामने वाला कह रहा है कि ठीक है भैया डिस्काउंट तो नहीं मिलेगा, आप साठ दिन तक पेमेंट कर सकते हो, उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप और डिले करोगे, तीस दिन तक डिले कर सकते हो, तो तीस दिन का आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा आठ परसेंट, और आठ परसेंट ठीक है जी पर एनम आफ्टर सिक्सटी डेज, ठीक है। हाँ, हालांकि अभी हमारे पास पच्चीस लाख कैश अवेलेबल है और आप बचे हुए के लिए बैंक से लोन ले सकते हैं नब्बे दिन के लिए, नाइन परसेंट पर एनम लगेगा, ठीक है, up to ninety days, up to ninety days के लिए लोन ले सकते हैं। और इसके अलावा कोट्स दे रखा है और क्या-क्या दिया हुआ है जरा देखोगे। सिक्सटी डेज स्पॉट रेट है, स्पॉट रेट है, सिक्सटी डेज है, नाइन्टी डेज है। ये ए बी सी होना चाहिए था ना यार, अच्छा वो नीचे दिया होगा। ओके, एडवाइस बिड और आस्क का कोई चक्कर नहीं है। बताइए क्या कर, क्या अभी पेमेंट कर देना चाहिए? कैश जो पच्चीस लाख है उसको आप यूज कर सकते हो, तो क्या अभी पेमेंट करना चाहिए या फिर हमें 60 दिन बाद पेमेंट करना चाहिए या फिर हमें 90 दिन बाद पेमेंट करना चाहिए? जो कैश अवेलेबल है अगर आप उसको यूज नहीं करते हो तो आप उस पर 4% इंटरेस्ट कमा सकते हो। अगर आप उसको यूज नहीं करते हो तो किसी बैंक में जमा करके 4% पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट कमा सकते हो। अ, एक साल में 360 दिन लेना है, टैक्सेशन को इग्नोर करना और वर्किंग 4 डेसिमल प्लेसेस तक करना और रुपीज इन करोड़ में काम करना है। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, पे इमीडिएटली की बात करते हैं। अभी पेमेंट करोगे तो डॉलर एट मिलियन पेमेंट नहीं करना पड़ेगा, 1% डिस्काउंट मिल जाएगा और 1% डिस्काउंट मिलेगा तो और उसको जो भी फिर डॉलर लगेगा 66.98 के हिसाब से हम कन्वर्ट कर लेंगे, ये भी ठीक है सर। और मल्टीप्लाई करके 6, और उसमें भी हमें पैसे उधार नहीं लेना पड़ेगा क्योंकि 25 लाख तो हमारे पास कैश है और बचा वाला हम उधार ले लेंगे। और किस रेट से उधार ले लेंगे सर, हम 9% के हिसाब से उधार ले लेंगे, that's it. देखेंगे कैश आउटफ्लो कितना आएगा 90 दिन बाद। अभी डॉलर पेमेंट करेंगे तो हमें डिस्काउंट मिलेगा, उसको इतने डॉलर को खरीदेंगे हम 66.98 के हिसाब से, रुपीज़ इन करोड़ में करना तो मैंने करोड़ में कन्वर्ट कर दिया और कैश ऑलरेडी मेरे पास अवेलेबल है तो 52.7982 करोड़ इतना मुझे उधार लेना पड़ेगा नेट 9% के हिसाब से 90 डेज के लिए। तो ये आ गया cash outflow, cash outflow after 90 days. अब बच्चे बोलते हैं सर ये भी तो कैश आउटफ्लो, कैसी बात कर रहे हो भाई, क्या बात कर रहे हो। मेरी बात है कि 90 दिन बाद मेरे पास से कितना पैसा जाएगा, दैट्स इट। कैश तो फर्स्ट में भी यूज होगा, सेकंड में भी होगा, ये थर्ड में भी होगा। सवाल है 90 दिन बाद मेरे पास से कितना पैसा जाएगा अगर अभी पेमेंट करूँ तो। अब सवाल है कि यार अगर 60 दिन बाद पेमेंट करे तो, तो पहली बात कि आपको डिस्काउंट नहीं मिलेगा, ठीक है, 8 मिलियन। दूसरी बात है कि आप 8 मिलियन इस रेट से खरीदोगे, ठीक है सर, इसमें भी कोई बात नहीं। तीसरी बात है 25 लाख का यूज कर लेंगे और इस पे इंटरेस्ट भी तो कमाएँगे 60 दिन का, दैट्स इट। और तीसरी बात है जो पैसा लगेगा उसके बाद उसको हम 30 दिन के लिए उधार ले लेंगे। आओ देखिए, pay the supplier dollar payable in 60 date 0.8 crore, मैंने पहले करोड़ में कन्वर्ट करवा दिया था आप लोगों ने, उसको मल्टीप्लाई किया तो इतना रुपया लगेगा, पर जो मेरे पास कैश था विथ इंटरेस्ट उसको तो मैं यूज कर लूँगा। भाई यहाँ मैंने 60 दिन का इंटरेस्ट कमाया होगा, ओके सर ये आ गया। और इसको फिर हम थ-, इतना रुपया हम 30 डेज के लिए लोन ले लेंगे तो कैश आउटफ्लो इतना आ गया आफ्टर 90 डेज। तीसरा 90 दिन बाद, तो 90 दिन बाद तो बिल्कुल सिंपल है ना, 90 डे-, डेज बाद हमको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है, और इतना डॉलर खरीदना पड़ेगा और कैश का यूज कर सकते हो पूरे 90 डेज में इंटरेस्ट और कैश का, तो कैश आउटफ्लो ये है, जो भी लोअर कैश आउटफ्लो आएगा हम एक्सेप्ट कर लेंगे। क्वेश्चन अच्छा है।
ओके, अब आ गए हम भाई मेन मुद्दे पे। एक तो है फ्यूचर हेजिंग या करेंसी फ्यूचर, वो करना है, और एक करना है ऑप्शन हेजिंग। बस इन दोनों में टाइम लगेगा। और फिर सर फिर कैंसिलेशन पे आ जाएगी, ठीक है। तो पहले फ्यूचर हेजिंग डिस्कस कर लें। तो सर फ्यूचर हेजिंग में होता क्या है? आ, फ्यूचर हेजिंग में भाई एक बात आराम से सोचना कि यार अगर हमने इंपोर्ट किया, इस बात का डर है सर, डॉलर पेबल है, डॉलर के बढ़ने का डर, दैट्स इट। तो जिस बात का डर उसी में बैटिंग कर लो ना यार, आप लॉन्ग पोजीशन ले सकते हो। स्टॉक एक्सचेंज जाइए, वहाँ शर्त लगाइए कि डॉलर का रेट बढ़ने वाला है, और डॉलर का रेट बढ़ गया तो हालाँकि दुख होगा, आपको ज़्यादा देना पड़ेगा, पर स्टॉक एक्सचेंज से कैश फ्लो मिल भी तो जाएगा। बस जिस बात का डर उसी में शर्त लगाना है। इट मीन्स आप लॉन्ग पोजीशन भी ले सकते हो, शॉर्ट पोजीशन भी ले सकते हो। क्वेश्चन ही समझते सीधा सीधा, और मैं बात कर रहा हूँ क्वेश्चन नंबर 68 की। देखें, यस सर, ठीक है। X Y Z is an export oriented business house based in Mumbai, ठीक है भाई, एक्सपोर्ट कर रहे हो, और बोले इनवॉइस रिसिप्ट होने वाला है डॉलर वन लाख, और कब होने वाला है? सितंबर एक दो हज़ार नौ। मार्केट इंफॉर्मेशन जून का दिया हुआ है, स्पॉट रेट दिया हुआ है, ठीक है भाई। वन मंथ फॉरवर्ड रेट, तीन महीने बाद वन मंथ तो जबरदस्ती देता, हमारे लिए काम का है तीन महीने। अगर मैंने कहा कि क्या बिड और आस्क का झंझट है इसमें, नहीं, तो सिंपल सी बात है, हमें डॉलर आने वाला है, डॉलर है और ये रेट किसका, रुपीस का दे रखा है, तो सीधा सीधा डिवाइड कर दीजिए और फॉरवर्ड कवर से इतना पैसा आएगा, बस बात खत्म। करेंसी फ्यूचर की इंफॉर्मेशन दे रखा है, कॉन्ट्रैक्ट साइज जून और सितंबर और ये Margin दे रखा। अब यहाँ से समझने की बात है बस। सबसे पहले कि जून का तो हमारे काम का नहीं है, हमारे काम का है सितंबर का। सवाल है कि लॉन्ग पोजीशन लेना कि शॉर्ट पोजीशन लेना। सर डॉलर आने वाला है, डॉलर आने वाला है तो डॉलर के गिरने का डर, तो सर शॉर्ट पोजीशन। यार डॉलर आने वाला है ना, एक्सपोर्ट किया डॉलर आने वाला है, तो डॉलर के गिरने का डर, तो सर शॉर्ट पोजीशन होना चाहिए। बेटे सवाल वो नहीं है, सवाल ये है कि रेट किसका दिया है। सर रेट तो रुपीस का दिया है, तो उल्टा सोचना पड़ेगा। डॉलर के गिरने का डर मतलब रुपया के बढ़ने का डर, इसलिए हम लॉन्ग पोजीशन लेंगे। तो हमने लॉन्ग पोजीशन ले लिया कि रेट बढ़ेगा। अब दूसरा है हमको नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकालना है। अब नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकाले तो कैसे निकाले? ये सर एक्सपोजर अमाउंट है और ये दिया है रुपीस में। अब सर इसको कन्वर्ट कर दे कि इसको कन्वर्ट कर दे, कॉन्ट्रैक्ट साइज को कि इसको। तो सर फ्यूचर में क्या होता है, फ्यूचर में मैं आपको पहले भी बताया हूँ कि फ्यूचर में नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कहाँ गया, फ्यूचर में कॉन्ट्रैक्ट साइज चेंज नहीं होता, एक्सपोजर जो है ना उसको वो चेंज कर देते हैं रुपीस में। और किस रेट से चेंज कर दिया सर नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालने के लिए? नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालने के लिए इसी रेट से उन्होंने कन्वर्ट कर दिया और इस एक्सपोजर को रुपीस में कन्वर्ट कर दिया और फिर नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकाल लिया, 10 contract long. It means step wise सोचे तो स्टेप नंबर 1 में क्या होगा, स्टेप नंबर 1 में क्या होगा, स्टेप नंबर 1 में आपको ये बताना पड़ेगा कि आप लॉन्ग पोजीशन ले रहे हैं कि शॉर्ट पोजीशन। हालाँकि आईसीएआई नहीं बताता है। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालना है तो प्रॉब्लम है, ये है डॉलर में, ये है रुपीज़ में। <clears throat> तो करेंसी फ्यूचर में या फ्यूचर हेजिंग में ये जो एक्सपोजर है ना डॉलर में, इसको आप रुपीज़ से कन्वर्ट कर लेना इस रेट से और फिर नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकाल लेना। ठीक है सर, निकल गया। अब लास्ट की बात कर लो, स्टेप नंबर 3, कैश आउटफ्लो या इनफ्लो। एक्सपोर्ट किया तो इनफ्लो। सबसे पहले एक लाख डॉलर आएगा और उसको देखो कि उस दिन और Margin जमा होगा, वो Margin की बात मान, सितंबर 1 को एक्चुअल में बैंक के पास जाओगे तो एक सर ये स्टॉक एक्सचेंज का रेट है, सर कितना मिलेगा? सर एक लाख डॉलर तो वो आएगा, ठीक है। अब सर हम ये देख ले कि हम करेंसी फ्यूचर पर जीते या हारे, चलो पहले वो देख लेते, पहले फ्यूचर वाला काम खत्म करते हैं। सर ये करेंसी फ्यूचर रेट है 0.02134 और 0.02134, और आपने शर्त लगाया था कि इससे ऊपर जाएगा, सर ऊपर गया तो सर हम तो जीत गए, यस। आपने कहा था कि लॉन्ग पोजीशन है तो आपको जो मिलेगा उसको बोलते हैं वेरिएशन Margin, ये difference into contract size into ये। अब ध्यान से समझना, यहाँ खेल है सर। हमने शर्त लगाया था 0.02118 से ऊपर जाएगा तो ये ऊपर गया तो हमको मिलेगा, ये है एक रुपए पर इतना डॉलर मिलेगा हमें, एक रुपए पर इतना डिफरेंस मिलेगा। तो सर इतने रुपए पर कितना डॉलर मिलेगा? बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन है कि आंसर डॉलर में आएगा कि रुपीस में आएगा। तो बेटे मैं फिर से बोलूँ, एक रुपया पर इतना डॉलर तो इतने रुपए पर कितना डॉलर, ये भी डॉलर मिलेगा। स्टॉक एक्सचेंज से मिल गया डॉलर, एक लाख तो हमको मिलना ही मिलना था, 755 डॉलर और मिल गया। और जो भी डॉलर मिला वो इस जो बैंक वाला रेट है स्पॉट रेट, उससे हम लोग डिवाइड कर देंगे तो आंसर आ जाएगा ये। हालाँकि जो आप प्रीमियम या Margin, प्रीमियम तो नहीं आएगा, Margin मनी, जो आप Margin मनी जमा करोगे, Margin मनी सितंबर के लिए 15,000 इंटू 10 कॉन्ट्रैक्ट, मतलब 1,50,000 जो जमा करोगे उसका वो Margin तो वापस मिल जाएगा, पर उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो जाएगा ना यार, Margin तो आज जमा करना पड़ता है। तो उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ले लिया हमने 15,000 इंटू दस इंटू आठ परसेंट, ये 3,000 रुपये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी लेना पड़ेगा। सर ये पैसा मिला पर 3,000 रुपये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कटने के बाद भी हमारे पास कैश इनफ्लो इतना है।
ठीक है सर। नो हेजिंग में क्या करना, नो हेजिंग में कुछ करना नहीं है, दिस डिवाइडेड बाय दिस, जो भी वहाँ रेट होगा, रेट तो ये हुआ था, क्या अच्छा है, नो हेजिंग, अ, ड्यू टू क्या है, करेंसी फ्यूचर इज बेस्ट आ गया, इज द बेस्ट। ठीक है, ये क्वेश्चन रिपीट है, खूब रिपीट होता है। बस गलती कहाँ होगी मालूम, गलती यहीं होगी, सिर्फ ये एक मुद्दा है गलती होने का, बाकी और कहीं गलती होने का। तो प्लीज़ इसको समझना, गलती समझ रहे हो ना, मैं कह रहा हूँ कि यहाँ गलती होगी बस। ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर 75, हालांकि 75 तो यार, अ, डेरिवेटिव टाइप का है, पर फिर भी समझ लेते हैं। सर रिसीव होने वाला है 4 लाख डॉलर, ठीक है भाई। तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट एक हज़ार डॉलर, ठीक है। बोले स्पॉट और future as on date, spot and future contract are quoting. अभी स्पॉट रेट ये चल रहा है, फ्यूचर रेट ये चल रहा है, ये हमारे इस पे हमको शर्त लगाना आने वाला है तो डॉलर के गिरने का डर। सपोज आफ्टर 3 मंथ रेट हो गया ये 44.50 होगा और स्पॉट रेट, फ्यूचर रेट ये हो गया, ये वाकई गिरा और रेट ये हो गया spot rate. Uh, you are required to calculate the effective realisation for the company. मेरी बात समझो, जो 4 लाख डॉलर आएगा उसको तो हम जो स्पॉट रेट है उससे कन्वर्ट कर देंगे उस समय का, सर 44.50 से मल्टीप्लाई कर देंगे, बिल्कुल सही। तो सर 4 लाख इंटू 44.50, सर ये आ गया सत्रह लाख अस्सी हज़ार, सत्रह लाख अस्सी हज़ार, एक करोड़ अठहत्तर लाख, ये पैसा मिला रुपया में। और सर जीता भी तो हम, हमने स-, शर्त लगाया था कम होगा और एक्चुअली 44.50 हो गया, तो forty five minus, sorry, forty five, forty five minus forty four point five zero into 4 lakh, sir हम जीत गए 2 लाख रुपए। तो वैसे हमको एक करोड़ छिहत्तर लाख रुपए, एक करोड़ अस्सी लाख रुपया मिला भाई, एक करोड़ अस्सी लाख मिला। और कितने डॉलर पे, 4 लाख डॉलर पे, तो एक करोड़ अस्सी लाख डिवाइडेड बाय 4 लाख, तो सर उस हिसाब से हमें इफेक्टिव डॉलर का प्राइस क्या पड़ा, 45 पड़ा। ये निकला हुआ है, कर लेना, ये सिंपल क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 73 अच्छा क्वेश्चन है, पढ़े। लिखा निट्रोजन लिमिटेड यूके की कंपनी है, is in the process of negotiating an order amounting to euro 4 million. Sir UK की कंपनी है और एक ऑर्डर है यूरो 4 मिलियंस का, ठीक है, with a large German retailer on 6 month credit. If successful this will be first time nitrogen export करने वाले भाई साहब यहाँ मिल गए, एक्सपोर्ट करेंगे तो हमको मिलने वाला 4 मिलियन यूरो। और हम यूके की कंपनी है तो हमारे यहाँ कौन सी करेंसी चलती है, पाउंड।
ठीक है। और अब आप क्या बोल रहा है, अब यार पाउंड आने वाला है, पाउंड आने वाला कि यूरो आने वाला है? यूरो आने वाला है तो किस बात का डर, तो यूरो के गिरने का। बोले देखो हम ऐसे करेंगे, हेजिंग कैसे करेंगे यार, सामने वाला जो यूरो देने वाला ना उससे कहो भैया हमको यूरो मत दीजिएगा, हमें ठीक छह महीने बाद पाउंड में इनवॉइसिंग होगी, पाउंड चाहिए, हमारा टेंशन ही खत्म ना यार। हमने कहा पाउंड किस रेट से, वैसे कुछ क्वेश्चन में यहाँ एवरेज रेट लिखा रहता है, प्लीज ध्यान देना, क्वेश्चन घुमा कर दे देगा, पर यहाँ उसने बोला कि भाई आप कौन सा रेट लोगे, पाउंड कौन से रेट पे, बोले करंट एक्सचेंज रेट से आप इनवॉइसिंग बना लीजिए पाउंड का। सर करंट एक्सचेंज रेट मतलब, मतलब मैं ये समझा रहा हूँ, ये स्पॉट रेट है। अगर यूरो आता तो बैंक यूरो खरीदता, मतलब यार रेट तो पाउंड का दिया, मतलब बैंक पाउंड बेचता, बेचता तो इस रेट पे बेचता ना, तो आप इस रेट से कन्वर्ट कर दीजिए यूरो को और इनवॉइसिंग किस में कर दीजिए, पाउंड में कर दीजिए, तो इतना पाउंड मिलेगा। अभी मिले चाहे दो महीने बाद, चाहे छः महीने, हमें क्या फर्क पड़ा। वैसे सामने वाले से बोल दिया कि छः महीने बाद, और छः महीने का रेट नहीं लिया, याद रखना, बोला है करंट एक्सचेंज रेट। इनवॉइसिंग पहला है। दूसरा, आप इनवॉइसिंग मत कीजिए यूरो में, आप फॉरवर्ड कवर कर लीजिए। तो फॉरवर्ड कवर, फॉरवर्ड रेट कहाँ है, फॉरवर्ड प्रीमियम दिया, अब यहाँ ध्यान समझना, सब प्रीमियम दिया है तो ये प्लस ही होना चाहिए। स्वैप पॉइंट्स दिया और सेंट्स दिया, सेंट्स का मतलब इसमें डिवाइडेड बाय हंड्रेड करना पड़ेगा, इसमें डिवाइडेड बाय हंड्रेड करना पड़ेगा। तो one point seven seven zero divided by plus किया six month swap point double zero six zero, तो ये आ गया, और इस हिसाब से ये आ गया मेरा फॉरवर्ड कवर। ठीक है, अब तीसरा करेंसी फ्यूचर। करेंसी फ्यूचर में इनवॉइस तो आप यूरो में ही कीजिए और use sufficient six month future contract को आप यूज कर लीजिए, सिक्स मंथ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, और रेट वगैरह सब दिया है, कॉन्ट्रैक्ट साइज दिया है। तो सबसे पहले हमको ये डिसाइड करना कि लॉन्ग पोजीशन की शॉर्ट पोजीशन। तो उसके लिए ये देखो कि यार फ्यूचर किस पे चल रहा है, सर फ्यूचर रेट किसका दिया है, रेट दिया है पाउंड का, आने वाला है यूरो, यूरो के गिरने का डर, पाउंड के बढ़ने का डर, तो कोई शक की बात नहीं है, हम लॉन्ग पोजीशन ले रहे हैं। हमने लॉन्ग पोजीशन ले लिया करेंसी फ्यूचर में। कहाँ है टेक पोजीशन है, we should take long position, और इस रेट पर हमने लॉन्ग पोजीशन ले लिया वन पॉइंट वन सेवन सिक्स। ठीक है, अब हो गया यहाँ तक लॉन्ग पोजीशन। अब नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट भी निकालना पड़ेगा ना, और मैंने कहा किसको चेंज करते हैं सर, एक्सपोजर अमाउंट जो है ना उसको, ये यूरो है और ये पाउंड का, सर डिवाइड कर दो पहले, और फिर उसको कॉन्ट्रैक्ट साइज, कॉन्ट्रैक्ट साइज कहाँ है भाई सर, कॉन्ट्रैक्ट साइज ये है सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड, उससे डिवाइड कर दो तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकल जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट्स निकल आ जाएंगे। तो कैसे किया नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, इधर गया भाई, ये एक्सपोजर उसको सबसे पहले हमने पाउंड में कन्वर्ट कर दिया, फिर सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड, तो ये आ गया फिफ्टी फोर। याद रखना कि करेंसी फ्यूचर में राउंडेड ऑफ कैसी होगा, अगर fifty four point seven three है तो मैं इसको फिफ्टी नॉर्मल राउंडिंग ऑफ, अगर fifty four point four two है तो फिफ्टी फोर ले लेंगे। ये काम हो चुका है। अब सीधा कैश आउटफ्लो को देख लेते हैं। यस, अब सीधा किसकी बात करते हैं, कैश आउटफ्लो। कैश आउटफ्लो में पहला रूल्स क्या है? पहला रूल से आपने शर्त लगाया था one point one seven six zero से ऊपर होगा। अब देखो रेट क्या हो गया, बोले स्पॉट रेट और छः महीने बाद ये रेट हो गया, मतलब बढ़ गया, बढ़ गया मतलब फायदा। तो कितने का फायदा, इतने यूरो का फायदा है एक पाउंड पर, तो इतने पाउंड्स पे कितने यूरो का फायदा, चार लाख यूरो ये मिलेगा, ये भी यूरो मिलेगा, और जो यूरो मिलेगा वो हम स्पॉट रेट भी यही है, इस रेट से कन्वर्ट कर देंगे, तो आंसर आ गया पाउंड। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। तो करेंसी फ्यूचर is best. अ, इसमें बस याद है कि एक क्वेश्चन जो दिया था ना, उसने यहाँ करंट स्पॉट रेट की जगह ना एवरेज रेट लिया था, एवरेज रेट यूज कर लेना। एवरेज कैसे, बिड और आस्क डिवाइडेड बाय टू। ठीक है, बाकी इस क्वेश्चन में कुछ है क्या, कुछ खास बात। अब आ गया भैया ऑप्शन हेजिंग पर, ये भी थोड़ा सा टाइट है कॉन्सेप्ट। तो ऑप्शन हेजिंग, <clears throat> ऑप्शन हेजिंग में सिंपल सी बात है, कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन। जब हमको ऐसा लग रहा है कि प्राइस बढ़ने वाला है तो कॉल ऑप्शन, जब ऐसा लग रहा है कि प्राइस कम होने वाला है तो पुट ऑप्शन। लेकिन यहाँ दिक्कत एक बात समझना सर, बदले में हमको पे ऑफ मिल जाएगा प्राइस बढ़ा तो न, हाँ बिल्कुल सही है, लेकिन ऑप्शन हेजिंग में करेंसी ऑप्शन में राइट टू बाय और राइट टू सेल वाली बात चलती है। मतलब सर, मतलब समझाने की कोशिश कर रहा हूं, अगर कॉल ऑप्शन मैंने खरीदा है, इसका मतलब स्टॉक एक्सचेंज से सपोज मैंने, अब सुनना बेटे, ऑप्शन में क्या दिक्कत है, सपोज मैंने दस हजार डॉलर के लिए कॉल ऑप्शन खरीदा कि मुझे डॉलर चाहिए और मुझे अस्सी रुपए के हिसाब से मिल जाएगी। ठीक है, अब फ्यूचर में रेट हो गया नब्बे रुपए, तो हम जनरली क्या होता कॉल ऑप्शन में हमें डिफरेंस मिल जाएगा। स्टॉक एक्सचेंज डॉलर थोड़ी नहीं बेचेगा भाई, स्टॉक एक्सचेंज तो डिफरेंस देगा। लेकिन यहाँ हमें ऐसा नहीं करना है। ऑप्शन में रियल में जिस रेट पे बोला है उस रेट पर फिजिकल डिलीवरी होगी। दस हजार इंटू अस्सी के हिसाब से आपको मिलेगा। हालांकि रेट मार्केट में सत्तर हो गया तो ये दस हजार डॉलर हम सत्तर के हिसाब से खरीद लेंगे, फिर हम अस्सी के हिसाब से नहीं खरीदेंगे। बात समझ में आ रही है? ऑप्शन हेजिंग में फिजिकल डिलीवरी होगी, कोई ग्रॉस पे ऑफ वाला काम नहीं है। ठीक है सर।
तो इसमें दो टाइप के क्वेश्चन है, दो कैटेगरी के, और वो मैंने कैटेगरी डिवाइड करके रख दिया। पहले बात करें कैटेगरी ए, यस, तो लिखा एक्स वाई जेड एक फर्म है और उसको 3 लाख पाउंड की ज़रूरत है, मतलब 3 लाख पाउंड खरीदना है। और कब सर? 180 डेज में, 180 दिनों में 3 लाख पाउंड चाहिए। कौन सी फर्म है? यूएस की। यूएस में क्या चलता है? डॉलर। स्पॉट रेट दिया हुआ है और 180 डेज Forward रेट भी दिया हुआ है और ये दिया है डॉलर पर पाउंड, ठीक है। और रेट ऑफ इंटरेस्ट है 180 डेज डिपॉजिट रेट। ये एक स्पेशल क्वेश्चन है, याद रखना, ये 12 महीने का नहीं है, ये 180 डेज का है, गलती मत करके आ जाना। ये जो रेट है ये 6 महीने का ही है, 180 डेज का ही है। इसको पर एनम मार के आप 6 महीने में कन्वर्ट, 6 महीने का अलग से मत कर देना कि 6 महीने का 2.25%, ठीक है। इसके अलावा बोले कॉल Option है, एक्सपायरी है होगा 180 डेज में और स्ट्राइक प्राइस है डॉलर 1.97, ये काम का है, और प्रीमियम दिया जाएगा 0.04 डॉलर। 180 डेज बाद हमें ये लग रहा है कि ये रेट हो सकता है, ठीक है। तो बताइए क्या करना चाहिए। Option है हमारे पास, Forward कवर कर सकते हैं, मनी मार्केट कर सकते हैं, Option कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, नो हेजिंग कर सकते हैं, सब डाल दिया। पहले Forward कवर की बात करें, यस। तो Forward कवर में करना क्या है, करना क्या है, करना क्या है। Forward कवर में भाई ऐसा है कि आपको 3 लाख पाउंड खरीदना है और Forward रेट 1.96 के हिसाब से, तो बहुत सिंपल है। मनी मार्केट कवर हमें ज़रूरत है, हमें देना है बाहर। कहाँ देना है भाई हम लोगों को? हम यूएस वाले, हमके यूके को देना है। यूके को अगर देना है तो हमारी लायबिलिटी है, तो वहाँ एसेट क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब डिपॉजिट करना पड़ेगा। यस, इन्वेस्टेड। तो इन्वेस्टेड करना क्या, 3 लाख, 3 लाख नहीं सर, 3 लाख का प्रेजेंट वैल्यू कहाँ यूके में इन्वेस्टमेंट करना, डिपॉजिट का रेट है 4.5% और ये 4.5% 180 डेज का ही है, तो डिवाइडेड बाय 1.05, तो ये आ गया, ये आ गया सर। ठीक है सर, ये भी बात समझ में आ रही है। इतना पाउंड हमें आज खरीदना पड़ेगा, किस रेट पे? 2 के हिसाब से, तो इतना डॉलर हमें आज लगेगा और जो लगेगा वो हम उधार लेंगे कहाँ से? यूएस से, 5.5% के हिसाब से। तो बताओ टोटल कैश आउटफ्लो कितना? टोटल कैश आउटफ्लो है 605741। ओके सर, सर अब उसकी बात कर ले, किसकी? मनी मार्केट की। बिल्कुल मनी मार्केट तो हो गया भाई, मतलब सर करेंसी Option की, ठीक है। अब सवाल ये है कि स्ट्राइक प्राइस कितना, आपको ये जो 3 लाख डॉलर है ये 1.97 के हिसाब से मिल जाएँगे और 0.04 प्रीमियम देना पड़ा।
सर अगर रेट 1.91 हुआ तो फिर भाई मैं 1.91 के हिसाब से खरीदूंगा ना, Option तो लैप्स हो जाएगा, फिर मैं इस हिसाब से क्यों खरीदूं। हालांकि मेरा एक पाउंड का कॉस्ट तो ये पड़ा 1.91 प्लस 0.04, सर 1.95 हुआ तो भी Option लैप्स हो जाएगा और एक पाउंड का कॉस्ट ये पड़ा। और सर 2.05 हुआ तो फिर इस रेट पर नहीं खरीदूंगा, फिर तो मैं Option एक्सरसाइज कर लूंगा, that's it. तो वही किया होगा करेंसी Option में। Option कॉन्ट्रैक्ट एक्सरसाइज प्राइस है 1.97 और प्रीमियम गया है 0.054 3 लाख पाउंड्स पर। रेट ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, इस पे लैप्स हो जाएगा, इस पे लैप्स। एक्सरसाइज कब होगा? कॉल Option है जब इससे बढ़ेगा। और फिर अगर ये हुआ तो हम इसी के हिसाब से खरीद लेंगे। और सर 1.95 हुआ तो 1.95 के हिसाब से खरीदेंगे, 2.05 हुआ तो हम इसके हिसाब से नहीं खरीदेंगे, फिर हम Option एक्सरसाइज कर लेंगे, इस रेट पे पाउंड खरीदेंगे। साथ में प्रीमियम तो जाएगा ही, चाहे आप एक्सरसाइज करो चाहे मत करो। तो स-, टोटल मिलाकर टोटल कॉस्ट हमको इतना पड़ा और इसको मैंने मल्टीप्लाई किया 3 लाख पाउंड से तो इतना पड़ा। ये भी कैश आउटफ्लो हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी दिया है। तो ये गया मेरा एक्सपेक्टेड कैश आउटफ्लो। याद रखना प्रीमियम माइनस प्रीमियम भी जोड़कर है, पर यह प्रीमियम तो आज देना पड़ता है, यस। तो सर उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो लेना चाहिए, यस। तो उसका अपॉर्चुनिटी प्रीमियम पाउंड 3 लाख पे डॉलर 0.04 और उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है 5.5%। तो टोटल मिलाकर मेरा 660, 5.5% सर बोरोइंग ही क्यों लिया? बोरोइंग ही लेना है, हमें ये मानना है कि जो भी पैसा है हमें ज़रूरत है, अभी हमारे पास पैसा नहीं है तो आपको बोरोइंग रेट ही लेना पड़ेगा, इसलिए हमने 5.5% लिया। तो टोटल गया डॉलर सिक्स सिक्स जीरो, तो टोटल मिलाकर कैश आउटफ्लो इतना। और सर अगर नो हेजिंग होता तो नो हेजिंग होता तो रेट ये भी हो, एक्सपेक्टेड रेट को ही हम मानेंगे कि मैच्योरिटी को यही रेट होगा और इसी से मल्टीप्लाई कर दिया और ये, और नो हेजिंग is better. तो ये एक टाइप है कैटेगरी 1, जिसमें मैं आपको बताया हूं कि यार देखो Option हेजिंग का ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक। ओके सर, आगे चले, यस आगे चल रहा है। आगे है Question नंबर 78, ये कैटेगरी 2 है, टाइप 2। ये क्वेश्चन भी अच्छा मेरा फेवरेट। तो सर यूके ने इंपोर्ट किया केमिकल डॉलर 364897, दिख रहा है आपको? हाँ सर, 364897 का यूएस सप्लायर से, ठीक है। और पेबल है 6 महीने में। और सिंपल सी बात है, इस टाइप का क्वेश्चन हम कर चुके हैं। रेट सर, रेट किसका दिया है? पाउंड का।
तो हमने इंपोर्ट किया है, हम कौन है, हमें यूके, हमारे यहाँ कौन सा चलता है, पाउंड, और हाँ, सामने वाले को हमें क्या देना है, डॉलर। तो हमें इंपोर्ट किया ना तो डॉलर देना है, तो हमें डॉलर खरीदना पड़ेगा, मतलब बैंक हमसे पाउंड खरीदेगा तो फॉरवर्ड रेट ये है, इसके हिसाब से काम हो जाएगा, मतलब कोई दिक्कत नहीं। इसके अलावा मनी मार्केट, ये क्वेश्चन मैं पहले भी करवा चुका हूँ, मनी मार्केट कवर भी करवा दिए। अब बात करते हैं करेंसी ऑप्शंस की। ठीक वैसे ही करना है जैसे फ्यूचर में कर रहा था। हमें ये देखना है कि हमें कॉल ऑप्शन खरीदना है कि पुट ऑप्शन। तो सर इसके लिए सबसे पहले बात देखो कि रेट किसका दिया, स्ट्राइक प्राइस, ये दिया स्ट्राइक प्राइस, और स्ट्राइक प्राइस दिया है डॉलर पर पाउंड 1.70। मतलब यार सर हमें पेमेंट क्या करना है, हमें पेमेंट करना है डॉलर, डॉलर जा रहा है तो डॉलर के बढ़ने का डर मतलब कॉल ऑप्शन होना चाहिए, पर रेट तो पाउंड का दिया तो इसलिए पुट ऑप्शन। मैं फिर से बोल रहा हूँ, कॉल ऑप्शन की पुट ऑप्शन ये डिसाइड करना है। हालांकि लिखना नहीं है कि कॉल की पुट, पर सिंपल सी बात है, डॉलर जाने वाला है तो डॉलर के बढ़ने का डर तो कॉल होना चाहिए, पर रेट किसका दिया है सर, रेट पाउंड का दिया, इसलिए पुट ऑप्शन। तो पहला तो हंड्रेड परसेंट कि आपको बताना पड़ेगा कि कॉल ऑप्शन की पुट ऑप्शन, और जैसे ही डिसाइड हुआ कि हमें क्या खरीदना है भाई, सर हमें खरीदना पुट ऑप्शन, स्ट्राइक प्राइस हमको मालूम है, और प्रीमियम पुट ऑप्शन के लिए प्रीमियम देखो, प्रीमियम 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 ये है सर, प्रीमियम है पॉइंट ज़ीरो नाइन सिक्स, इतना प्रीमियम है एक पाउंड पर इतना डॉलर। ठीक है सर, पहला काम तो ये हो गया कि हमें पुट ऑप्शन खरीदना, स्ट्राइक प्राइस हमको मालूम है। पुट ऑप्शन का मतलब यार जो भी डॉलर जाएगा हम इस रेट से कन्वर्ट कर देंगे। अब बात आती है किसकी सर, अब बात आती है नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स की। अब यहाँ ध्यान से काम करना, फ्यूचर यहाँ अलग था, ऑप्शन अलग है, थोड़ा स्लो ही पढ़ा दूँ तो ज़्यादा अच्छा है, है ना। यस सर, एक्सपोजर दिखाई दे रहा आपको, यस सर, three six four eight nine seven, three six four eight nine seven, और कॉन्ट्रैक्ट साइज पाउंड में है, तो दिक्कत तो वही है कि डॉलर में है हमारा एक्सपोजर और कॉन्ट्रैक्ट साइज है पाउंड में। फ्यूचर में हम इस एक्सपोजर को चेंज कर देते थे पाउंड में जब फ्यूचर करते थे। अब ऑप्शन में हम क्या करेंगे, इस एक्सपोजर को चेंज नहीं करेंगे, हम कॉन्ट्रैक्ट साइज को कन्वर्ट कर देंगे डॉलर में। सर क्या वजह है? वजह कुछ नहीं है, आप इसको भी चेंज कर सकते हो। आईसीएआई ने ऑप्शन में ऐसे कर रखा, सर ये याद नहीं रहा तो फिर तो जैसा फ्यूचर में कर रहे थे वैसा कर लो, याद हो रहे तो अच्छी बात है।
और रेट कौन सा? 1.7। तो पाउंड को पाउंड का ही रेट दिया है, दिख रहा है ना आपको? यस सर, पाउंड का ही रेट दिया है और पाउंड को ही कन्वर्ट करना, तो इसको हमने डॉलर में कन्वर्ट कर दिया। तो एक बात याद रहे कि ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में आप कॉन्ट्रैक्ट साइज को डॉलर में कन्वर्ट कर देते हो और अब इसके मदद से आपने नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकाला। यहाँ एक बात ध्यान रखना, यहाँ राउंड ऑफ नहीं होगा। फ्यूचर में राउंडेड ऑफ कर देते थे नॉर्मल, यहाँ जो फ्रैक्शन है उसको हटा दिया जाएगा। इट मीन्स सिर्फ होल नंबर का ही कॉन्ट्रैक्ट होगा। इट मीन्स सर 17.82 आया तो 0.82 को हटा दीजिए, सिर्फ 17 कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। ओके सर, कॉन्ट्रैक्ट बस यहाँ याद। और फ्यूचर में क्या करते थे सर? फ्यूचर में उसको हम 18 बना देते थे, यहाँ ऐसा नहीं होगा, यहाँ आप 17 कॉन्ट्रैक्ट करोगे बस। और सर फ्रैक्शन के लिए, फ्रैक्शन के लिए आप किसी और तरह से हैच करोगे, ठीक है। ओके सर, तो फाइनल हो गया 17 कॉन्ट्रैक्ट। कौन सा ऑप्शन? पुट। अब ऑप्शन हेजिंग से आपको मालूम है कि किसी भी हालत में 21,250 डॉलर का एक कॉन्ट्रैक्ट, 17 कॉन्ट्रैक्ट किए तो डॉलर 361250 आपका कवर हो चुका है। किससे? ऑप्शन हेजिंग से। इट मीन्स आपको मालूम है एक कॉन्ट्रैक्ट में कितना डॉलर मिल जाएगा, 21,250। आपने कितना कॉन्ट्रैक्ट ले चुके हो? 17। किस रेट पर? 1.70 के हिसाब से, तो आपको इतना पाउंड मिलेगा और उसमें आपका इतना डॉलर कवर हो चुका है। पर अभी भी तो बाकी है, क्योंकि आपको हेजिंग कितने डॉलर्स का करना है? सर हमको हेजिंग करना है इतने डॉलर का, और इसमें से कवर अभी ऑप्शन के थ्रू कवर कितना हुआ? 361250, तो बचा हुआ आपको फॉरवर्ड कवर करना पड़ेगा 3647, इतना हम फॉरवर्ड कवर करेंगे। ओके सर, तो इसमें एक ऑप्शन हेजिंग, दूसरा बचा हुआ आप क्या करोगे? फॉरवर्ड कवर, ठीक है जी। अब एक और बात आ जाती है, वो बात आ जाती है प्रीमियम की। भूलना मत, जैसे ऑप्शन में Margin नहीं भूलते हो ना, उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लेते थे, ऐसे इसमें प्रीमियम मत भूलना। अब प्रीमियम में लिखा है सर एक पाउंड पर इतना डॉलर लगेगा प्रीमियम, तो टोटल एक कॉन्ट्रैक्ट है 12,500 इंटू 17, तो इतने पाउंड पर कितना डॉलर, तो डॉलर आ गया 20,400 डॉलर। फिर से यहाँ बच्चों को दिक्कत है कि आंसर पाउंड में आएगा कि डॉलर में, तो बेटे समझो ना, आप चीज़ों को समझ लोगे तो दिक्कत नहीं होगी। वो बोल रहा एक पाउंड में, एक पाउंड में इतना डॉलर है प्रीमियम, तो इतने पाउंड्स में कितना डॉलर, 20,400 डॉलर। प्रीमियम कब लगेगा सर? आज जमा करना पड़ेगा। तो इसको हम कन्वर्ट किससे करेंगे सर? स्पॉट रेट, स्पॉट रेट से कन्वर्ट किया। इतना प्रीमियम हमको डॉलर में जमा करना है, तो बताओ इतना डॉलर खरीदने के लिए हमें कितना पाउंड्स लगेगा।
That's it. Okay sir, तो बात क्या है, बात यह है कि ऑप्शन हेजिंग में एक बार समझने की कोशिश करो, क्योंकि मैं रिपीट कर रहा हूँ पर ज़रूरी है। सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है कॉल या पुट हो गया सर। उसके बाद डिसाइड करना number of contracts. Number of contracts में विशेष ध्यान रखना है कि आपको कॉन्ट्रैक्ट साइज को कन्वर्ट कर देना है इक्वल एक्सपोजर की जो करेंसी है उसी में। और फिर नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालते हो तो इसमें विशेष ध्यान रखना है कि जो फ्रैक्शन है उसको इग्नोर कर देना और जो होल नंबर है उसी का हम कॉन्ट्रैक्ट लेंगे। और कैश आउट में ऑप्शन हेजिंग का जो होगा होगा, इसके अलावा बचा हुआ जो फ्रैक्शन हो जो यहाँ कवर नहीं हो पाया वो फॉरवर्ड कवर कर लेंगे फॉरवर्ड रेट पे। और सर जो प्रीमियम है वो हम लोगों को एडवांस में देना पड़ता है, तो वो उसके लिए जो हमको लगेगा डॉलर वो भी तो खरीदना पड़ेगा, तो वो हम स्पॉट रेट। और वैसे इस पे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी कंसीडर करना चाहिए था बोरोइंग रेट वाला, तो आप चाहो तो आप वो भी कंसीडर कर सकते हो। आईसीएआई ने नहीं किया तो that's it. ठीक है जी, ये क्वेश्चन अच्छा था सर, हम्म, मैं जानता हूँ अच्छा था। चलिए जी आगे, क्वेश्चन नंबर 79 एक बार पढ़ लेता हूँ। कोई इंडियन फर्म है उसको जापानीज येन चाहिए, कितना? 5 लाख। कब चाहिए? 30 जून को। और आप फॉरवर्ड कवर में भी जा सकते हैं, करेंसी ऑप्शन में भी जा सकते हैं। इंडियन फर्म मतलब यार हमारे यहाँ रुपया चलता है और इंडियन फर्म को पे करना मतलब जापानीज येन जाने वाला है, कितना जाने वाला है? 5 लाख। और रेट दे रखा 3 मंथ फॉरवर्ड रेट, ये बिड है, ये आस्क है, और ये, ये स्पॉट रेट है, इसमें भी बिड आस्क है, येन पर रुपीस। हमें येन चाहिए, रुपीस का रेट दिया सर, मतलब बैंक क्या करेगा, मैं येन खरीदूंगा, बैंक मुझसे रुपया खरीदेगा, 1.9726 डिवाइड हो जाएगा और फॉरवर्ड कवर का आंसर आ गया। फॉरवर्ड कवर में कुछ नहीं है सर। करेंसी ऑप्शन, यही तो मुद्दे की बात है। करेंसी ऑप्शन में कॉल ऑप्शन की पुट ऑप्शन जरा देखते हैं। रेट हमें किस बात का डर सर, येन के बढ़ने का डर, येन जाने वाला है ना, येन का बढ़ने का डर तो कॉल होना चाहिए था, पर रुपया का रेट दिया तो इसलिए कौन सा ऑप्शन होगा? पुट। पुट ऑप्शन आएगा, इसको उड़ा दो, पुट ऑप्शन स्ट्राइक प्राइस ये हो गया। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकाल नहीं सकते क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट साइज नहीं दिया है। तो सर अब कुछ करना है कि अब कुछ नहीं करना, प्रीमियम का देख लेंगे। प्रीमियम है येन 0.098 पर रुपीस, एक रुपये पे इतना ही है। तो सर सबसे पहला काम क्या होगा, 5 लाख और इससे डिवाइड कर दो 2.125 से। ओके सर, तो मैंने पुट Option खरीदा, ये लिख दिया और ये भी लिख दिया। अब बात करते 5 लाख डिवाइडेड बाय, तो ये आ गया 235294 रुपीस। फ्रैक्शन आएगा नहीं, फॉरवर्ड कवर आएगा नहीं इसमें, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट साइज दिया नहीं है। तो प्रीमियम कितना देना पड़ेगा, प्रीमियम, तो प्रीमियम लिखा है इतना एक रुपए पर इतना येन, एक रुपए पर इतना येन, तो इतने रुपए पर कितना येन, प्रीमियम आ गया येन में, और उसको कन्वर्ट किससे, इतना हमें येन खरीदना पड़ेगा। तो बैंक रेट दिया स्पॉट, बैंक रुपया खरीदेगा 1.9516 से डिवाइड हो जाएगा, इतना आ जाएगा फाइनली कैश आउटफ्लो इतना। क्वेश्चन छोटा सा है, अच्छा है, आ सकता है। आगे चले जी। यस, क्वेश्चन नंबर 80, मेरे ख्याल से Option हेजिंग का लास्ट क्वेश्चन होगा। यस, बोल रहा भाई ऐसा है, अमेरिकन फर्म है जिसको पे करना है कैनेडियन डॉलर, अमेरिका में यूएस डॉलर चलता है, तो उसको पे करना अमेरिका कैनेडियन डॉलर दस लाख दस हज़ार और सात लाख पाँच हज़ार थर्टी फर्स्ट जुलाई को और सितंबर को, ठीक है, ये सितंबर को, ये जुलाई को, ठीक है जी। रिस्क एवर्स और ये सब कहानी दे रखा है, चाहो तो आप फिक्स फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में जा सकते हो या तो Option कॉन्ट्रैक्ट में जा सकते हो। अभी क्या है 30 जून, तो भाई दो पेमेंट जाने वाला है कैनेडियन डॉलर, एक तो जाने वाला है एक महीने बाद और एक जाने वाला है 3 महीने बाद, ठीक है। Following quotation regarding rates of exchange dollar पर कैनेडियन डॉलर, ये दिया हुआ डॉलर पर कैने डॉलर पर कैनेडियन डॉलर, ये काम आएगा डॉलर पर कैनेडियन डॉलर, ठीक है। अ, तो फॉरवर्ड कवर जाते हो तो कुछ है नहीं है, कैनेडियन डॉलर दस लाख दस हज़ार इससे मल्टीप्लाई कर देना और सात लाख पाँच हज़ार को इससे मल्टीप्लाई कर देना। मल्टीप्लाई क्यों होगा, क्योंकि कैनेडियन डॉलर है और उसी का तो रेट दिया। Price for Canadian dollar पर US dollar option on US stock exchange cent पर Canadian dollar payable on purchase of the option. मतलब बोले जब यार हम Option खरीदेंगे ना तो एक कैनेडियन डॉलर पर इतना सेंट्स, सेंट्स मतलब पैसा, प्रीमियम दिया जाएगा, ठीक है भाई। कॉन्ट्रैक्ट साइज है कैनेडियन डॉलर पचास हज़ार, वाह। और यार बड़ी सारी स्ट्राइक प्राइस दे दिया है और कॉल Option है, पुट Option है। सबसे पहला, अ, क्वेश्चन ये होगा कि कॉल खरीदे कि पुट खरीदे। सर रेट दिया है कैनेडियन डॉलर और वही जाने वाला है और उसी के बढ़ने का डर, कैनेडियन डॉलर का ही तो रेट दिया हुआ है। यहाँ भी देखोगे तो रेट जो दिया है वो कैनेडियन डॉलर का दिया है और वही जाने वाला है और उसके बढ़ने का डर। <clears throat> तो सर फिर हम लोग कॉल Option खरीदेंगे। यस, कॉल Option खरीदेंगे, इसमें कोई शक की बात नहीं है। तो पुट को मैंने हटा ही दिया, ठीक है, ओके सर।
अब सर कॉल Option जो खरीदना है वो कौन सी वाली स्ट्राइक प्राइस पे खरीदना है, पॉइंट नाइन थ्री वाले पे खरीदना है या पॉइंट नाइन फोर वाले पे खरीदना है कि पॉइंट नाइन फाइव वाले पे खरीदना है। तो लिखा according to the suggestion of finance manager if options are to be used one month option should be bought at one month वाला जो खरीदना वो इस पे खरीदना पॉइंट नाइन फोर पे, नाइन्टी फोर परसेंट मतलब पॉइंट नाइन फोर, उसके लिए दिया जाएगा one point zero two cents premium का, ठीक है। और बचे हुए और रिमाइंडर जो है, रिमाइंडर जो अनकवर्ड होगा वो, और थ्री मंथ वाला नाइन्टी फाइव पे, मतलब इस रेट पे आ जाएगा। मैं वन मंथ वाला करवा देता हूँ, थ्री मंथ वाला आपसे हो जाएगा। और रिमाइंडर जो बचेगा उसके लिए आप चाहो तो, अ, फॉरवर्ड कवर कर लेना, ठीक है, क्योंकि वही बेस्ट एस्टिमेटेड स्पॉट रेट होगा। ठीक है भाई, समझ में आ गया। तो चलो बताते हैं, सबसे पहले Option पे बात करें वन मंथ वाले पे, तो कितना है हमारा एक्सपोजर, कैनेडियन डॉलर दस लाख दस हज़ार। फाइनल हुआ कि हम कौन सा Option खरीद रहे हैं सर, कॉल Option, ये भी सही है। किस और इस स्ट्राइक प्राइस पे, और बदले में प्रीमियम दिया जा रहा point zero one zero two पर कैनेडियन डॉलर्स। तो सबसे पहले है कैनेडियन डॉलर दस लाख और कॉन्ट्रैक्ट साइज भी कैनेडियन डॉलर में दिया हुआ, तो लॉटरी लग गई। ये फ्रैक्शन में आया था, हमने फ्रैक्शन को उड़ा दिया, बीस कॉन्ट्रैक्ट आया। अब कैश आउटफ्लो निकाल लो। सबसे पहले अगर हम Option हेजिंग में जाते हैं तो पचास हज़ार कैनेडियन डॉलर बीस के हिसाब से इतना कवर हो गया दस लाख पॉइंट नाइन फोर के हिसाब से, तो नौ लाख चालीस हज़ार यूएस डॉलर लगेगा। बचा कैनेडियन डॉलर दस हज़ार जिसको हम फॉरवर्ड रेट से कवर करेंगे। फॉरवर्ड में बिड आस्क दिया हुआ है क्या? नहीं सर, एक ही रेट है पॉइंट नाइन थ्री जीरो। और सर प्रीमियम, अब यहाँ प्रीमियम का अच्छे से समझना, उसमें लिखा है zero point zero one पर कैनेडियन डॉलर, एक कैनेडियन डॉलर पर इतना यूएस डॉलर लगता है, तो दस लाख कैनेडियन डॉलर पर कितना यूएस डॉलर लगेगा वही चाहिए, और हमें यूएस डॉलर में ही तो आंसर चाहिए। यहाँ हमें प्रीमियम में स्पॉट रेट से कन्वर्जन की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो टोटल इतना जा रहा है। ठीक है सर, वन मंथ में और थ्री मंथ वाला आप कर लो। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है भैया, ये भी देख के चले जाना सर। फॉरवर्ड कवर तो मैं आपको बता दिया। तो Option हेजिंग बस इतना ही था। अब बात करेंगे cancellation and extension of forward contract या फैट ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, बहुत सारे नाम हैं। चलो जी, तो अब बात करते हैं सर कैंसलेशन की। यस, कैंसलेशन एंड एक्सटेंशन। और सुनो, इस पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के सिनारियो का वो दिया था, के सिनारियो बेस का एमसीक्यूज, अ, अर्ली डिलीवरी पे आया हुआ है, चांसेस बनते हैं भाई।
देखिए एक बार, यस। अ, क्या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकते हो सर? कर सकते हो, तो क्या रूल्स है, मैं सब वन बाय वन डिस्कस करूँगा, ठीक है जी। कैंसिल करना है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को तो आपको अपोजिट पोजीशन लेना होता है, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। एक रूल्स याद रखना, बैंक ने किस, आपको बैंक के एंगल से सोचना है कि बैंक ने किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट किया है। क्या बैंक ने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया? अगर बैंक ने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया है, बाइंग कॉन्ट्रैक्ट, तो उसको काटने के लिए सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट अपोजिट लेना होता है, और डेट एक ही होना चाहिए। खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट जिस डेट का था उसको काटने का कॉन्ट्रैक्ट मतलब बेचने का भी कॉन्ट्रैक्ट उसी डेट का होना चाहिए। इट मीन्स अगर मैच्योरिटी पे कैंसिल हो रहा, मैच्योरिटी पर, तो सर मैच्योरिटी को जो रेट अवेलेबल रहेगा वो तो स्पॉट रेट रहेगा। यस, तो मैच्योरिटी को अगर कैंसिल हो रहा है तो आपको स्पॉट रेट लेना पड़ेगा, अपोजिट पोजीशन लेना है। लॉजिक मैं आपको समझा दूँ। पर कैंसिल हो रहा है बिफोर मैच्योरिटी, मैच्योरिटी, मैच्योरिटी से पहले, तो यार एक रेट तो मैच्योरिटी का है, तो जो दूसरा रेट है वो तो यहाँ का है, आप तो अभी यहाँ अवेलेबल है एक महीने पहले, तो दूसरा रेट जो है आपको वन मंथ फॉरवर्ड लेना पड़ेगा। इट मीन्स दोनों रेट एक ही डेट के होने चाहिए, बस यही मैं कहना चाहता हूँ। ठीक है सर, सर समझा कर बताओगे? चलो समझ लेते हैं, एग्जाम्पल की जरूरत नहीं है, सीधा क्वेश्चन नंबर 84 पढ़े जी। यस सर पढ़ते हैं। क्या बोल रहा इंपोर्टर शब्द से क्या लग रहा, बैंक ने किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट किया होगा? बैंक के एंगल से आपको सोचना पड़ेगा, यहाँ तो ऑप्शन ही खत्म हो गया आपके पास। सर इंपोर्टर लिखा हुआ है, इसका मतलब इंपोर्ट किया सामने वाले ने, हाँ, सामने वाले ने इंपोर्ट किया मतलब उसको चाहिए, मतलब बैंक क्या करेगा सर, बैंक बेचेगा, तो बैंक का कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है, सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट, बस। तो सर और कितना डॉलर, बीस हजार डॉलर, और किस डेट का सर, तीस अक्टूबर की मैच्योरिटी है, ठीक है। हर फर्दर पीरियड, और इसको आप एक्सटेंशन करवाना चाहते हैं आने और तीन महीने के लिए एक्सटेंशन करवाना चाहते हैं, तो एक्सटेंशन और कैंसिलेशन एक ही है बस। मतलब अगर आप एक्सटेंड करवाना चाहते हैं तो भाई साहब पहला काम है कि आप कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कीजिए, और कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होता है उसके बाद एक्सटेंस आपको जब के लिए एक्सटेंड करवाना कर सकते हो, आपसे कैंसिलेशन चार्जेस वसूल किया जाएगा, और अगर कुछ डिफरेंस आता तो हम आपको पे भी कर देंगे, ठीक है। तो आप एक्सटेंड करवाना चाहते हैं तीस अक्टूबर को, आ, कितने पीरियड के लिए, फर्दर पीरियड ऑफ थ्री मंथ, ठीक है। ये agree to pay the require margin, ठीक है। जिस रेट पे बात हुई थी वह है फोर्टी टू पॉइंट थ्री टू। याद रखना कि ये Margin वार्जिन सब एडजस्टमेंट होकर आया है contracted rate, this is selling rate.
और यूएस डॉलर कोटेड 30 अक्टूबर से 30 अक्टूबर के लिए ही बुक था, 30 अक्टूबर का ही रेट है, मतलब 30 अक्टूबर को एक्सटेंड करवाया जा रहा है। सर इसका मतलब ये वाला जो है 30 अक्टूबर, सर ये मैच्योरिटी है, यस मैच्योरिटी पे कैंसिल हो रहा है। और हमारे लिए काम का रेट है अपोजिट बाइंग रेट, लेकिन ये जनरली इंटर बैंक रेट्स दिए होते हैं, चाहे क्वेश्चन बोले चाहे ना बोले, अगर Margin दिया तो ये इंटर बैंक रेट्स है, ठीक है। और थ्री मंथ प्रीमियम दे रखा है, प्रीमियम सर थ्री मंथ प्रीमियम मतलब ये फॉरवर्ड रेट निकालने के काम आएगा, हाँ, क्योंकि सामने वाला बंदा तो एक्सटेंशन के लिए बोल रहा है, ठीक है। Margin मनी दिया है, Margin मनी दिया है, बाइंग के लिए पॉइंट जीरो सेवन फाइव और सेलिंग के लिए पॉइंट टू जीरो। मैंने आपको क्या समझाया था, मैंने कहा था अगर इंटर बैंक रेट्स दिया है और आपको मर्चेंट रेट निकालना है तो बैंक खरीदेगा तो और कम में, बेचेगा तो और ज़्यादा में, तो मतलब बाइंग रेट से Margin माइनस होगा, सेलिंग में प्लस होता है। तो भाई बैंक बेचेगा, इसमें कुछ नहीं होगा, ये तो कॉन्ट्रैक्टेड रेट है, पर इसको काटने के लिए अपोजिट रेट यही लेना पड़ेगा क्योंकि मैच्योरिटी में कैंसिल हो रहा तो स्पॉट रेट, और इसमें से Margin माइनस कर देना पॉइंट जीरो सेवन फाइव। तो चलो देखें, देखते हैं सेलिंग रेट ये दिखाई दे रहा है आपको, सॉरी ये वाला forty two point three two, buying rate forty one point five zero, इसमें से Margin माइनस हो गया point zero seven five percentage. तो बैंक बेचेगा ज़्यादा में, खरीदेगा कम में, तो सर बैंक को गेन हो गया, यस, कस्टमर को लॉस हो गया। तो ठीक है भैया कस्टमर आप इतना पैसा दे दो, बीस हज़ार के हिसाब से आप सत्रह हज़ार रुपये मुझे दे दीजिए, ये कस्टमर की वजह से नहीं, आप इसको आप ओवर ड्यू पे मत चले जाना, ये बनता ही था बैंक, तो आप इतना पैसा दे दीजिए, बात खत्म, ठीक। Extension charges, okay sir, okay sir, okay. कुछ था क्या इसमें? कुछ नहीं था भैया। नया वो बोल रहा है कि यार देखो चलो आपने तो ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दीजिए, पर मुझे तीन महीने बाद चाहिए ना यार डॉलर। बोले ठीक है तीन महीने बाद खरीद लेना। बोले रेट है लगेगा आपको, आपको खरीदना है ना, बैंक बेचेगा तो bank forty one point five two plus point nine three premium जोड़ना पड़ेगा। सर क्यों? क्योंकि प्रीमियम शब्द लिखा है या फिर असेंडिंग ऑर्डर में आप जो भी मान लो। और सर इसके अलावा Margin बेचोगे तो और महँगे, Margin भी प्लस हो जाएगा, तो new forward rate forty one point five two plus point nine three plus point two zero, forty one point nine हो जाएगा। चलिए आगे, यस क्वेश्चन नंबर 87 स्पीड से करते हैं। ऑन पंद्रह जनवरी दो हज़ार, on fifteen January two thousand fifteen you as a banker booked a forward contract for dollar two lakh fifty thousand for your import customer. Import शब्द है तो मतलब बैंक ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया है, सेलिंग रेट। आ, कब की बात हो रही है सर? पंद्रह मार्च दो हज़ार पंद्रह को बेचेंगे और सिक्सटी फाइव पॉइंट इस रेट पे बात हुई है, ये सेलिंग रेट हो गया। सेलिंग On due date, due date, due date मतलब यार स्पॉट आएगा कैंसिल करने के लिए। Due date, customer request to cancel the contract on this date, quotation ये है, तो सर स्पॉट एक सेलिंग रेट है तो काटने के लिए बाइंग रेट आएगा। टू नाइन डबल जीरो आना चाहिए भाई, ठीक है, देखते हैं। हाँ टू नाइन डबल जीरो आएगा ना यार। और स्पॉट अप्रैल का मतलब क्या होता है सर? Option forward contract मतलब सर, मतलब यार फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता था एक फिक्स डेट में। Option forward contract का मतलब अप्रैल में कभी भी, मैंने आपसे डिस्कस कर चुका था आपको यार, ये मैं क्यों बता रहा हूँ, आगे चलते हैं। ठीक है सर, तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया, फ्लाइट चार्ज सौ रुपये लगेगा, एक्सटेंशन एक्सचेंज Margin कितना लगेगा, पॉइंट वन परसेंट। ठीक है, बताइए कैंसिलेशन चार्जेस क्या होगा। सिंपल है ये, ये एक सेलिंग रेट ले लिया हमने sixty five point three four five zero, उसको काटने के लिए बाइंग रेट ले लिया, और खरीदेगा बैंक तो Margin माइनस करेगा। अच्छा राउंडेड ऑफ किया मैंने सर, राउंडेड ऑफ क्यों किया तो सुनना, जनरली क्या होता है, मैंने आपको बताया था राउंडेड ऑफ होता है पच्चीस, पचास, पचहत्तर और सौ में। सर आपको यहाँ क्या सूझा कि राउंडेड ऑफ हो रहा है, उसकी वजह मैंने बताया कि ये देखो यार, ये भी पचास दिया है, ये डबल जीरो दिया, ये सेवन फाइव दिया, ये डबल जीरो दिया, ये डबल जीरो दिया, ये डबल जीरो। इसका मतलब क्या बोल रहा है? इसका मतलब भाई कि यहाँ कहीं भी ऐसा नहीं लिखा है sixty five point four two, three seven या थ्री एट, ऐसा नहीं लिखा है इन्होंने। यहाँ जो भी फिगर लिखा है, एक तो चार डिजिट में है और दूसरा राउंडेड ऑफ करके, इसलिए इसको मैंने फोर सेवन को राउंडेड ऑफ करके फाइव जीरो कर दिया। कुछ बच्चे बोलते हैं सर, अ, FOREX में राउंडेड ऑफ का क्या रूल्स है, या तो दिया रहेगा और नहीं दिया रहेगा तो आपको थोड़ा सा पहचानना पड़ेगा। ठीक है, बता चुका हूँ मैं। लॉस हो रहा है कस्टमर को point one two, contract size है तो तीस हज़ार, और ये फ्लैट चार्ज अलग से सौ रुपये है तो ये अलग से ऐड कर दिया तो तीस हज़ार एक। Okay sir, question number ninety one ये भी देख ले क्या। Yes, question number ninety one, suppose you as a banker enter into forward purchase contract. Banker है और बैंकर ने परचेस कॉन्ट्रैक्ट करने का कॉन्ट्रैक्ट किया है डॉलर पचास हज़ार, कब का? पाँच मार्च का। किससे? एक्सपोर्टर से। एक्सपोर्टर से तो परचेस ही करेंगे तो ये वाला रेट है, देखो यहाँ ध्यान से चार डिजिट में दिया है, खास बात है, और राउंडेड ऑफ करके दिया तो यहाँ राउंडेड ऑफ होगा। सर ये बाइंग रेट है, बाइंग रेट, ठीक है। कब के लिए भैया? पाँच मार्च। पाँच मार्च से पाँच, तीन महीने पकड़ लो, अ, अब पाँच अप्रैल मई जून, जून के लिए बुकिंग हुई है, जून के लिए fifty nine point six zero में। ऑन the same date, मतलब ये वाला जो बैंक है ना, ये बोलता है मैं खरीदूँगा, और कितने में कस्टमर से fifty nine point six double triple zero, और कब, कब खरीदूँगा? तीन महीने बाद, मतलब जून में।
पर बैंक क्या करता है, बैंक अपना पोजीशन यार खरीदूँगा और रेट कम हो गया तो, तो बैंक क्या करता है, ये जो डॉलर है कवर कर देता, किसी और को बेच देता, रिस्क नहीं लेता है बैंक। और वो कर लिया 60.6025 में, खुद से कवर कर लिया। ये जो कवर है हमारे कैंसिलेशन में कब काम में आएगा, जब अर्ली डिलीवरी है, मतलब पहले, कस्टमर पहले आया और बोलता है भाई मुझे अभी डॉलर दे दो, तब काम में आएगा, फेडाई का रूल लगेगा। या फिर कस्टमर ड्यू डेट के बाद आया तब ये रेट का पिक्चर में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। प्लीज इस बात को याद रखना। ये ड्यू डेट, अगर इसके बाद कस्टमर आया, ड्यू डेट के बाद कस्टमर आया तो ये कवर रेट काम आएगा, या ड्यू डेट से पहले कस्टमर आ गया और बोलता हमको डिलीवरी चाहिए तो आएगा। लेकिन अगर ड्यू डेट पे कैंसिलेशन हो रहा है या एक्सटेंशन हो रहा तो ये कवर रेट किसी काम का नहीं है। ड्यू डेट पे या ड्यू डेट से पहले एक्सटेंशन हो रहा है या फिर कैंसिलेशन हो रहा है तो भी ये रेट हमारे काम का। अभी पढ़ते हैं, बोले ठीक है ऑन द सेम डेट आपने कवर करके रखा है और कितने में कवर के रख, कर, करके रखा था सर, 60.6025 में, ठीक है भाई। हाउएवर ऑन पाँच मई, पाँच मई मतलब ड्यू डेट से पहले कस्टमर आया और रिक्वेस्ट किया, अर्ली डिलीवरी के लिए रिक्वेस्ट करता तो इस कवर रेट का यूज था। बोले भैया सर एक्सटेंस करवा दो, एक्सटेंशन, और एक्सटेंशन 5 जुलाई के लिए करवा दो, ठीक है भैया। तो बताइए कि क्या होगा कैंसिलेशन चार्जेस। तो सबसे पहला सबसे पहला रूल्स, क्या हमारे पास बाइंग रेट मालूम है? यस, 59.60, 6000, ठीक है। उसको काटने के लिए कौन सा rate sir? Selling rate, buying rate है सेलिंग रेट। सेलिंग रेट याद रखना जून का लेना, स्पॉट नहीं ले सकते। और जून का बाइंग रेट है तो सेलिंग रेट आएगा 59.2425 और प्लस Margin बेचोगे तो और महँगे में, Margin प्लस तो करना पड़ेगा, यस। तो ये आ गया 59.3017। इसको राउंडेड ऑफ तो करना पड़ेगा क्योंकि सब जगह राउंडेड ऑफ है, तो 17 को मैंने राउंडेड ऑफ कर दिया 59.3025। और न्यू फॉरवर्ड रेट निकालना है तो जुलाई में ले जाना भैया, तो ये आ गया 59.6425। बाइंग रेट है क्या बैंक का एक्चुअल में? ये सर एक्चुअल में बैंक का बाइंग रेट है, तो बाइंग रेट मतलब ये वाला रेट 59.6300 और खरीदेंगे तो Margin माइनस हो जाएगा 0.1%, तो ये आ गया 59.75704, राउंडेड ऑफ करके 59.5700। ओके सर, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, हो जाएगा। Question नंबर 92 ICAI का क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी नहीं था भाई। ये क्यों मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ इस क्वेश्चन की, इसकी वजह समझो। अब बैंकर है और बैंकर का एक्सपोर्ट कस्टमर है, एक्सपोर्ट मतलब बाइंग है, हम बैंक खरीदेगा 2 महीने का है और फिर 62.5200, कोई दिक्कत की बात नहीं।
इसको काटने के लिए, और कैंसिलेशन कब हो रहा है सर? कैंसिलेशन ड्यू डेट में ही हो रहा है, ठीक है सर। तो उसको काटने के लिए कैंसिलेशन नहीं हो रहा, एक्चुअली एक्सटेंशन हो रहा है, तो वो कोई बहुत बड़ा इश्यू नहीं है। सवाल ये है कि इसको काटने के लिए अपोजिट रेट सेलिंग रेट लेना है। तो सेलिंग रेट देखते ही ना मेरा यहाँ फोकस हो जाता है, यार ये है सेलिंग, पर इंस्टीट्यूट ने इस क्वेश्चन में रेट बिड और आस्क, मतलब बिड आस्क पहले दे दिया और बिड बाद में दे दिया, खेल खेल लिया इंस्टीट्यूट ने। याद रखना हमको इसको ऐसा नहीं है कि पहले लिख दिया तो ये बिड हुआ, बिड हमेशा कम होता है और आस्क हमेशा ज़्यादा होता है, उस हिसाब से सेलिंग रेट ये हो गया। ध्यान से करना दोस्तों, नहीं तो खेल खत्म हो जाएगा। Question number 93, a bank entered into, ये क्रॉस रेट को मिलाकर है cancellation. A bank entered into forward purchase, bank ने परचेस करने का कॉन्ट्रैक्ट किया, ठीक है। Export bill one lakh thirty two point four two, मतलब सर ये बाइंग रेट हो गए है ना। सर इसको ठीक से लिख लूँ क्या? हाँ लिख लो लिख लो लिख लो लिख लो सर लिख लो, तो ये बाइंग रेट है, बाइंग रेट कितना? Thirty two point, thirty two point four zero. और ये कब है? 25 अप्रैल को, ठीक है। कवर्ड your self, खुद से कवर किया है, कवर किया तो कवर काम आ सकता है अगर अर्ली डिलीवरी है, पर 25 मार्च को ठीक एक महीने पहले एक्सपोर्टर आया और बोलता भैया कैंसिल कर दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कैंसिलेशन बिफोर मैच्योरिटी है। और सिंगापुर, और प्रॉब्लम क्या है कि ये इन्होंने सिंगापुर मार्केट का जो रेट दे रखा है वो ये दे रखा है सर, ये रेट कौन सा? एस एफ पर डॉलर, एस एफ पर डॉलर। और फिर इंटर बैंक रेट दे रखा है यूएस मार्केट का, और ये दे रखा है रुपीस पर डॉलर। अब यार हमको एक रेट तो बाइंग रेट है, तो दूसरा रेट क्या निकालना पड़ेगा बैंक के एंगल से। ये किसके एंगल से, अब यहाँ समझने की कोशिश करना सर, ये बैंक के एंगल से, तो अब बैंक के एंगल से हमको कौन सा रेट निकालना पड़ेगा? Selling rate. कस्टमर आता है तो बैंक क्या करेगा? तो सर कस्टमर तो रुपया लेकर आएगा, है ना, तो सर बैंक पहले डॉलर बेचेगा, तो बेचेगा तो किस रेट पे बेचेगा सर? पहली बात को कौन सा रेट आएगा, ये कौन सी डेट है? 25 मार्च, और ड्यू डेट कौन सा? 25 अप्रैल, मतलब एक महीने बाद। तो हमारे लिए 1 मंथ का काम का और अप्रैल का काम का, हमको ये वाला रेट लेना पड़ेगा, ठीक है। स्पॉट्स पे कैंसिल नहीं होगा, फॉरवर्ड पे कैंसिल होगा, मेरे ख्याल से दिख नहीं रहा ऊपर, कर दूँ क्या? हाँ, अब मैं क्या बोल रहा था सुनो, बैंक का किस चीज़ का कॉन्ट्रैक्ट था सर? बैंक का था खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट। तो अब बैंक क्या करेगा, आपको बेचेगा। तो कस्टमर को क्या बेचेगा या <coughs> तो चलो देखते हैं सर। कस्टमर सबसे पहले, क्योंकि डायरेक्ट रेट नहीं लिखा है, कस्टमर को पहले डॉलर खरीदना पड़ेगा और फिर एसएफ खरीदना पड़ेगा, ठीक है। तो सर कस्टमर पहले डॉलर खरीदेगा, मतलब बैंक डॉलर बेचेगा 49.44, नहीं ये है ना, इसमें क्या करना पड़ेगा, ये जो है ये सर स्वैप पॉइंट्स है, याद रखना। कुछ बच्चों ने क्या कर दिया था, 49.4200 मत कर देना, 49.4455 में प्लस हो जाएगा point four two double zero. Forty nine point four four five में, फोर फोर फाइव फाइव में प्लस करना फोर टू डबल जीरो, ज़्यादा दिमाग मत चलाना, कर लिया 49.4200, खेल खत्म। ओके, तो ये वाले रेट पे कस्टमर को डॉलर का, मतलब बैंक डॉलर बेचेगा इस रेट पे, और Margin ये आ गया। सर Margin क्यों एडजस्टमेंट किया वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि ये इंटर बैंक रेट है सर। लेकिन जो एमटीपी में आया है सॉल्यूशन, उसमें तो Margin क्रॉस रेट के बात होता है बेटे, वो क्वेश्चन अलग था। इसमें साफ-साफ यहाँ लिखा है इधर इंटर बैंक रेट और यहाँ इंटर बैंक रेट नहीं है। बात समझ रहे हो? यहाँ कहीं भी शब्द नहीं लिखा है इंटर बैंक करके, पर यहाँ शब्द लिखे इंटर बैंक, इसलिए Margin सिर्फ इसी में एडजस्टमेंट होगा, इसमें नहीं होगा। ये ऑलरेडी कस्टमर रेट है। ओके, तो बैंक ने डॉलर बेचा, अब बैंक वापस डॉलर खरीद के ऐसे बेचेगा, तो खरीदेगा तो इसमें one point one five, one point five one five zero, ये आ गया 1.5150। ये रुपीस पर डॉलर दिया है, एसएफ पर डॉलर हमें चाहिए रुपीस पर एसएफ, तो रुपीस ऊपर है, ये ठीक है, नीचे एसएफ आना चाहिए, पर यहाँ डॉलर है तो वन से डिवाइड हो जाएगा। तो भाई ऐसा है कि बैंक अगर बेचता तो आपको एसएफ बेचने का रेट उस दिन का निकलता 32.9475, that's it. ये रेट पहले का दिया हुआ है, ये रेट पे सेलिंग रेट है। अब देखते हैं यहाँ कस्टमर को फ़ायदा है कि बैंक को फ़ायदा। बैंक इतने में खरीदेगा, बैंक इतने में बेचेगा, मतलब महंगे में लॉस हो रहा है कस्टमर को। सर गेन होता तो, गेन होता तो भैया हाँ बैंक वाला दे देता कस्टमर को, सीधी सी बात है। और कॉन्ट्रैक्ट साइज ये है तो कैंसिलेशन चार्ज, ये वैसा क्वेश्चन ज़्यादा अच्छा। Question number 94, one of the best question. चले क्या बिना टाइम खराब करे इस।
देखा एनपीएन कंपनी हैज़ इंपोर्ट किया है आपने सात लाख डॉलर का, अमाउंट जो पेएबल है वो है तीन महीने में। Company has also exported good, सात लाख डॉलर इंपोर्ट किया है, इंपोर्ट तो सात लाख डॉलर पेएबल है, ठीक है। और सर एक्सपोर्ट किया है तो आने वाला है चार लाख पचास हज़ार dollar, and this amount is receivable in two month, ये टू मंथ में आने वाला है, ये थ्री मंथ में जाने वाला है, ठीक है। रिसीवेबल के लिए आपने ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट ले रखा है और फोर जो आएगा हम forty eight point nine zero के हिसाब से भेज देंगे, और ये रेट दे रखा forty eight point five zero और forty eight point seven zero, two month swap दिया, थ्री मंथ स्वैप दिया, ठीक है। कंपनी वन टू, और यहाँ कुछ भी Margin वार्जिन नहीं लिखा है, इसका मतलब ये कस्टमर रेट है। The company wants to cover the risk and it has दो Option है, to cover payable in forward contract. Simple सी बात है, इसके लिए तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अलग से बुक है ही, कितने पे, चार लाख पचास हज़ार पे, सात लाख पे तीन महीने का रेट ले लेना, फोर्टी एट बैंक डॉलर बेचेगा तो forty eight point seven zero plus point four five कर देना। आगे लिखा है, अब यहाँ प्रॉब्लम है कि इस पॉइंट के लिए हमको ये वाला पॉइंट भी पढ़ना पड़ रहा है, हालाँकि इस क्वेश्चन पे बहुत सारे ऑब्जेक्शन है, बात नहीं करूँगा। दूसरा Option है कि यार to lag the receivable by one month, मतलब बोले ये जो रिसीवेबल होने वाला है ना टू मंथ में, इसको आप लैग करवा दीजिए, सामने वाले से बोलिए भैया दो महीने में नहीं मत दीजिए, आप तीन महीने में दीजिए, आपको दिक्कत क्या है। अगर ये तीन महीने में दे दिया तो फिर नेटिंग हो जाएगा, सात लाख जाने वाला है डॉलर, आने वाला है चार लाख पचास हजार, तो नेटिंग हो जाएगा ना यार। Yes, and cover the risk only for the net amount, ठीक है। No interest for delaying the receivable is earn, simple सी बात है। अब सामने वाले से बोल रहे कि भैया सर आप एक महीने बाद से देना प्लीज़, हम आपसे इंटरेस्ट भी लेंगे, तो ये तो बेवकूफ़ी वाली बात है, इंटरेस्ट नहीं मिले। However cost of rupees fund है ट्वेल्व परसेंट, मतलब, मतलब वो कहना चाहता है कि अगर आपके पास किसी भी वजह से पैसा पहले आ गया तो आप उसको इन्वेस्ट कर सकते हो ट्वेल्व परसेंट पे। It means ये बोल रहा है कि जो रिसीवेबल का पैसा जाएगा ना, ये तो दो महीने में जाएगा फर्स्ट Option में, तो जो दो महीने में आएगा पैसा तो उसको अगर उन पैसों को बैंक में डालोगे उस पर इंटरेस्ट भी तो कमा सकते हो ना। मुझे कैश आउटफ्लो या कैश इनफ्लो, कैश आउटफ्लो कब का बताना है, तीन महीने बाद का। नेटिंग नहीं करे तो तीन महीने बाद कितना पैसा, नेटिंग कर ले तो तीन महीने बाद कितना पैसा, ठीक है। सबसे पहले सेपरेट सेपरेट, ये तीन महीने बाद सर हमें खरीदना है, खरीदना है तो forty eight point seven zero plus point four five, तो सर forty nine point one five पर काम हो जाएगा। सात लाख डॉलर इतना पैसा लगेगा। कब लगेगा ये, तीन महीने बाद पैसा जाएगा। हमारे पास तो साढ़े चार लाख है, उसके लिए तो ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट बुक है, तो इतना पैसा आएगा। और इस पे बारह परसेंट ये एक महीने पहले आ चुका है, तो इस पे हम इंटरेस्ट भी कमा लेंगे। तो ये पैसा जा रहा है, ये पैसा आ रहा है, तो नेट में हमारा net cash outflow after three month ये आएगा।
अब दूसरा है कि यार हम एक काम करते हैं ना, हम लैग कर देते हैं, हम इसको बोलते हैं सामने वाले को कि आप आराम से पैसे देना, इसकी वजह से जो कॉन्ट्रैक्ट है मुझे कैंसिल करना पड़ेगा। यस, तो बताओ ये बैंक का कौन सा कॉन्ट्रैक्ट था? सर बैंक इससे खरीदने वाला था, खरीदने वाला था बैंक, यस सर। तो बैंक का खरीदने का रेट हो गया है ये, तो बैंक का बेचने का रेट ये आ जाएगा forty eight point seven zero plus point three. देखते कैंसिल तो करना ही पड़ेगा। ये हो गया एक बाइंग रेट एक सेलिंग रेट, तो कस्टमर को लॉस हो रहा है दस पैसे का, कस्टमर से हम वसूल कर लेंगे। कैंसिलेशन चार्जेस वसूल तो करना पड़ेगा फोर्टी फाइव थाउजेंड। सर इस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हाथ जोड़ता हूँ, विनती करता हूँ, बहस नहीं होनी चाहिए इस पर, जो किया वो करो। Forty five thousand cancellation charges bank वसूल करेगा, कैंसिल हो गया। अब और हमने लैग भी करवा दिया, अब हमारे पास नेट दो लाख पचास हज़ार लगेगा। नेट समझ में आ गया आपको, दो लाख पचास हज़ार लगेगा। अब सिर्फ हम दो लाख पचास हज़ार के लिए कॉन्ट्रैक्ट बुक करेंगे और रेट वही रहेगा forty nine point one five इतना, और कैंसिलेशन चार्जेस इतना लगा, तो ये वाला Option आ गया। तो बताइए कौन सा Option है? Option one is better due to lower cash out. ठीक है, ओके। अब बात करेंगे हम अर्ली डिलीवरी। तो ये क्वेश्चन है अर्ली डिलीवरी का, ठीक है, देखिए एक बार, यस अच्छा है भाई, टेक्निकल है और इसी पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आया हुआ है, डला हुआ है, इंपॉर्टेंट है। तो बोल रहा है उन्नीस जनवरी, मैं धीरे करवा लूँगा, करवा देता हूँ इसको। उन्नीस जनवरी bank A entered into forward early delivery, लिख दूँ क्या, अर्ली डिलीवरी पक्का क्वेश्चन है, ठीक है। तो bank A enter into forward contract with a customer, और इसके लिए डायग्राम बनाना जरूरी है। अब बैंक ने सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट किया सात हज़ार डॉलर, जो कि बीस मार्च को सेल करना है forty six point six seven. Diagram के हिसाब से ये हुआ बैंक, और बैंक ने कस्टमर से कहा कि हम आपको बेच देंगे बीस मार्च को, किस रेट पे बेच देंगे, forty six point six seven के हिसाब से, ऑन the same date. और खुद को कवर भी करते तो हमने कवर किया कि यार हम बेचेंगे तो चलो दूसरी बैंक से खरीद लेंगे एक दिन पहले, forty six point six five five के हिसाब से हम खरीद लेंगे, that's it. तो भाई उस डेट पर यहाँ बीस मार्च को हम लोग इधर बेचेंगे, यहाँ से खरीदेंगे, यहाँ बेचेंगे, हमारा प्रॉफिट दिख ही रहा है आपको, ठीक है। उन्नीस मार्च को खरीदेंगे, बीस मार्च को बेचेंगे।
ओके सर, अब यहाँ दिक्कत है कि 19 फेब को ठीक एक महीने पहले, ठीक एक महीने पहले कस्टमर आया बैंक के पास और बोलता है भाई मुझे डॉलर जल्दी चाहिए, मुझे डॉलर एक महीने पहले चाहिए। अब दिक्कत है, फडाई के रूल यहाँ एप्लीकेबल होते हैं और उनका ये कहना अगर कस्टमर पहले आ जाता है डिलीवरी के लिए तो जिस रेट पे बात हुई थी उस रेट पे आपको देना ही पड़ेगा। कहाँ से दे? बोले इस, इस वजह से जो भी आपको लॉस होगा बैंक, इस वजह से आप कस्टमर से वसूल कर लेना। ठीक। अब दिक्कत ये है कि ये एक महीने पहले आ गया तो ये एक महीने पहले मुझे इसी रेट पे डिलीवरी करनी पड़ेगी। 19 फेब को मैं लाऊँगा कहाँ से, क्योंकि इस बैंक से बोला था कि मुझे 20 मार्च को दे देना। तो अब आपको किसी दूसरी बैंक से डॉलर खरीदना पड़ेगा। कौन सी डेट में? एक महीने पहले 19 फेब, और 19 फेब का इंटर बैंक रेट ये दिया। दूसरे बैंक के पास गया, मैंने कहा दूसरी बैंक सुनो ना, बोले हाँ। मैंने कहा सुनो हमको ना डॉलर मांगने वाला जल्दी आ गया तो, तो डॉलर चाहिए। तो अब आपको दूसरी बैंक के एंगल से सोचना पड़ेगा, जो दूसरी बैंक है वो उस दिन डॉलर बेचेगी आपको, आपको बेचेगी, आपको, बात समझ रहे हैं, आप खरीदोगे नहीं, अब आपकी अटकी हुई है। मैं हूँ बैंक, मैंने कहा क्या बोल रहे हो फिर से बोलो, बोले मुझे डॉलर चाहिए। तो बोले ठीक है मैं बैंक हूँ, मैं बेचूँगी, और मैं बेचूँगी तो forty six point five eight double zero के। बात समझ में आ गई मेरे ख्याल से। सर इसमें Margin, Margin इसमें ऐड नहीं होगा क्योंकि ये बैंक का बैंक के साथ है। बस सोचना है कि अब इसको बैंक मानना है, इसको कस्टमर मानना, तभी होगा। ठीक है भाई, ये बैंक की तो मजबूरी है, क्या करेगा वो, खरीदेगा 46.58 के हिसाब से और भैया कहेगा एक महीने पहले आए, हाथ जोड़ के विनती है, ये ले जाओ आपका डॉलर। पर आरबीआई ने बोल रखा है फडाई के रूल्स में कि बोले आ दे तो देना डॉलर, पर उसको छोड़ना मत। इसकी वजह से, उसके जल्दी आने की वजह से जो भी आपको नुकसान है आप कस्टमर से वसूल कर लेना। मैंने कहा अब सुनो नुकसान क्या है, सुनना ध्यान से। ये तो ले जाएगा, लेकिन इस बैंक के साथ मैंने जो कॉन्ट्रैक्ट किया है, ये वाले बैंक के साथ, ये तो 20 मार्च को आएगा, उसको क्या मालूम कि उधर क्या हो रहा, वो तो आएगा 19 मार्च को या 20 मार्च को, और वो तो मुझे डॉलर देगा, फिर मैं क्या करूं? वो जो इधर से मुझे डॉलर मिलेगा उसका रेट कम हो गया तो, तो उसको मैं रखूँगा नहीं, मैं किसी को चिपकाने की कोशिश करूँगा। It means एक कॉन्ट्रैक्ट करूँगा सामने वाली बैंक से एक महीने बाद बेचने का, क्योंकि आने वाला तो है, तो एक महीने बाद बेचने का मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया, और कितने में किया मैंने किया मैंने किया बेचने का कॉन्ट्रैक्ट, मतलब दूसरी वाली बैंक तो खरीदेगी भाई, Forward forty six point three double five zero.
इसको बोला जाता है FOREX एफएक्स स्वैप, मतलब बैंक ने पहले बाई किया और फिर सेल किया, इसको बोलते हैं बाई सेल स्वैप। और इससे स्वैप लॉस या स्वैप गेन जो भी हो, अगर बैंक को लॉस हो रहा है तो वो कस्टमर से वसूल करेगा क्योंकि ये कस्टमर की वजह से है। और अगर बैंक को गेन हुआ तो कस्टमर, बैंक कस्टमर को देगा क्योंकि ये सब कुछ कस्टमर की वजह से हो रहा है। ठीक है, काम करें। एक तो ये, और एक होगा इंटरेस्ट ऑन फंड। वो सर वो क्या होता है वो मैं आपको समझा रहा हूँ। पहले तो ये हो गया, तो चलो क्या क्या वसूल करेंगे। तो पहले स्वैप गेन या स्वैप लॉस देख लेते हैं। ठीक है, बैंक का खरीदने का था, इस बैंक ने, इस बैंक ने खरीदा 46.58 के हिसाब से और बेचा है 46.35500 के हिसाब से। खरीदा है इतने में और बेचा है इतने में, तो सर इसको लॉस हो गया। कॉन्ट्रैक्ट साइज 7000 है, तो स्वैप लॉस 1575, कस्टमर से वसूल किया जाएगा 1575। और सर अगर मान लो यहाँ गेन हो जाता तो, तो फिर हम कस्टमर को दे देते, सिंपल सी बात है। अब एक बात और है इसके अलावा, बस दो ही चीज़ है, एक स्वैप लॉस और गेन, और एक चीज़ आएगी। ओके सर, वो एक चीज़ क्या है जल्दी बताओ सर, जल्दी बताओ, टाइम जाता। और एक चीज़ आएगी पैसा इनफ्लो या आउटफ्लो पे इंटरेस्ट। अब सुनना ध्यान से, ये कस्टमर एक महीने पहला आया, यस, तो मेरे पास सर पैसा आ गया, पर यार ये जब आया, ये पैसा आया मेरे पास, अब जब ये आया एक महीने पहले तो बोलता सुनो बैंक, सुनो सुनो सुनो, जो पैसा आपको 20 मार्च को मिल रहा था वो तो आपको एक महीने पहले मिला, तो मुझे इंटरेस्ट दे दो क्योंकि मैं तो आपको एक महीने पहले पैसा दे रहा हूँ। नहीं ये कस्टमर सुनो क्या बात कर रहा है, इंटरेस्ट जो मैं मार्च में देने वाला था आपको फेब में दे रहा हूँ, तो इंटरेस्ट तो दे दो। बैंक कहेंगे ठीक है मेरे पास पहले पैसा आया, लेकिन इसमें से कुछ गया भी तो मुझे खरीदना भी तो पड़ा, तो वो माइनस करने के बाद जो नेट पैसा मेरे पास नेट इनफ्लो है तो उस पर मुझसे इंटरेस्ट ले लेना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मतलब यार इनफ्लो या आउटफ्लो फंड मुझे बताना पड़ेगा। तो देखो ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं ये करवा रहा हूँ। कस्टमर पहले आया भाई साहब, 19 फेब को आया, हाँ बोलो हाँ हाँ सर, तो सात हज़ार डॉलर उसने 46 कॉन्ट्रैक्टेड रेट पे ख़रीदा, पर ये जो ख़रीदा उसको तो हमने कहीं और से खरीद के ये पैसा आया हमारे पास, पर उस दिन पैसा गया भी तो, तो नेट कैश इनफ्लो मेरे पास 630 है, मैं मतलब बैंक के पास। तो बैंक ने कहा इस 630 पे 12% के हिसाब से वन बाई ट्वेल्व छः रुपया तीस पैसे आप इंटरेस्ट ले सकते हो। सर ये आउटफ्लो होता तो हम कस्टमर से इसका इंटरेस्ट वसूल कर लेते, अगर बैंक का लग जाता ना ज़बरदस्ती तो बैंक छोड़ता नहीं आपसे, उस पर इंटरेस्ट ले लेता।
तो टोटल कस्टमर से कितना पैसा वसूल किया जाएगा? एक तो भाई सात हज़ार डॉलर जिस रेट पे बेचा है वो तो वसूल करेंगे ही करेंगे, साथ में स्वैप लॉस का भी पैसा वसूल करेंगे। हाँ उसका थोड़ा सा इंटरेस्ट बनता था, वो काट लो, कोई दिक्कत की बात नहीं। और फ्लैट चार्ज सौ रुपये कहीं लिखा है इसमें क्वेश्चन में, वो सौ रुपये भी वसूल किया जाएगा। ठीक है जी, ठीक है सर। कैसा लगा क्वेश्चन? और एक करते हैं क्वेश्चन नंबर 101। अच्छा क्वेश्चन है मेरी नज़रों में तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 101 एक बार पढ़ें। डायग्राम नहीं बनाओगे खेल खत्म हो जाएगा, डायग्राम तो बनाना ही पड़ेगा। ओके सर, पढ़ते हैं। ऑन फर्स्ट अक्टूबर 2020 मिस्टर गुरु, भाई सब एक्सपोर्टर है, मतलब, मतलब यह बैंक खरीदेगा, उसने बैंक को बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया 75.40 को 31 दिसंबर 2020 को एक लाख डॉलर। तो बैंक ने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया, कितने में बात हुई है, कितने में, 75.40, तो 75.40। चाहे क्वेश्चन बोले चाहे क्वेश्चन ना बोले, बैंक का पे, के पास जो डॉलर आने वाला है बैंक उसको किसी दूसरे को बेचे, किस रेट पे, ये हमारे काम आता नहीं ना, तो पिछले बार काम आया था। अगर देखोगे डायग्राम तो ये वाला रेट हमारे काम कभी नहीं आया। इससे स्वैप लॉस निकलता है, इससे इंटरेस्ट ऑन इनफ्लो आउटफ्लो निकलता है। तो चाहे बोले ना बोले, कवर किया मान लिया जाएगा। ठीक, ओके, यही फेडाई का रूल्स है। ठीक है, 75.40 में 31 दिसंबर को खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया। ठीक, एक महीने पहले गुरु आ गया, वाह, और ड्यू डेट से पहले वो बोलता भाई सुनो ना, बोले आप जो बेचने वाले थे ना मुझको, मतलब आप जो खरीदने वाले थे ना, प्लीज़ एक महीने पहले खरीद लो, मेरे पास डॉलर आ गया भाई, एक महीने पहले आ गया। हद कर दिया यार, अगर एक महीने पहले आ गया तो बैंक को खरीदना तो पड़ेगा, और किस रेट पे खरीदना पड़ेगा, जिस रेट पे बात हुई थी। अब खरीद के करेगा क्या बैंक एक महीने पहले? सर दूसरी बैंक को बेच देगा, 75.22 के हिसाब से दूसरी बैंक हमसे खरीदेगी। यहाँ तक ठीक है <coughs> सर, ठीक है यहाँ तक। अब यार दिक्कत ये है, जब एक महीने बाद इसको इस बैंक को के साथ मैंने कवर करके रखा था ना, ये मुझसे मांगेगा तो मैं कहाँ से ला कर दूँगा? तो मैं और एक कॉन्ट्रैक्ट करूँगा दूसरी बैंक से कि यार एक महीने बाद मैं आपसे खरीद लूँगी 75.42। 75.42 कहाँ से आया होगा? तो 75 दूसरी बैंक बेचेगी ना, 75.27 प्लस 15।
यहाँ तक हो गया, बोलो हाँ हाँ। चलो भाई सबसे पहले स्वैप लॉस या गेन की बात करते हैं, उसमें ज़्यादा मजा आता है। सर कस्टमर पहले आ गया था और उसने मुझको दे दिया था एक महीने पहले डॉलर, तो दूसरी बैंक ने मुझसे ख़रीदा 75.22 का, मैंने उसको सेल किया और फिर मैंने उससे वापस बाय किया। मैंने उसको सेल किया था 75.22 और मैंने बाय किया 75.42 के हिसाब से, तो सर ये स्वैप लॉस है और स्वैप लॉस का पैसा वसूल किया जाएगा। अब बात करते इनफ्लो और आउटफ्लो, तीन ही तो चीज़ है यार। तो यार सर ये कस्टमर पहले आया तो ये मेरा पैसा जा रहा है, पहले आया तो मुझे डॉलर खरीदना पड़ा, तो मैं कहूँगा यार जो मुझे एक महीने बाद पैसा देना था वो तो मुझे एक महीने पहले देना पड़ा, तो मुझे इंटरेस्ट भी तो दे, इंटरेस्ट चाहिए। तो कस्टमर कहेगा भाई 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 पिछले क्वेश्चन की बात करो, सुनो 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 सुनो, ये पैसा आप दे तो रहे हो लेकिन ये जो आपके पास डॉलर आ रहा है वो आप किसी को बेच भी तो रहे हो उस दिन। तो मैं आप आपने पचहत्तर लाख चालीस हजार, सीधी सी बात मैं डॉलर वन लाख पकड़ो, पचहत्तर लाख चालीस हजार रुपये मुझे दिया, पर पचहत्तर लाख बाईस हजार आ भी तो गए आपके पास। नो डाउट आपका आउटफ्लो है एक महीने पहले, तो मैं नेट आउटफ्लो पे आप मुझसे इंटरेस्ट वसूल कर सकते हो। पचहत्तर लाख चालीस हजार किस्मत अच्छी है, पचहत्तर लाख चालीस हजार गया पर पचहत्तर लाख बाईस हजार आया भी, तो अठारह हजार पे आप मुझसे इंटरेस्ट ले सकते हो क्योंकि ये कैश आउटफ्लो। बस खत्म, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये भी वसूल किया जाएगा, ये भी, ये भी, तो टोटल मिलाकर इतना पैसा वसूल किया। एक अच्छा पॉइंट इसमें और लिखा है, बस इस वजह से मैं क्वेश्चन करवा रहा था यहाँ। और पॉइंट ये लिखा है कि भैया मिस्टर गुरु सोचता है यार ये अर्ली डिलीवरी मिल गया ना डॉलर उधर से, मत जाओ बैंक के पास, बैंक को बताओ भी मत, एक काम करो यार वो डॉलर कहीं जमा कर दो ना यार, और एक महीने की तो बात है, जमा कर दो, कैंसिलेशन वगैरह वगैरह, स्वैप लॉस और इंटरेस्ट, इन सब का चक्कर नहीं रहेगा, सब चक्कर, चक्कर खत्म। तो बोले जमा कर दो, तीन परसेंट पर एनम की कमाई भी होगी। तो डॉलर वन लाख जमा करेंगे और एक महीने में इंटरेस्ट भी मिल जाएगा, और जो इंटरेस्ट आएगा फिर तो बुक हो चुका है, लेकिन बुक आपका एक लाख पे हुआ था, एक लाख को मल्टीप्लाई होगा 75.40 के हिसाब से, और जो इंटरेस्ट है उसके लिए आपको फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बुक करना पड़ेगा, मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा 75.22 प्लस point one zero, seventy five point three two पे इंटरेस्ट के लिए बुक कर लेना। दैट्स इट। कोई बताएं।
अगर आप एक लाख डॉलर को तीन परसेंट के लिए इकतीस दिन के लिए इन्वेस्ट करोगे तो इतना इंटरेस्ट मिलेगा। जो एक लाख डॉलर उसके लिए तो ऑलरेडी बुक था और जो बचे हुए के लिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बुक कर लेंगे तो इतना मिलेगा। तो Option टू is higher वाला। अब आ गया फैट ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, या सीधी बात है overdue forward contract. Overdue forward contract है, अगर कस्टमर किसी वजह से ड्यू डेट पर नहीं आ पाया, ड्यू डेट से लेट आया, ड्यू डेट के बाद उसने इंटीमेशन भी नहीं किया, तो भाई साहब फिर उसको छोड़ेंगे नहीं। उससे स्वैप लॉस भी वसूल किया जाएगा, उससे आउटफ्लो इनफ्लो पे इंटरेस्ट भी वसूल किया जाएगा, उसको देंगे कुछ नहीं, और उससे कैंसिलेशन चार्जेस भी वसूल किया जाएगा, उसको देने, देना कुछ नहीं है क्योंकि वो लेट से आया। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं। हालाँकि सर कितना दिन था, पहले पंद्रह दिन था, अब तीन दिन है। हालाँकि कुछ इंस्टीट्यूट कुछ भी कर सकता है क्योंकि पिछले अटेम्प्ट में उन्होंने पंद्रह ओल्ड वाला ड्यू डेट, सर उन बातों पे अब वक्त नहीं है, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि अगर ये बीस जून भी रहता तो अब चिंता मत करना, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, पढ़े। Yes sir, importer booked a forward contract with his bank on दस अप्रैल पर डॉलर। इंपोर्टर शब्द लिखा है, मतलब, मतलब बैंक बेचेगा। कितने में बात हुई है? दस जून को दो लाख डॉलर सिक्सटी फोर पॉइंट फोर इस रेट पे बात हो चुकी। बैंक बेचेगा सिक्सटी फोर पॉइंट, कब बेचेगा? दस जून को। दस जून के लिए बात हो चुकी, दस जून के लिए। अब बेचेगा तो कवर भी किया होगा, यस सर, और कवर किया पोजीशन 64.28 में, ये 64.28 मतलब 10 जून को खरीदेगा 64.28 में और बेच देगा 64.4000 में। कोई दिक्कत की बात है क्या? नहीं सर, that's it. 10 जून को और रेट्स दे रखे हैं 10 जून को। स्पॉट का मतलब सर जून के लिए किसी भी डेट के लिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, स्पॉट जुलाई मतलब जुलाई के लिए किसी भी डेट के लिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। तो ये 10 जून का रेट दिया, ये 13 जून का रेट दिया, एक्शन रेट दिया पॉइंट वन परसेंट, इंटरेस्ट दे रखा बारह परसेंट। ये लाइन इंपॉर्टेंट है। इंपोर्टर आया, ऐसा नहीं कि नहीं आया, आया, और कब आया? 13 जून को आया। हे भगवान, और बोल रहा कि प्लीज सर एक्सटेंड कर दीजिए कॉन्ट्रैक्ट 10 अगस्त के लिए। वो 13 जून को जब आया, आया होगा, सबसे ज्यादा बुरी प्रॉब्लम आ गई 10 जून को। उसकी वजह क्या है? ये भाई साहब ये वाला जो बैंक है ये कह रहा है जैसी 10 जून आई मेरा कस्टमर तो आया नहीं है, और उसके पास तो, मेरे पास अभी 3 दिन बाकी, 3 दिन में वो कभी भी आ सकता है। पर प्रॉब्लम ये आ गई कि ये भाई साहब जो है ये वाला बैंक मुझे परेशान करने लगा कि भाई ले जाओ, आपने बोला था डॉलर खरीदेंगे तो बोले खरीदना तो पड़ेगा।
मुझे 64.28 को 10 जून का खरीदना ही पड़ेगा डॉलर। करे क्या उसका सर? उसको बेच दो भैया किसी को, क्या करोगे? तो मैंने बेच दिया, मतलब दूसरी बैंक ने उस दिन खरीद लिया। और कितने में खरीदा होगा दिख रहा है, ये खरीदा कितने में होगा, सिक्स, इस दिन 10 जून को 63.8000 में खरीदा। पर ऐसा नहीं कि कस्टमर आ नहीं सकता, 3 दिन का तो वैसे भी टाइम है, कस्टमर आ भी सकता है। यस, तो यार मुझे एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बाय करना ही पड़ेगा, मतलब फो-, एक कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट खरीदने का, बाई चांस आ गया तो, और वो जून में कभी भी आ सकता है। यस, तो देखो स्पॉट जून लिखा, जून में कभी भी स्पॉट जून, और दूसरी बैंक बेचेगी 63.9500। ओके सर, तो सबसे पहले 10 जून की, अब 13 जून को कस्टमर आया और कस्टमर आया बोलता है सुनो ना भाई, कस्टमर आया और आपसे क्या बोल रहा है कि प्लीज़ एक्सटेंड कीजिए 10 अगस्त के। पहली बात कस्टमर गलत बात है, सबसे पहले कैंसिलेशन चार्जेस तो दे ही दो। बोले कैंसिलेशन चार्जेस क्या? बोले हमने आपको बेचने के लिए बात किया था कितने में, 64.40, हम तो बेचेंगे और वापस आपसे खरीदेंगे। आप 13 जून को आए ना, यस, तो 13 जून को ये वाला रेट सर, मतलब रेट कौन सा आएगा? आप तो बोल रहे थे कि दोनों ही रेट एक डेट के होना चाहिए। बेटे मेरी बात समझो, अब सुनो, कस्टमर का हम 13 जून तक वेट करेंगे। कस्टमर अगर 13 जून के बाद भी आए तो ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। अब कैंसिलेशन 13 जून को, अब हमें रेट कौन सा देखना है, तो मेरी बात समझने की 13 जून का रेट देखना है। यहाँ आप हालाँकि उस समय में जब हमारा, अ, कैंसिलेशन चल रहा था मैंने कहा दोनों ही रेट एक ही डेट के होना चाहिए, लेकिन ओवर ड्यू हुआ तो 13 जून तक वेट करेंगे और आपको यहाँ का 13 जून का रेट लेना पड़ेगा कैंसिलेशन के लिए। याद रखना 13 जून का ड्यू डेट के 3 दिन का आपको टाइम दिया गया। तो 63.6800 उसमें से माइनस हो जाएगा Margin, खरीदने का रेट है, तो इसी को उसने क्या बोला है, कैंसिलेशन रेट, मतलब अपोजिट रेट ना यार। एक कौन सा रेट था सर, ये सेलिंग रेट था, तो काटने के लिए अपोजिट रेट लेना पड़ेगा। याद रखना 13 जून का रेट लिया 63.613, और आपको राउंडेड ऑफ करना है तो मैंने राउंडेड ऑफ कर के बताया है और राउंडेड ऑफ करके बताया 63.6175, ठीक है, 63 को मैंने 75। आगे लिखा amount payable on dollar 2 lakh कितना आएगा ये बताओ, 2 लाख डॉलर पर कितना, तो एक तो सेलिंग रेट है, मतलब वो कैंसिलेशन चार्जेस पूछ रहा है। सेलिंग रेट इतने पे बेचने की बात हुई थी, इतने पे खरीदने की बात हुई थी, तो गेन हो रहा है बैंक को, और जो गेन हो रहा है इसकी वजह से वो प्रॉफिट आपसे वसूल किया जाएगा। ये नॉर्मल जैसे कैंसिलेशन था वैसे कैंसिल। और सर अगर कस्टमर को फायदा हो रहा तो कस्टमर को ट्रांसफर नहीं हो, तो ये वाला प्रॉफिट आपसे वसूल किया।
ठीक है, स्वैप लॉस निकल सकता है कि बड़ा आसान है, स्वैप लॉस भी वसूल किया जाएगा। सर ये है स्वैप लॉस, बैंक ने खरीदा फिर बेचा, तो ये सब सिक्सटी थ्री पॉइंट, सर ये स्वैप लॉस भी वसूल किया जाएगा। अब बात करते इंटरेस्ट की। यस सर, इंटरेस्ट की बात करते। अब इंटरेस्ट की बात कैसे होगा सर, एक बात बताऊं, बैंक ने इसको बेचा, पैसा आया, हम नहीं दस जून की, दस जून को, दस जून की बात करो, दस जून, दस जून को सर हमको मजबूरी में खरीदना पड़ा, पैसा गया कैश आउटफ्लो, और हमने दूसरे को बेच दिया, ये कैश इनफ्लो। तो देखते हैं नेट क्या आ रहा है और उस पर इंटरेस्ट आ जाएगा। कैश आउटफ्लो sixty four point two eight double zero के हिसाब से, मतलब ये दिख रहा है sixty point four two eight और ये आएगा sixty three point eight triple zero. तो यार नेट कैश आउटले है तो इस पर इंटरेस्ट लगेगा बारह परसेंट तीन दिन का, ninety four point six eight. तो इंटरेस्ट ऑन आउटफ्लो होता तो कस्टमर को ट्रांसफ़र नहीं करते, और यहाँ अगर स्वैप गेन होता तो भी हम कस्टमर को ट्रांसफ़र नहीं करते। तो बताओ न्यू कॉन्ट्रैक्टेड रेट क्या आएगा। सामने वाला क्या बोल रहा था सर, कस्टमर बोल रहा था मुझे प्लीज़ दस अगस्त को कर दीजिए, आप यहाँ खड़े हो कस्टमर यहाँ आया, आप इसकी बात मत करना, न्यू कॉन्ट्रैक्ट। सर तेरह जून को आया कस्टमर, अगर तेरह जून को कस्टमर आया तो मैंने कहा भैया अगस्त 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 स्पॉट अगस्त, मतलब अगस्त में कभी भी। तो अब बेचने का कॉन्ट्रैक्ट है ना ओरिजिनल, तो बैंक बेचेगा कितने में, सिक्सटी थ्री पॉइंट नहीं sixty four point two five double zero, खरीदने का कि बेचने का, बेचने का है sixty four point two five double zero में Margin क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो न्यू कॉन्ट्रैक्टेड रेट आ जाएगा। तो ये राउंडेड ऑफ करके है। टोटल कस्टमर से कितना पैसा वसूल किया जाएगा, एक तो कैंसिलेशन चार्जेस आएगा, कब, तेरह जून को कितना वसूल किया जाएगा, और स्वैप लॉस आएगा, और interest on outlay of fund आएगा, तो ये आएगा टोटल कॉस्ट। ठीक है जी, दैट्स इट। कैंसिलेशन इतना ही था। अब हम स्पीड से आगे निकलते हैं, बहुत हो गया, इतना लंबा FOREX जाएगा तो फिर खूब हो गया। चलो जी, <clears throat> फॉरेन करेंसी अकाउंट, आ, इसमें नॉस्ट्रो अकाउंट है, वॉस्ट्रो अकाउंट है, लोरो अकाउंट है, और यहाँ जो बात करेंगे नॉस्ट्रो अकाउंट की, वॉस्ट्रो और लोरो कोई काम का नहीं है। नॉस्ट्रो अकाउंट में बेसिकली क्या है कि यहाँ जो इंडियन बैंक है उसका एक अकाउंट यूएस बैंक में होगा, करंट अकाउंट। अगर कोई भी कस्टमर आता है इंडियन बैंक के पास कि मुझको डॉलर चाहिए, तो ये यहाँ रुपया दे देता है और ये बैंक का एक करंट अकाउंट है, वहाँ से डॉलर ट्रांसफ़र हो जाता है, सिंपल सी बात है। ठीक है।
नॉस्ट्रो अकाउंट में हमें आता क्या? नॉस्ट्रो अकाउंट में हमें आता दो चीज़ें, कैश पोजीशन और एक्सचेंज पोजीशन। कैश पोजीशन की तो ज़रूरत पड़ेगी कि यार नॉस्ट्रो अकाउंट में, बैंक अकाउंट में कितना पैसा है, ये तो हमको पता करना पड़ेगा। एक्सचेंज पोजीशन में हमको देखना है कि लॉन्ग है कि शॉर्ट है, कि उसके हिसाब से हम अपना जो है ओपन नहीं रखते हैं पोजीशन, रिस्क ज़्यादा नहीं लेते। ठीक है, ठीक है सर, सारी कहानी तो सुना नहीं सकता। अब सवाल ये है कि कैश में कब फ़र्क पड़ता है और एक्सचेंज पोजीशन में कब फ़र्क पड़ता है, ये हमें डिसाइड करना। मान लो सर हमारा डॉलर जमा है एक लाख डॉलर नॉस्ट्रो अकाउंट में, अब हमने ट्रांसफ़र करवाया remittance, spot transfer, remitted by TT शब्द लिखा है। तो जैसे ही हमने कहा यार आप, हमने अपने बैंक वाले को बोला कि एक उसमें से दस हज़ार डॉलर किसी और को दे देना, तो हमारे अकाउंट से खत्म, और हमारा क्योंकि हमने बेच दिया है तो ये शॉर्ट पोजीशन हो जाए। फॉरवर्ड सेल किया, it mean सामने वाले से बोला, सामने वाला आया बोलता हमके तीन महीने बाद बेच देना। बैंक से कहा कि बैंक कह रहा है कि हम आपको तीन महीने बाद बेचेंगे, हमारे कैश पोजीशन पे तो फर्क नहीं पड़ेगा, पर एक्सचेंज पोजीशन पे फर्क पड़ जाएगा, क्योंकि हमें हमारा पोजीशन क्रिएट हो गया शॉर्ट पोजीशन। बाद में अगर रेट बढ़ाना तो आप बर्बाद हो जाओगे, क्योंकि आपने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया है। इसलिए हमने कहा भाई पोजीशन हमारा कौन सा है, शॉर्ट। हम ये पोजीशन निकालते क्यों, ताकि हम अपना पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करें, खत्म करें पोजीशन। सर टीटी परचेस किया, परचेस किया तो यार हमारे अकाउंट में प्लस हो जाएगा और हमारा लॉन्ग पोजीशन हो जाएगा। सर ड्राफ्ट कैंसिल किया, इस पे आ जाता ड्राफ्ट कैंसिल किया, तो मैंने आपको एग्जांपल दिया था, आप आए और मैंने डीडी इश्यू कर दिया, डिमांड ड्राफ्ट डॉलर में। इसका मतलब डीडी जब लगेगा तो मेरे अकाउंट से पैसा कट जाएगा। तो डीडी जब इश्यू होता है तो हमारे अकाउंट से भी डेबिट हो जाएगा। कैश पोजीशन पे अभी फर्क नहीं पड़ेगा, फ्यूचर में फर्क पड़ेगा। पर अगर वो डीडी कैंसिल हो गए तो शॉर्ट पोजीशन था, वापस क्या हो जाएगा, लॉन्ग पोजीशन हो जाएगा। बिल परचेस के लिए लॉन्ग पोजीशन, कैश में फर्क नहीं पड़ेगा। और फॉरवर्ड परचेस करे तो फॉरवर्ड परचेस कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया, फॉरवर्ड परचेस कॉन्ट्रैक्ट है तो लॉन्ग, पर अगर परचेस कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया तो शॉर्ट। ठीक है सर, डिटेल में डिस्कशन किया है यार। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 102 देखते हैं। देखा, you as a dealer in foreign exchange have the following position in SF on thirty first October 2009। चलो सर, इसको मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में बनाया नहीं था, ये तो हमारे हमने कॉपी में ही कर लिया था, पेन कॉपी से।
तो नोस्ट्रो अकाउंट में क्रेडिट बैलेंस है एक लाख और पोजीशन जो है वो पचास हज़ार का ओवरबॉट पोजीशन है, मतलब हमारा लॉन्ग पोजीशन है। तो देखो ये पोजीशन हो गया और ये कैश अकाउंट हो गया, मतलब नोस्ट्रो अकाउंट में हमारे पास नोस्ट्रो अकाउंट में एक लाख रुपए का क्रेडिट बैलेंस है और हमारा यहाँ पोजीशन लॉन्ग और शॉर्ट करके लिख दिया तो हमारा पचास हज़ार का लॉन्ग पोजीशन है, की बात नहीं, ठीक। परचेस बिल परचेस किया है तो मैंने कहा कि कैश पोजीशन में फ़र्क नहीं पड़ेगा, एक्सचेंज में बिल परचेस किया तो यहाँ अस्सी हज़ार आ जाएगा। इसके अलावा फॉरवर्ड सेल किया है तो सर शॉर्ट पोजीशन आ जाएगा। तो फॉरवर्ड परचेस कॉन्ट्रैक्ट है, परचेस पे लॉन्ग पर शॉर्ट, कैश पे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। रेमिटेड बाय टीटी दोनों जगह, रेमिटेड मतलब सेंड करना, तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड सोल्ड किया और यहाँ भी शॉर्ट पोजीशन आ गया। ड्राफ्ट कैंसिल हुआ मतलब ड्राफ्ट इश्यू हुआ होगा तो शॉर्ट, तो अब क्या आ जाएगा ये लॉन्ग, इधर फर्क नहीं पड़ेगा। अब यार देखोगे तो अगर मेरा कैश पोजीशन में सर पच्चीस हज़ार डॉलर या यूरो या एस एफ, पच्चीस हज़ार एस एफ रखा हुआ है सर हमारे पास कैश में, और यहाँ ओवरबॉट पोजीशन है कि सर एक लाख पैंसठ हज़ार है शॉर्ट और ये लॉन्ग, तो सर ओवरसोल्ड पोजीशन है पाँच हज़ार। ओके, अब ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, नीचे वाला। वो क्या कह रहा है यार कि यार हमें क्रेडिट बैलेंस पच्चीस हज़ार नहीं चाहिए था, हमें थोड़ा सा ज़्यादा मेंटेन करना, हमें तीस हज़ार एस एफ चाहिए, तीस हज़ार एस एफ। तो पहले कैश पोजीशन को आपको ठीक करना पड़ेगा। कैश पोजीशन में पच्चीस हज़ार एस एफ नहीं चाहिए, तीस हज़ार, तो सर हमें स्पॉट बाई करना पड़ेगा पाँच हज़ार। पर जैसे स्पॉट बाई कर रहे हो तो यहाँ आपका लॉन्ग पोजीशन क्रिएट हो गया और उसकी वजह से पोजीशन आपका जीरो हो गया। पर वो बोल रहा नहीं पोजीशन में तो हमको दस हज़ार ओवरबॉट पोजीशन चाहिए, तो सर फॉरवर्ड बाय करना पड़ेगा। हमने फॉरवर्ड बाय कर लिया क्योंकि कैश पे फर्क नहीं पड़ेगा। याद रखना जब भी ये मेंटेन करने के लिए बोलेगा पहले कैश पोजीशन को ठीक करोगे उसके बाद, और कैश पोजीशन को ठीक किससे करोगे सर स्पॉट से, और एक्सचेंज पोजीशन को ठीक किससे करोगे सर फॉरवर्ड से। Question number 105 time pass question है। 15 मिलियन चाहिए किसी और बैंक को, 15 मिलियन रुपया चाहिए, उसको रुपया खरीदना है, तो वो इंडियन बैंक से रुपया खरीदने का सोचा। सर उसे रुपया क्यों खरीदना, क्योंकि इसको फंडिंग करना है वॉस्ट्रो अकाउंट में या जो भी नाम देगा, तो भाई रुपया खरीदना है तो हम, हम जो है रुपया बेचेंगे। सामने वाली बैंक क्या करेगी सर, इसको रुपया खरीदना है अगेंस्ट डॉलर, और रेट किसका दिया सर, डॉलर का दिया, मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा, ये वाली बैंक डॉलर खरीदेगी, तो ये वाला रेट आ जाएगा। सिंपल है ये। 106 भी वैसे ही है, नहीं भी करोगे तो चलेगा। 107 अच्छा क्वेश्चन है सर, 107 करेगी, यस। पढ़ते हैं।
पढ़ते हैं, पढ़ते हैं, पढ़ते हैं। बोल रहा है सन लिमिटेड इंपोर्ट कर रहा है इक्विपमेंट थर्टी फोर हंड्रेड लैक्स का, ठीक है। इंपोर्ट किया, इंपोर्ट किया तो पेमेंट करना है येन थर्टी फोर हंड्रेड लैक्स। जब पेमेंट करना है आज तो पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से करें सर? ये करेंसी और बोरिंग का क्वेश्चन स्टार्ट हो गया कि हाँ जी। चौंतीस सौ लाख का अरेंजमेंट कहाँ से करें? आप इंडिया से कर सकते हो, अठारह परसेंट पर एनम के हिसाब से क्वार्टरली कंपाउंडेड लगेगा, ठीक है। येन थर्टी फोर हंड्रेड खरीदने के लिए जितना रुपया लग रहा है उतना रुपया उधार ले लेना। कितने परसेंट के हिसाब से? अठारह परसेंट पर एनम के हिसाब से। बात खत्म। ओके, या तो इंडिया से ना उधार लेके आप जापान से ही उधार ले सकते हो, ओसाका ब्रांच से, और वो आपको दो परसेंट लेगा एक सौ अस्सी दिन का, मतलब छः महीने का है, छः महीने का दो परसेंट चार्ज करेगा, बहुत कम। पर ये उधार क्यों देगा? तो उन्होंने कहा कि यार ओसाका ब्रांच उधार क्यों देगा? तो बोले कोई बैंक इसको गारंटी दे देगा और यहाँ की बैंक गारंटी देने पे वन परसेंट कमीशन भी चार्ज करेगा। मतलब यार ओसाका ब्रांच से उधार लेने में हमें ये जाएगा लोन और कमीशन जाएगा वन परसेंट, ठीक है। एक्सचेंज रेट दिया है rupees hundred is equal to तीन सौ चालीस येन, तो मैंने इसको ठीक से लिख लिया येन पर रुपीस और येन पर रुपीस, ठीक है। एक रुपया बराबर कर दिया, यहाँ सौ रुपया बराबर है, मैंने एक रुपया बराबर कर दिया। कमीशन कितना परसेंट लगेगा? बोले दो परसेंट है बारह महीने का, तो छः महीने का वन परसेंट। इसमें कोई दिक्कत है क्या? नहीं। चले आगे। तो सबसे पहले लोन कहाँ से ले? सर लोन ले लेते हैं हम इंडियन बैंक से। अगर हम इंडियन बैंक से लोन लेते हैं तो थर्टी फोर हंड्रेड लाख से ये लेना पड़ेगा। आज का रेट क्या है सर? आज का रेट है three point four zero. Three point four zero से डिवाइड किया क्योंकि ये येन रुपीस का रेट दिया, तो सर एक हज़ार लाख रुपया लगेगा। एक हज़ार लाख अठारह परसेंट पर एनम के हिसाब से क्वार्टरली कंपाउंडेड इतना पैसा जाएगा मेरा छः महीने बाद। सर जापान से लोन ले तो, तो दो परसेंट के हिसाब से लोन मिल जाएगा, तो ठीक छः महीने बाद थर्टी फोर हंड्रेड लैक्स येन का रिपेमेंट नहीं करना पड़ेगा, उससे थोड़ा सा ज़्यादा, और इसको हमें फॉरवर्ड रेट पे खरीदना पड़ेगा, तो इतना रुपया जाएगा। ये तो सिंपल है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, पर कमीशन भी तो लगेगा और कमीशन आज कैलकुलेट हो, तो लोन अमाउंट निकाल लेते हैं। सर कमीशन लगेगा थर्टी फोर हंड्रेड है लोन अमाउंट, उसका one percent thirty four lakhs yen आज के रेट पे रुपीस, क्योंकि जो कमीशन देना वो तो इंडियन बैंक को देना है, तो आज के रेट पे रुपीस कमीशन का कितना हो गया? दस लाख।
बस मैंने आपसे ये बोला था यार कंपैरिजन करना है तो ये है छः महीने का, छः महीने बाद का कैश आउटफ्लो, ये भी है छः महीने का। कमीशन तो प्रेजेंट वैल्यू, इसको भी फ्यूचर वैल्यू कर दे। ये मान के चलो कि कमीशन के लिए जो पैसा लग रहा है ना दस लाख रुपया, वो हम उधार लेंगे इंडियन बैंक से, वो है अठारह परसेंट पर एनम क्वार्टरली कंपाउंडेड, तो उसके हिसाब से कमीशन फ्यूचर वैल्यू है टेन पॉइंट नाइन टू। और जापान से उधार लेने में एक ये पैसा जाएगा और एक ये पैसा जाएगा, इन दोनों को जोड़ दिया तो इतना जा रहा है जापान से, ठीक है। तो लिखा है loan from Japan is better due to lower cash. अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन वन थ्री तो कई बार आया है भाई, वन वन थ्री पढ़े जी। आपकी बैंक लंदन ऑफिस में है, ठीक है, लंदन का ऑफिस है, लंदन में कौन सा करेंसी चलती है, पाउंड, और आपके पास डॉलर है भाई एक्सेस में, डॉलर पाँच लाख एक्सेस में, ठीक है। कितने पीरियड के लिए, तीन महीने, तीन महीने के लिए आपके पास डॉलर पड़ा हुआ है। हालांकि आपके यहाँ तो पाउंड चलता है, पर चलो ठीक है, डॉलर पड़ा हुआ हो सकता है। The cost of fund, और जो डॉलर है उसका फंड का कॉस्ट कितना, चार परसेंट, मतलब जिसका भी डॉलर रखा हुआ ना भाई वो आपसे चार परसेंट चार्ज कर रहा है, मतलब उसको जब वापस करना पड़ेगा तो पाँच लाख डॉलर नहीं करना पड़ेगा, उससे ज़्यादा, ठीक है सर। चार परसेंट मतलब यार तीन महीने बाद पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर वापस करना पड़ेगा। आ, अब यार इस पाँच लाख डॉलर को करे क्या, तो बोले इस फंड को आप चाहो तो लंदन में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, याद रखना लंदन में पाउंड चलता है। सर न्यूयॉर्क में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, सर न्यूयॉर्क में डॉलर चलता है। और सर इसके अलावा फ्रैंकफर्ट में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, यहाँ यूरो चलता है। यूरो चलता कैसे पता लगा, आगे लिखा हुआ है, फिर से बता रहा हूँ। आ, सर यूके में इन्वेस्टमेंट करने पे पाँच परसेंट मिलेगा, और सर न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट करने पे आठ परसेंट मिलेगा, फ्रैंकफर्ट पे इन्वेस्टमेंट करने पे तीन परसेंट मिलेगा। बस शर्त यह है कि आपके पास है डॉलर, अगर यूके में इन्वेस्ट करना है तो पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, यूएस में इन्वेस्टमेंट करना है तो डॉलर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और आप समझ गए। The market rate in London for dollar and euro are as under. बस ये इंपॉर्टेंट है कि ये लिखा क्या है। स्पॉट रेट दिया हुआ वन मंथ, लिखा London on New York, London on New York, तो लंदन ऑन न्यूयॉर्क जब भी ऐसा लिखा रहेगा इसका मतलब वो पूछ रहा है लंदन मतलब ये हो गया पाउंड, डॉलर पर पाउंड। अगर ये नहीं भी, इससे भी समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ से समझ में आ गया हमारा डॉलर पर पाउंड, क्योंकि ये पाउंड का ही रेट है, ठीक है। न्यूयॉर्क में डॉलर चलता है ये हमको पता अच्छे से। लंदन ऑन फ्रैंकफर्ट मतलब पाउंड यहाँ आएगा, जब भी लंदन की बात हो रही है तो पाउंड यहाँ आ रहा है, और कॉमन करेंसी है तो पाउंड यहाँ आ गया और इधर क्या आ गया यूरो। बताइए किस सेंटर से फायदा है, ठीक है।
अब पहले समझते हैं कहानी सारी और स्पीड से काम करेंगे। ठीक है सर, सबसे पहले एक काम करते यार, अ, कहाँ इन्वेस्टमेंट कर देते सर? हम लंदन में इन्वेस्टमेंट करते। तो आपके पास कौन सी करेंसी है सर? हमारे पास है पाँच लाख डॉलर, और पाँच लाख डॉलर है तो डॉलर को सबसे पहले हमें पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ये रेट है। तो sir bank dollar, bank pound बेचेगा तो one point five three nine zero पे पहले कन्वर्ट कर लिया, किस हिसाब से? One point five three nine zero के हिसाब से। सर ये डॉलर है, ये पाउंड है, तो डिवाइड हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। कन्वर्ट करके हमने यहाँ इन्वेस्ट कर दिया, कर दिया। तो हमारे पास जो करेंसी आई वो कौन सी करेंसी आई? पाउंड आई विथ इंटरेस्ट। बात समझ में आ रही है ना? यस सर, एक बार दिखा दो ना सर। यस, हमने कन्वर्ट किया one point five three nine zero के हिसाब से, और कन्वर्ट करने पे हमारे पास पाउंड आ गया इसमें, और इस पाउंड को हमने इन्वेस्ट कर दिया, तो ठीक ये पाउंड मिलेगा हमको ठीक तीन महीने बाद। अब इस पाउंड को मैं डॉलर में कन्वर्ट नहीं कराऊँगा, सुनो, सामने वाले को मुझे, मैं तो यूके का रहने वाला हूँ तो मुझे तो पाउंड में ही आंसर चाहिए यार। तो मेरे पास पाउंड, एक काम करो ना यार, सामने वाले को देना कितना सर? सामने वाले को पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर देना है, तो उतना उस पाउंड जितना मेरे पास पाउंड जमा हो गया उसमें से पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर खरीदने के लिए जो पाउंड लगना है वो लगा दो, बचा हुआ हमारा फायदा। तो हमें क्या खरीदना है? हमें पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर खरीदना है। तो बैंक पाउंड खरीदेगा, तो सर कब खरीदेगा? तीन महीने बाद। तो one point five three eight zero और अस्सी क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, ये वाला रेट है। तो हमें पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर, अ, खरीदना है और रेट पाउंड का दिया तो डिवाइड हो जाएगा, तो इतना पाउंड खर्च हो जाएगा। इतना अवेलेबल था पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर खरीदने के लिए, इतना पाउंड लग जाएगा तीन महीने बाद, तो तीन महीने बाद हमको इतना गेन हो जाएगा वन सिक्स सिक्स थ्री। अच्छा क्वेश्चन सर, अगर डॉलर में इन्वेस्ट करें तो डॉलर में इन्वेस्ट करें तो इसको कन्वर्ट करवाने की ज़रूरत नहीं है, सीधा आठ परसेंट पे इन्वेस्ट कर दो, मतलब तीन महीने का कितना मिलेगा उस हिसाब से देख लो। तो तीन महीने का सर आठ परसेंट, तो आठ इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, दो परसेंट, तो पाँच लाख into one point zero two, तो सर पाँच लाख दस हज़ार डॉलर मिलेगा, पाँच लाख दस हज़ार, उसमें से हम पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर वापस भी कर देंगे, तो सर हमारे पास पाँच हज़ार डॉलर बच जाएगा। और जो पाँच हज़ार डॉलर बचेगा मेरे पास, उस पाँच हज़ार डॉलर से मैं बैंक पाउंड बेचेगा, बेचेगा तो इस रेट पे बेचेगा one point five three nine zero plus point eight five, ठीक है, पाँच हज़ार वन पॉइंट फाइव थ्री ये बैंक पाउंड बेचेगा, मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा इस रेट पर, तो फाइनली आ गया ये। अगर न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट, सर न्यूयॉर्क को छोड़ो, अगर हम यूरो में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो यहाँ बहुत ज़्यादा झंझट है। उसकी वजह है, सबसे पहले इस पाँच लाख को सुनोगे ध्यान से, सबसे पहला काम है इस पाँच, इस पाँच लाख डॉलर को पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। वो तो सर हम कर ही दिए ऑलरेडी, ये पाउंड में ही तो कन्वर्ट कर दिए पाँच लाख को, ये पाउंड में कन्वर्ट हो गया। अब इस पाउंड को हमें यूरो में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि हमें कहाँ जाना, फ्रैंकफर्ट जाना है। तो सर बैंक पाउंड खरीदेगा one point eight two six zero के हिसाब से, आज की बात करो ना, बैंक पाउंड खरीदेगा क्योंकि डॉलर से पाउंड आ गया, पाउंड से यूरो, और पाउंड का ही रेट दिया। तो सर देखिए, यस, पहले तो हमने पाउंड में कन्वर्ट कर दिया और one point eight two six zero pound और पाउंड का रेट दिया, तो इतना यूरो मिल जाएगा। इतने यूरो को हमने इन्वेस्टमेंट कर दिया तीन परसेंट के हिसाब से, तो इतना यूरो मिलेगा। अब पहले इस यूरो को पाउंड में कन्वर्ट कर दीजिए। तो सर बैंक पाउंड बेचेगा, बैंक पाउंड बेचेगा, बेचेगा तो नाइन जीरो और वन पॉइंट फोर जीरो प्लस हो जाएगा। बैंक पाउंड बेचेगा, यस, माइनस क्यों हो रहा, one point eight two nine zero, sir descending order में है ना यार, ओके सर माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो गया तो ये रेट आ गया, ये है यूरो और रेट दिया पाउंड का, डिवाइड हो जाएगा तो इतना पाउंड मिलेगा। और पाँच लाख पाँच हज़ार के लिए इतना पाउंड लगेगा, ये तो हम पहले ही कैलकुलेट किए, तो दो हज़ार बाईस का यहाँ फायदा। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ओके क्वेश्चन नंबर वन वन सिक्स, ये शायद ये सर कै, इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट का क्वेश्चन है, चलो देखते हैं। तो सर इसमें होता क्या है, इसमें कुछ होता नहीं है। इसमें क्या है, एक्स वाई जेड एक कंपनी है और उसकी सब्सिडरी है, एक्स वाई उसकी सब्सिडरी है यूके में, जहाँ पाउंड चलता है, एम्स्टर्डम में और स्विट्जरलैंड। और बोले इनके पास सरप्लस अवेलेबल है। यूके के पास सरप्लस कितना, बोले पचहत्तर हज़ार पाउंड। ये सब मेरा लिखा हुआ है तो इस पर ज़्यादा टाइम बर्बाद मत करना, आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। और सर एम्स्टर्डम में सात लाख पच्चीस हज़ार यूरो और स्विट्जरलैंड में सी एच एफ है। अब एक तरीका ये है कि यार सब अपना अपना इन्वेस्टमेंट करें और देखे, अपना अपना इन्वेस्टमेंट करे और देखे कि यार लास्ट में, क्योंकि आपका एक्स वाई, अ, लास्ट में पाउंड में, पाउंड साइड हाँ लास्ट में पाउंड में, पाउंड में कितना पैसा हो जाता है। It means ये अपना इन्वेस्टमेंट करे, ये अपना इन्वेस्टमेंट करे, ये अपना इन्वेस्टमेंट करे, इन्वेस्टमेंट का जो भी रेट है हम देख लेंगे। और फिर लास्ट में देखेंगे कि यार, और फिर इसको कन्वर्ट कर देंगे, इसको भी पाउंड में कन्वर्ट कर देंगे इसमें, और लास्ट में देखेंगे कितना पाउंड है। दूसरा है इसको अभी की अभी यहाँ ले आए स्पॉट रेट पे, और फिर जितना भी पाउंड है सबकी सब इन्वेस्टमेंट करे और फिर देखिए कि कितना पाउंड है। मतलब स्वैपिंग और विदाउट स्वैपिंग, सेंट्रलाइज डिसेंट्रलाइज। सबसे पहले एक काम करते हैं, अपना अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे। अगर अपना अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे तो यूके में पचहत्तर हज़ार पाउंड पर कितना इंटरेस्ट मिलेगा, तो ज़ीरो से एक लाख पे वन परसेंट, वन परसेंट मिलेगा, ठीक है सर। और सर दूसरे पे सात लाख पच्चीस हज़ार यूरो पे सात लाख पच्चीस हज़ार दो परसेंट। और सर तीसरा C H F, C H F है nine nine eight zero seven seven, इस पे नाइन, यहाँ इसके बीच में आ गया तो पॉइंट फाइव परसेंट। तो चलो अपना अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं। ये किया, ये किया, ये किया, अपना अपना इन्वेस्टमेंट किया, तो ये इंटरेस्ट हो गया, ये टोटल हो गया। 91 डेज के लिए इन्वेस्टमेंट हो रहा है। और सर रेट 91 डेज का, सर इसके लिए तो रेट नहीं क्योंकि हमें पाउंड में ही निकालना है, इसके लिए रेट है, चेक करो, चेक करो, चेक करो, चेक करो, हमें कौन सा 91 डेज वाला, मेरे ख्याल से Forward रेट निकालना पड़ेगा सर, प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा। तो हमने Forward रेट निकाल लिया। हमारे लिए बिड काम का है कि आस्क काम का है। तो रेट किसका दिया है, रेट दिया है यहाँ यूरो का और यहाँ पाउंड का। जरा सोचते हैं सर, यहाँ यूरो आएगा, यूरो बैंक यूरो खरीदेगा, है ना, यस सर, तो ये बिड काम का हुआ। और बैंक, यहाँ बैंक पाउंड बेचेगा तो आस्क काम का हुआ। ये आपको देखना पड़ेगा रेट point six eight five eight, देख लूँ, point six eight five eight plus point double zero three seven, point six eight nine five, बिल्कुल सही है, पॉइंट सिक्स एट नाइन फाइव। और यहाँ आस्क काम का हुआ two point three three two six plus point zero two two eight. आप रेट अपने हिसाब से देख लेना सोच समझ के। रेट डिसाइड करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, यहाँ गड़बड़ कैसे हो रहा है सर। बैंक पाउंड बेचेगा, बिल्कुल सही, तो अच्छा माइनस होगा two point three three two six minus point zero double two eight, two point three zero nine eight, ठीक। कन्वर्ट करोगे, डिवाइड मल्टीप्लाई आपको जानो, यहाँ है यूरो और यूरो का रेट दिया तो मल्टीप्लाई होगा, यहाँ है पाउंड और सी एच एफ का रेट दिया तो डिवाइड हो जाएगा, तो टू नेट कैश बैलेंस ये आ जाएगा। विदाउट स्वैपिंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं स्वैपिंग। स्वैपिंग में भाई सबको आप आज ही के रेट पर ले आओ, ये तो है, इसको मैंने आज ही के रेट पे कन्वर्ट कर दिया, इसको भी मैंने आज ही के रेट पर कन्वर्ट, और जो आया क्योंकि ये 10 लाख से ऊपर चला गया तो 91 डेज के लिए आपको ये वाला इंटरेस्ट मिल गया।
और इस पे आपने इन्वेस्ट किया तो ये आ गया। तो बोला एडवांटेज फॉर स्वैपिंग बताओ, तो विद स्वैपिंग से ये है, विदाउट स्वैपिंग ये था, तो एडवांटेज फ्रॉम स्वैपिंग ये हो। क्वेश्चन है Question number 119, simple question है, 119, कुछ है नहीं है। ये है करेंसी ऑफ इन्वेस्टमेंट, कहाँ इन्वेस्टमेंट करें। आ, सिंपल था, मैंने होमवर्क ही दे दिया तो कुछ है नहीं है, पर फिर भी मैं आपको एक बार डिस्कस कर देता हूँ कि भाई हमारे पास 400 बिलियन रुपया रखा हुआ है, 400 बिलियन, उसमें से आधा, आधा जो है वो 6 महीने बाद लगे। कोई प्लांट खुलने लगाने वाला था मैं श्रीलंका में, 400 बिलियन रुपया है, उसमें से 200 बिलियन अभी लगेगा, 200 बिलियन बाद में लगेगा 6 महीने बाद। तो इस 200 बिलियन को क्या करें? तो बोले आप जापान में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, आप यूएस में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है। बोले जापान में इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपको इक्विटी इंडेक्स, इंडेक्स फंड में इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो बोले उसके बदले में आपको येन में मिलेगा 25 मिलियन और income from stock lending scheme का ये येन मिलेगा, येन मिलेगा। और बोले जो आप इन्वेस्टमेंट करोगे वो 2% डिस्काउंट पे, मतलब उसका वैल्यू 2% कम हो जाएगा। तो सवाल है कि आप इन्वेस्टमेंट कितना कर रहे हो, स्पॉट रेट ये है, येन पर रुपीज़, रुपीज़ का रेट दिया है, मल्टीप्लाई कर लेना, 400 बिलियन है, हाँ बोलो, हाँ सर, तो 400 बिलियन को आपने, अ, 400 बिलियन में से 200 बिलियन ही तो इन्वेस्टमेंट करना है, तो मल्टीप्लाई किया 1.58 से, तो सर 316 बिलियन येन, और वो 2% कम होकर मिलेगा, माइनस टू परसेंट, तो लास्ट में जो हमको मिलेगा वो मिलेगा 309 ये और 25 ये और 11.9276 ये, इतना पूरा हमें मिला। और ये कब मिला? 6 महीने बाद, यस। और उसको कन्वर्ट करेंगे, ये येन है, रुपीस का रेट दिया, डिवाइड कर देंगे 1.57 से, तो इतना मिलेगा अगर हम जापान में इन्वेस्टमेंट करते तो इतना रुपया मिलेगा 6 महीने, ठीक है। और सर अगर हम यूएस में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यूएस में आपको टी बिल में इन्वेस्टमेंट करना है और जितना इन्वेस्टमेंट करोगे उसका 5% मिलेगा, मतलब 2.5%। देख लेंगे, कन्वर्ट करने के लिए रेट दे रखा है, रुपीस का रेट दिया तो सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 200 इंटू यार पॉइंट जीरो वन फोर, तो सर 2.8 बिलियन डॉलर, ठीक है, 2.8 बिलियन डॉलर, और जो भी आया उसमें 5% मतलब 6 महीने का ढाई percent into one point zero two five, Sir two point eight eight seven billion dollar आ गए हमारे पास, दिख रहा है आपको two point eight seven billion dollars. अब उसको इस रेट से कन्वर्ट करेंगे, डिवाइड कर देंगे पॉइंट जीरो वन थ्री, तो सर इसमें भी आ गया two two zero seven six nine two, इसमें भी आ गया two two zero seven six nine two, दोनों में बराबर आ गया, दोनों में बराबर आ गया। तो फिर हम ये बताएँगे कि सुनो ना यार, ये तो इंडेक्स में इन्वेस्टमेंट कर रहा है और ये टी बिल में, तो ये ज़्यादा अच्छा है, इसमें रिस्क कम है, और दूसरा यूएस डॉलर ज़्यादा स्टेबल है ये इनकी अपेक्षा, ये सब कहानी दे रहे। ओके, अब आगे जो क्वेश्चन है वो है ट्रांजैक्शन एक्सपोजर पे, इस पे बात करेंगे हम। सर ये ट्रांजैक्शन और इकोनॉमिक एक्सपोजर क्या है, ये क्वेश्चंस के साथ में समझाऊं तो ज़्यादा समझ, ठीक है। तो सर ये एक है ओमेगा इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, वो इंपोर्ट कहाँ से करता है सर, इंडिया का पर्सन है, इंपोर्ट करता है जर्मनी से, ठीक है, इंपोर्ट जर्मनी से करता है कि सिंगापुर से? तो एक्सपोर्ट करता है जर्मनी को, एक्सपोर्ट करता है जर्मनी, इंपोर्ट करता है सिंगापुर से, सिंगापुर से इंपोर्ट करता मतलब सर जर्मनी से आने वाला है, यस, और क्या आने वाला है चौबीस सौ यूनिट्स इंटू पाँच सौ यूरो, तो सर जर्मनी से आने वाला है बारह लाख यूरो। कब आने वाला है, छः महीने में। पर यार जहाँ से इंपोर्ट किया वहाँ देना तो पड़ेगा, यस, तो सिंगापुर डॉलर आठ सौ इंटू पाँच सौ यूनिट्स, आठ सौ इंटू चौबीस सौ यूनिट सॉरी, तो सर उन्नीस लाख सिंगापुर डॉलर हमको देना है, ठीक है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। और फिक्स कॉस्ट कितना है, एक हज़ार रुपये पर यूनिट, और वेरिएबल कॉस्ट कितना है, पंद्रह सौ रुपये per unit. Current exchange rate ये दिखाई दे रहा है और छः महीने बाद का एक्सचेंज रेट ये हो जाएगा बोल रहा है। तो बताइए गेन या loss due to transaction export. वैसे तो शॉर्टकट से निकाल लूँ, पर सीधी सी बात है इस रेट से जो, अब ध्यान से समझना, सबसे पहले सेल्स लिखते हैं। अब सेल्स में सर जो आने वाला है, क्या आने वाला है, आने वाला है यूरो, तो बैंक यूरो खरीदेगा इस रेट से, इस रेट से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, वही मैंने किया है, इस रेट को 51.50 से मल्टीप्लाई किया तो इतना सेल्स दिख रहा है। और छः महीने बाद, छः महीने बाद 52 के हिसाब से ये सेल्स दिखेगा। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर आपको पता है, रेट चेंज होने की वजह से कितने का लॉस हो रहा है। ऐसे इंपोर्ट कॉस्ट जो देना है, बैंक सिंगापुर डॉलर बेचेगा इस रेट से, इस रेट से टू फाइव और सेवन फाइव, टू फाइव और सेवन फाइव। इसके अलावा फिक्स कॉस्ट ले लिया, इसके अलावा वेरिएबल कॉस्ट ले लिया। अगर करंट एक्सचेंज रेट के हिसाब से बात करो तो हमें इतना प्रॉफिट था चौंतीस लाख अस्सी हज़ार। और अभी छः महीने बाद, क्योंकि छः महीने बाद ही पेमेंट वगैरह करना है, तो इकतीस लाख बीस हज़ार, तो ये लॉस हो रहा, this is expected loss या loss due to transaction exposure तीन लाख साठ हज़ार। मेरे ख्याल से इसमें कुछ दिक्कत नहीं है और शॉर्टकट से भी मैं समझा सकता था, समझाया हूँ, पर अभी मैं आईसीएआई के हिसाब से चल रहा हूँ टोटली।
उसके बाद based on the following additional information calculate the loss और gain due to transaction and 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 operating exposure. अगर आप पच्चीस हजार में एसी बेचते हो तो बात समझने की कोशिश करना, अब बात अलग है भाई साहब। आप अब आपको ये सिंगापुर डॉलर नहीं मिलेगा, आप पच्चीस हजार में एसी बेच चौबीस सौ यूनिट्स। तो बताओ कि ऑपरेटिंग एक्सपोजर, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर की लॉस की वजह से लॉस कितना है। तो चलो भाई अब इधर तो टेंशन खत्म, पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार, बाकी वही कीजिए जो भाई। सर ये एक्सचेंज रेट, एक्सचेंज रेट शायद उसने चेंज किया, जो करंट एक्सचेंज रेट है ना, बोले ये वाला ले लेना भाई, रेट ये वाला हो गया है, तो अब आपको इस रेट के हिसाब से चेंज करना पड़ेगा। सिक्स मंथ वाले को चेंज मत करना। उसने कहा ये जो करंट एक्सचेंज रेट है ना, ये, ये वाला मत लेना, जब आप पच्चीस हज़ार ले रहे हो तो आप कौन सा वाला लेना, ये वाला रेट लेना। तो ठीक है, रिवाइज्ड करंट एक्सचेंज रेट, उसके हिसाब से हम काम करेंगे। तो मैंने इसके हिसाब से काम किया तो इतना प्रॉफिट आ रहा है, यहाँ बस पच्चीस हज़ार लिखा और इसके हिसाब से किया तो सात लाख बीस हज़ार। तो सर लॉस हो रहा है ड्यू टू ट्रांजेक्शन एक्सपोजर ग्यारह लाख बावन हज़ार। अब यहाँ इंपॉर्टेंट बात है, वो कह रहा है कि प्राइस इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है वन पॉइंट फाइव। अब यहाँ खेल है भाई, वही समझाना है, बात खत्म होगी। जब आप एसी बेच रहे हो, यस, तो सामने वाले को पच्चीस हजार रुपये देने पड़ रहे हैं, क्योंकि इनवॉइसिंग रुपीस में हो रही पच्चीस हजार रुपये। तो प्रीवियस स्पॉट रेट कितना था, उसको, उसको रुपया खरीदना पड़ रहा था, यस, तो बैंक रुप-, बैंक, अ, यूरो खरीद रहा था कितने में, fifty one point five zero. बात समझ में आ रही होगी, यस सर। उसको एसी खरीदना है, यस, तो उसको रुपीस खरीदना था, तो बैंक क्या कर रहा था, बैंक यूरो खरीद रहा था आपसे, मैं सामने वाले की बात कर रहा हूँ, तो फिर तो उसको एक एयर कंडीशनर पर यूरो चार सौ पचासी खर्च करना पड़ रहा था पहले के स्पॉट रेट पे, पर स्पॉट रेट चेंज हुआ तो अब उसको एक ए-, एयर कंडीशनर के पीछे चार सौ तिरासी यूरो खर्च करना पड़ रहा है। अगर मैं पहले की बात करूं तो जो मुझे चार सौ पचासी यूरो खर्च करना पड़ रहा था एक एसी के पीछे, अब चार सौ तिरासी ही खर्च करना पड़ रहा है, तो यार रेट कम हो गया। और कितने परसेंट से कम हो गया, पॉइंट फोर एट परसेंट से। तो sir price elasticity of demand कितना, वन पॉइंट फाइव, तो सर उसकी वजह से डिमांड बढ़ जाएगा पॉइंट सेवन टू परसेंट से, और डिमांड बढ़ गया तो चौबीस सौ यूनिट्स की जगह चौबीस सौ सत्रह यूनिट्स हो गया। ये किसकी वजह से, this is economic exposure, या इसको बोलते हैं ऑपरेटिंग एक्सपोजर। अब चौबीस सौ सत्रह के हिसाब से काम कर लीजिए, वही काम किया, चौबीस सौ सत्रह इंटू पच्चीस हज़ार और चौबीस सौ, ये छः महीने बाद के लिए मैं काम कर रहा हूँ। ये आ गया, फिक्स कॉस्ट मालूम है और ये मालूम है, वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट, तो सर सात लाख बयालीस तो अठारह लाख बहत्तर हज़ार पहले प्रॉफिट है और सात लाख बयालीस हज़ार एक सौ ये वाला प्रॉफिट है। तो यार ये loss due to operating exposure, हालांकि ये गलत है, पर जो इंस्टीट्यूट ने करवाया वो मैंने करवा दिया। तो लॉस थोड़ी नहीं है तो प्रॉफिट हुआ, कोई मतलब नहीं है इसका। इस मैटर पे मैं बात नहीं करूँ तो ज़्यादा अच्छा, मैं आगे करूँ, आपका टाइम बर्बाद ना हो। एनडीएफ कॉन्ट्रैक्ट पे चलो जी, एनडीएफ मार्केट सर नॉन नाम से क्या लग रहा है? सर नाम से लग रहा है नॉन डिलीवरेबल फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, मतलब सर ऐसा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जिसमें एक्चुअल डिलीवरी नहीं होती। यस, जस्ट लाइक फ्यूचर। हालांकि ये मार्केट इंडिया में नहीं है, ये इंडिया के बाहर है, ऑफशोर मार्केट है। और एक बात सर, मतलब यहाँ जो भी सेटलमेंट होगा वो डॉलर में होगा। यहाँ के अपने रूल्स हैं, क्वेश्चन से समझते हैं। नॉर्मल मान के कर चलना कि यार फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है और कुछ नहीं है आउटसाइड इंडिया। तो पढ़ते क्वेश्चन को, बोले फर्स्ट फेब 2020 को एक्स वाई जेड लिमिटेड भाई इंपोर्ट करना चाहता है, मैन्युफैक्चरर इंपोर्टर, और एक particular type of memory chip को इंपोर्ट करना चाहता है और पेमेंट करना है वन मंथ, और कितना करना बोले साउथ कोरिया से, और साउथ कोरिया से हमें 1190 मिलियन साउथ कोरियन वॉन का पेमेंट करना है। तो भाई साउथ कोरियन वॉन हमको खरीदना पड़ेगा। ये आज का रेट दे रखा है डॉलर रुपीस, इसको मैंने ठीक से रुपीस पर डॉलर लिख दिया, एस के डब्ल्यू पर डॉलर लिख दिया, सिंपल से आज का रेट। पर आज थोड़ी ना पेमेंट करना है, पेमेंट तो हमको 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 वन मंथ बात करना है, ठीक है सर। इसके अलावा इन्होंने कहा कि यार ये ऑफशोर मार्केट है, इंश्योर अवेलेबल नहीं है, तो आप एनडीएफ मार्केट में जा सकते हैं, शर्त लगा सकते हैं। एनडीएफ मार्केट में जो शर्त लगा रहे हो, शर्त लगाने का रेट दिया है S K W पर डॉलर। इट मीन्स या तो आप इन में ही यहाँ रुपया में शर्त नहीं लगा सकते, एस के डब्ल्यू पर डॉलर में शर्त लगाएंगे, ठीक है। लॉन्ग पोजीशन की शॉर्ट पोजीशन ये सोच लेंगे हम लोग। <clears throat> इसके अलावा जो सेटल्ड होगा वो डॉलर में होगा, डॉलर वन लाख नोशनल प्रिंसिपल है, ठीक है। एक साल बाद फ्यूचर मार्केट में रेट ये हो गया, एक महीने बाद, सॉरी ओहो आपको दिख नहीं रहा होगा, एक महीने बाद फ्यूचर मार्केट में ये रेट हो गया बोल रहा है, ठीक है भाई बात समझ में आती है, ये रेट हो गया। आगे चले, और एक महीने बाद ये रेट हो गया एक्चुअल कैश मार्केट में। आपको, अ, पोजीशन एनालाइज करना और कंपैरिजन करना स्पॉट पोजीशन से। अगर आप कुछ नहीं करते हो या तो आप एनडीएफ मार्केट में एंट्री करते हो, एनडीएफ कॉन्ट्रैक्ट करते हो, चार डेसिमल प्लेसेस तक आपको जवाब देना। ओके।
सर यस, हमें हमेशा अभी हमें किससे कंपैरिजन करना है, स्पॉट मार्केट से। तो अब हम ये देखते हैं कि अगर हम स्पॉट मार्केट में चले जाते और एस के डब्ल्यू ग्यारह सौ नब्बे मिलियंस खरीदते तो किस रेट पे पड़ता। तो सर सबसे पहले रुपया देकर डॉलर खरीदते, मतलब बैंक डॉलर बेचता और फिर बैंक डॉलर वापस खरीद लेता। तो सर ये रेट पड़ता, तो उसके हिसाब से रुपीस पर एस के डब्ल्यू निकाल लेते, रुपीस ऊपर एस के डब्ल्यू वन से डिवाइड होता तो ये रेट मिल जाता। तो ग्यारह सौ नब्बे मिलियन एस के डब्ल्यू खरीदने के लिए इतना मिलियन रुपया चाहिए, पर रुपीज इन लैक्स में बोला तो इतना लैक्स चाहिए। अगर हम किस पे करते, स्पॉट पे। सर स्पॉट पे कर ही क्यों रहे, उसने कहा कि स्पॉट से कंपैरिजन करना, इसलिए हम स्पॉट से कर रहे हैं। ठीक है, अब मैं पहले कर रहा हूं, अगर हम Option नंबर वन, कोई फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हो ही नहीं सकता, इसमें फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल नहीं है। अगर हम कुछ नहीं करते तो फिर हमें इस रेट पे खरीदना पड़ता, और इस रेट पे खरीदते तो हमको एस के डब्ल्यू ग्यारह सौ नब्बे million seven fifty nine point two two lakhs का मिलता। तो यार ज़्यादा मिलता, हमारा लॉस हो जाता फोर पॉइंट सेवन सिक्स का। कंपैरिजन करना है स्पॉट से, इसलिए मैंने कंपैरिजन किया। अब दूसरा इंपॉर्टेंट है, अगर आप एनडीएफ मार्केट में जाते तो क्या होता। मान के चलो फ्यूचर है सर, हमें शर्त लगाना है एस के डब्ल्यू का पेमेंट हो रहा तो एस के डब्ल्यू के बढ़ने का डर, बढ़ने का, पर डॉलर के विषय में सर डॉलर के गिरने का डर, तो हम कौन सा पोजीशन लेंगे सर? शॉर्ट पोजीशन लेंगे। शॉर्ट का मतलब सेल, तो शॉर्ट पोजीशन या सेल, हम सेल करेंगे मतलब बैंक बाय करेगा, तो इस रेट पे आपको शर्त लगाना ग्यारह सौ नब्बे। सीधी सी बात है, ग्यारह सौ नब्बे पे शर्त लगा रहे शॉर्ट पोजीशन। ठीक है, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकाल सकते हैं कि टोटल कितना है, ग्यारह सौ नब्बे एस के डब्ल्यू और ग्यारह सौ नब्बे तो समझ में आ जाएगा कितना dollar, amount of short position ग्यारह सौ नब्बे मिलियन डिवाइडेड, तो सर दस लाख डॉलर पे हम शर्त लगा रहे हैं कि रेट ग्यारह सौ नब्बे से नीचे जाएगा। सर एनडीएफ मार्केट में रेट कितना हो गया है, वन वन एट फाइव हो गया, तो सर हम तो जीत गए। यस, पाँच के पाँच एस के डब्ल्यू, पाँच एस के डब्ल्यू कितने पे, एक डॉलर पे, तो दस लाख डॉलर पे पचास लाख एस के डब्ल्यू हम जीते। पर एनडीएफ मार्केट में एस के डब्ल्यू में आपको पेमेंट नहीं करेगा, वो डॉलर में पेमेंट करेगा, और वो मार्केट में क्या रेट है वो नहीं देखेगा, वहाँ उस दिन रेट क्या हो गया था, उस दिन रेट हो गया था सर ग्यारह सौ पचासी, तो उसी हिसाब से वो डिवाइड करेगा। मेरी फा-, बात समझना, एनडीएफ मार्केट का बाकी मार्केट से कोई लेना देना नहीं, this is separate market, और यहाँ बाकी जगह क्या रेट चल रहा है उसको कोई मतलब नहीं है। उसका रेट क्या चल रहा है ग्यारह सौ पच्चीस, तो वो ग्यारह सौ पचासी से ही कन्वर्ट करेगा, याद रखना। तो इतना डॉलर मिलेगा क्योंकि डॉलर में सेटलमेंट होना।
बस अब इतना एस के डब्ल्यू हमको खरीदना है तो इतना रुपया लगेगा, वो तो हम पहले ही डिसाइड कर लिए है इसमें, या इतना रुपया वैसे भी लगने वाला। अब जो डॉलर मिला हमको किधर से मिला, एनडीएफ मार्केट से, उसको हम बेच देंगे। तो सर बैंक डॉलर खरीदेगा क्या? हाँ भाई खरीदेगा। और कितने में खरीदेगा बैंक डॉलर? तो यहाँ रेट दिया है, बैंक डॉलर खरीदेगा रुपीस पर डॉलर, सर वो खरीदेगा 75.50 में। तो 75.50 से मल्टीप्लाई किए तो टोटल इतना जाएगा, पर इतना मिल गया, तो ये कैश आउटफ्लो है। तो एनडीएफ कॉन्ट्रैक्ट is better. ठीक है, बेहतरीन क्वेश्चन आना चाहिए एग्जाम में, मजा आ जाएगा। Question number 121 FX swap का क्वेश्चन है। टाइम पास नहीं करूंगा, स्पीड से निकाल रहा हूं, अगर इसी में टाइम दे देंगे तो खेल खत्म हो जाएगा। सर ड्रिल ड्रिप एक इनकॉर्पोरेशन है, यह है ड्रिल ड्रिप, उसको इंडिया में प्रोजेक्ट लगाना 500 करोड़ रुपया लग रहा है और इंडियन गवर्नमेंट ने कहा कि एक साल बाद आप प्रोजेक्ट बंद कर देना और हाँ, हमारा अनुमान है कि प्रोजेक्ट बंद करने पे हमको 740 करोड़ वापस मिल जाएगा, हम यूएस के रहने वाले। अब यार 500 करोड़ रुपए के लिए पैसा तो चाहिए, पैसा तो यार डॉलर है, तो सर डॉलर देके हमें रुपया खरीदना पड़ेगा ना, तो यार कितने में खरीदना पड़ेगा बैंक से? तो हम इंडियन गवर्नमेंट से या इंडियन बैंक से एक स्वैप कर लेंगे कि देखो अभी हम डॉलर ख-, हम रुपया खरीदेंगे 50 के हिसाब से और हम आपको वापस भेज देंगे 50 के हिसाब से। रेट कुछ और भी हो सकता है, पर इन्होंने कहा कि स्पॉट रेट भी 50 रहेगा और 1 ईयर फॉरवर्ड रेट भी 50 रहेगा। क्लियरिटी नहीं है लैंग्वेज, तो इसको बोला जाता है। और ये सर बेटर रेट मिलता है, ये बात कर चुका हूँ। It means sir 500 crore का हम स्वैप कर रहे हैं, स्वैप इक्वल अमाउंट का होता है, इक्वल अमाउंट का ही होगा कि सुनो बैंक, और उससे हमको ना दूसरी बैंक का रेट अच्छा मिल जाता, मैंने बात किया था इस मैटर। तो हम आपको 500 करोड़ रुपए देंगे और एक साल बाद 500 करोड़ रुपए ले लेंगे। हालांकि रेट ये 50-50 नहीं होना था, थोड़ा सा अलग होना था, पर चलो ठीक है। बचा 240 करोड़, बचा हुआ 240 के लिए आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो यही लिखा है। ड्रिल ड्रिप क्या करेगा, एंटर क्या करेगा, buy sell swap in which buy करेगा 500 करोड़, सेल करेगा 500 करोड़, और बच्चे के लिए क्या कर देगा वो, अ, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा। पर 500 करोड़, करोड़ के लिए आपको चाहिए डॉलर, और डॉलर बैंक से उधार लेगा वो 8% के हिसाब से, ये लिखा हुआ। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट 54 के हिसाब से फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है।
ठीक है सर, 54 फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है स्वैप, मैंने कहा ना स्वैप में आपको बेटर रेट मिलता है, दैट्स इट। तो देखिए अगर हम स्वैप करते हैं तो 500 करोड़ हमने, अ, खरीदा है तो हमारे पास से 10 करोड़ डॉलर गया है, वापस 500 करोड़ हमने बेच दिया तो 10 करोड़ डॉलर आ गया है, जितना था उतना आ गया। इसके अलावा जो 240 करोड़ है वो फॉरवर्ड रेट पे कन्वर्ट होगा और 10 करोड़ जो है उस पर आपको इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा, वो इंटरेस्ट आ गया, तो टोटल प्रॉफिट हो गया इतना। लेकिन हम कुछ नहीं करते हैं तो 510 करोड़ तो गया, लेकिन, लेकिन आएगा 740, 54 से कन्वर्ट होगा, तो यार ये वाला ज़्यादा अच्छा। क्वेश्चन नंबर 125, बस खत्म ही करें क्या यार? यस 125 खत्म होने वाला है, टेंशन मत लो। अ, सर इसमें हमने एक्सपोर्ट किया यूके ने, 5 लाख आने वाला है डॉलर, कैनेडियन डॉलर 5 लाख, और यूके में क्या चलता है पाउंड। तो एक्सपोर्टर हेज करना चाहता रिसिप्ट, और स्पॉट रेट दिया हुआ है यूके का इंटरेस्ट रेट और कनाडा का इंटरेस्ट रेट दिया है। Forward rate to reflect the interest rate, मतलब बोले फॉरवर्ड रेट किसके हिसाब से होगा, आईआरपी के हिसाब से। तो यहाँ कैनेडियन डॉलर है तो ऊपर ऊपर ये किया तो ये आ गया हमारा फॉरवर्ड रेट, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। बोले गेन या लॉस बताइए अगर स्पॉट रेट डिक्लाइन हो जाता, Canadian dollar spot rate decline हो जाता है 2% से, सर कैनेडियन डॉलर कम होगा, कैनेडियन डॉलर कम होगा पर रेट का पाउंड का दिया है तो सर पाउंड 2% से बढ़ेगा। इट मीन्स स्पॉट रेट कहाँ, स्पॉट रेट का किधर गया, किधर गया भाई स्पॉट रेट, सर ये है। ये अगर पाउंड 2% से बढ़ जाता है तो याद रखना यहाँ बोला किसके विषय में है, कैनेडियन डॉलर, पर रेट किसका दिया पाउंड का, तो आपको पाउंड के विषय में सोचना पड़ेगा। सर पाउंड 2% से बढ़ गया तो ये रेट हो गया। तो अगर आप फॉरवर्ड रेट जो किया उससे मेरे पास इतना पैसा आएगा, जबकि अगर रेट ये हो गया तो इतना पैसा आएगा, तो सर फॉरवर्ड कवर की वजह से गेन हो गया। ऐसे ही आपको बाकी सारी। क्वेश्चन नंबर 127, 127 कुछ नहीं है, कवर डील का क्वेश्चन है एक्चुअली। अगर देखोगे ध्यान से ये क्वेश्चन गलत है, पर चलो ठीक है निपटाते हैं इसको। Uh, your forex dealer had into cross currency deal and sold dollar ten lakh against euro. आप डीलर हो, आपने किसी कस्टमर को बेच दिया है, अ, यूरो पर डॉलर कितने के हिसाब से, 1.4400 के हिसाब से, ठीक है, बेचा है, बेचा है तो कहीं से कहीं से तो खरीदा, खरीदना होगा, और खरीदने का rate spot rate 1 month 2 month बेकार में दे रखा सर, खरीदने का रेट है, कहीं और से खरीदेंगे तो कितने में खरीदेंगे, दूसरी बैंक बेचेगी 1.4450। तो सिंपल से है यार, यहाँ से हमें खरीदना पड़ेगा, पोजीशन को कट करना है और यहाँ बेचना पड़ेगा। सर ये लॉस हो रहा है 5000 यूरो को, दैट्स इट। वही पूछा गेन या लॉस। पर प्रॉब्लम ये है कि उनका ये कहना है भाई आप आंसर बताओगे यूरो में, इतना यूरो का आपको लॉस हो रहा है, इतना यूरो सामने वाले को एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है, पाँच हजार यूरो, तो इस पाँच हजार यूरो को खरीदने के लिए कितना रुपए जाएगा। हालाँकि कहीं भी नहीं लिखा है कि यार रुपीज में कैलकुलेट करो, पर चलो कर लेते हैं, रटने वाला क्वेश्चन है। तो पाँच हजार यूरो के लिए कितना पैसा लगेगा? सर ये रेट क्या दे रखा है रुपीज़ पर डॉलर, और ये रेट क्या दे रखा है यूरो पर डॉलर, ठीक है। तो सर यूरो खरीदने के लिए पहले रुपया से डॉलर खरीदेंगे और फिर डॉलर से यूरो, बैंक डॉलर बेचेगा और बैंक डॉलर खरीदेगा, उस हिसाब से आप निकाल लोगे तो आंसर आ जाएगा। Sir question number twenty one, twenty four, one twenty four, one twenty four में कुछ खास बात है क्या? कुछ खास बात नहीं है। वन ट्वेंटी फोर में कुछ खास बात नहीं है। वन ट्वेंटी फोर में उनका ये कहना है कि यार हमने एक्सपोर्ट किया है तो आने वाला है यूरो पाँच लाख, आने वाला कब है सर? साठ दिन में आने वाला, that's it. तो सामने वाला जो पर्सन है, एलसी वेलसी का क्वेश्चन है, सामने वाले ने सिक्सटी डेज बिल लिख दिया है, सिक्सटी डेज बिल हमको दिया है, ठीक है। अब यार इस बिल को हम डिस्काउंटिंग करवाते हैं तो हमको पोस्ट शिप क्रेडिट लगेगा आठ परसेंट। मांगा क्या पहले वो देखें, Exchange rate quoted to the company में बहुत ज़्यादा समझाने में नहीं जा सकता क्योंकि टाइम कम है मेरे पास। Exchange rate quoted to the company, company को एक्सचेंज रेट क्या लगेगा आराम से सोचते हैं। साठ दिन बाद का रेट, तो यार क्रॉस रेट निकालना पड़ेगा, रुपीस पर डॉलर दे रखा है और यहाँ डॉलर पर यूरो दे रखा है। देखिए एक बार सिक्सटी डेज Forward रेट हमको निकालना पड़ेगा क्योंकि साठ दिन बाद जो है, दिख रहा है ना आपको, तो साठ दिन बाद आने वाला है, तो ठीक है सिक्सटी डेज Forward रेट। तो सर सबसे पहले रुपीस पर डॉलर सिक्सटी डेज मतलब यहाँ टू मंथ ले लूँ, या सर टू मंथ वाला ले, इक्कीस बाईस पैसा और चालीस पैंतालीस सेंट रुपीस पर डॉलर दे रखा है। ओके, तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, यूरो आने वाला है तो सर यूरो बेचेंगे। सर ये क्या लिखा हुआ है, यूरो पर डॉलर की डॉलर पर यूरो? ये डॉलर पर यूरो दिख रहा है मुझे, हालाँकि ये यूरो पर डॉलर होगा, ठीक है, डॉलर पर यूरो लिख रहा है। अब ध्यान से समझना मेरी बात। सर जो यूरो आने वाला है सबसे पहले हम क्या करेंगे सर, सबसे पहले बैंक यूरो खरीदेगा, खरीदेगा तो किस रेट पे खरीदेगा, इस रेट पे खरीदेगा one point zero seven seven five point zero, इस रेट पर यूरो खरीदेगा।
अब बदले में हमको क्या मिल गया? डॉलर। अब बैंक डॉलर खरीदेगा और किस रेट पे खरीदेगा? इस रेट पे खरीदेगा, 67.800 प्लस पर। और Margin इसमें एडजस्ट में किया, मैं फिर से बोल रहा हूँ, इस, इस क्वेश्चन में भी Margin जो है आपको मैं सलाह दूंगा कि Margin जो है वो एक बार क्रॉस रेट निकालना, उसके बाद Margin होना चाहिए। तो ये आ गया रेट, ठीक है सर। दूसरा cash inflow to the company जो आया है 5 लाख यूरो, उसमें से 5 लाख यूरो में से 50% आप कन्वर्ट नहीं करेंगे, उसको ई ई एफ सी अकाउंट में रख देंगे। तो सर 2,50,000 को ही कन्वर्ट किया जाएगा। यस, 2,50,000 से मल्टीप्लाई। मैं फिर से बोल रहा हूँ, एग्जाम में आएगा तो एग्जाम में आप Margin यहाँ एडजस्ट मत, मत, पहले क्रॉस रेट निकाल लेना, उसके बाद Margin का एडजस्टमेंट कर लेना। और interest on post shipment credit आपको कितना पैसा मिल सकता था ये, और 8% और टोटल मिलाकर 80 दिन का ले लेना। अभी मैं एक्स-, कहानी एक्सप्लेन नहीं कर सकता, ट्रांजिट पीरियड 20 दिन है, तो 60 दिन के लिए तो आपको उधार मिला ही मिला और 20 दिन एक्स्ट्रा, तो टोटल 80 दिन के लिए उधार मिला। इसको मैं एक्सप्लेन कर चुका था बहुत अच्छे से, अब टाइम नहीं है यहाँ, तो 80 दिन का इंटरेस्ट ले लेना, ठीक है सर। सर Question नंबर 112 भी देख ले क्या? चलो देख लेते हैं, खत्म करते हैं कहानी। ओके सर, कोई जर्मन सब्सिडरी है, 1 लाख यूरो वर्किंग कैपिटल की ज़रूरत है अगले 3 महीने में। आप जर्मनी से भी उधार ले सकते हो, यूएस से भी उधार ले सकते हो, स्विस, और रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है। अगर जर्मनी से उधार लोगे तो 0.25% एडिशनल चार्ज लगेगा, एक साल के लिए उधार लेना, ठीक है, ठीक है सर। अगर आप लोन सर्विसिंग फीस का 0.25 मतलब 5% ये और point five point two five percent लगेगा अगर आप जर्मनी से उधार लेते हो। सर अगर जर्मनी के अलावा, क्योंकि हमें ज-, जर्मनी के लिए ही चाहिए, अगर जर्मनी के अलावा हम कहीं से उधार लेते हैं तो विथ होल्डिंग टैक्स लगेगा 8%, मतलब यार 4% से ज्यादा लगेगा। सामने वाला जब पेमेंट करेगा तो उसको, उसको कॉस्ट 4 पर, वो आपको छोड़ेगा थोड़ी ना, आपको 4% से ज्यादा उसको कॉस्ट पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? यस सर। तो 4.35%, 4 डिवाइडेड बाय 0.92 किया। हालांकि कुछ लोगों का कहना है सर 4 प्लस होना चाहिए, आप ऐसा कर लो कि 4 इंटू 1.08, मेरा कहना कि इंक्लूडिंग है, तो 4 डिवाइडेड मैंने ये ग्रॉस ऑफ वैल्यू निकाला, ये नेट था 4%। तो सर ये तो नेट जाएगा इंटरेस्ट। अब एक बात इंपॉर्टेंट है, हमें यूरो में चाहिए, हम यूएस पेरेंट्स से उधार ले रहे हैं, जब वापस करेंगे तो यहाँ का, अब ये इंपॉर्टेंट है, बस ये समझ लो। अगर मैं कहूँ कि यहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है, यस कम है, मतलब सर डॉलर प्रीमियम पर है, यस, और कितना प्रीमियम पे, 1.05 डिवाइडेड बाय 1.04, मैंने बात कर चुका हूं इस मैटर पे। ऐसे प्रीमियम इन डॉलर निकाला जाता है, यस। तो यार प्रीमियम डॉलर प्रीमियम पे है, तो जब वापस करेंगे तो हमें तो और ज़्यादा लगेगा ना, वापस करते समय डॉलर खरीद के वापस करना पड़ेगा तो ज़्यादा लगेगा, तो वो भी तो एक प्रकार का कॉस्ट है, और वो इन्होंने यहाँ ऐड कर दिया। सेम ये वाला भी किया। तो इस क्वेश्चन को देख लेना, एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ, सॉरी, समय निकल जाएगा, बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। ये क्वेश्चन रटने वाला है, कुछ था ही नहीं क्वेश्चन। उसने नेट एक्सपोजर बोला तो भाई साहब इन्होंने इनफ्लो माइनस आउटफ्लो कर दिया और इन दोनों रेट का डिफरेंस से मल्टीप्लाई कर दिया और बोला कि ये नेट एक्सपोजर है, इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस। ठीक है, देख लेना। ये क्वेश्चन नहीं भी करोगे क्या फ़र्क पड़ रहा है यार, कुछ भी क्वेश्चन दे दोगे तो थोड़ी नहीं चलेगा। ओके, क्लास ओवर कर रहा हूँ। आज 3 मई है, तो पहला जो है छः घंटा, छः सवा छः घंटा लग गया, ये ख़त्म। इसमें हमने अब आगे जो काम करना हुआ है आईएफएम, कैपिटल बजटिंग और सिक्योरिटी वैल्यूएशन। चलो देखते हैं। Thank you, मिलते हैं ब्रेक के बाद।